आज पढ़ेंगे घनमूल, घन तथा घनमूल। एक से पचास तक का घन है, इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, समझ लीजिए, उसके बाद हम आगे बढ़ें। दिख रहा सभी को बढ़िया से? हम्म पक्का दिख रहा है? देखो, घन का मतलब होता क्या है, थोड़ा सा मैं समझा भी देता हूं, बाकी आगे बढ़ते हैं। जैसे तीन का घन है तो ये सत्ताईस कैसे आया पता है तुम्हें? देखो भाई, ये ऐसे आता है, तीन का घन सत्ताईस ऐसे आता है। देखो यहाँ पे तीन का घन मतलब कि तीन को हम ऐसे तीन बार गुणा करेंगे तो तीन तरीका ये नौ और ये तीन, यानी फाइनल में ट्वेंटी सेवन आता है। इसी तरीके से आप और सबको समझ लेंगे। जैसे मान लो कि मैंने आठ को लेना चाहा तो आठ का घन मतलब आठ का तीन बार मल्टीपल एफ ए, एट एट जा सिक्सटी फोर, और सिक्सटी फोर को अगर एट में आप करोगे तो कितना होगा, पाँच सौ बारह। देखो यहाँ कहीं है ये, कोई दिक्कत, कोई परेशानी, कोई तकलीफ नहीं ना? ये चीज समझ गए? नीतीश बाबू नंबर पे संपर्क करो, नीचे चल रहा है। Silent by Deepak, don't copy paste. Rohit Vishwakarma ji, Rohit comment moderator हमारे आए हो आप? एक बार हाँ बोलिए अगर आप आए हैं तो। यस, कोई कॉपी पेस्ट नहीं करेगा, लेकिन किसी को कोई ब्लॉक भी नहीं करेगा। चलो आइए, क्या पढ़ेंगे? घन तथा घनमूल। घन तथा घनमूल। चलो मेरे भाई, ये बताओ मुझे सभी ईमानदारी के साथ कि आप लोग घन जानते हो? लोहार का घन नहीं, ये हम लोग का घन जो यहाँ हो रहा है। बात को बुरा ना मानना। देखो घन वाला मैटर मैंने आपको दिखा दिया। एक बार मैं फिर से थोड़ा बेसिक चलूंगा। संख्या, घन, घनमूल। देखिए हम सिखाएंगे यहां पर आपको, ठीक है? हम ये नहीं कहेंगे कि इतना बड़ा हो गया गधा नहीं तो सीखा ना है अभी तक, इतना नहीं। हम बिल्कुल जीरो से सिखाते हैं। हम जानते हैं कि आपको नहीं आता है। नहीं, आप देखोगे कोई भी अगर एक बड़ा इंस्टीट्यूट है जिसमें पाँच आठ लाख बच्चे जुड़े हैं तो ये थोड़ा सब पढ़ाता है छोटा मोटा चीज। वो कहता है ससुरा वहीं तक तो ये ना सीखा, क्या होई तो है फिर कुछ ना होई। ऐसा बात नहीं है, जब जागो तभी सवेरा है। चलो।
नंबर, जैसे एक छोटा सा नंबर लीजिए अगर आप दो, वन तो कोनो मतलब नहीं होता, वही सब आ जाता फिर से। इसका अगर घन करेंगे साथी मेरे तो ये होगा टू का एफ ए तीन घात। इसका मतलब ये होता है कि तीन घात है तो इसको तीन बार आपस में गुणा करेंगे, ठीक है। यानी फाइनल में इसका अगर हम मल्टीपल कर लेंगे तो ये आठ आएगा। कितना आएगा? आठ। इतना भी गंदा लिखने की कोई जरूरत नहीं है। इनको हम इधर ले सकते हैं, हमारे पास जगह है पर्याप्त। ए रुकना, साइड में खिसक गया ना ये। आइए, जिनको जीरो से सीखना है ये क्लास सिर्फ उन्हीं के लिए है, बाकी लोगों के लिए नहीं है। अब आठ का क्या करेंगे? घनमूल एफ ए, ठीक है। घनमूल कैसे करते हैं सब बता रहा हूं, बेस, बेसिक बेसिक प्यार से समझो। देखो भैया, जो यहाँ पे ये आपने तीन बार घात लिखा था ना, हम्म, दो का तीन बार ना, वही चीज इसके अंदर में आएगा यहां पर, क्योंकि टू को हमने थ्री टाइम मल्टीपल किया था तो आठ आया था। घनमूल में तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं। क्या करते हैं? तीन तीन का जोड़ा बनाते हैं। आपने अब तक जोड़ियां दो दो की बनती हैं सुना होगा, लेकिन इस कलयुग में तीन तीन की भी बनने लगी हैं। कौन कौन पता है? पति पत्नी और वो, वो मतलब एक्स्ट्रा अफेयर, समझ रहे हो? आपको याद करने के लिए बताया, बाकी उसका कोई मतलब नहीं यहाँ पे। चलो ठीक है, समझ में आ गया। तो घनमूल में कितने कितने का जोड़ा? तीन तीन का, ठीक है। तो ये हो गया घनमूल, मतलब आठ का घनमूल कितना? दो। अब चलो आगे देखो, यहाँ पे समझो भैया, ये हो गया तीन संख्या ले लीजिए जैसे यहां पर। हाँ एक चीज आपको और समझना है, अगर इन्हें आप प्यार से देखो और इन्हें देखो तो दोनों सेम है कि नहीं? यानी हमने शुरू जहां से किया और खत्म जहां पे किया सेम हुआ कि नहीं? यही मैं आपको अंतर सिखाना चाहता था मेरे प्यारे साथियों, कि जो नंबर होती है उसका घन करने के बाद एक ऐसी संख्या आ जाती है जो बड़ी से होती है, और फिर उसका जब घन मूल निकालते हैं, यहाँ पे जैसे नाम में छिपा है घन धन मूल, ठीक है, तो जो घन आपने करके संख्या प्राप्त किया है उसका मूल संख्या मिल जाती है, रूट मिल जाता है, यानी उसकी जड़ मिल जाती है वो जहां से उत्पन्न हुई रहती है। जैसे संख्या आठ है तो ये क्या है, किसी का घन है, तो किस संख्या का घन है इसका घनमूल निकालेंगे तो वो संख्या मिल जाएगी। जैसे ये आठ का घन है तो मैंने क्या किया, उसका घनमूल निकाला तो दो आ गया, दो क्या है, आठ का मूल है, ठीक है।
PVR study सपोर्ट आप नंबर भी कमेंट किया करिए, ठीक है? सिर्फ नंबर पे संपर्क करिए मत बोलिए, नंबर भी लिखिए कमेंट में आप। तो ये छोटी सी बात थी एक, और आगे बढ़ें, ठीक है। आइए देखिए और आगे। संख्या मान लीजिए मैंने ले लिया तीन। अब साथ ही मेरे तीन का आप घन करोगे तो कितना होगा? तीन का तीन बार गुणा, यानी फाइनल में कितना आएगा? सत्ताईस। कितना? Twenty seven. अब आप इसका क्या करोगे? अब ट्वेंटी सेवन का आप क्या करोगे? इसका ट्वेंटी सेवन का करोगे घनमूल, ठीक है, जैसे अभी मैंने बताया, इसका भी जोड़ा बनाओगे वैसे ही, तीन गुणा तीन गुणा तीन, इसके भी तीन तीन के पेयर बनेंगे, फाइनल में एक तीन आएगा। किसी को कोई परेशानी नहीं ना, अभी तो स्टार्टिंग है, अब थोड़ा और आसानी होगी आगे पेज में। आओ देखें, मान लो कि हमने क्वेश्चन लिखा, क्वेश्चन नंबर इसको वन मानते हैं। चलो बहुत छोटा सा क्वेश्चन है, हम कहें कि चौसठ का घनमूल क्या होगा। अधिकांश लोगों को आता है, फिर भी इसे देखेंगे क्योंकि उन्हें ganit सीखना है। कितने लोग बता लेंगे? बहुत अच्छा। आ, काफी बच्चों को मालूम है, काफी लोगों को नहीं मालूम है। जिनको नहीं मालूम है हम उन्हीं के लिए आए हैं। चलो देखो, सबसे पहले इनका क्या करते हैं, अभाज्य गुणनखंड। एक सम संख्या है, एक भाज्य संख्या है, तो ये दो से कंप्लीटली डिवाइड होगी। आप दो से जब भाग करोगे 64 को, क्या करोगे? दो से 64 को जब भाग करोगे मेरे साथी तो कितना आएगा? बत्तीस आएगा भागफल। बत्तीस को जब आप दो से डिवाइड करोगे तो कितना आएगा? बत्तीस को जब आप दो से डिवाइड करोगे तो आएगा आपका क्या आएगा यार, रुक जा, सोलह आएगा। सोलह को दो से डिवाइड करोगे आठ आएगा। आठ का दो से जब भाग करोगे चार आएगा। चार को दो से भाग दो आएगा। दो को दो से भाग करोगे एक आएगा। ये क्या है? आठ के अभाज्य गुणनखंड, प्राइम फैक्टर है मिस्टर एंड मिसेज। कितनी बार आया भैया गिना एक दाएं? छह बार आया ना भैया। हम्म, इनके का कर बस भाई, अब लोग अब पेयर बनाऊबा, पेयर जोड़ा, जोड़ा बनना बहुत जरूरी इनका, तभी घनमूल आएगा। तो जोड़ा इनके दो ठी बना है, एक जोड़ा से एक दो बाहर, दूसर के जोड़ा से दूसर का दो, फाइनल आएगा आपका फोर। कितना? फोर।
मोनिका समझ में आ रहा है? सुमन कुमार सत्या, प्रियंका भरद्वाज, शीला कुशवाहा, गीता, अश्वनी विजय, रूबी, राहुल, लक्ष्मी, अरमान, मनोज, प्रीतम सिंह, शोभित। ये है घनमूल। घनमूल का बिल्कुल बेसिक, यहीं से शुरू होती इनकी कहानी, इनकी स्टोरी यहीं से है। अगर आपको ganit सीखना है तो PVR STUDY आपके लिए एक वरदान साबित हो सकता है, बशर्ते आपको बिल्कुल दिल लगा के वो अच्छी वाली मोहब्बत math से करनी है। अरे भाई जिसमें नींद नहीं आती है, चैन नहीं आता है, है ना, और मैं खड़ा रहा जमी चलने लगी, तो आएगा math, जरूर आएगा, लेकिन उतनी वाली मोहब्बत हो जाएगी तब जब math पढ़ने लगो और नींद ना आए, है ना। यही तो अंतर है ये math में और उस वाली मोहब्बत में। इसमें जैसे किताब लेके बैठो नींद आ जाती है, और उसमें जब भी लग गए तो नींद भाग जाती है। क्यों ऐसा क्यों? सोचो और बताओ जो हमारे एक्सपर्ट लोग जुड़े हैं। देखिए कुछ संख्याएँ हैं जो पूर्ण घन हैं और पूर्ण घन संख्याएँ बहुत ही कम हैं, पूर्ण घन संख्याएँ बहुत ही कम हैं। देखो यहाँ पे समझो कैसे, आ, हम बात कर रहे थे वन को छोड़ करके, क्योंकि वन जो है ये पूर्ण घन संख्या भी है, पूर्ण वर्ग संख्या भी है, ये सभी संख्याओं का अभाज्य गुणनखंड भी है, इसलिए इसकी कोई वैल्यू नहीं होती है। जिंदगी में जिसे आप ना कहते हैं वो हद से ज्यादा भाव देने लगोगे वो आपको रद्दी के भाव समझ लेगा। तो वही हाल है ये, ये सबको हद से ज्यादा भाव देता है, सभी के फैक्टर में आता है, इसलिए कहीं वन को नहीं लिखा जाता जल्दी से। मतलब कहीं गुणा में है या अभाज्य गुणनखंड में भी है तो उनको लोग इग्नोर कर देते हैं। तो ऐसे लोग जिंदगी में आपको इग्नोर कर देंगे अगर आप सबको भाव देने लगोगे, इसलिए थोड़ा भाव खाओ जिंदगी में। आओ देखो यहाँ पे, तो पचम पच्चीस का एक सौ पच्चीस, इसका घनमूल कैसे निकालेंगे जरा समझना यहाँ पे। आइए देखिए कैसे। इसका सबसे पहले अभाज्य गुणनखंड करेंगे। अभाज्य गुणनखंड में जरा ध्यान से देखिए इसको, ये सम संख्या नहीं है क्योंकि इसका लास्ट का अंक जीरो दो चार छह आठ नहीं है, तो ये दो से पूर्णतः विभाजित भी नहीं है क्योंकि दो का जो फुली डिविजिबिलिटी रूल होता है उसमें लास्ट का डिजिट जीरो दो चार छह आठ होना चाहिए। तो हम तीन पे चलेंगे। तीन का विभाज्यता नियम होता है अगर संख्या के अंकों का योगफल तीन से विभाजित होता है तो पूरी संख्या तीन से विभाजित होगी। इनके अंकों का योगफल आएगा दो एक तीन पांच आठ, आठ तीन से विभाजित नहीं है, सो तीन से भी ये नहीं होगा। चार के विभाज्यता नियम में आगे बढ़ोगे तो चार का विभाज्यता नियम लास्ट के दो अंक मिलकर चार से कटने चाहिए, इसमें ऐसा नहीं हो रहा है, सीधा पांच पे चलेंगे इतना बवाल करने के बाद।
अब आगे कुछ नहीं कहना है, पांच से भाग करोगे पच्चीस को तो पांच आएगा, ये हो गया खत्म। देखो मैंने अभी जो एग्जाम्पल बताया ना, ये एक्चुअली ऐसे करना चाहिए, वन भी यहाँ आएगा, ठीक है, लेकिन इसको लिखा नहीं जाता है, ऐसे होता है। ये पांच गुणा पांच गुणा पांच, इसका अभाज्य गुणनखंड वन भी है, लेकिन वन को इग्नोर कर देते हैं। मैंने कहा ना ये सबके में आता है, ये सबके में आता है, इसलिए किसी का नहीं हो पाता है, तो इसको छोड़ देते हैं वन को, इसका कोई मतलब नहीं, ऐसे ही इतना ही लिखते हैं। तीन तीन का जोड़ा बनता है और ये आ जाता है पांच। तो ये था बिल्कुल बेसिक वाला सिस्टम कि आप घनमूल कैसे निकालेंगे। इससे छोटा कोई नहीं पढ़ाता है, कि कोई पढ़ाता है बता दो मुझे, कोई पढ़ाता है? कोई इंस्टीट्यूट देखे हो ऐसा जहां पांच लाख दस लाख बच्चे जुड़े हों और वो ये घनमूल पढ़ाए? घोर बेइज्जती है इसमें, गर्लफ्रेंड छोड़ के भाग जाएगी गुरुजी की, कहेगी तुमको कुछ आवाज जात ना है सिखाओ। हम कहते हैं हमारी जाए तो जाए, लेकिन बहुत से लोग की इसकी वजह से चली जा रही उनकी तो रुक जाए, इसीलिए इसको सिखाते हैं। समझ रहे हो कि नहीं? बहुत बड़ा दुख है ये, जिनको ganit नहीं आती उनसे पूछो कितनी तकलीफ है उन्हें। इसीलिए हम बिल्कुल शुरू से पढ़ा रहे हैं, एकदम जीरो से। हमारी कोशिश है कि सबको आना चाहिए, सबको आना चाहिए। चलो भाई आगे, अब कुछ बड़ी बड़ी संख्याओं के भी घनमूल कर लेते हैं, थोड़ा सा आगे बढ़ाते हैं। मान लो मैंने ले लिया सत्ताईस चौवालीस, तीन नंबर है ना ये कि चार है? इसका घनमूल क्या होगा? आप सभी ईमानदारी के साथ क्या बता सकते हो ऑप्शन में? हम्म बताओ, ईमानदारी के साथ बताओ। इसका घनमूल कर लोगे, तेरह आएगा, बारह आएगा, चौदह आएगा, या डी वाला है इसका ग्यारह आएगा? बताओ क्या आएगा? गीता वर्मा, अश्वनी, सहाना खातून, बबलू राय, आरती सिंह, नेहा तिवारी, पूजा शुक्ला, राहुल शर्मा, अनवी, मेनका, साइलेंट बॉय दीपक, पार्वती शर्मा, प्रियंका भरद्वाज। बहुत से बच्चे जुड़े हैं, लेकिन मुझे शिकायत है आपसे कि आप सभी क्लास को लाइक नहीं कर रहे हैं। हम आपके लिए सब कुछ कर रहे हैं, आपको सिर्फ एक बटन टच करना है, उसको छूना है चुप्पे से, प्यार से, बस ऐसे। अब वो भी नहीं कर पा रहे हो तो मैं क्या करूं? चलो।
देखिए जिन्होंने इसको देखा प्यार पे, किसको देखा? इसको देखा, वो आंसर बता लेंगे, अभी फटाक दे बता लेंगे। इसको देखा था प्यार पे क्या तुमने? नहीं देखा था ना? अरे गधा गधा गोल देखो यहाँ, समझो ना। ए रुक जा ना रे दादा, आ, ये मिल गया ना, यही संख्या तो थी। बताओ, आपको घन याद होना चाहिए। अगर आपने 50 तक के घन याद कर लिए तो बहुत सारी संख्याओं के घनमूल आपको चुटकियों में पता चल जाएंगे। और अगर आप एक Competitive स्टूडेंट हैं तो आपके लिए सिर्फ आंसर ही मायने रखता है, तरीका नहीं। रिजल्ट देखती है दुनिया, परिणाम देखती है, मेहनत कोई नहीं देखता है। कंपटीशन में यही तो होता है, कंपटीशन में सिर्फ आंसर देखता है एग्जामिनर, तुमने कैसे करके लाया है उसने से कोनो मतलब नहीं है। आइए, तो इसका आंसर होगा 14। कैसे होगा, क्यों होगा, अब हम इस पे चर्चा करेंगे। तो भैया सबसे पहले इनके अभाज्य गुणनखंड करोगे आप 27 44 के। ये क्या है, ये सम संख्या है? एक बार हाँ या ना में जवाब दीजिए। ये एक सम संख्या है, बिल्कुल सही। क्या है ये? सम संख्या है। इनको दो से हम अगर डिवाइड करेंगे तो दो एक कम दो और दो तिहाई छः, ठीक है, और दो सत चौदह, ओके, दो एक कम दो, दो तिहाई छः और दो सत चौदह, दो दूना चार। कोनो दिक्कत ना किसी को? जिन लोगों को लग रहा है कि तेरह सौ बहत्तर कैसे आया वो यहाँ देखे मगर प्यार से इधर है देखो, ऐसे ऐसे आवा भैया, दो एक कम दो, सात उतार लो, दो तिहाई छः, घटाने पे एक आया, ऊपर चार उतार लो, दो सात चौदह, ऊपर से चार उतार लीजिए, दो दूना चार। इसीलिए हम जब दो से भाग किए हैं तो हमें वन थ्री सेवन टू मिला है। यही वो तरीका है, यही वो कारण है। समझ में आ गया सभी को? किसी को कोनो दिक्कत परेशानी तो मुझे एक बार हाँ बता दीजिए ईमानदारी के साथ। नहीं ना? पक्का आगे बढ़े फिर। चलिए, थोड़ा थोड़ा हिलते रहना चाहिए, नहीं तो लोगों को लगेगा ये रिकॉर्डेड क्लास है, बोलो नहीं रहा, नाम वाम नहीं ले रहा है, क्योंकि रिकॉर्डेड क्लास तो आजकल गुनाह हो चुकी है ना। हटाओ इनको, भगाओ, चलो।
दो छंग बारह और ये बने भैया आई के एक थी एक बन जाए सत्रह हो जाए तो दो अठे सोलह और दो छंग बारह, दो त्याई छा, दो चौक आठ, दो त्याई छा। तीन सौ तिरालीस किसका घन है? तीन त्रिका नौ त्रिक सत्ताईस होता है ना, सात सत्ता उनचास सत्ते तीन सौ तिरालीस होता है, सात का घन है तो सात चौक अट्ठाईस, सात नवाई तिरसठ, सात सत्ता उनचास, सात एक कम सात। इनका घनमूल करेंगे मेरे यारों, इनको ऐसे लिखोगे प्यार पे, दो तीन टाइम है, मीन्स तीन बार, सात भी तीन बार है, इनमें तीन तीन का जोड़ा बनता है, मैंने स्टार्टिंग में बताया है कि तीन तीन का पेयर बनाओगे, एक इसमें से आएगा, एक इसमें से आएगा, फाइनली फोर्टीन आएगा। तो ये वो तरीका था जिस तरीके से फोर्टीन आता है, मतलब टू सेवन फोर फोर का ए, मतलब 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 वही क्यूब रूट। साहिबा नूर समझ में आ रहा है? अभी भी अधिकांश बच्चे सेशन को लाइक नहीं किए हैं। आपकी जिम्मेदारी है कि क्लास को लाइक करें, तुरंत लाइक करें, देर ना करें। ये बहुत इंपॉर्टेंट मैसेज दिखाने वाला हूं, कहाँ पता है? देखा देखा तो तुम ही लोग का दिखावे वाला ही। जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं याद रखें, दिल में बसा लें, जिगर में बसा लें कि ये सेशन सिर्फ लाइव देख सकते हैं। ये बैच यूट्यूब पर मैं जीरो से बिल्कुल फ्री पढ़ाऊंगा। अगर आपका आज पहला क्लास है तो आप नीचे दिए गए नंबर पर मैसेज करिए, आपको सारी क्लास का लिंक मिल जाएगा इकट्ठा, आज तक जो चली है। लेकिन आज के बाद आपको रेगुलर लाइव आना है। live class एंड होने के बाद इसके रिकॉर्डेड वीडियो बाद में डाउनलोड करके देखने के लिए नहीं रहेंगे, ठीक है? सारे वीडियो कभी नहीं मिलेंगे आपको यूट्यूब पे, चाहे जितना खोजना। 9 पीएम से 9:40 पीएम के बीच आप लाइव आओ, ये टाइम है क्लास का। सारा काम धाम छोड़ के आओ अगर आपको गर्ज है, फ्री पढ़ना है तो। और सिखाने की पूरी गारंटी है, ganit नहीं आती है तो निकाल लीजिए टाइम 40 मिनट जिंदगी के लिए। जिंदगी बनाने के लिए 40 मिनट निकाल लीजिए, छोड़ दीजिए पूरी दुनिया 40 मिनट के लिए। और इंटरनेट बचा के रखिए, भगा दीजिए बेबी बाबा को 40 मिनट के लिए। इंटरनेट बचा के रखिए, इंटरनेट खर्चा मत करिए शाम के लिए। आइए एक और क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर कितना होगा? शायद पांच या छह लिख लो भाई फटाफट। चलो आ, इसका आंसर हर कोई बता लेगा। मुझे ये बताओ का घनमूल, इस पे मान मतलब वो ऑलरेडी घनमूल छिपा है, कितना आएगा बताओ? तेरह, दस, ग्यारह, अठारह।
ईमानदारी से बताओ कितना आएगा। और दस छः सौ अड़तालीस का देखो, इसका मान कितना आएगा भाई साहब? चलो छह नंबर में बताइए, जवाब दीजिए, मैं बता रहा हूं तरीका, कोई दिक्कत की बात नहीं है। दीपक अपना नाम थोड़ा सही कर लीजिए तो अच्छा लगे मुझे, थोड़ा अगर हो सके तो नाम जैसे नाम बना लीजिए, काहे को पूरे गांव का नाम मिला के जोड़े हो। हम्म बताओ भाई, एक ही बार कमेंट करिए। अलका सिंह पटेल, पूजा शुक्ला, लक्ष्मी, देखो तरीका बताओ, तरीका तरीका तरीका। पांच नंबर है, अगर इसका सी सही है तो आप कमेंट में लिखिए पांच सी, आप ग्यारह मत लिखिए। अगर छह नंबर का जवाब दे रहे हो, अगर इसमें ए सही है तो आप बताओ छह ए कमेंट में, बस इतना लिखना है। बहुत अच्छा, जिनको घन याद होगा उन्हें बहुत अच्छे से पता है कि ग्यारह का घन तेरह सौ इकतीस होता है, तो इसमें जो है आपका पांच में सी सही है, बट एमा ए नहीं सही है। बहुत अच्छा, इसमें आपका डी सही है, डी दस हजार छह सौ अड़तालीस जो है वो बाईस का घन है, दस हजार छह सौ अड़तालीस का घनमूल बाईस है, समझा ना? नेहा समझ में आ रहा है? दीपक, प्रतीक्षा, हीना, विजय, अश्वनी, मोहित, देव, धीरज, तो दस हजार छह सौ अड़तालीस कैसे आता है, आओ दिखाता हूं। दस हजार छह सौ अड़तालीस का घनमूल देखना है, मगर प्यार से, मगर बोर्ड पे देखना है, मुझे नहीं देखना है। कुछ लोग मुझे को देख के गड़बड़ा जाते हैं, अब बाद में मैं फिर देखो व्हाट्सएप पे आया रहता है। हमारे साथी लोग बहुत मजा लेते हैं, कहते हैं क्या क्या बोलते हैं बच्चे आपसे। हम कहते हैं बच्चे थोड़े ही हैं वो, वो बच्चों की उम्मीद करने वाले हैं। चलो देखो आगे, ये क्या एक सम संख्या है और एक भाज्य संख्या है, तो ये क्या होगा, दो से पूर्णतः विभाज्य है। आप दो से भाग करके इनको देखिए, दो पंचे दस, दो तिहाई छः, और दो दूना चार और दो चौक आठ। क्या ये सही हो सकता है? जरा एक बार सोचो कि दस हजार छह सौ अड़तालीस का आधा क्या होगा? दस हजार छह सौ अड़तालीस का आधा क्या होगा? पांच हजार तीन सौ चौबीस। छोटा छोटा पार्ट में सोचिए, दस हजार का आधा पांच हजार, छह सौ अड़तालीस का आधा भाई छह सौ का आधा तीन सौ अड़तालीस का आधा चौबीस, सही है। फिर से आप इनको दो से भाग करोगे तो दो दूना चार, ये बन जाएगा तेरह, दो छंग बारह, फिर ये बारह, दो छंग बारह, दो दूना चार। देखिए क्या ये सही है? फिर से तिरपन सौ चौबीस का आधा कितना होगा भाई? पांच हजार का आधा पच्चीस सौ होगा, और तीन सौ चौबीस का आधा डेढ़ सौ बारह, डेढ़ सौ बारह मतलब एक सौ बासठ, और पच्चीस सौ में एक सौ बासठ जोड़बा तो छब्बीस सौ बासठ हुए, सही है। फिर दो से भाग, दो एक कम दो, दो दूना तिहाई छह, दो तिहाई छह, दो एक कम दो। अच्छा तेरह सौ इकतीस का कहूं सुने रहे हैं क्यों जने? कहां से आवा था, कौन गांव से? हम्म बताओ भैया। तो लोग कहाँ शकल देखे आया का? कुछ लोग ऐसे हैं ना, वो चुपचाप ऐसे देखा था, ऐसे लगता है कि बस हाथ जोड़े बैठा है, सीरियल चलता है, महाभारत चलता है, मतलब रामायण चलती है, बस भगवान की जय हो। बीच बीच में हाथ ना जोड़िए, कॉपी पेन लीजिए और लिखिए और बताइए। अब ठंडी टाइम वैसे भी आ गया है, कुछ लोग रजाई में घुस गए हैं, ना कॉपी लिए, ना पेन लिए, ना कलम लिए। देख रहा हूँ हम स्वेटर भी नहीं पहने और ये दौड़ रहे हैं नंगे पैर। बताओ, मैंने बताया ना कि math में वो वाली मोहब्बत करनी है जो अपने उससे करते हो। इसमें सब हमारे उसी एज ग्रुप के हैं, सब समझ रहे हैं मैं क्या बोल रहा हूँ। तेरी और मेरी मोहब्बत में बस फर्क है इतना, कितना कि मुझे सिर्फ तुमसे मोहब्बत थी और तुमको हमसे भी मोहब्बत थी। कितने लोग समझ गए? देखो अभी नहीं समझे तो वो समझ जाएंगे, क्लास में पूरा एंड तक बनिएगा। और वो जो ग्यारह है ना, उसका क्यूब है तेरह सौ इकतीस। क्या है? क्यूब है, तो ठीक है ग्यारह से कटेगा ये, ग्यारह कम ग्यारह, और ये हो गया कितना? तेईस, तो ग्यारह दूना बाईस और ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह ग्यारह हमें एक सौ इक्कीस ग्यारह। हाँ मैं बताने वाला कुछ और था लेकिन मेरी लाइन कहीं और घूम गई थी, अभी रुको बताता हूँ। वो इनका तीन तीन का पेयर बनाओगे, ग्यारह दूना बाईस, यानी ये कैसे आया, इनका घनमूल आ गया ना। सभी समझ गए ना?
समझ में आना चाहिए और जागते रहो आप लोग, इसलिए आपको बीच बीच में कुछ थोड़ा बहुत चुटकुल्ला भी मिलते रहना चाहिए, है ना? चेंज होता रहना चाहिए बीच बीच में। जैसे साठ वीडियो में देखते नहीं हो, आंटी लोग भाभी लोग लगी रहती हैं दस दस सेकंड में, है ना, और लोग देखते रहते हैं दो दो तीन तीन घंटे। तो मेरे पास चेंज करने का ज़्यादा कुछ नहीं है, तो मैं मुंह ही इधर उधर बनाता हूँ ऐसे ऐसे, तो लोग देखते रहते हैं हाँ देखो अब की ऐसे कर रहा है वैसे कर रहा है, भले मैथ नहीं समझ में आ रही। देखो आगे, आ, सात चार जीरो अठासी, इसका मान बताइए घनमूल में, ईमानदारी के साथ बताना, बिल्कुल पूरा ईमानदारी, फुल ईमानदारी। चालीस, पैंतीस, अड़तालीस, बयालीस, कितना आएगा? विजय, नेहा, गीता, एमडी शाहनवाज, जल्दी करें और फटाफट सेशन को लाइक भी करें आप लोग। देखो लाइक नहीं कर रहे हो, बगल में एक हार्ट वाला चिन्ह बना है उसको भी नहीं कोई क्लिक कर रहा है। हम्म, कुछ तो करो ना यार। वेरी गुड, चलिए आइए देखिए, इसका जो करेक्ट आंसर है वो सही है बयालीस। कितना है? फोर्टी टू। सबसे पहले अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम है आ, नेहा तिवारी, मेनिका गौतम, धीरज, प्रियंका, सुमन, गुफरान। आइए बाईस आएगा, कितना आएगा? बाईस। तो जिनको मैथ नहीं आती उनको मैं एक ट्रिक बता रहा हूं, एक जुगाड़ बता रहा हूं कि जितनी ज्यादा आपको आपके उनसे मोहब्बत है, किससे पता है? जिससे भी हो तुम्हें मालूम होगा, इसमें कोई बुराई नहीं, कोई मतलब पाप नहीं है, वही वाली मैथ से कर लो। लेकिन दोनों में अंतर देखो तो मैथ की किताब खोल के बैठ तो नींद आती है, समझ में नहीं आता है, और उस वाली में सब कुछ समझ में आता है, उसमें आने के बाद फिर नींद नहीं आती है, रात बीत जाती है, है ना, दिन बीत जाता है। तो वही चेंज कर लीजिए बस, इधर का उधर। अब इससे छोटा ट्रिक और कुछ नहीं हो सकता है। फिर देखिए नींद नहीं आएगी तो फिर आने लगेगी, नींद ही बीमारी है।
और नींद उन किसी भी काम में नहीं आती जिसमें मजा आता है, अच्छा लगता है, उसमें किसी भी काम में नींद नहीं आती। नींद उसमें आती है जिसमें बोरियत महसूस होती है, जबरदस्ती बैठाया जाए उसी में नींद आती है। तो थोड़ा अपने आप को मतलब चेंज करिए, माइंड चेंज करिए कि हाँ कुछ अच्छा कर रहे हैं हम, मजा आना चाहिए। और हमारी कोशिश है इसीलिए कि मजा आए, इसलिए दो दो घंटे हमें लोग देखते रहते हैं। तो ये संख्या क्या है, सम है और भाज्य है, तो दो से कंप्लीटली डिवाइड होगी, ठीक है, दो से क्या होगी, कंप्लीटली डिवाइड होगी। देखो यहाँ पे कैसे, आइए यहाँ पे देखिए सेवन फोर जीरो एट एट, विभाज्यता नियम पढ़ाया गया कि नहीं, हाँ या नहीं? क्योंकि जब आगे बड़ी बड़ी संख्याएं होंगी तो आपको दिक्कत हो सकती है। विभाज्यता नियम पढ़ाया गया कि नहीं? हम्म, बताइए। देखिए ये क्या है, आठ। अगर किसी भी संख्या का अंतिम अंक जीरो दो चार छह आठ होता है तो सम संख्या होती है और दो से पूर्णतः विभाजित भी होती है। तो इसका मतलब ये क्या है, अगर दो से पूर्णतः विभाजित भी है, सम संख्या भी है, इसका मतलब भाज्य संख्या भी है, ठीक है। तो हम क्या करेंगे, सबसे पहले इनको दो से भाग करेंगे। एक सैफी नाम से कोई कमेंट आ रहा था, इनको आधा घंटा के लिए होल्ड किया गया है, अब ये कोई कमेंट नहीं कर पाएंगे क्योंकि जिसको हम पसंद नहीं है उसको हम पसंद करते नहीं है। आइए दो तिहाई छः और ये दो सात चौदह, दो तिहाई छः और दो सात चौदह, सही है। चौहत्तर हजार अट्ठासी का आधा सैंतीस हजार चौवालीस। अब इनको देखिए लास्ट में चार है, सम संख्या है और भाज्य संख्या भी है, तो दो से फुल डिवाइड होगा, दो से फिर से भाग करेंगे आप तो दो एक कम दो और दो अठे सोलह, ठीक है, बचेगा एक, इधर जाएगा ये हो जाएगा दस, दो पंचे दस और दो दूना चार, दो दूना चार, फिर दो से दो नौ अठारह, दो दूना चार, दो छंग बारह, दो एक कम दो। अच्छा ये बानबे इकसठ कहीं सुना था हमने बचपन में, कहाँ से आया भैया ये? ये किस संख्या का घन या वर्ग है बताओ, जवाब दीजिए, किस संख्या का वर्ग या घन है, जवाब दीजिए फटाफट, चलिए जल्दी करिए। दस बजे वाली क्लास आज ना चलेगी नहीं, मैं Basic maths दो घंटे पढ़ाऊंगा, इसे मजा आएगा। ये किस संख्या का वर्ग या घन है, जवाब दीजिए फटाफट।
दस बजे वाली क्लास आज ना चलेगी नहीं, दिवाली बाद चलेगी, दिवाली बाद। संख्या का वर्ग या घन है, जवाब दीजिए फटाफट। नहीं कहो तो ये भी चला दूं मैं। ये किस संख्या का वर्ग या घन है बताइए। नहीं कहो तो ये भी चला दूं मैं। थोड़ा रुकना, बताइए। घनमूल चल रहा है ना आज। ओके, थोड़ा सा मुझे टाइम देना, मैं आ रहा हूँ, आ रहा हूँ, बस आधा मिनट। बहुत अच्छा, वेरी गुड। गुफरान खान का आंसर आ चुका है, सुमन का आ चुका है, हुसैन अब्बास, वेरी गुड। एक और लाइव स्टार्ट कर दिया, कोई सेशन को छोड़ के उसमें नहीं जाएगा, ठीक है। जो DELED वाले बच्चे वेट करते हैं जिसमें, उसको भी मैंने शुरू कर दिया है, तो इसमें छोड़ के कोई वहां नहीं जाएगा। ओके चल भाई, ठीक है, बहुत अच्छा। ये इक्कीस का है, वेरी गुड, इक्कीस का है। कोई सेशन को छोड़ के उसमें नहीं जाएगा। चलो भाई इक्कीस का है तो इक्कीस का घन क्या है? नौ हजार दो सौ इकसठ। इक्कीस से इसको भाग करेंगे कितनी बार जाएगा? इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस होता है, होता है ना। तो बिना भाग वाग किए डायरेक्ट तुम यहाँ चार चार एक लिखो और इक्कीस से इनको भाग करो, यहाँ इक्कीस लिखो, सही है। हमने बिल्कुल दिमाग नाम का चीज प्रयोग ही नहीं किया इसमें। अभी पता नहीं सही हुआ कि नहीं हुआ, नहीं लगाया दिमाग। तो देखो एक बार दिखाई देता हूं, कंफ्यूजन में होंगे ना कुछ लोग। देखो इक्कीस चौका चौरासी, बारह में से चार गया आठ, ऊपर छह उतारा, चौका चौरासी घटाओगे दो आएगा, ऊपर से एक उतारो एक, सही तो है ना, सही है ना, ठीक है, तो सब सही है। अंत भला तो सब भला। इनको दो दो का पेयर बनाओ भैया, एक में से एक दो बाहर निकला, दूसर के में से एक इक्कीस बाहर निकला, इनका मल्टीपल किया बयालीस आया, ये आंसर है। क्या है ये आंसर? किसी को कोई तकलीफ इसमें तो मुझे बता दो। हाँ यस, कोई परेशानी नहीं ना? एनी डाउट, एनी दिक्कत नहीं? ठीक है, सभी एक बार हाँ बोल दें अगर समझ में आ गया। पूजा यादव आएगा समझ में? सुमन कुमार आपको भी आ गया? अगला एक और भी नेक्स्ट घनमूल का क्वेश्चन, शांति से और प्यार से देखना। अब शांति और प्यार दोनों ना मिले तो केवल क्लास देखना। घनमूल, इसका घनमूल क्या होगा? जरा एक बार सोचिए, फिर मैं मिटा दूंगा ऑप्शन। चलो भाई, इक्यावन, अड़तालीस, इकतालीस एंड फिफ्टी फाइव। एनीवन कोई आंसर देगा? चल भाई जल्दी रेडी। यस यार, इसको मैंने लाइव तो किया बट अनलिस्टेड करके, क्या बीमारी है यार ये। कोई आंसर देगा? चल भाई जल्दी रेडी। यस, चलो ठीक है, बहुत अच्छे, ट्राई कर लीजिए एक बार, फिर मैं इसको बताता हूँ बिल्कुल विस्तार से। आ, इसमें सबसे पहला आंसर अगर कोई दिया है तो उनका नाम है गुफरान खान और अश्वनी, सुमन, प्रिया शुक्ला। प्रिया शुक्ला जी आपका बात बिल्कुल सही है कि उसको हम इक्कीस की जगह तीन और सात से डिवाइड कर सकते थे, लेकिन लेकिन हमने अभी घन दिखाया था आपको संख्याओं का, तो उसका डायरेक्ट प्रयोग कर सकें इसलिए मैंने वैसा नहीं किया, बाकी बेसिक में वैसे ही करना चाहिए था। चलो आगे बढ़े, आइए। इसका करेक्ट आंसर है ये 55। कैसे करेंगे चलो देखें आगे आइए। DELED वाली क्लास सिर्फ एप्लीकेशन में चल रही है अभी, और ये दिवाली बाद चलेगी यूट्यूब पे, अब अभी नहीं चल रही है यूट्यूब पे, दिवाली बाद चलेगी। एक सौ छाछठ तीन सौ पचहत्तर।
बढ़िया, गुड। देखिए लास्ट में फाइव है तो ये संख्या सम तो है नहीं और सम भी नहीं है और ये दो से पूर्णतः विभाजित भी नहीं है क्योंकि लास्ट का अंक पांच है। अब सवाल अगर क्या ये तीन से पूर्णतः विभाजित है, उसके लिए इसके अंकों का योगफल तीन से विभाजित होना चाहिए। अंकों का योगफल होगा छः एक सात, छः तेरह, तीन सोलह, सोलह चार बीस, तीन तेईस, पाँच अट्ठाईस, अट्ठाईस तीन से पूर्णतः विभाजित नहीं है तो ये तीन से विभाजित है ही नहीं। अब हम बिना सोचे समझे पांच से भाग करेंगे, पांच से पक्का है तो पांच से भाग करिए इनको, इनको पांच से भाग करिए करिए तो पांच तिहाई पंद्रह, ये बचे एक हो जाएगा सोलह, फिर पांच तिहाई पंद्रह, फिर बचेगा एक हो जाएगा तेरह, तो पांच दूना दस, बचेगा तीन हो जाएगा सैंतीस और पांच सते पैंतीस, बचेगा दो पचम पच्चीस। भाई तैंतीस हजार दो सौ पचहत्तर को जरा पांच से गुणा करिए, कितना आएगा, एक बार ट्राई करिए। बिक्की समझ में आ रहा है? एनी डाउट नहीं ना? जो कैंडिडेट इस क्लास में DELED के उद्देश्य से आए हों कि हम DELED वाला पढ़ेंगे, तो बाबू वो समझ लें कि DELED वाला क्लास आपका नेक्स्ट वीडियो में आएगा, क्योंकि कुछ बच्चों को इसका लिंक टेलीग्राम पे दिया गया था कि इसमें DELED का पढ़ाया जाएगा सेकंड सेमेस्टर का अर्जुन बैच, तो जो अभी इसमें नहीं चलेगा आज। बढ़िया है ना? आइए इनको फिर से हम पांच से डिवाइड करेंगे, एक बार चेक कर लेना गड़बड़ तो नहीं है ना। पांच छंग तीस, ये हो जाएगा तीन हो जाएगा बत्तीस, फिर पांच छंग तीस, बचेगा दो हो जाएगा सत्ताईस, पचम पच्चीस, बचेगा दो हो जाएगा पच्चीस, पचम पच्चीस, तैंतीस दो सौ इक्यानवे किसी का आ रहा है। सुमन सैफी सही है आपका, पक्का? कभी नहीं सही है, पूरी तरह गलत है। आ, किसी का मन में कोई और डाउट है तो मुझे बता दो एक बार। वेरी गुड, बहुत अच्छा। लवकुश आर्या सही है, ठीक है, आगे बढ़े। अच्छा छठ पचपन को अगर आप पांच से गुणा करिए तो तैंतीस दो सौ पचहत्तर आएगा। हम्म, फिर से इनको पांच से करिए, पांच एकम पांच, ये हो जाएगा सोलह, पांच तीन पंद्रह, एक बचा हो गया पंद्रह, फिर पांच तीन पंद्रह, पांच एकम पांच। अब देखिए ग्यारह का बन गया, ग्यारह का घन तेरह सौ इकतीस होता है, तो ग्यारह से भाग करोगे एक सौ इक्कीस आएगा।
ठीक है, तो फाइनल में क्या आएगा? तीन बार पाँच पाँच और ग्यारह जो है तीन बार। फाइनल में आप इनका जोड़ा बनाओगे, तीन तीन का जोड़ा बनेगा, एक पांच निकलेगा जोड़ा में से, एक ग्यारह निकलेगा, फाइनल में पचपन आएगा आंसर, खत्म। पार्थ कुमार नया टॉपिक नहीं लेना का यहाँ पे, यहाँ पे सबको समझ में आना चाहिए। प्रिंसी यादव समझ में आया? आशुतोष सभी को समझ में आ रहा भैया एकदम मस्त तरीके से। तो आप लोग सेशन को लाइक भी करिए, देखिए आधा से ज्यादा ना बच्चा लोग लाइक नहीं कर रहा है। चलिए फटाफट लाइक करिए तुरंत, तब आगे बोलूंगा, नहीं मैं एक लफ्ज नहीं बोलूंगा। आगे चलें तो ये था घनमूल। अभी इसमें और भी बहुत सारे हैं घनमूल के क्वेश्चन, जैसा कि मैं लिख दिया सत्रह सौ अट्ठाईस का बताओ कितना आएगा। क्वेश्चन नंबर यहाँ लिख दो पच्चीस, अच्छा लगेगा, अच्छा लगेगा बता दो फिर, अच्छा लग रहा है इसी पे। सत्रह सौ अट्ठाईस का घनमूल कितना होगा? इक्कीस, बारह, तेरह, पच्चीस, बयालीस आठ सौ पचहत्तर का बताओ। सभी पूर्ण घन संख्याएं हैं। बताइए भैया, बताइए फटाफट बताइए, तो बीच में ब्रेक होगा ना, क्लास का टाइम ओवर हो गया है। राहुल शर्मा, ये लाइव PVR study ऐप पे दिवाली बाद चलेगा, दिवाली बाद वैसे चलना चाहिए अभी और ना कुछ। क्या कह रहे हो? किसी को कोई डाउट है तो मुझे बता दो ईमानदारी के साथ। नहीं ना? नो डाउट, एनी डाउट किसी को नहीं? तो प्रैक्टिस भी बहुत जरूरी है, प्रैक्टिस बहुत जरूरी है। आपको घन याद होना चाहिए, बिल्कुल वैसे याद होना चाहिए जैसे आपको आपका नाम पता है। जैसे आपका कोई नाम पूछा, आपने कहा मेरा नाम पंकज है, मेरा नाम पूजा है, मेरा नाम मोहित है, लवकुश है, शोभित है, कुछ भी है। ये तो नहीं करते हो ना, कोई आपका नाम पूछे तो खुजलाते हो, थोड़ा देर सोचते हो, थोड़ा सा फिर बताते हो, कॉपी वापी लेके हिसाब किताब करते हो, नहीं ना?
तो आपको घन याद होना चाहिए। जैसे मैंने कहा इक्कीस का घन बानवे इकसठ, बीस का घन आठ हजार, हाँ, दस का घन एक हजार, ऐसे याद होना चाहिए आपको। तो बहुत अच्छा, पच्चीस नंबर में अगर हम सही जवाब की तरफ आगे बढ़ते हैं तो सत्रह सौ अट्ठाईस का आएगा बारह, क्या आएगा बारह। छब्बीस नंबर में अगर आगे बढ़ेंगे तो पैंतीस आएगा, सी वाला पैंतीस आएगा। शुक्ला जी का सही है, पूजा शुक्ला, प्रिया शुक्ला, प्रतीक शुक्ला, मोहित, सुभीष, निवास कुमार, श्वेता त्रिपाठी, हिना खातून। आगे बढ़े, कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना? देखो भाई, नाम जो है ना, आ, कुछ भी मिल जाए उसमें से एक पार्ट जिनके डबल होते हैं तो मैं बोल देता हूँ। एक दिन एक लोग बोल रहे थे कि आप जो है ऐसे ऐसे कमेंट बोलते हैं, शुक्ला यादव, त्रिपाठी, मोहित वगैरह वगैरह, इससे कोई मतलब नहीं है, ठीक है। कोई भी नाम बोले आगे पीछे किधर से भी। और दूसरी बात, आजकल मीडिया वाले इतनी गंदगी फैला रखे हैं, तुमको पता है? पता है कि नहीं? अभी देखिए देवरिया में इतना गंदा कांड हुआ था, इतना दुखद कांड हुआ था, उसमें दिखा रहे थे कि देवरिया में जो है यादवों और ब्राह्मणों के बीच में लड़ाई हो गई, मीडिया वाले मोटा मोटा हेडलाइन में, समझ रहे हो। परसों देखो दिखा रहे थे भारत पाकिस्तान में भयंकर युद्ध शुरू। मैं सभी से यही रिक्वेस्ट करूंगा कि जितने भी ये गंदे चैनल हैं मीडिया के नेशनल लेवल के, इन सबको बाइकाट करें, कभी न्यूज ना देखें, कोई मतलब नहीं, सिर्फ भड़काते हैं बस। एक छोटी सी न्यूज पाएंगे दस सेकंड पंद्रह सेकंड की, उसी को दिखाएंगे। बॉलीवुड का दिखाएंगे, देखो किसको बेबी होने वाला है, देखो कौन खाना नहीं खाया कौन नहीं नहाया, ये सब दिखाएंगे। बाकी बेरोजगार कितने घूम रहे, लाठी खा रहे हैं, कितने स्टूडेंट सुसाइड कर रहे हैं, नौकरी नहीं मिल रही, कितने लोगों की नौकरी ना मिलने की वजह से शादी नहीं हो रही, उनके बूढ़े माँ बाप तरसते रह जा रहे हैं, कितने लोगों के घर में आग नहीं जल रही, खाना नहीं मिल रहा है, वो सब नहीं दिखाएंगे। अधिकांश ऐसा केस है, है ना। लेकिन आप लोग तो समझें, पढ़े लिखे और पढ़े लिखे लोगों को राजनीति में लाएं, एक प्रकार से पढ़े लिखों को जिताएं। ये कहना आजकल भी एक क्राइम वर्ड हो चुका है, पढ़े लिखे को वोट दीजिए अगर कह दिया तो ये गड़बड़ है ना, ये भी एक प्रकार से अपराध है कहना। चलो देखिए फिलहाल आगे बढ़ते हैं, ऐसा कुछ केस हुआ इसलिए मैं ऐसा बोल रहा हूं अभी हाल ही में। आइए आगे कुछ टॉपिक पे बढ़ते हैं। अट्ठावन बत्तीस, इसका क्या आएगा आंसर बताइए, इसका घनमूल क्या होगा? एनीवन कोई बताएगा?
अगला क्वेश्चन, ये सत्ताईस नंबर आप मान लीजिए, इसको ऑप्शन भी दे दूं क्या? सत्ताईस नंबर मान लीजिए, तेरह, सत्रह, उन्नीस या अठारह। अट्ठाईस नंबर मान लीजिए, बत्तीस सात सौ अड़सठ का घनमूल। बताइए, सोलह, बत्तीस, उनतीस, छत्तीस। याद रहना चाहिए क्योंकि आपको घन याद होगा तो घनमूल भी याद होगा। इसमें सबसे पहला सही जवाब आया है वो है राजेश काजले, सलमा खान, प्रतीक्षा तिवारी, आशुतोष। अगले का सही आंसर है गोविंद सिंह का, गुफरान खान और आशुतोष राठौर। वेरी गुड। अगले का भी सही आंसर है thirty two. Question number twenty nine डाल दीजिए यहाँ पे, ट्वेंटी नाइन। ये बताइए तेरह हजार आठ सौ चौबीस, तेरह हजार आठ सौ चौबीस का घनमूल बताओ भाई। सत्ताईस, तेईस, चौबीस या उनतीस, कितना आएगा? देखो अगर बीच में मैं ब्रेक करके जाता हूं तो अधिकांश बचवा भाग जाता है, है ना, अधिकांश भाग जाता है, फिर नहीं आता है। आरती गुप्ता दस बजे वाली क्लास ये चल रही है, जो बेसिक चल रही है अभी प्रेजेंट टाइम में। आज DELED का क्लास नहीं है, DELED का क्लास यूट्यूब पे नहीं है, PVR STUDY ऐप में रिकॉर्डेड वीडियो कोर्स है। अगर आप चाहें तो जाके एनरोल कर लीजिए, और नहीं तो इंतजार करिए, चलाएंगे। DELED वाले में मजा नहीं आती, आप लोग क्लास को लाइक शेयर नहीं करते हो। दिवाली बाद चलाएंगे, दिवाली बाद चलाएंगे चौदह पंद्रह तारीख से, चाहे पाँच लोग देखोगे चलाएंगे। आ, इसका सही आंसर आएगा ट्वेंटी फोर। क्या आएगा इसका सही आंसर? Twenty four. और ऐसे ऐसे है, बहुत सारा क्वेश्चन है, बहुत सारे टॉपिक हैं, बहुत सारी चीज़ें हैं। तो चलिए कुछ और प्रैक्टिस कर लेते हैं।
कुछ और प्रैक्टिस कर लें, इसी में लगे हाथ। चलो मुझे आप लोग खोज के बताओ, ईमानदारी के साथ खोजें और बताएं। आइए ये बताइए, इसमें देख के बताओ और देखते हैं नकल करने की अकल कितने लोग को है। फटाफट बताओ। तिरालीस का घन, फोर्टी थ्री का घन बताओ, देख के नकल करके बताओ। फोर्टी थ्री का घन बताइए, सब लिखा है इसमें पचास तक। देखते हैं नकल करने की अकल कितने लोग को है जो जल्दी बताते हैं। सोना, सुमित सिंह, श्वेता त्रिपाठी, पूजा शुक्ला, अर्जुन सिंह, बहुत अच्छा, वेरी गुड, बहुत अच्छा, बहुत अच्छा है। फोर्टी थ्री का हो जाएगा मेरे यारों seventy nine thousand five hundred seven. ये आई पे काय को लिख रहा है, वही पे लिखो ना, ठीक है। अच्छा, नकल करने की अकल इसमें सबसे ज्यादा जिसको है तो उनका नाम है आ, गोविंद सिंह। हमारा उद्देश्य इसको दिखाना और इसमें पूछना यह है कि आपको ये याद हो जाए, भले देख के ही याद हो जाए, लेकिन ऐसे प्रैक्टिस होगा साथ साथ में आपको याद हो जाए। अड़तीस का बताइए, थर्टी एट का, थर्टी एट का घन बताओ। चलो थर्टी एट का बताओ, दिखा के पूछना नहीं सही है ना, कोई बात नहीं, चलो नहीं पूछेंगे दिखा के, रुको चलिए हटा देता हूं, जाने दो। आप सभी मुझे उन्नीस का बताओ, चलो उन्नीस का, उन्नीस का बताइए, उन्नीस, उन्नीस का घन बताओ। वेरी गुड, सभी को याद होना चाहिए। मनीषा, गीता वर्मा, हिना खातून, आरती सिंह, पूजा यादव, वेरी गुड। उन्नीस का देखिए काफी बच्चों ने बता लिया, काफी बच्चे गड़बड़ा गए। आपको याद रहना चाहिए, ऐसे धीरे धीरे प्रैक्टिस करेंगे, धीरे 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 याद हो जाएगा। चलो बीस का जैसे हो जाता है आपका आठ हजार, तो वैसे उन्नीस का हो जाता है अड़सठ उनसठ। सत्रह का घन बताइए, कितना? सेवनटीन का घन बताइए, जल्दी जल्दी कमेंट करिए ना, पाँच घंटा काहे को लगाते हो भाई? बहुत अच्छा। सेवनटीन का उनचास तेरह, उनचास तेरह। तेईस का बताओ, तेईस का, ट्वेंटी थ्री का घन क्या होगा? कितना? आ, बहुत अच्छे, लक्ष्मी देवी सबसे पहला जवाब है इनका। शोभित कुमार का वेरी गुड, दीपू कुमार, ओम विश्वकर्मा, प्रीतम कुमार, बहुत अच्छा बच्चा, वेरी गुड। चलिए ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है, ठीक है। कमेंट सबका दिख रहा है, बट कमेंट देखने के लिए मुझे यहाँ झुकना पड़ता है, ये प्रॉब्लम है। ठीक है, तेईस का हो जाएगा कितना? बारह, एक सौ सड़सठ। उनतीस का घन कितना होगा? उनतीस का घन कितना होगा? किशोर कुमार यादव, पिंकी राव, उनतीस का कितना होगा? ट्वेंटी नाइन का। बहुत अच्छा, सबसे पहला जवाब निवास कुमार, पूजा शुक्ला, प्रतीक्षा, ठीक है, बहुत अच्छे। उनतीस हजार समथिंग कितना? देखिए एक चीज मैं बताऊं क्या, आपको एक दिन बताया था जुगाड़ गुणा करने का, इनका घन निकालेंगे कैसे? देखो देखो देखो, ये बताया था ना, उनतीस का स्क्वायर पता है, ऐसे पहले गुणा कर लीजिए, बताया था ट्रिक कि नहीं, इनका गुणा कैसे करेंगे, हमें टेबल नहीं आता है। किनारे किनारे का गुणा करिए, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी का एक हासिल आया कितना? आठ। तिरछा गुणा करिए, नौ दूना अठारह, नौ दूना अठारह, अठारह अठारह जोड़ो छत्तीस, छत्तीस में हासिल जोड़िए आठ, छत्तीस चार चालीस चार चौवालीस, चौवालीस का चार हासिल कितना आया? चार। किनारे किनारे का गुणा करिए, दो दूना चार और चार आठ, आठ सौ इकतालीस होता है उनतीस का स्क्वायर। अब आठ सौ इकतालीस को उनतीस से गुणा कर लीजिए, बहुत अच्छा। चौबीस तीन सौ नवासी, कितना? चौबीस तीन सौ नवासी। किसी को कोई परेशानी, कोई दिक्कत नहीं ना, ये प्रैक्टिस होगा एक प्रकार से, ठीक है। और ये सारे क्वेश्चन हम बीच बीच में कुछ डिस्क्राइब करेंगे, बाकी रेगुलर क्लास में आप आओगे तो वहां डिस्क्राइब होगा, ठीक है। जैसे आ, मैंने कहा कि under root three, under root three ये लिखा है, इंटू अंडर रूट थ्री और इंटू अंडर रूट थ्री।
ये आ, किस प्रकार की संख्या है? इसको तो छोड़ो, लिखो इसका मान क्या होगा। एनीवन जल्दी गेस करिए। अगर आपको नहीं पता इसके बारे में कि कैसे होगा क्या होगा तो आप नो लिख के कमेंट कर सकते हैं। नो मीन्स मतलब मुझे नहीं पता है। पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन, तीसरा का ऑप्शन, डी वाला जीरो। ट्राई अगेन भाई, एक बार और ट्राई करिए। चलिए सेकंड क्वेश्चन, अगला ट्राई करिए, मैं बताऊंगा अभी, टेंशन लेने की कोई बात नहीं। चलो ये बताइए, सबसे बड़ी परिमेय संख्या, सबसे बड़ी परिमेय संख्या आ, क्या आपने कभी देखा है कहीं? कहीं मिली थी कि नहीं मेला वाला में, बाजार बाजार में? सबसे बड़ी परिमेय संख्या, आइए पहला ऑप्शन है शून्य ही सबसे बड़ी परिमेय संख्या है, या सौ ही सबसे बड़ी परिमेय संख्या है, या सौ हजार मीन्स एक लाख, या अनंत यानी इनफाइनाइट। बहुत अच्छा, बहुत सारे बच्चे जुड़े हैं, मुझे उम्मीद नहीं थी आज कितने बच्चे जुड़ेंगे, मुझे लग रहा था कि सब घर भाग गए हैं, लेकिन 6990 बच्चे जुड़े हैं। बहुत बहुत धन्यवाद सभी को। मुझे नहीं लग रहा था कितने बच्चे आएंगे आज की डेट में। बहुत अच्छी, चलिए हमारा एक बच्चा एक हज़ार से कम थोड़ी है। प्रतीक्षा तिवारी जी आपका कमेंट आ रहा, मोनिका जी आपका भी कमेंट आ रहा, रुचि मौर्य, शीला कुशवाहा, दीपक, समरीन, सैफी, प्रियंका, प्रशांत और गौतम राजा, हिना खातून, रंजीत, सुशील, सभी का कमेंट आ रहा है। आइए, ये तीन बार है, जब इनका दो बार गुणा होगा तो ये तीन हो जाएगा, ओनली थ्री, एंड ये रूट से बाहर निकल जाएगा, इनका कल्याण हो जाएगा जोड़ी बन जाने के बाद, सिर्फ तीन आएगा मान, और ये बेचारा फंसा रहेगा इसी में, तो ये फाइनल में तीन गुणा ये आएगा, यानी बी वाला। फर्स्ट में कौन सा? बी वाला। सेकंड क्वेश्चन का आंसर होगा डी वाला, सेकंड में डी। बहुत अच्छा, चल भाई आगे बढ़े। आइए आइए जनाब, आप ही का इंतजार था भैया। क्वेश्चन नंबर तीसरा ध्यान से देखा सभी लोग, और मैं बताओ जल्दी जल्दी फटाफट का।
संख्या एक, संख्या वन है, ये क्या है? अभाज्य संख्या है या भाज्य है? कमेंट में फट से बता दो। संख्या वन भाज्य है कि अभाज्य है या सह अभाज्य है? हाँ, बेवकूफ बनाने के लिए ऑप्शन तो होना चाहिए ना। या फिर नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं। कमेंट में आप लिखेंगे, तरीका ये है कि थ्री में अगर बी है तो थ्री बी, सी है तो थ्री सी, डी है तो थ्री डी, ये तरीका है। कोई ये चीज नहीं लिखेगा भाज्य भाज्य। अरे मिस्टर आप लाइक एंड शेयर करिए बोलिए, ठीक है। ये आप कमेंट में उत्तर मत दीजिए बैठ के, आपके लिए इतनी बड़ी अथॉरिटी नहीं है इसको करने का। आप देखिए आपका कमेंट अलग से आ रहा है, कहेंगे ये खुद ही पढ़ रहे हैं। लाइक शेयर करवाइए आप। चलिए आगे बढ़े। नेहा तिवारी जी आपका कमेंट आ रहा है। समरीन सैफी, हाँ कमेंट आ रहा है। सुशील जी आपका भी कमेंट आ रहा है। संख्या वन जो है भैया ये बिरादरी से बाहर है। जैसे इंसानों में एक मेल फीमेल होते हैं ना, एक और होते हैं, सुने हो? वैसे मान लो, लेकिन मैं इसकी बेइज्जती नहीं कर रहा हूँ इतनी बड़ी। ये मतलब ना तो भाज्य है ना अभाज्य। क्यों? क्योंकि ये भाज्य और अभाज्य में से किसी के नियम का पालन नहीं करता है, बिल्कुल निहट्ठा है। तो ये क्या है? ना तो भाज्य है ना अभाज्य है ना सहअभाज्य है। सहअभाज्य के लिए दो संख्या चाहिए, तो इसमें डी वाला ऑप्शन है। थ्री में कौन सा है? डी वाला ऑप्शन है। याद रखना ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ये अधिकतर लोग इसको अभाज्य समझ लेते हैं, अभाज्य नहीं है, सर्च कर लेना कहीं, ठीक है। मनीष साहू समझ में आ रहा कुछ? अश्वनी, आप सभी क्लास को लाइक नहीं किए, अधिकतर बच्चे नहीं किए, निवेदन है फटाफट लाइक करें और अगले सवाल की तरफ मुंह फैला के देखते रहें, मीन्स आगे बढ़े। चल भाई जल्दी से फोर नंबर आपकी मोटका लिखेंगे थोड़ा सा। ये बताइए, बहुत ही छोटी छोटी सी संख्याएं हैं, प्यारी प्यारी सी, नन्ही नन्ही सी। हम्म संख्या जीरो परमीय है कि अपरमीय? कॉन्सेप्ट सबके लिए वही है। रेफनल है, रेफनल है मतलब परमीय संख्या, इरेफनल है मतलब अपरमीय संख्या, और सी मतलब नॉन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं, हमें नहीं पता है। चलो भाई प्रिंसी यादव जी, बहुत बहुत अच्छी बात है कि आप आ गए और पढ़ रहे हैं, ठीक है, बढ़िया है। <clears throat> और अगला देखिए, कुछ ऐसे बच्चे हैं जो लगातार कमेंट कर रहे हैं और कुछ ऐसे हैं जो शर्मा रहे हैं अभी थोड़ा थोड़ा। आ, अगला नेक्स्ट क्वेश्चन किस टॉपिक का लें, टॉपिक बताओगे आप लोग? चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव, ठीक है। तो फोर नंबर में जीरो एक परिमेय संख्या है, शून्य is a rational number, A है, फोर में ए सही है। ये बताइए कि zero point zero zero five अगर इसका गुणा हो जाए किससे पता है तो का पच्चीस से, देखे मान कितना है भैया बतावा हो सब ही चला। ए, उल्टा होएगा। फाइव में जवाब दीजिए A B C D, very good, बहुत अच्छे बच्चे। जिनको भी ganit सीखना है कोई क्लास को छोड़ के नहीं जाएगा, क्लास को पूरा एंड तक देखेंगे। और अगर आप एंड तक देखेंगे तो ganit सिखाने की हमारी पूरी फुल गारंटी होती है कि आपको हम math में मास्टर बना देंगे, यानी हम आपको सिखाते हैं शून्य से, बिल्कुल शून्य से सिखाते हैं, एकदम जीरो से सिखाते हैं। ये क्लास नंबर ग्यारह बारह जो भी होगी आज प्रैक्टिस सेट है। अगर इसका सारा पार्ट आप देखेंगे इस बैच का तो आपको बहुत कुछ मिलेगा, बहुत कुछ। इसका जवाब दीजिए फिर हम लोग आगे बढ़े। चलो भाई आगे बढ़े। हम्म लिखिए अगला, DELED की परीक्षा में पूछा गया सवाल है, और उसे जिनको बेसिक सीखना है उनके लिए तो बहुत बढ़िया है। छह नंबर होएगा, सात नंबर लिखिए। निम्न में प्राकृतिक संख्या है, प्राकृतिक मीन्स नेचुरल नंबर। निम्न में प्राकृतिक संख्या है कौन सी है भैया? पहला है तीन बटा पांच, दूसरा का है अंडर रूट तीन, तीसरा का है नौ और एक बटा चार।
सेवन ए, सेवन बी या सेवन सी, क्या सही होगा? जल्दी करें फटाफट, जल्दबाजी नहीं। अश्वनी, तोमेश भरद्वाज, प्रतीक्षा तिवारी, रंजू पटेल, गीता कुमारी, प्रतिमा, गौतम, मोहम्मद, सबके कमेंट्स आ रहे हैं। चलो भाई देखो, जिनके सेकंड नाम है हम किसी किसी का एक ही नाम बोलते हैं तो नाराज ना हुआ करें। नेचुरल नंबर इसमें है तो सबसे पहला जवाब अगर सेवन में कोई दिया है तो ऐसी महान आत्माओं में सबसे बड़ी आत्मा का नाम है गोविंद सिंह। और उसके बाद में सही तरीके में अंजलि राव ने कमेंट किया है, समरीन सैफी, शीला और हीना खातून। आइए, इसमें जो नेचुरल नंबर है वो है कौन सा? नाइन। सी वाला सही है। कौन सा है? सी वाला सही है। प्राकृतिक संख्या वन से लेकर अनंत तक होती है ना। क्वेश्चन नंबर आठ, आठ नंबर में ये बताओ कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या कौन सी है? सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या। चल भाई जल्दी से, स्मॉलेस्ट नेचुरल नंबर। हम्म, सब पटाखे फोड़ रहे हैं खोपड़ी पे यार, मेरा तो दिमाग ही काम करना बंद कर देता है। बहुत अच्छा, वेरी गुड। आगे नाइन नंबर, हाँ, संख्या सोलह के अपवर्तक है। बहुत अच्छा, अच्छा, very good, very good, very good. इसका सही जवाब है सबसे छोटी नेचुरल नंबर वन है।
नॉन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। नाइन नंबर में जवाब दीजिए। प्रियंका भरद्वाज, आंसर तो बता ही रहा हूं मैं, थोड़ा सब्र रखिए। रुचि मौर्य, बहुत अच्छा। प्रिंसी यादव, संकज कुमार, भाई पंकज सुना था, रंकज सुना था, संकज भी सुन लिया। जनसंख्या इतनी बढ़ रही है कि नाम लोग तोड़ मरोड़ के रख रहे हैं। संख्या सोलह के अपवर्तक, अपवर्तक को इंग्लिश में फैक्टर बोलते हैं और इसको आप विभाजक भी कह सकते हैं, ठीक है। तो अगर हम सही जवाब की बात करें नाइन नंबर सवाल का, तो सबसे पहले जिन्होंने दिया है उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा। अपवर्तक को फैक्टर बोलते हैं, फैक्टर। गुणनखंड भी बोलते हैं क्या? हाँ, गुणनखंड भी बोलते हैं। अ, सबसे पहला जवाब दिया शीला कुशवाहा ने और सुशील कुमार यादव दूसरे नंबर पर हैं, बाकी उसके पीछे सब लोग लगे हुए हैं। अ, क्वेश्चन नंबर दस, क्वेश्चन नंबर दस ये बताइए, वन माइनस, माइनस माइनस का है लिखे, लिखो आठ यक्स स्क्वायर को पूर्ण वर्ग बनाने के लिए, बनाने के लिए क्या जोड़ा जाए? चलो भाई बताओ, है इसमें क्या जोड़ा जाए? पूर्ण वर्ग बनाने के लिए क्या जोड़ा जाए? पहला है इसमें यक्स जोड़ दो भैया, दूसरा का है आठ जोड़ दो, तीसरा का है शून्य जोड़ दो, और चौथा है नहीं दिल मानता है तो सोलह एक्स का स्क्वायर जोड़ दो। जवाब दीजिए। जिनको ना आ रहा है वो कमेंट में नो लिखेंगे, हम जान जाएंगे कि आपको नहीं आ रहा है, इसमें कोई घोर बेइज्जती नहीं है। हार नहीं माननी चाहिए, कोशिश करते रहना चाहिए। हम्म, आप लोग क्लास को लाइक शेयर करें। देखिए ये दिवाली और धनतेरस की वजह से बच्चे कम हैं, इसके डबल बच्चे होने चाहिए डेली। मैंने बताया कि इसका रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, कतई नहीं मिलेगा बाद में। जो लोग दिवाली मना रहे हैं मनाने दो, धनतेरस है आज, अभी दिवाली थोड़ी है, और वो भी जो है अभी दो दिन बचा है। तो ये थोड़े कि हम त्यौहार के दो दिन पहले बंद कर देंगे, त्यौहार के तीन दिन बाद तक बंद किए रहेंगे, नहीं।
सरकारी काम नहीं है। बहुत अच्छा, इसमें कुछ नहीं जोड़ना है, इसमें कुछ नहीं जोड़ना है कि जोड़ना है? ए भैया पूर्ण वर्ग बनाना है। क्या बनाना है? पूर्ण वर्ग। गजब मुसीबत है यार, हम तो पूर्ण घन समझ रहे थे। तो देखिए यक्स तो नहीं बढ़ाना है, यक्स तो ठीक है ठाक है अवस्था में, पूर्ण वर्ग है। ये नाइन मतलब मीन्स इसको बनना चाहिए ना, तो नाइन कैसे बनेगा ये? नाइन क्या जोड़ेंगे? हम्म देखिए सबसे पहले इनकी कहानी समझिए, आंसर इसमें भले कोई ना सही हो। देखो जो पूर्ण वर्ग संख्याएं होती हैं साथी मेरे, उनका मतलब पहले समझो, ऐसा कुछ होता है। ए रुक जा, देखो जैसे संख्या चार है, ये पूर्ण वर्ग संख्या है। इसका मतलब क्या है कि इसको हम किसी संख्या के ऐसे स्क्वायर को रूप में लिख सकते हैं, दो का स्क्वायर, लेकिन आठ ऐसा नहीं होता है। और अगर हम तीन का स्क्वायर बात करें तो नौ होता है। तो जो आठ है चार और नौ के बीच में है, तो कैसे बनेगा? मतलब जोड़ने की बात हो रही है, तो या तो इसको माइनस में कुछ जोड़ करके चार बना दो, और या तो प्लस में कुछ जोड़ करके नौ बना दो, ठीक है। तो इसमें फिलहाल ऑप्शन तो कोई नहीं सही है, लेकिन हमें लाना क्या है? दो रास्ता है, एक तो आप आगे बढ़ जाओ तो इसको नौ एक्स स्क्वायर बना दो, एक आप इसको पीछे लेके चले जाओ और चार एक्स का स्क्वायर बना दो। तो आगे बढ़ना जिंदगी में सीखा है मैंने, इसीलिए जो डिजिटल बोर्ड है ना, ये जमीन से चार फुट ऊपर लगा है। एक तख्ता मैंने बनवाया बाद में, पहले इसको पहले ही ऊपर लगवा दिया था। यहाँ पे ऐसी बात आई तो मैंने बता दिया क्यों, क्योंकि जो पोडियम था काफ़ी बड़ा था, अगर इसको नीचे लगवाता तो पोडियम कटवाना पड़ता। मैंने कहा कटवाएंगे नहीं बिल्कुल, हम सब ऊपर करवा देंगे, ठीक, छोटा नहीं करने का। आइए ठीक है, तो हम क्या ले आएंगे, नौ एक्स का स्क्वायर, हम इसमें जोड़ देंगे एक यक्स का स्क्वायर, यानी ये हो जाएगा नौ एक्स का स्क्वायर। फाइनली अगर हम बात करें तो इसमें यक्स का स्क्वायर जोड़ना चाहिए, क्या? यक्स का स्क्वायर। यहां पर अगर ये ऐसे होता तो वन दस का ए सही था, आठ ऐड करके सोलह कर सकते हैं। जो लोग कह रहे हैं वो थोड़ा सा दिमाग लगाएं, इसमें आठ नहीं जुड़ेगा अकेले, ये आठ नहीं जुड़ेगा। ये वैसा घर है जहां पे सिर्फ फैमिली वाले रहते हैं, बैचलर अलाउ नहीं है, तो डबल डबल जो रहेंगे वही जुड़ेंगे। यानी आप ऐसे समझो, यहाँ पे थोड़ा सा <coughs> आठ यक्स का स्क्वायर, इसमें हम ऐसे आठ नहीं जोड़ सकते, जुड़ेगा ही नहीं है। हम्म? और दूसरी बात ये, अगर हम नौ पहले पा जा रहे हैं तो हम सोलह तक काहे जाएँगे? हम्म? हाँ, आप ऐसा कर सकते थे, आठ एक्स का स्क्वायर जोड़ सकते थे, ये पॉसिबल है, ऐसा आप कर सकते थे। लेकिन जब हमें इसमें यक्स का स्क्वायर जोड़ने से काम चल जा रहा तो हम आठ एक्स्ट्रा काहे जोड़ेंगे? ठीक है, आपका भी आंसर सही है, ऐसा हो सकता है अगर ऑप्शन में होता तो। क्वेश्चन नंबर कौन सा होगा? नाइन, इलेवन। चलो भैया ये बताइए कि <clears throat> किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र क्या होता है? इसको आप ऊंचाई कर लीजिए, अच्छा लगेगा। ऊंचाई मीन्स हाइट, ऊंचाई। विशाल, गोविंद सिंह, प्रियंका कुमारी, किसी को कोई डाउट नहीं ना? बहुत अच्छा, चलिए ठीक है। किसी त्रिभुज के क्षेत्रफल का सूत्र जो होता है वो होता है वन अपान टू आधार into height. Option number A, eleven में कौन सा? ए नंबर। ट्वेल्व नंबर में आगे बढ़िए। और टॉपिक मुझे कुछ डिसाइड नहीं पूछना कहाँ कहाँ से, क्योंकि बहुत लंबा कहानी है, क्वेश्चन अगर आगे होता तो बढ़िया रहता। ये बताइए कि सबसे बड़ा अधिक कोण कितने अंश का होता है? सबसे बड़ा अधिक कोण कितने अंश का होता है? इसको इंग्लिश में ऑब्ट्यूस एंगल बोलते हैं।
सबसे बड़ा अधिक कोण, जल्दी करें सभी, जल्दबाजी नहीं, फटाफट। चल भाई ट्वेल्व नंबर में जवाब। चलें आगे, बढ़िया, ठीक है चलो। तो सबसे बड़ा जो अधिक कोण है साथियों वो होता है क्या, वन सेवन नाइन। जो लोग डी बता रहे हैं उन्हीं का सही है। एक सौ अस्सी वालों का मैं भ्रम दूर कर दूं, मैं भैया कहां से पढ़े हो? एक सौ अस्सी जो है अधिक कोण नहीं है, एक सौ अस्सी से छोटा होता अधिक कोण, ठीक है। बहुत से बच्चे एक सौ अस्सी बता रहे हैं, एक सौ अस्सी जो है वो अधिक कोण नहीं है, उससे छोटा होता है, उससे नीचे होते हैं अधिक कोण, उससे बड़े नहीं होते हैं, ठीक है। देखो ये चीज होता है अधिक कोण का, बता ही देता हूं मैं। अधिक कोण समकोण के बाद शुरू होता है, जहां तक मुझे पता है नाइन वन से लेके वन सेवन नाइन तक, यानी इसके बीच में जितने भी कोण आते हैं, 95 का हो गया, 150 का हो गया, 165 हो गया, 170 हो गया, 175 हो गया, 155 हो गया, सब अधिक कोण है। लेकिन एक सौ उन्यासी के ऊपर अधिक कोण नहीं होता है। एक सौ अस्सी वाला ऋजु कोण होता है, स्ट्रेट एंगल कहते हैं इंग्लिश में, और उसके ऊपर बृहत कोण हो जाता है, अधिक कोण नहीं होता उसके ऊपर। तेरह नंबर बताओ, एक सौ इकसठ अंश के कोण का नाम बताइए, इसका नाम बताइए क्या होगा। जल्दी करें और फटाफट सभी साथी सेशन को लाइक करें। देखिए सिर्फ और सिर्फ उन्नीस बचा है शतक लगाने में, चलो फटाफट लाइक कर दो भाई। अधिक कोण इंग्लिश में ऑब्ट्यूस एंगल बोलते हैं, क्या बोलते हैं? Obtuse angle. Question number thirteen. आज हम आपकी ना एक नए अपने साथी से मुलाकात करवाने वाले हैं, देखना अभी अभी मेकअप वेकअप कर रही थोड़ा सा, अभी दिखाता हूं, आप सब लोग एक्साइटेड होंगे आखिर कौन है वो। अगर वो शर्मा जाएंगे तो यहाँ आएंगे भी नहीं, इसलिए आप लोग थोड़ा सा कुछ ज्यादा नहीं बोलना। चलो भाई हम्म, अगला, इसका मान क्या होगा? दस, बारह, नौ, आठ।
एक्स बटा दो, एक्स बटा तीन बराबर दस, कितना आएगा? दिव्यांशी बिल्कुल सही है। हीना खातून, लक्ष्मी, प्रियंका, मोहम्मद हसन, वैकेंसी किस क्षेत्र में, किस डिपार्टमेंट में, नंबर पर संपर्क करिए। प्रज्ञा पांडे, फूलचंद्र, अरे नहीं मेरे दोस्त हैं यार, वो डीके सर हैं, इतना भी मजाक चलता है थोड़ा बहुत। आइए सर, आइए एक बार दर्शन दीजिए इन लोग को। आ, बहुत अच्छा, इसका आंसर क्या होगा? आप सभी समीकरण हल कर लेते हो ना? देखो ऐसे करेंगे क्रॉस मल्टीपल, तो ये हो जाएगा तीन एक्स प्लस इधर का गुणा करोगे दो एक्स, ऐसे इधर का करोगे तो दो तिहाई छः बराबर दस, तो तीन दो पाँच एक्स बराबर इनका क्रॉस मल्टीपल करोगे साठ, एक्स बराबर साठ बटा पाँच। चच्चा लोग डेली क्लास में आओगे तब समझ में आएगा, इसे हवा में ना आए। ये कोई रील नहीं है कि ऐसे ऐसे खिसका दिया तो ऐसे ऐसे हो गया बस खत्म, ऐसे नहीं होता इसमें। थर्टीन में बी वाला सही। फोर्टीन नंबर क्वेश्चन अगर हम पहले फिर लिख के रखे रहें तब तो अच्छा लगता है, सुंदर रहता है, हम्म, लेकिन अगर हम यही सामने लिखे ला करके तो थोड़ा सा टाइम लग जाता है। लेकिन हम कहीं से नकल वकल करने को पाई जाए ना तो जल्दी जल्दी लिख देते हैं, दिमाग ना लगाना पड़े। दस गुणा तीन, अरे मैं मजाक में बोला सर, आपके शर्मा गए, कहें ऐसे बोल दिया बेइज्जती करवा दिया, नहीं आएंगे सामने। हाँ तो इसका मान क्या होगा? Anyone? Thirty five, thirty seven, thirty eight and thirty nine. चलिए जल्दी फास्ट। कुछ लोग सोच रहे होंगे पता नहीं कहाँ से ला ला लिख दे रहा है। इसमें कितने नए बच्चे हैं जो पहली बार आज क्लास में आए हैं? ईमानदारी से हाथ उठाइए। Basic math के बहुत से छात्र हमारे साथी हैं इच्छुक अभ्यर्थी, इसीलिए ये क्लास चल रही है, बाकी DELED वाली क्लास नहीं चल रही है।
एक चीज और जान लो सभी लोग, ये क्लास सिर्फ और सिर्फ आप यूट्यूब पे लाइव देख सकते हैं। लाइव एंड होने के बाद इसके सारे वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे, बीच बीच के कुछ पार्ट आपको मिल जाएंगे बस। और ये बैच हम आपको पूरा फ्री पढ़ाएंगे। जो बच्चे पाँच पाँच सौ रुपये या हज़ार रुपये जमा करके भी लिए हैं ना, वो सारा चीज़ इसमें पढ़ाएंगे। बस आपको डेली लाइव आना है, लाइव नहीं आओगे इसके रिकॉर्डेड वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे। एक चीज़ और जान लीजिए, लेकिन उसके साथ में क्या कि अगर आप डेली आते हैं किसी कारणवश इमरजेंसी में आपका क्लास छूट जाता है तो हमारे पास ऑप्शन है, आप अपना ईमेल आईडी हमें व्हाट्सएप पे भेजिए, हम आपको क्लास का एक्सेस दे देंगे, वो क्लास आपके ईमेल के माध्यम से आपको दिखेगा प्राइवेट ग्रुप, ठीक है। तो बिल्कुल सुरक्षित हैं आप, यहाँ पे फ्री पढ़ सकते हैं। महीने में पांच क्लास आप छोड़ सकते हैं, उसको हम भेजेंगे आपको, पांच पांच छूट रहेगी आपको, उससे ज़्यादा नहीं। अगर आपने उससे ज़्यादा गड़बड़ किया तो ख़त्म, फिर नहीं मिलेगा। इस बैच में होगी कम से कम अस्सी नब्बे क्लास। तो कितने क्वेश्चन हो गए थे अब तक, एक नजर डालिए पीछे। फोर्टीन नंबर, इसका सही जवाब है अड़तीस। चौदह में सी वाला सही है। कितने लोगों के नाय समझ में आओ भैया, सी वाला सही है, कितने लोग नहीं समझे थे? फोर्टीन नंबर में कोनो बताया ही नहीं था, सब शर्मा रहे थे। हम्म देखो मैं बताता हूं तुम्हें, ये माइनस है तो माइनस ऐसे रहने दो, चौदह में से इसको घटा लो भैया, माइनस का तेरह आएगा। हाँ धन ये तीस माइनस पाँच, सही तो होना चाहिए, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा, प्लस प्लस जोड़ लो, तिरालीस माइनस पाँच। का भाई लोग बुझान कि ना बुझान? बुझाएगा ना, बुझाए बुझाए बुझाए, धीरे धीरे। पंद्रह नंबर क्वेश्चन पे आगे बढ़िए, आइए पंद्रह नंबर पे आगे बढ़िए। नीचे स्क्रीन पर मोबाइल नंबर चल रहा है, नीचे धीरे धीरे देखिए डोल रहा है। जिनको कोई प्रकार की इंक्वायरी है उस पर मैसेज करें या दिन में फ़ोन कॉल करें।
रेक्टेंगल किसे कहते हैं जानते हैं आप? हम्म, रेक्टेंगल किसे कहते हैं बताइए। निम्न में अभाज्य संख्या है। बहुत बार पूछा हूं ये सवाल और हर बार तुम गड़बड़ा जाते हो। बिल्कुल ऑनलाइन वाली मोहब्बत की तरह फंस जाते हो। देखो कैसे बताता हूं अभी विस्तार से, आओ। अभाज्य संख्या कौन है? 102, एक सौ दो के बाद सत्रह, हम्म, नब्बे और सतासी, और बी और डी दोनों ऑप्शन सही है। बी और डी का मतलब 117 भी और सतासी भी दोनों। बताइए पंद्रह वाले में जवाब दीजिए। विशाल यादव, रुचि मौर्य, प्रज्ञा, जल्दी करें। फूल चंद्रा भैया बताओ, लखन करण कितना आई हो? देखिए मुझे पता था कि अक्सर लोग धोखा खाएंगे, अक्सर ये वही लोग हैं जो प्यार मोहब्बत में धोखा खाते हैं। जैसे देखिए हमारे सर भी बैठे हैं, अरे हम खुद खड़े हैं, हम भी खाए हैं, उसमें कौन सी बड़ी बात है। इंसान धोखा खाने से ही सीखता है, ठीक है। बातों से ही नहीं समझ में आती है जिंदगी, कुछ हादसे भी जरूरी है जिंदगी जीने के लिए। देखिए धोखा खाने का यहाँ मतलब मैं क्यों बताया, आ, इसको मैं उससे कंपेयर क्यों कर रहा हूँ आप लोगों के पहला पहला प्यार से, पता है? क्योंकि उसमें भी जब पहला पहला रहता है ना तो ज़्यादा कुछ आदमी पूछता जानता नहीं है कि बाबू मेरा गुस्सा हो जाएगा ज़्यादा अगर मैं इसके कुछ खिलाफ करूंगा तो या करूंगी तो। तो जो तू कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है। और बाद में हकीकत पता चलने के बाद फिर कुछ ज़्यादा गड़बड़ हो जाता है, फिर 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 मतलब जानी रहो आगे क्या ही बताऊं, चलो छोड़ो जाने दो। तो वैसे इनका क्या कनेक्शन है इसमें? वही है कि पहला पहला देखा और लगा कि वो क्या है, अभाज्य है। देखने पर जो चीज़ आपको महसूस होती है वास्तव में वो सही होती नहीं है। ऐसे मैंने इसलिए आपको उस प्यार से मतलब कंपेयर किया। उसमें क्या होता है, लोग देखबे तो करते हैं, देखने में अच्छा लगा, बाकी आप समझ ही सकते हो, इतना बड़े हो, कुछ नहीं कहना ज़्यादा, ठीक है। तो देखने पे ये अभाज्य भाज्य पता नहीं चलती है, उसको महसूस करना पड़ता है। पहले इस्तेमाल करें फिर विश्वास करें। आइए इस्तेमाल करके दिखाते हैं कैसे। देखो इधर साइड में, इसको ज्यादातर लोग अभाज्य बताते हैं क्योंकि देखने पे ही अभाज्य लगती है, लेकिन ऐसा है नहीं। इसका फैक्टर करेंगे वन, और फिर अगर आप इसे तीन से भाग करिए तो तीन से भी ये डिवाइड हो जाएगी। भाग करके देखिए, तीन से भाग करिए, तीन दूना छः, तीन नौ सत्ताईस, उनतीस आएगा। यानी ये उनतीस से भी डिवाइड है और फताफी तो खुद अपने से डिवाइड है ही, तो इसके जब चार फैक्टर हैं तो ये अभाज्य तो है नहीं। हम्म, अभाज्य तो है नहीं, यानी ये संख्या क्या है, वन से भी डिवाइड है, खुद से भी डिवाइड है, बाकी दो जगह और भी दो संख्या फिर डिवाइड है। अभाज्य संख्या की परिभाषा होती है कि वो संख्या वन से डिवाइड हो, बाकी खुद से हो, बाकी और किसी से ना हो। समझ रहे हो? जैसे हम लोग के देश समाज में होता नहीं शादियों में क्या कि किसी भी एक रिलेशन में एक शादी में दो इंसान होते हैं, दो कपल है ना, अगर एक एक्स्ट्रा हो गया तो वो अवैध माना जाता है। तो वैसे क्या यहाँ पे दो ठीक एक्स्ट्रा है, समझ रहे हो कि नहीं? तो ये भाज्य वाला जो संबंध है उसको ये वैध नहीं साबित करते, ये दोनों एक्स्ट्रा है। तो ये क्या है, अभाज्य संख्या नहीं है, तो ये अभाज्य है नहीं भैया, तो ये वाला ऑप्शन तो गलत है, और जो लोग इसको बता रहे थे ये भी गलत है। तो फिर सही कौन सा है? इंग्लिश में इनको prime number and composite number बोलते हैं। अभाज्य मीन्स, सॉरी प्राइम में तो बोलते हैं ना, हाँ प्राइम नंबर बोलते हैं, ठीक है। तो ये अभाज्य है क्या, कितने किससे डिवाइड होगा? हम्म, देखो धोखा क्या महाधोखा हो गया, इसमें एक और ही अभाज्य नहीं है, दो से तो डिवाइड है नहीं है, तीन से चेक करो, ऐसी संख्या तीन से विभाजित होती है जिनके अंकों का योगफल तीन से डिवाइड होता है। इनके अंकों का योगफल करिए एक एक दो सात नौ, मतलब ये भी तीन से डिवाइड है, इसमें कोई भी अभाज्य नहीं थी, देख लो। चले थे ढेर सारी उम्मीद लेके ना, सब गड़बड़ हो गया ना। एक भी संख्या इसमें जो है अभाज्य नहीं है, सारी संख्याएं भाज्य हैं। तो कौन कौन सही आंसर दिया था? देखिए पूजा शुक्ला कह रही है कि मेरा आंसर सही दिया है, मोहम्मद हसन भी बता रहे हैं 117 है अब, ठीक है ठीक है 117। कंफ्यूजन इसीलिए करवा रहे थे आप लोगों को कि आप लोग थोड़ा तो समझो। हम्म, दूसरी बार धोखा हुआ ना, धोखा बात याद आई इससे एक चीज और, अगर इंसान जिंदगी में एक बार धोखा खाता है ना तो धोखा देने वाले की गलती है, और अगर दोबारा फिर वहीं उसी चीज से उसी दशा में उसी कंडीशन में धोखा खाया तो फिर धोखा खाने वाले की गलती है, नालायक है, मूर्ख। बिल्कुल सही, यस सर। आइए आप आइए, दर्शन दीजिए, आइए। हम्म, आइए। अब क्या पकड़ के लेके आऊं, गोदी में उठा के? क्या गोदी में लेके आऊं क्या इनको? मेकअप वेकअप कर लिए, रुको लेके आता हूँ। लड़के बहुत मोटिवेट होंगे, उत्साहित होंगे, देखिए अभी क्या चीज निकाल के दिखाते हैं सर। आइए जल्दी आइए।
शर्मा रहे हैं, अभी नहीं आ रहे हैं, अभी देखिए आते हैं। चलो भाई अगला एक आध क्वेश्चन और बताते हैं, तब तक आइए आप यहाँ खड़े होइए, थोड़ा देखिए ऐसे झांकिए, देखिए कैसे दिख रहे हैं आप, आइए। हम तो मुंह भी नहीं धुले हैं, आप तो कम से कम चमकाए हैं, थोड़ा सा अच्छा लग रहे हैं।
बताएंगे।
आ, तो एक और ये बताइए कि सेवन अपान थ्री व फाइव अपान नाइन में कौन बड़ा है? <coughs> कौन बड़ा है? इसको अगर हम P से नाम दें, इसको Q से, तो बताइए P और Q में कौन बड़ा है? चलो भाई <coughs> जल्दी करें, बहुत जल्दी करें इसको, तो एक नजर में इनको पकड़ के लेके आता हूँ, ढकेल के पीछे से तो आएंगे, रुकिए। चलिए
राधे राधे भाई लोग।
तुम्हारी आवाज नहीं जाएगी, मैं ले आऊं। लीजिए। तो ये है हमारे दिनेश सर, और ये भगवान से दुआ करिए कि दोबारा फिर नजर आए यहाँ, नहीं तो देखिए पता नहीं कहाँ जाने वाले हैं। आवाज आ रही? ये बहुत अच्छा ganit पढ़ाते हैं, आप इनको एक बार देखिए तो, लेकिन इनसे ganit नहीं पढ़वाएंगे, ये कुछ एक्स्ट्रा सब्जेक्ट आपको पढ़ाएंगे जिसमें मजा आएगा। बोलिए, देखिए तो पीछे बचा के रखिए, नहीं गिर जाएगा कपड़े।
हाँ राधे राधे भाई लोग, आवाज़ जा रही है आप लोग के पास में?
हम्म, जा रही, पूरा जा रही, वो सिग्नल दिख रहा है ना।
अच्छा अच्छा, बताइए सर अच्छे लग रहे हैं कि हम अच्छे लग रहे हैं जो बता रहे थे मोड़ <laughs> मेकअप करके आ रहे हैं, बताइए। मेरे तो साफ तो यही दिख रहे हैं।
अरे क्वेश्चन दीजिए आगे पहले,
<laughs>
पहले क्वेश्चन दीजिए, अच्छे लगेंगे बाद में। दिख रहा है ना?
आज सर से एक क्वेश्चन लगवाते हैं, देखिए लगा पाते हैं कि नहीं, आप लोग से लगवाते रहते हैं हमेशा।
नहीं हम लगवाएंगे नहीं आपका क्वेश्चन बिल्कुल भी। चलिए अगला, इसको यहाँ से नेक्स्ट करिएगा या वहाँ रिमोट से।
<clears throat> इरेज करें,
हम्म, तो रखिए, तो इरेज मत करिए, चेंज करिए।
एक क्वेश्चन लगाइए सर, आइए आप। <laughs>
छोटा छोटा क्वेश्चन, ये Basic maths वाले हैं, ये ना भूलना।
इसका आंसर बताइए आप लोग।
तो नंबर डालोगे? हाँ।
सत्रह होगा, कमेंट इसमें कहाँ रहा?
कमेंट मत देखो।
हाँ इसका आंसर बताइए आप लोग, एक क्वेश्चन और दे रहे हैं हम आपको।
<laughs>
<laughs> क्या कह रही? आंसर बताएंगे तभी तो आगे बताएंगे हम।
आंसर लिखो ऑप्शन तो यार इतना बड़ा आंसर कैसे लिखेंगे लड़के?
इसके लिए ऑप्शन है आपके पास।
बहुत जल्दी करिए एक क्वेश्चन में आ रहा हूँ तो भाग जाएँगे जा रहे भाग जाएँगे।
अच्छा। आइए आप लोग को हम इसको बताते हैं कैसे लगाएँगे। एज कैसे हो गई? अच्छा। ये वाला एक क्वेश्चन बेसिक जो होता है आप लोग को सर बताए होंगे, जो होता है जैसे दोनों नंबर पे अगर बार होता है तो सर ऐसे लेते हैं बत्तीस अपान जितने अंक पे बार रहता है उतने नीचे नाइन रख देते हैं। लेकिन इसमें एक अलग नंबर ऐड हुआ है जिसमें चार है, जिस पे बार उसके ऊपर दिया नहीं गया है। तो इसको आप ऐसे लगाएँगे, इसको चार सौ बत्तीस पूरा लिखेंगे और माइनस में इस नंबर को करेंगे। यहाँ पे डबल नाइन है, डबल नाइन लेंगे। एक चार है जिसके ऊपर बार नहीं है, उसको ज़ीरो ले लेंगे। अब इसको सॉल्व कर लेंगे, बत्तीस से चार जाएगा कितना होगा? सॉरी बारह से चार जाएगा आपका आठ बच जाएगा। ये आपका आंसर होगा।
धन्यवाद।
<laughs> ये ज़्यादा बड़ा थोड़ी ना है, लगा थोड़ी ना केवल लग रहा है ज़्यादा बड़ा है।
बच्चों को समझ में आना चाहिए ना अभी इस टाइप को बताए ना।
अच्छा।
और नेक्स्ट पेज पर पहुँचे यार रिमोट छोड़। ठीक है बात
एक एक क्वेश्चन इस पर लगाइए, आप लोग लगा दीजिए, उसके बाद सर आके पढ़ाएँगे आप लोग को।
पतला पतला लिखो।
ये आपका हो गया।
छोटा तो लिखो एकदम।
इसका आंसर आप लोग बता दीजिए। कॉपी में लगा के बैठिए, ऐसे थोड़े ना बैठेंगे, क्लास ले रहे होंगे आप लोग। मैथ पढ़ रहे हैं, जीएस थोड़ी ना पढ़ रहे हैं।
पढ़ लो काफ़ी कमेंट देखने बोलता क्या नहीं?
कमेंट में दीपक जी हैं और सब बच्चियां हैं जो कि
लड़की के नाम तुम बोलो कि नहीं? कसम खाए हो।
लड़कियां क्या बोलूं अब।
चलो आओ, हो गया तुम्हारा खत्म।
इसको लगाइए आप देखिए। आइए सर पढ़ाइए आप।
तो देखिए भाई दिनेश सर का टाइम ओवर हो गया, ये बहुत बड़ा बड़ा क्वेश्चन लगवा रहे हैं, आप लोग नहीं लगा पा रहे हो, हमको भी नहीं आएगा, तो ये सब सवाल हम लोग नहीं करते हैं ना, छोटे बच्चे हैं। आ, बार वाले क्वेश्चन, पहली बात तो DELED में ये है नहीं, और Basic math में मैंने इसको पढ़ाया है ट्रिक में। इसका बेसिक में कैसे करते हैं जानते हो कि नहीं? बताया था ना, इसको एक्स के बराबर मानते हैं, जो कैसे निकालते हैं, तो जो बता रहे हैं ट्रिक वाला होता है वो, ठीक है। रिमोट दीजिए। नहीं नहीं, ये लड़कियों का नाम नहीं लेते हैं, इसीलिए नहीं बोल रहे थे कमेंट। कह रहे हैं दीपक जी हैं, बाकी सब लड़कियां हैं, क्या नाम बोले, इनको थोड़ी दिक्कत होती है। तो देखिए इसमें जो है, जैसे ये क्वेश्चन लगवाएं सेम टू सेम ये भी है। यहाँ पे देखिए, ध्यान दीजिए, इससे कंपेयर करिए क्या है। इससे अगर आप कंपेयर करिए तो दो संख्या पे बार लगा है, एक संख्या पे नहीं लगा है। तो टोटल संख्या में से जिस पे बार नहीं लगा उसको घटा देते हैं, और जितनी संख्या पे बार लगा उतनी बार नौ बढ़ा देते हैं बस, ठीक है। और फिर जितनी संख्या पे बार नहीं लगा नीचे उतना जीरो बढ़ा देते हैं। चलिए आगे बढ़े। तो आप ये बताइए, छोड़िए ये सब क्वेश्चन, ये सब क्वेश्चन हम बताने लगेंगे तो आप लोग को मजा नहीं आएगा। हम वो पढ़ाते हैं जो मजा आए आप लोगों को, है ना, मजा आनी चाहिए। DELED वाले बच्चे हैं, Basic math सीखने वाले हैं। तो ये बताइए इनमें सजातीय कौन है? सजातीय व्यंजक, लाइक टर्म्स, लाइक टर्म्स बताइए। पहला ए वाला है seven y square x square और तीन एक्स स्क्वायर, एक बटा तीन x y square x y square minus नौ y square x. Like terms बताइए फटाफट, सजातीय व्यंजक कौन है इसमें? क्वेश्चन नंबर यहाँ सोलह या सत्रह कुछ भी लिख लीजिए, पता नहीं कितना नंबर डाल दिए थे पहले ही एक्स्ट्रा में, सत्रह जान लीजिए। चलो जल्दी करें फटाफट। हम्म छोड़िए, जाने दीजिए। चलिए बहुत अच्छा, वेरी गुड फूलचंद्र जी बहुत अच्छे, पंकज कुमार, प्रतीक्षा, अंजलि और अनुज, अंजू, शोभित, नेहा, प्रिया, गीता, रुचि, विकास, सबके कमेंट आ रहे हैं। कमेंट करिए सत्रह ए, सत्रह बी या सत्रह सी, क्या कह रहे हो आप?
सत्रह ए, सत्रह बी या सत्रह सी? वैसे वन नाइफ नंबर है कह रहे हैं, फ़िलहाल सत्रह लिख दो अभी के लिए। क्या कह रहे हो? डोंट डिस्टर्ब. आगे चले नेक्स्ट। बहुत अच्छा। देखिए सजातीय पद क्या होता है साथियों? आ, सबसे पहले उनके जो चर पद होते हैं, वेरिएबल सेम होने चाहिए एंड पावर सेम होनी चाहिए, बस। वेरिएबल एंड पावर सेम होनी चाहिए, बाकी माइनस प्लस हो, गिनती कुछ भी हो, उससे कोनो मतलब नहीं, ठीक है। जैसे देखो इसमें वेरिएबल क्या है, वाई, वेरिएबल को ही तो चर बोलते हैं ना, चर पद। इसमें एक्स, इसमें एक्स, वेरिएबल ही सेम नहीं है, जाति ही समान नहीं है, पावर तो बाद में देखना, इसको मैं समझाया नहीं था इसमें। आजकल देखिए हमारे देश में ही पूरे चल रहा है जाति वाला माहौल, कुछ देशों में तो जातिगत जनगणना भी हो रही है, है ना। तो कम से कम इतना तो समझो, जहाँ पर यक्स वाई है ये क्या है, एक एक जाति समझो, ये अलग अलग जाति के हैं, ठीक है। जितने वाई वाई जितने पद होंगे वो एक जाति के हैं, यक्स एक्स एक जाति के हैं, बी बी वाले एक जाति के हैं, ए ए एक जाति के हैं, ऐसा मान के चलो, ठीक है। तो पहली बात उनकी जाति समान होनी चाहिए। जैसे इसको फॉर एग्जांपल आप लोगों को मैं अधिकतर शादी विवाह वाले जोड़ के दिखाता हूँ, क्योंकि आप लोग समझते ज्यादा हैं उस टॉपिक को। तो आजकल जो हमारे देश समाज में सामाजिक नियम है वो क्या है कि दो लड़की लड़के की अगर शादी होनी है तो जाति और धर्म समान होना चाहिए। बाकी अगर दस साल का भी अंतर है, लड़का सरकारी नौकरी वाला चपरासी भी चलेगा, कोई दिक्कत नहीं, हम्म, है ना, यही मान्यता है ना। आ, मैं ऐसा बता क्यों रहा हूँ, समझिए। चर समान होना चाहिए, फिर पावर सेम होनी चाहिए, पावर सेम। अगर दूसरे कंडीशन उसमें बात करें तो कोई एक रिक्शा चलाने वाले का घर में ऐसा रिश्ता कोई नहीं करेगा, दूसरा अगर उधर का पक्ष कोई एमएलए या एमपी है, मुख्यमंत्री है, आईएएस पीसीएस है, कभी नहीं ना। पावर सेम होनी चाहिए, इक्वल समथिंग लगभग में ना। तो पावर का मतलब घात भी सेम होनी चाहिए, घात सेम है इसमें लेकिन चर सेम नहीं है, तो ये है नहीं। इसमें देखिए चर तो सेम है सब में, वाई एक्स वाई एक्स या एक्स वाई है, यक्स की पावर वन है, इसमें भी यक्स की वन है, इसमें भी यक्स की वन है, सही है, दो क्वालिटी टेस्ट पास। वाई की पावर टू है, इसमें भी टू है, इसमें भी टू है, भाई साहब पकड़ लो इनको, हो गया आंसर बी वाला। अच्छा क्या सी वाला भी सही है क्या? आओ देखें, इसमें जेड है, इसमें और कहीं जेड नहीं है, कैंसिल, चर सेम नहीं है, इसे कोनो मतलब है नहीं है। तो ये होता है सजातीय पद जिनको लाइक टर्म्स बोलते हैं। इसमें अधिकतर बच्चे भाग जाएंगे क्योंकि में मजा नहीं आएगी। अब मजा वाला सवाल देखो, मजा जिसमें आती है, हमें पता है तुम्हें मजा किसमें आती है। चलो बताइए, संख्या आ, इतना रख लो का पच्चीस परसेंट, बताओ इसमें मजा आएगी। ये हुआ ना मजेदार सवाल। चलो बताओ कितना आएगा।
बताइए फिर, जल्दी बताइए। कितना आएगा? कितना आएगा? पचास और अठारह। अड़सठ हो सकता है क्या? अट्ठावन हो सकता है क्या? एक ही लिख दो नॉन ऑफ़ दी जिनमें से कोई नहीं। बहुत जल्दी करें क्वेश्चन नंबर एटीन में एटीन ए एटीन बी एटीन सी इस तरीके के जवाब देंगे फटाफट फटाफट, जल्दी जल्दी। हसन साहब DELED की क्लासें अभी PVR STUDY ऐप में चल रही हैं। यूट्यूब पर दिवाली तक कोई क्लास नहीं चलेगी DELED वालों के लिए, क्योंकि आप लोग क्लास को लाइक शेयर करते नहीं DELED वाले, तो यहाँ पे दर्द होता है, अंदर में तकलीफ होती है। हाँ, Basic maths का चलता रहेगा, हम कोशिश करेंगे Basic maths के वीडियो रोज आएंगे, दिवाली के दिन भी आएंगे। देखिए त्योहार अपनी जगह है, वो चीजें अपनी जगह है। पंद्रह मिनट एक घंटा पढ़ लोगे तो क्या जाता है। अब वो उम्र नहीं रही साहब दिवाली वाली मनाने की अपनी, ठीक है, मनाया जाता है बस वो अलग बात है, है ना। अच्छा आप सोचो खुद सब लोग जब छोटे थे, कक्षा पाँच छः में पढ़ते थे, तीन चार में, हमें जहां तक याद है एक रील टाइप का एक पटाखा आता था, वो उसको जहां ऐसे पत्थर उत्थर पर रगड़ो चिट्ट चिट्ट बोलता था। उसको खरीदने के लिए भी अगर दो रुपए मिल जाते थे ना, जो खुशी मिलती थी, आज अगर जाके लग्जरी कार भी खरीद ले आओ तो वो खुशी नहीं आएगी। समझ रहे हो कि नहीं? टाइम होता हर चीज़ का। तो मुझे नहीं लगता कि DELED वाले, बीएड वाले या ये सब जो है दिवाली या पटाखा फोड़ने में इतने व्यस्त होंगे, बिल्कुल नहीं। पटाखा खुद बन चुके हैं अब, वो उम्र जा चुकी है ना, अब खुद चारों तरफ से लोग फोड़ रहे हैं। तो मेरा मतलब ये कि वीडियो आते रहेंगे और आपको देखना भी है, देखना भी है आपको, वीडियो आते रहेंगे। दो सौ नब्बे का पच्चीस से क्या करेंगे, गुणा करेंगे, सौ से भाग करेंगे तो पच्चीस चौका सौ, चार से दो सौ नब्बे को भाग करेंगे, दो सौ नब्बे को चार से भाग करेंगे तो चार छंग चौबीस, चार सत्ते अट्ठाईस भी तो जा सकता है यार, चार सत्ते अट्ठाईस, दशमलव में आएगा समथिंग, डी वाला सही होगा यार। कौन सा डी वाला सही होगा ना? बिल्कुल सही, ठीक है, डी वाला सही होगा। ये जा नहीं रहा पूरा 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 नहीं जा रहा है। ऐसे देखो आ, अब चार दूना आठ, दशमलव बढ़ाओगे सेवेंटी टू पॉइंट फाइव आएगा, ये वाला सही है, सेवेंटी टू पॉइंट फाइव आएगा, यानी साढ़े बहत्तर। कितना है भैया? साढ़े बहत्तर आएगा।
आगे चलें। देखिए, एक बार में एक लाइन में सुन लीजिए। बहुत से बच्चे रिक्वेस्ट करते हैं, सर DELED सेकंड सेमेस्टर चलाओ, सर DELED फर्स्ट सेमेस्टर चलाओ। आपको पता है, अगर दर्शक नहीं आते तो मज़ा नहीं आती। मज़ा ना आने का पीछे और भी वजह है। सीधा सीधा अगर कड़वे शब्द में सीधी लाइन बोलूं, जो लोग झूठ बोलते हैं उसको छुपा के हटा के, तो पैसा नहीं मिलता है। बिजली का बिल, यहाँ रूम का रेंट, आपके लिए सहयोग करने वाले जो टीम है उनकी सैलरी, और ये मैंने कम से कम साढ़े सात लाख का सेटअप बनाया है, ठीक है। हमारे यहाँ कोई लोकल फर्जी डिवाइस नहीं लगे उस तरीके के। मैंने कई प्रोडक्ट आप आईपैड से लेके आईफोन या मैकबुक देखेंगे तो सब अच्छे ब्रांड के हैं। ये पैनल भी अच्छा क्वालिटी का है। तो इन सब का हमें ईएमआई भी देना पड़ता है। तो यूट्यूब पर बहुत ज़्यादा क्लास इसलिए नहीं हो पाती है। अधिकतर क्लासें हम ऐप में चलाते हैं। जैसे ये सब कंप्लीट होता, हमारी कोशिश है यूट्यूब पर फ्री चलाएंगे, क्योंकि हमारे एक्टिव स्टूडेंट नहीं है, बहुत कम है, लेकिन फ्री वाले बहुत, मतलब फ्री वाले बहुत कम है, जो है वो सब पेड करके पढ़ने वाले। तो चलें आगे। और अगर अपनी आप एक क्वालिटी बना के रखेंगे तो लोग कुछ भी कीमत चुकाने को तैयार हैं। आप सीखिए एप्पल से, एप्पल आईफोन का भी देखिए फिफ्टीन आ गया, डेढ़ डेढ़ लाख दो दो लाख का भी लोग खरीद लेते हैं। वहीं तुम्हें क्या लगता है कि ये जो सैमसंग और रियलमी वीवो इनके सबके फ़ोन आते हैं आठ आठ हज़ार सात सात हज़ार के, इससे कम कमाई थोड़ी होती है उसकी? नहीं होती, इसका कई गुना ज़्यादा होती है। अरे ये लोग अगर सौ बेचेंगे वो दो बेचेगा बराबर, समझ रहे हो कि नहीं? तो है ना अंतर? तो बस इतनी सी बात है। इसीलिए DELED वाला नहीं चल रहा है, चलाएंगे, कोशिश करेंगे, टाइम निकाल रहे हैं, लेकिन अभी नहीं चल रहा है। तो वही चीज़ है। आइए आगे बढ़ते हैं। फिलहाल आप लोग ये बताओ कि अनुपात समानुपात पढ़े हो कि नहीं? अनुपात समानुपात पढ़े हो? एक बहुत सी छोटा सा सवाल है, अगर कहो तो लिख दूं मैं, DELED में आया था। यक्स धन दो बराबर एक का मान क्या आएगा? एनीवन कोई कुछ कहना चाहता है तो बताओ क्या आएगा। चलो इसको चार्ज में लगा दीजिए, लीजिए। हम्म बताइए। DELED वालों के लिए मैं अभी एक काम करता हूं, जो मेरे पास रिकॉर्डेड वीडियो है फाइल में, उसको मैं लाइव कर देता हूं अभी ट्वेंटी फोर इंटू सेवन के लिए, हमेशा के लिए, दो तीन दिन के लिए, जब तक दिवाली का छुट्टी उट्टी है। सही रहेगा? आप लोग क्लास को लाइक शेयर करना फटाफट, ढेर सारी संख्या में, देखिए मजा आएगा। आइए ये बताइए कि संख्या पच्चीस ये 200 की कितना परसेंट है? जो 25 है वो 200 की कितना परसेंट है? पहला 8 परसेंट है, 50 परसेंट है, 40 परसेंट है, या फिर नॉन ऑफ दीज, इसमें से ये कुछ भी नहीं है। हम्म जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। कुसुम सोनकर, वेरी गुड, बहुत अच्छे, ठीक है। देखिए जो भी DELED के छात्र हैं बार बार कमेंट कर रहे हैं, डिस्टर्ब मैं क्या ही कहूँ, बाद में बात करते हैं, पहले बाद में, पहले क्वेश्चन कर लेते हैं फिर बाद में बात करते हैं। आइए अभी सभी लास्ट में बात करना, रुकना बस, मैं 10-15 मिनट बाद आपसे बात करता हूँ। DELED वालों का मैं बिल्कुल पूरा सम्मान के साथ बताता हूँ उनको। चलो अब भैया इनको हल करो, कैसे हुए? कहना संख्या 200 का जो है कितना परसेंट 25 है। जैसे कहें संख्या 200 का कितना परसेंट 100 है, तो 100 200 का आधा है यानी 50 परसेंट है। हाँ? देखो फिर माना कि 200 का यक्स परसेंट क्या है, 25 है, मान लो, तो 200 गुणा यक्स परसेंट हटाओगे 100 से भाग बराबर 25, सही है। हम्म जीरो जीरो निपट गया, क्या आया दो यक्स बटा एक बराबर पच्चीस। तिरछा गुणा होगा तो दो यक्स बराबर पच्चीस, तो यक्स बराबर कितना होगा पच्चीस बटा दो यानी साढ़े बारह, कितना होगा साढ़े बारह परसेंट, कितना साढ़े बारह परसेंट। अच्छा जिनको लग रहा है कि ये सही है कि गलत है, इसको आंसर भी निकाल के तुम्हें दिखा देता हूं। देखो आइए, अगर ये गलत है तो आंसर नहीं आएगा। 200 का साढ़े बारह परसेंट निकालो, पच्चीस आना चाहिए। साढ़े बारह परसेंट निकालिए, पच्चीस आएगा तो सही है, नहीं तो गलत है। तो का मतलब गुणा साढ़े बारह को ऐसे लिखेंगे, हटाएंगे, परसेंटेज सौ से भाग करेंगे, दो जीरो फिर दो जीरो निपट जाएगा, दो से गुणा करोगे साढ़े बारह को तो बारह दूना चौबीस यानी पच्चीस, है ना सही, कोनो दिक्कत नहीं।
किसी को कोई दिक्कत, एनी डाउट, एनी परेशानी नहीं ना? एक घंटा से ज़्यादा बड़ी क्लास चलाने का मुझे नहीं लगता कोई मतलब है, क्योंकि बाद में तो कोई देखता है नहीं। हम्म अच्छा एक बात बताओ, आ, हर दिन मैं बताता हूँ, आप ही आज बता दो। ये बता भैया कि 98 का स्क्वायर क्या होगा, बहुत जल्दी से बताइए, पाँच सेकंड में कितना होगा बताइए। बहत्तर बहत्तर कितना होगा जानते हो? एक सौ चौवालीस और अट्ठाईस चौंसठ का चार, एक सौ चौवालीस छः, एक सौ पचास हासिल पंद्रह, नौ नौ इक्यासी, इक्यासी दस इक्यानवे, इक्यानवे चार कितना, पंचानवे कितना आएगा क्या? शायद में भी कितना आएगा। आइए देखते हैं इसको एक ट्रिक से बताएं क्या ट्रिक है। हम आपको दो अंकों की संख्याओं का आपस में गुणा करने की ट्रिक बता चुके हैं। देखिए प्रैक्टिस होने के बाद आगे बढ़ जाएगा। पहले क्या करते हैं साथी मेरे, इन संख्याओं का अंतिम अंतिम अंक का गुणा करते हैं। तो आठ अठाई चौसठ का चार हासिल आया कितना, छः। अब इनका क्रॉस मल्टीपल करते हैं, आठ नौ बहत्तर और इधर आठ नौ बहत्तर, तो बहत्तर को बहत्तर में जोड़ेंगे, चार सात सात चौदह, एक सौ चौवालीस और छः आएगा डेढ़ सौ, डेढ़ सौ का जीरो हासिल आया पंद्रह, और फिर नौ का नौ में नौ नौ इक्यासी, इक्यासी में पंद्रह जोड़ो, पाँच एक छः आठ एक नौ छियानवे। सही तो है यार, थोड़ा सा मिस्टेक हुआ था इसमें हासिल में। देखिए इंटरेस्ट ना धीरे धीरे एक घंटे के बाद लोगों का कम हो जाता, थक जाते हैं। तो ganit है, एक घंटे से ज़्यादा नहीं। ट्रिक समझ में आई कि नहीं एक बार हाँ बोल दें। क्या करना है समझ लीजिए। पहले आपको लास्ट लास्ट की संख्या का गुणा करना है, फिर जो हासिल आएगा वैसे उसको समझ लेना है, यानी अंतिम अंक यहाँ लिख देना, फिर हासिल जो आएगा लिख देंगे। जैसे आठ चौसठ हुआ, चौसठ का चार हासिल आया छः, यहाँ हासिल लिख दिया। फिर इनका क्रॉस मल्टीपल ऐसे करोगे, ऐसे जो आएगा दोनों को जोड़ देंगे, जोड़ने के बाद हासिल उसमें जोड़ लेंगे। मैंने ऐसा किया आया एक सौ पचास, एक सौ पचास का जीरो हासिल आया पंद्रह। अब इधर का ऐसे गुणा कर लेंगे, बस आसान होता है ये, कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। लक्ष्मी देवी आया समझ में, सभी को समझ में आया? तो आ, दस बजे DELED वाले बच्चे यूट्यूब पे खोजते हैं हमें, तो चलो कुछ देर और क्लास चला लेते हैं, नहीं तो DELED वाले बच्चे आते हैं खोजते हैं तो कहेंगे आज काहे को नहीं चल रहा है। हम्म चल भैया क्वेश्चन नंबर मान लीजिए बीस मैंने लिख दिया, लिखिए। संख्या पंद्रह का अपवर्त मीन्स मल्टीपल है, मल्टीपल पहला तीन है, दूसरा पंद्रह है, तीसरा पांच है या जीरो है। जीरो मत लिखो यहाँ, नहीं सही है। चलो आंसर आप देंगे ट्वेंटी ए, ट्वेंटी बी या ट्वेंटी सी, ऐसे कमेंट करेंगे। संतोष मैनेजर लिखिए क्या डाउट है। Anjali Rao PVR study app के अंदर मिलेगा। DELED का ऑल सेमेस्टर PVR study ऐप में चलेगा। यूट्यूब पर के लिए वेट करिए दिवाली बाद पंद्रह नवंबर के बाद। जिनको जल्दी है वो ऐप में इनरोल करें। अपवर्त मीन्स होता है मल्टीपल, किसी भी संख्या का मल्टीपल यानी अपवर्त कभी भी उससे छोटा नहीं हो सकता है। अगर ये चीज आपको याद है तो आप इन तीनों ऑप्शन को एक के कुल्हाड़ी से काट सकते हो। इससे बी वाला सही है, बी वाला सही है, बी भी मत लिखो कोई। आज जो टॉपिक कवर होगा उसका नाम होगा फ्रैक्शन यानी भिन्न। पिछली क्लास में आपने घनमूल और घन पढ़ा था, सबको पता है। आज जो टॉपिक होगा वो होगा फ्रैक्शन यानी भिन्न। इसके जो पार्ट्स होंगे वो क्या-क्या होंगे? पहला परिभाषा यानी डेफिनेशन, प्रकार, प्रकारों के बारे में नहीं, ये बारे में आला कल पढ़ेंगे, ठीक है। आज पढ़ेंगे सिर्फ और सिर्फ परिभाषा और भिन्न का जोड़ना घटाना, ठीक है, ये सही रहेगा पहला स्टेप में, परिभाषा और फ्रैक्शन का एडिशन एंड सब्सट्रैक्शन।
आप लोग मुझे ये बताओ, इसके पहले पढ़ाया हूं, संख्या 93 ये अभाज्य संख्या है या भाज्य संख्या है? एक बात मैं पहले क्लियर कर दूं कि ये क्लास सिर्फ उनके लिए है जिनको ganit नहीं आती और जो ganit सीखना चाहते हैं, वास्तव में जिनको ना मतलब कुछ करना है लाइफ में, अलग कुछ करना है, क्योंकि maths एक ऐसा सब्जेक्ट है जिसको पढ़ करके आप काफी कुछ कर सकते हैं। और अगर math नहीं आती तो बड़ी घोर बेइज्जती होती जिंदगी में। भले इस महंगाई में आपको लहसुन प्याज धनिया क्यों ना खरीदना हो, कुछ ना करना हो तब भी। टेक्निकल वीडियो जिनका नाम है, इनका कमेंट आ रहा है, मोहम्मद हसन, विकास यादव, संकज कुमार, सुप्रिया त्रिपाठी, सलमान खान, सूरज सिंह, दीपक, कोमल त्रिपाठी, अरविंद यादव, सूरज, वैभव, अन्य सभी बच्चों के कमेंट्स आ रहे हैं। चलो भैया, मैंने एक सवाल पूछा, उस पर बहुत से बच्चों ने जवाब दिया, बहुत से बच्चे ने जवाब देना अच्छा नहीं समझा। बहुत बढ़िया। सबसे पहले हम बात करते हैं भिन्न यानी फ्रैक्शन ये होती क्या है, क्या आप जानते हैं? हम्म, जानते हैं? परिभाषा कहीं लिखने के लिए नहीं आता है, लेकिन आपको पता होना चाहिए। साथियों, भिन्न जो होती है वो किसी संख्या या वस्तु के किसी एक निश्चित भाग को दर्शाती है। देखिए, एक फिगर बनना चाहिए आपके दिमाग में, चित्र बनना चाहिए, तभी आप कोई चीज याद कर सकते हैं। जब तक कोई चित्र आपके दिमाग में नहीं बनता है तब तक आप याद नहीं कर सकते हो। जैसे अगर आपके दिमाग में कोई बोला, आपके सामने बोला मोबाइल, तो मोबाइल का फिगर आपके सामने बन जाएगा, आपके अंतरात्मा में चलेगा मोबाइल ऐसे होता है। हम्म, इसमें आप कुछ टाइप कर सकते हो, फोन कॉल कर सकते हो, गेम खेल सकते हो, टार्च जला सकते हो, कैलकुलेटर कर सकते हो, मतलब जान जाओगे। ऐसा तब हो सकता है जब आपने कभी जिंदगी में मोबाइल देखा हो, सुना हो, है ना? नहीं देखा सुना है तो एक फिगर हम आपके दिमाग में बसाते हैं। जैसे मैं मान लेता हूं ये क्या है, मान लीजिए ये गोला में क्या होता है, अमरूद मान लो इसे, चलो कुछ भी खाने पीने की चीज मान लो जो गोली गोली होती है ऐसी। अब तुम सब बड़ा समझदार हो, जान जाओगे। हम्म, ठीक है। अब इसको हमें क्या करना है, अरे इसको भरना है यार, कलर तो इसका हो जा रहा है, एक मिनट। तो अगर इसके हमें पार्ट करने हैं, ठीक है, इसके हमें पार्ट्स करने हैं। जैसे देखिए, समझना है यहाँ पे थोड़ा सा, एक मिनट, अगर ये कलरफुल हो जाता तो थोड़ा सा अच्छा लगता, बट ये फिलअप नहीं हो रहा है।
रुकना थोड़ा सा, ये फिल, हाँ तो ये मैंने इसको भर दिया, मान लीजिए मैंने इस कलर से भर दिया। आओ चलो, आ, ये क्या है, ये जो आपको दिख रहा है बस वही है। मान लीजिए कि हमने क्या किया, इसके तीन पार्ट कर दिए। कितने पार्ट? तीन पार्ट। समझना यहाँ से कितने भाग हुए? तीन भाग। ठीक है, थोड़ा सा समझना है यहाँ पे। जो मैं बताना चाहता हूं, मैं बताना चाहता हूं आपको भिन्न क्या है, व्हाट इज फ्रैक्शन, भिन्न क्या है वो सिखाना है। देखो समझना है यहाँ पे साथी मेरे, यहाँ पे इसके कितने भाग हो गए? तीन भाग। अब एक भाग को मैं सफेद कलर में कलरफुल कर दे रहा हूं, इसको मान के चलो कि मैंने पूरा क्या कर दिया, सफेद कर दिया। अब भले बीच बीच में चितकब्बर बचा है, टाइम ज्यादा लगेगा रंगने में, इसलिए मैं नहीं रंग रहा हूं। एक भाग को मैंने इस कलर में कर दिया। हाँ? अब अगर मैं आपसे पूछूं भिन्न के रूप में, मैं आपको सिखा रहा हूं कि फ्रैक्शन क्या है, तो मुझे यह बताओ कि जो व्हाइट कलर का भाग है उसको भिन्न के रूप में कैसे दिखाएंगे? ये गोला ही मान लो इसको, अमरूद और आम मत मानो। चलो हम आपको पढ़ा नहीं रहे, सिखा रहे हैं, इसमें वक्त लगेगा। ये साठ वाली रील नहीं कैसे ऐसे कर लो आ जाएगा, ऐसा नहीं सिखाता मैं, टाइम देना पड़ेगा। चलो देखो भिन्न क्या है, एक बार सीख जाओगे कभी नहीं भूलोगे, गारंटी है। ये गोला है, गोले को मैंने तीन पार्ट में बांट दिया, इनके तीन अलग अलग कलर हो गए। एक आप पिंक मान सकते हो, रेड मान सकते हो, जो भी आपको दिख रहा हो, एक व्हाइट, एक ग्रीन या बैगनी, क्या बोलोगे, आसमानी, जो भी, ठीक। तो अब अगर हम सफेद की बात करें कि सफेद भाग को आप भिन्न के रूप में कैसे दिखाओगे, ये यहां पर एक भिन्न का काम लगेगा, फ्रैक्शन का। हमने कहा सफेद भाग, सबसे पहले हम गिनेंगे इसके टोटल कितने भाग हैं, टोटल कितने हिस्सेदार हैं। ये गोला है, गोला में जो कलर का बंटवारा हुआ कितने हिस्सों में हुआ है, तीन हिस्सों में हुआ है। तो सबसे पहले नीचे हर में तीन लिखते हैं। फिर जो सफेद वाला है भैया वो कितने भाग है, मतलब वो तीन में से कितने हिस्से में है, एक हिस्से में, तो इसे कहेंगे एक बटा तीन। ठीक है, दूसरे एग्जाम्पल से समझ सकते हो। अगर ये किसी किसान का खेत है, आप कहोगे ऐसा गोला गोला कहाँ खेत होता है, मान लो मैथ वाले हैं बहुत कुछ मान लेते हैं। उनके तीन बेटे हैं, तीनों बेटों को क्या करना है, अलग अलग हिस्सा देना है। तो ये छोटका बेटवा कितना मिलेगा, एक बटा तीन। समझ गए। यहां से भिन्न की परिभाषा क्या हुई, भिन्न की परिभाषा यह हुई कि भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी वस्तु या संख्या के एक निश्चित भाग को दर्शाती है। यानी हम कह सकते हैं कि इस गोले का एक बटा तीन क्या है, सफेद वाला भाग है, जिस हिसाब से हमने कलरफुल के आधार पे बांटा है, जबकि इसको हमने नापा नहीं है, वैसे देखोगे तो आधा तो यही वाला है। ठीक है, हम इसके सही माप की कोई गारंटी नहीं लेते कि हम माप के बता रहे हैं, हम आपको केवल भिन्न क्या है वो सिखा रहे हैं। तो हर जगह अलग अलग मतलब है। ठीक है।
अच्छा तो <clears throat> ये इस वाले का यहाँ पर बहुत फीका दिख रहा है मुझे, ये थोड़ा कलर गहरा दिख रहा है यहाँ पे। <clears throat> हरा वाले कलर का बताओ क्या होगा? इसका भी एक बटा तीन होगा भाई, तीन हिस्से में ये भी बटा है तो एक हिस्सा, और इसका भी एक बटा तीन होगा। फिर फिर क्या होगा? अगर ये सही बंटवारा हुआ है तो तीनों को जोड़ेंगे तो वन आना चाहिए। अगर ये बंटवारा सही हुआ है तो तीनों को जोड़ने पर एक आना चाहिए, क्योंकि जो पूरा बंटवारा हुआ वो एक ही का हुआ है ना सब। आओ दिखाते हैं। एक बटा तीन को तीन बार जरा जोड़ के देखो भाई साहब, चलो आओ। तीन जगह बांटा गया था, इनको जोड़ो, सभी का हर बराबर है तो नीचे तीन रहेगा, ऊपर के अंश में अंश सभी जुड़ जाएंगे, थ्री अपान थ्री वन यानी वन आएगा। हमने क्या किया, एक ही गोले का बंटवारा किया था ना, सही है ना, कोई दिक्कत नहीं? नहीं, ठीक है, बहुत अच्छा। आगे बढ़े, चलिए। यहां पर ये बिल्कुल मत तर्क लगाना कि ये भैया ये तो बड़ा था तो एक बटा तीन कैसे सब बराबर बराबर कैसे कर दिए, है ना। हम आपको केवल तरीका सिखा रहे हैं कि भिन्न क्या है, बाकी इसको बराबर बराबर में भी कर सकते थे, गोले को तीन पार्ट में ऐसे बराबर बराबर बांट सकते थे, वो अलग बात है, हमें यहाँ पर उससे कोई मतलब नहीं। ठीक है देव गौतम, यहाँ पर हम आपका तर्क नहीं लगा रहे हैं जो आप लगा रहे हैं, ठीक है। चलो आइए, आ, अब हम क्या करेंगे, संख्या पर थोड़ा सा आपको दर्शा के दिखाते हैं। जैसे संख्या साठ का एक बटा तीन बताइए कितना होगा? साठ का एक बटा तीन क्या होगा जानते हो? आइए, साठ गुणा एक बटा तीन, तीन से इसको डिवाइड करेंगे आएगा बीस, यानी फाइनल कितना आया ट्वेंटी। साठ का वन अपान थ्री क्या आया ट्वेंटी, यानी अगर साठ रुपए को तीन लोगों में बंटवारा करना है तो ट्वेंटी ट्वेंटी रुपए आएगा। यहां पर यह भिन्न क्या दिखा रही है? यहां पर यह भिन्न किसी संख्या के किसी एक निश्चित भाग को दर्शा रही है। समझ में आया? यानी भिन्न एक ऐसी संख्या है जो किसी संख्या या किसी वस्तु के किसी एक निश्चित भाग को प्रदर्शित करती है या दिखाती है, जहां तक मुझे पता है यही होता है, है ना। तो अगर हम इसको ना करते इतनी कहानी तब भी समझने वाले समझ सकते थे कि साठ का एक बटा तीन बीस होगा, है ना। जैसे अगर मैं बोलूं एक दूसरा, समझना, अगर मैंने बोला कि संख्या सौ का एक बटा चार, अब बताओ किसको किसको दिख गया क्या होगा? किसको किसको दिखा कि क्या होगा ये? बहुत से बच्चे अभी दिवाली मना रहे हैं और ये लोग जो है वो नहीं कर रहे हैं, क्या बोलते हैं, क्लास में नहीं आए हैं, उनको पता भी नहीं है बहुत से बच्चों को कि आज क्लास चलेगी, है ना। कोई बात नहीं है, रिवीजन कर लेंगे, ये वीडियो यूट्यूब पर हम छोड़ देंगे, बाद में देख लीजिएगा आप लोग। वैसे रेगुलर में तो ये वीडियो यूट्यूब पे आता नहीं है। रूबी यादव समझ में आ रहा है? सौरभ, कमलेश प्रजापति, फौजी, सबको आ रहा है? रिंकी, रिया, नेहा तिवारी, सभी को समझ में आ रहा है? चलो भैया सभी को दिख गया होगा। क्या होगा? सौ का एक बटा चार मतलब ऐसे होता है, इसको डिवाइड करोगे ट्वेंटी फाइव आएगा, फाइनल में पच्चीस, कितना? पच्चीस। हम्म ओके, बढ़िया। जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं सेशन को लाइक जरूर करें, आपकी जिम्मेदारी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, और इसे ध्यान में रखें। ये जो यहाँ पे दिख रहा है बहुत गौर से देखें इसको। यूट्यूब पर बिल्कुल फ्री पढ़ाएँगे वो क्लास जिसको बच्चे पाँच पाँच सौ हजार हजार रुपए जमा करके ज्वाइन करते हैं। बशर्ते सिर्फ लाइव देख पाएँगे, लाइव के बाद वीडियो नहीं मिलेगा। बस इतनी कंडीशन है, आप बिना फीस के फ्री पढ़ सकते हो। ये बताइए कि सभी कल की क्लास में आए थे, मतलब पिछली क्लास में कितने बच्चे पिछली क्लास देखे थे? लाइव नंबर बारह। अगर आपने देखा था तो आप फटाफट कमेंट में वाई लिखेंगे, और नहीं देखा था तो यन लिखेंगे ईमानदारी के साथ। क्या इसके पीछे की क्लास देखे थे? नहीं देखे थे तो उस क्लास का इससे कोई संबंध नहीं है फिलहाल के लिए, लेकिन कमेंट जरूर करेंगे अपनी उपस्थिति के लिए। चल भैया, भिन्न का जोड़ अब करना सीखेंगे, आ, क्योंकि हम आपको वो मेन पॉइंट सिखा चुके हैं जो परिभाषा वाली बात थी, ठीक है। आ, बहुत अच्छा, वो वीडियो यूट्यूब पे पड़ा है, जाके देख लीजिएगा, ठीक है। नहीं देखा था देख लेना जरूर से जरूर। भैया हो, हम ये क्लास उनके लिए चलाते हैं जिनको ganit नहीं आती है और वो सीखना भी चाहते हैं, दोनों कंडीशन है। ना आना अलग बात है, तुम सीखना ना चाहते हो अलग बात है। तो जो बिल्कुल दिल से सीखना चाहते हैं, जिनको वास्तव में तकलीफ है इससे, उनके लिए होती है, और वो क्लास को पूरा देखते हैं, छोड़ के नहीं जाते हैं।
जब हर बराबर हो। आ, साथियों यहाँ पर थोड़ा सा नजर दौड़ाना, जैसे मैंने लिखा सेवन अपान थ्री, तो जो संख्या ऊपर होती है प्यारे इसको बोलते हैं अंश, निचवा वाली को बोलते हैं हर, खेत जोतने वाला हर नहीं, math वाला। न्यूमरेटर बोलते हैं इसको, डेनोमिनेटर बोलते हैं। स्पेलिंग सही है ना, सर्च कर लेना गूगल गूगल में देख लेना, स्पेलिंग गड़बड़ होगी तो। हाँ ठीक है, चलो फटाफट। और मुझे ये बताओ, सभी को समझ में आ रहा है ना? हम्म, पक्का ये आया? सूरज प्रजापति इमोजी भेजोगे तो ब्लॉक हो जाओगे। हम्म, घड़ियाल वाला मुंह बनाने से यहाँ कुछ नहीं होगा ना, दोबारा तुम्हारा नाम बोलूंगा। नंबर नीचे दिया गया उस पर संपर्क करिए, आपकी समस्या का समाधान किया जाएगा। अब कहो कि हम पढ़ाना छोड़ के तुम्हारे जप जपा जप जाप करें तो भाई जपा जप जाप नहीं होने वाला यहाँ पे। चलो पढ़ाई पे ध्यान दो। हम्म, चलो आगे बढ़े, समझ गए? तो ये अंश और हर समझ गए ना? जब हर बराबर हो तो कैसे जोड़ते हैं जरा देखना। जैसे थ्री अपान सेवन प्लस ये फाइव अपान सेवन, इनको क्या करना है, हमें जोड़ना है। बहुत ही प्यार से देखना है, बहुत आराम से इनको जोड़ लेंगे। कैसे देखो, जब हर हर बराबर हैं तो हर को एक बड़ी लाइन खींच के ऐसे लिख देते हैं। अंश में देखिए थ्री है फिर फाइव है, तो थ्री लिख देंगे, बीच में प्लस का साइन था, प्लस एंड फाइव, बस इतना करना है। हम्म, बढ़िया। इनको थोड़ा सा हम छोटा कर लेते हैं क्योंकि हमें दिखाना एक ही लाइन में है, तो हम फाइव और थ्री एड करेंगे, एट हो जाएगा सेवन। अभी इनको ऐसे छोड़ देंगे, ये चाहे उचित भिन्न में आ रहे हैं अनुचित भिन्न में है, जैसे हैं जो है इनको ऐसे छोड़ देंगे। अभी इसके आगे हम चर्चा नहीं कर रहे हैं, ठीक है? आया समझ में? किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? चलिए ठीक है, बढ़िया है, गुड, वेरी गुड। चल भैया अगला, आ, इसको फर्स्ट क्वेश्चन मानते हैं, इसको सेकंड क्वेश्चन। पांच बटा नौ धन एक बटा नौ। अभी हम जो भी इनका आंसर आएगा उनको बिल्कुल आगे हल नहीं करेंगे, उसे छोड़ दे रहे हैं। वो भले आगे हल हो सकते हैं बट नहीं, क्योंकि अभी हम आपको एक स्टेप सिखा रहे हैं। हमारी कोशिश है जिनको ganit में कुछ भी नहीं आता, बिल्कुल शून्य बटा सन्नाटा है, और जिनको ही नंबर देने के लिए जीरो का आविष्कार हुआ है, हम उनको ही सिखा रहे हैं, मतलब उन्हीं के लिए है। आओ देखो, हम कभी ये नहीं कहेंगे कि तुम्हें ये नहीं आता, तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, अब तो तुम धरती पर सिर्फ जनसंख्या के लिए ही, मतलब जनसंख्या गिनती में ही काम आओगे, बाकी कोई काम का नहीं हो, ऐसी बात नहीं है।
बहुत से लोग बोलते हैं ना, आप देखते हो जो पढ़ाते हैं। चलो, हर जो था उसको मैंने नीचे लिख दिया। अब अंश में पहला ले लिया फ्रैक्शन का, फिर प्लस का बीच में साइन दूसरे का। पाँच में एक जुड़ेगा छह और ये नौ, बस ये हो गया आंसर। ये आगे अभी हल हो सकता है, बट इसको इस पर कुछ नहीं करेंगे, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप सीख गए। जब हर बराबर हो तो उनको कैसे जोड़ते हैं ये आप सीख गए। अब मुझे ये बताओ, थोड़ा बड़ा सा कर लो भाई, इसको हल करके आप मुझे कमेंट में बताओ कितना आएगा। अमन केसरवानी, गरिमा सिंह, कोमल त्रिपाठी, अजय सिंह, सुजल प्रजापति, अर्चना यादव, सोनम दुबे, महबूबी बेगम, जितने भी कैंडिडेट जुड़े हैं सेशन को लाइक शेयर जरूर करें। आपकी जिम्मेदारी है, पूरी फुल रिस्पॉन्सिबिलिटी है आपको, ठीक है, समझ रहे हो ना। और क्लास को छोड़ के नहीं जाना है, ये भी आपकी जिम्मेदारी है। बहुत अच्छा, आगे अब नेक्स्ट लेवल में चलते हैं। बी नंबर, जब हाँ आ, जब हर असमान हो पहले बता दूं या तीन पद वाला? तीन पद या पांच पद सब ऐसे होता है। चलो ठीक है, छोड़ो, जाने दो। जब हर असमान हो, हर को इंग्लिश में बोलते हैं डेनोमिनेटर, जैसे three upon five plus one upon four, समझना। इसको हल करने का दो तरीका है, एक एलसीएम मेथड होता है, एक होता है cross multiple method. LCM method सभी में यूज किया जा सकता है, क्रॉस मल्टीपल वाला अगर दो ही पद हैं तो ज्यादा बेहतर होता है, अगर तीन चार पद हैं तो गड़बड़ हो जाती है। आओ आओ बच्चों, तुम्हें दिखाएं जाके हिंदुस्तान की, इतना मोटा भी ना दिखाएं, पता रखा है कहीं के दिखा भाई। चलो पहले क्रॉस मल्टीपल मेथड से हम सिखाएंगे, फिर एलसीएम वाला। एलसीएम मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूं आप लोग को। भैया तिरछा गुणा ऐसे करेंगे बाबू, ऐसे, ओके। इनका एम ए करबा, और जब एका दोनों कहीं के अघाई जाए ना तो एम कह लिया, बस होएगा। तीन स्टेप करना है। तो पहला स्टेप चार का तीन में बारह प्लस पांच का एक में करोगे तो पांच, और फिर पांच का चार में करोगे तो बीस। देखो भैया अपना अवधी भाषा नहीं छोड़ना चाहिए, कहते हैं ना अपना देश अपना भेष और अपनी बोली, ये नहीं छोड़ना चाहिए। चलो आओ देखो आगे, तो इसीलिए बीच बीच में अवधी बोल देते हैं जिससे तुम्हें समझ में आता रहे कि हाँ हम हैं। हम्म, तो चार तीन बारह, पांच एकम पांच और पांच चौक बीस, तो ट्वेल्व में फाइव एड करेंगे कितना होगा सेवनटीन, बारह पांच सत्रह, नीचे बीस। किसी को कोई दिक्कत परेशानी नहीं ना?
चलिए फटाफट इसको लिख लीजिए। ये पहला था, सेकेंड वाले में आओ। जितना भी कैंडिडेट जुड़ा है ना भैया सब बिल्कुल एकदम दिल लगाए के देखा, जितना दिल उसे लगाए रहे जो भाग गए उतना दिल यहाँ लगा लिया एक बार देखा जिंदगी तरजे। चलो एका कितना जने कह लेबा कितना जने ना कह पाऊ भाई बताओ, ईमानदारी से बताया, झूठ ना बोला बिल्कुल भी। सब एक समझ में आवता है ना एकदम मस्त, हम्म एकदम पूरा आवता है ना, कोनो कमी ना है ना, थोड़ा बहुत कोनो कोर कसर नहीं ना। चला फिर आइए देखिए, सबसे पहले क्रॉस मल्टीपल करेंगे, फाइव का मल्टीपल इसमें करेंगे थ्री में, ठीक है, ये पहला स्टेप है। दूसरा स्टेप में क्या करेंगे भैया, दूसरा स्टेप में इस सेवन का छह में करेंगे, ये एक कलर का है को चल रहा है दादा, ये सेवन का छह में करेंगे, ठीक है, हम्म और लास्ट वाले में क्या करेंगे, लास्ट वाले में निचवा का निचवा में करेंगे, बस खत्म। देखो पांच का तीन में पंद्रह, सात का छह में सात छंग बयालीस और सात पचे पैंतीस। फटाफट ऐड कर लीजिए, जोड़ना सभी को आता है। देखो बयालीस में पंद्रह जोड़ना है, ईमानदारी के साथ जोड़ो, हमें मान लो कुछ नहीं आता है। बयालीस में पंद्रह जोड़ना है, हम ये मान लें कि चालीस में पंद्रह जोड़ना है, मान लो मैथ वाले हो माना करो, ब्याह ना है तब वो मान लिया करो हम शादीशुदा ही, ठीक, सुकून आए ठंडी टाइम है। चलो देखो सुनो, अब मतलब समझो, अगर बयालीस में पंद्रह जोड़ना है, आप ये मान लो कि चालीस में पंद्रह जोड़ना है, ठीक, तो चालीस में पंद्रह जोड़ना है, चालीस में दस जोड़ोगे पचास और पांच जोड़ोगे पचपन, मतलब चालीस में पंद्रह जोड़ा पचपन हुआ, और चूंकि चालीस नहीं था वो बयालीस था, दो और जोड़ लो सत्तावन, तो ऐसे करोगे तो इसको दिमाग नहीं लगाना पड़ेगा, ये होगा सत्तावन बटा पैंतीस, बस हो गया आंसर। कुसुम सोनकर समझ में आया, अंजलि राव, अनूप कुशवाहा, अजय सिंह, दीपक कुमार, भावना पाल, अनीसा। और दूसरा जो लोग नहीं समझ पाए होंगे का बोल दिया बकर बकर, तो वो लोग ऐसे कर लिया करो भैया, ये पंद्रह में जोड़े का है का बयालीस, ऐसे लिखा ना यार, पाँच दो सात, चार एक पाँच, सत्तावन तब वो आए, बात तो वही। हम्म तो ये था आपका क्रॉस मल्टीपल मेथड। हम्म अच्छा तो तू सब ही कर सीख गवा बाटा ना भैया, तो एक ठीक बता दा फिर लगे हाथ। चलो चलो बताओ, तेरह बटा पाँच प्लस सात बटा ग्यारह, इसको कितने लोग बता लेंगे ईमानदारी के साथ बताओ। चलो सब लोग बता ले ना पक्का? मंजू समझ में आ रहा है? प्रिया जी कह रही कि आपने कहा था आज क्लास नहीं होगी। अरे हमने कल कहा था कि नहीं होगी, ये थोड़े कहा था कि कहियो नहीं होगी। कब कहा था कि नहीं होगी आज? कल कहा था, कल कल कल। चलो आओ आगे बढ़े। तो इनको क्या करेंगे, सबसे पहला स्टेप में क्रॉस मल्टीपल करेंगे। भाई मेरे क्रॉस मल्टीपल यहां से यहां तक ले जाओगे, पहला स्टेप। ए रुकना यार, सब डिसमिस कर दे रहा है इसी में। दूसर का क्या करेंगे, इनका एम ए करेंगे, ये सेकेंड वाला स्टेप। और तीसर का वाले में क्या करबा भैया, इनका एम ए कर लिया, तीसरा स्टेप लाल वाला, बस खत्म। तो पहला स्टेप में कर लो ग्यारह का तेरह में, ग्यारह का तेरह में गुणा करना सीख लो, पहले से सिखाया हूं आपको बचपन से ही, जवानी बुढ़ापी आ गई फिर भी नहीं सीखेगा। देखो ग्यारह तिहाई तैंतीस का तीन हाफिल आवा कितना तीन, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह तीन, अरे बारह तेरह चौदह, वन फोर थ्री। देखो वन फोर थ्री का मतलब बहुत से लोग समझ गए होंगे बचपन में। कितने लोग समझ गए वन फोर थ्री? अब अगर तुम वन फोर थ्री नहीं समझे तो समझ लो कि तुम जनसंख्या गिनती के ही काम आओगे और कुछ नहीं। चलो देखो आगे, ऐसी बात नहीं है, जो लोग समझ गए वो बर्बाद हो गए। देखो पांच सते पैंतीस और ग्यारह का पांच में पचपन। कहते हैं ना जिंदगी में कुछ चीज ना समझो तभी अच्छा होता है, कुछ चीजों से अनजान होना जरूरी होता है। जोड़ लेंगे कितना आएगा, कितना आएगा, फटाफट ईमानदारी के साथ बताओ मेरे यार कितना आएगा जोड़ के। चलो देखो आइए जोड़ के बताते हैं। देखो पहले इसको टेक्निकली दिमाग से जोड़ते हैं बिना कॉपी कलम के। कैसे? ये चालीस तीन तिरालीस है, ये पैंतीस है। हम मान लेते हैं कि ये एक सौ चालीस है, ये पैंतीस है, और एक सौ को मारो हटाओ भगाओ, केवल चालीस मान लो इसको तुम। तो चालीस में जब पैंतीस जोड़ोगे तो चालीस तीस सत्तर पांच पचहत्तर, चालीस में पैंतीस जोड़ोगे पचहत्तर, यानी एक सौ पचहत्तर, क्योंकि सौ पहले था और तीन और है तो एक सौ अठहत्तर। तो बिना कोनो दिमाग लगाए एक सौ अठहत्तर बटा पचपन आए। हाँ? और दिमाग लगाओ तो यहाँ लायक लिखा इसे है, यहाँ बड़का वन फोर थ्री। बे तुम लाले लाल काहे को लिख रहा है बार बार, चल हट।
एफ ए पाँच तीन आठ, ये आया ना? अरे बीच में सेवन लिखा है, लकवा मार गया, उसको थोड़ा टेढ़ा हो गया ठंडी में। सब एक समझ में आवा ना पक्का? हम्म, एकदम ईमानदारी से बताया, झूठ ना बोला ना आए दोबारा बताओ, तिबारा बताओ, चार बार बताओ, उल्लू समझ रखे का पच्चीस बार बताऊं है? अरे बोले बोल दी थी इसे मोटिवेट करने के लिए, बाकी बताई ना उतना बात। हाँ वीडियो बार बार देख सकते हो अगर नहीं समझ में आया। एक चीज और बता दें, इसी में लगे हाथ सभी को समझ में आ गया तो बढ़िया है, ठीक है, अच्छी बात है। एक छोटा सा मैं बीच में सवाल भी पूछूंगा, फिर इस टॉपिक पे चलूंगा, क्योंकि थोड़ा सा आपका दिमाग बदलाव चाहता है ना, थोड़ा स्वाद बदलता रहे बीच बीच में। तो मुझे ये बताओ, सबसे छोटी अभाज्य संख्या क्या है? सभी बताओ, फट फे फट फे फट फे। सबसे छोटी अभाज्य संख्या, smallest prime number. Anisha, Ruby, Arvind, Sonam, Shlok Yadav, Kusum, Komal, Sujata, Sujal. तो सबसे छोटी अभाज्य संख्या ऐसी संख्या जिसका फैक्टर सिर्फ और सिर्फ वो संख्या खुद हो और वन हो, बाकी और कोई दूर दूर तक ना हो, वो अभाज्य संख्या होती है। कुछ लोग वन को कहेंगे भैया वन बिरादरी से बाहर है, याद रखना ना तो ये भाज्य है ना अभाज्य है। संख्या जो वन है वो ना भाज्य है ना अभाज्य है, वो कुछ भी नहीं है, ना काहू से दोस्ती ना काहू से बैर। संख्या दो से स्टार्ट होती कहानी, और सबसे छोटी जो अभाज्य संख्या होती है वो दो होती है। क्या होती है? दो होती है। दो की एक और खासियत होती है, जैसे लंका में रावण की नगरी में महाराज विभीषण जी थे जो श्री राम प्रभु जी के साथ थे, राक्षसों के बीच में होते हुए भी, वैसे ये है। काहे को ये सम संख्या होते हुए भी अभाज्य है, बाकी ऐसी कोई संख्या है नहीं। ये यूनिक एक ऐसा नंबर है जहां तक मुझे पता है कि संख्या दो एक ऐसी संख्या जो सम भी है लेकिन अभाज्य है, समझ रहे हो ना। बाकी सभी संख्याएं क्या होती हैं? सम होती हैं तो भाज्य जरूर होती हैं। जैसे आज के टाइम में कोई नेता, मंत्री, विधायक है या अच्छे डिपार्टमेंट में है और वो घूसखोर ना हो, लतखोर ना हो, चोर ना हो, कोई एक हो ऐसा, समझ रहे हो, कैटेगरी में ऐसा आने के बाद लोग ऐसा प्राय हो जाते हैं। चलो आगे, चलो आगे देखो, तीन बटा पांच, अब तो सब ही कर लोगे यार, अब क्या लिखे फालतू कि नहीं। नौ बटा इक्कीस, इनको जोड़ के बताओ कितना आएगा, फिर हम थोड़ा और आगे बढ़ते हैं। हमारी कोशिश है कि जिनको ganit नहीं आती सबको सिखाएं, बस एक ही उद्देश्य है।
कर लेंगे ना सभी? ठीक है, तो अभी तक हमने सीखा प्यारे साथियों कि दो पदों की जो भिन्न है उनको दो तरीके से कैसे हल करेंगे, यानी क्रॉस मल्टीपल। एलसीएम एचसीएफ अभी हमने आपको नहीं बताया उस मेथड से, अब वो मेथड भी यूज करेंगे। आओ चलो देखते हैं। हम इसी भिन्न को पकड़ेंगे जो यहां हल किए थे एलसीएम मेथड से। चलो अब एलसीएम मेथड से देखेंगे। आ, यहां पर लिख लो चाहे अच्छा लगेगा। अगले पेज पे लिखें क्या, तेरह पांच सात ग्यारह, यहीं हल कर लेंगे यार। लिखो एलसीएम विधि से। ऊपर जा रहा है का ही नहीं, ऊपर ना जा, अभी समय नहीं हुआ। देखो भैया समझो तो भाई, तेरह बटा पांच सात बटा ग्यारह। एलसीएम मेथड में भिन्नों के हरों का एलसीएम निकालेंगे, यानी पांच और ग्यारह का एलसीएम निकालेंगे। तो पांच और ग्यारह का एलसीएम क्या होगा प्यारे, पचपन होगा। एलसीएम करना आपको आना चाहिए, मैं ऑलरेडी सिखा चुका हूं, ठीक है। ये पहला स्टेप हो गया। उसके बाद क्या करोगे, जो एलसीएम आया उसी में, यानी पचपन में पहली भिन्न का जो हर है, यानी फर्स्ट भिन्न ये है, इसका हर पांच, इससे भाग करोगे। भाग करके देख लो, सभी को भाग करना आता है, इतना समझदार तुम बचपन से ही पैदा हुए थे। हम्म, भागफल आया ग्यारह और हमें सिर्फ इतने से मतलब है। इसको पकड़ेंगे ग्यारह को और इसके अंश में करेंगे गुणा। ध्यान से देखना, पहले एलसीएम करेंगे, फिर पहली भिन्न के हर से एलसीएम में भाग करेंगे, फिर जो भागफल आएगा उसमें पहली भिन्न के अंश का गुणा करेंगे, यानी ग्यारह का तेरह में गुणा करेंगे, ठीक है। तो तेरह कम तेरह का तीन, हाफिल एक, तेरह कम तेरह एक चौदह, वन फोर थ्री, ठीक। ये हो गया पहला स्टेप, इसमें खत्म। एक और दूसरा पहलू इसमें है कि जो एलसीएम आया इसके साथ जो सेवा पहली भिन्न के साथ की गई वही दूसरे के साथ भी करेंगे, यानी ग्यारह से अब इसको भाग करेंगे, ठीक है। तो जो भागफल आया यानी पांच, उसका गुणा पहली भिन्न नहीं दूसरी भिन्न के अंश में करेंगे, यानी पांच का सात में मतलब पैंतीस, ठीक है ना भैया। तो फिर क्या करोगे आप, इनको जोड़ दोगे पांच तीन आठ और एक सौ अठहत्तर बटा पचपन, ठीक है, हो गया, कोई दिक्कत ना किसी को? छाप लो फटाफट। किसी को कोई दिक्कत तो मुझे बताओ जल्दी ईमानदारी के साथ। अच्छा एक बार आप बताओ प्यार से, एक बात बताओ तुम, कौन सा? नहीं नहीं, वो यादों में मरने वाली बात मैं नहीं पूछूँगा, वो तो जिसको पूछना वही पूछेगा। बस तुम एक बात बताओ कि तुम्हें आ, ये बी वाला तरीका था ज्यादा अच्छा लगा या फिर ये ए वाला तरीका अच्छा लगा? ईमानदारी के साथ, ये क्रॉस मल्टीपल मेथड था, ये एलसीएम वाला था। ए या बी दोनों में से कौन सा अच्छा लगा? इसमें थोड़ा गंदा कर दिया गया, अलग बात है, बाकी सही है। कमेंट में आप लोग ए या बी जरूर लिखेंगे। फलाने लोग का 108 कहाँ से आवा हो? हाँ? अजय सिंह, अर्चना, सौरभ यादव ने सबसे पहले बताया, बहुत अच्छा सौरभ। बीबी नुजहत बानू, हम्म, आवत बा ना, मतलब समझ में आवत बा ना सबई के? हम्म, भूपेश चतुर्वेदी कह रहे हैं ए वाला, यानी क्रॉस मल्टीपल है भैया। देखो ना, जो चीज जिंदगी में अच्छा लगा था ना वो अच्छा होत ना है। देखा देखा वही बात है ना, लड़कमन वह अच्छा चाहत है। आजकल देखो उन आशिकों का जिनको दर्द सुबह उस वाली क्लास में आता है, कमेंट वाले में, उनको पढ़ने में नहीं मजा आता, किताब खोलते हैं तो नींद आती है, और फोन कान में लगा लेंगे तो पूरा रात भर हूँ हूँ करेंगे, उसमें कोई दिक्कत नहीं है, उसमें नींद नहीं आएगी क्योंकि वो अच्छा लगता है, लेकिन वो अच्छा होता नहीं है, उसका परिणाम बड़ा खतरनाक होता है, समझ रहे हो? उसमें जो बीमारी होती है ना उसका कहीं इलाज नहीं होता है। तो हम इसको इतना बड़ा कहानी से काहे जोड़ दिए, इसलिए कि सबको ये वाला अच्छा लग रहा है, ये वाला हर जगह काम नहीं करता है, लॉन्ग टाइम के लिए सही नहीं है, ये वाला है। देखो कैसे, अब समझो यहाँ पे, समझो यहाँ पे कैसे, समझो समझो। आ, ये तरीका आप छोटे फ्रैक्शन में लगा सकते हो अगर दो ही पद में है। यहाँ पे देखो आगे, लॉन्ग टाइम के लिए ये वाला तरीका सही नहीं है। कैसे? जैसे अगर मैंने दे दिया ऐसे fraction one upon three plus five upon seven plus आठ अपान चार, चार नहीं मान लो इसको छः। अब बताओ ये में क्रॉस मल्टीपल वाले में उलझ जाओगे, ये में इसका इधर करोगे, इधर करोगे, फिर इधर, फिर इधर, इधर, फिर ये थोड़ा सा अटपटा हो जाएगा। जिनको लग रहा है महीनों आसान है ना, चलो आप बताओ, अब उलझ जाएगा कि नहीं? हम्म, लेकिन एलसीएम वाले मेथड से इसको आसानी से कर सकते हो। आया समझ में? हम्म, सभी क्या बात है ना? गरिमा सिंह कह रही पूरा हिंदी बोलिए, तो भैया कहाँ हम यहाँ अंग्रेजी बोलत है, हिंदी है तो बोलत है ना। हाँ, और इंडिया में रह के अगर तुम एक लोग का अवधी ना आवे तो फिर सही नहीं है, अवधी आवे चाहिए सबका। आइए अब बात करते हैं, हम अपने स्टेप बाय स्टेप में ही चलेंगे फिलहाल, छोड़िए। एलसीएम मेथड में कुछ और भी क्वेश्चन करवाएंगे क्योंकि हमारी कोशिश है सबको आना चाहिए, और बहुत छोटे छोटे क्वेश्चन ही हम लेके चलेंगे, हाई फाई यहाँ पे नहीं। नौ बटा पाँच, सात बटा तीन, इनको क्या करेंगे, एलसीएम मेथड से हल करेंगे। कितने लोग कर लेंगे? हम्म, कितने लोग कर लोगे भैया? हाँ चलो, पांच और तीन का सबसे पहले एलसीएम करेंगे। देखो यहाँ पे लिख देता हूं, पहला स्टेप एलसीएम, तो पांच तीन का एलसीएम होगा पंद्रह। एलसीएम करना सिखा चुका हूं पिछली क्लासों में। हम्म, दूसरे स्टेप में पहली भिन्न के हर से एलसीएम में भाग तथा भागफल से पहली भिन्न के अंश में गुणा। यही प्रक्रिया आप दूसरी भिन्न के साथ भी करोगे, ऐसा ही व्यवहार। बस एलसीएम हो गया। पहली भिन्न के हर से एलसीएम में भाग, पहली भिन्न के हर भैया है पांच, एलसीएम पंद्रह, तो पांच से भाग करवा सब कितना आए, तीन आए ना। फिर क्या कहता है, भागफल से पहली भिन्न के अंश में गुणा, यानी भागफल यानी तीन से पहली भिन्न के अंश यानी नौ में गुणा, तो नौ त्रिक सत्ताईस। ठीक, अब क्या करेंगे, जो एलसीएम आया है उसी में दूसर की भिन्न के हर से भाग, तीन से फिर से भाग करोगे कितना, पंद्रह में कर लो भैया, तीन से पंद्रह में भाग करोगे पांच आएगा, और पांच का सात में गुणा पैंतीस, भाग करके देखो। वही प्रक्रिया दूसरे भिन्न के साथ भी किया।
जोड़ लेंगे, सात पाँच बारह का दो हासिल आया एक और तीन दो पाँच, एक छः, ये हो गया बस खत्म। किसी को कोई दिक्कत नहीं ना? हम्म, सभी के समझ में आएगा ना एकदम बढ़िया। जिनको कोई प्रकार की इंक्वायरी करनी है, कुछ कहना है, नीचे स्क्रीन पर मोबाइल नंबर दिखाए जा रहे हैं, उस पर संपर्क करिए, ईमानदारी के साथ खूब बुझाइए, ठीक है। जितना पूछना उतना पूछिए। ये हो गया एलसीएम मेथड, उम्मीद है कि सभी को समझ में आया। अब देखिए यार, देखो भाई, क्लास का जो टाइम है ना वो तो मुझे लगता है ओवर हो गया, क्योंकि 40-45 मिनट से ज़्यादा की क्लास आप लोग बाद में देखते नहीं हो, लेकिन संख्या अभी बन रही है तो मैं चला दूं और बड़ी क्लास। क्या क्या कहना है आप सभी का? हम्म, और DELED वालों से ना मेरा दिल टूट गया, एकदम सही बता रहा हूँ, मतलब ब्रेकअप हो गया एक प्रकार से, क्योंकि ये लोग क्लास को ना तो शेयर करें ना लाइक करें, संख्या बनती नहीं है, इसलिए मैं DELED वालों को चलाना नहीं चाहता हूँ, पता नहीं काहे को। यूट्यूब पर स्पेशली ऐप में चलती है, एप्लीकेशन में तो इनकी क्लास बड़े धमाधम चल रही है। जब दो या दो से अधिक भिन्न हो, जब दो या दो से अधिक भिन्न हो, देखिए इसमें देखिए मैं कलर चेंज करता हूं तो फिर वैसी कलर चलता है गधा। देखो जब दो या दो से अधिक भिन्न हो, जैसे तीन बटा सात, एक बटा पाँच, धन आठ बटा हम्म, का लिखती भैया नौ, नौ बड़ा हो जाए, दो लिखो अच्छा लगेगा। चलो अब बताओ इनमें इनको कैसे हल करेंगे। दोनों तरीका मैं बताऊंगा, बहुत ही प्यार से देखना, एकदम आराम से देखना अच्छे से, ठीक है। DELED की क्लास PVR study ऐप के अंदर चल रही है। यूट्यूब पर अभी हम थोड़ा बंद किए हैं, हमारी कोशिश है यूट्यूब पर लाएंगे, लेकिन आप लोग लाइक शेयर नहीं करते, संख्या नहीं जुड़ती, इसलिए नहीं ला रहे हैं। जो DELED वाले कैंडिडेट क्लास चाहते हैं वो इन नंबरों पर संपर्क करें, स्क्रीनशॉट ले लें। कोई भी सेमेस्टर के आप हैं, अगर DELED के स्टूडेंट हैं तो इन नंबरों को संपर्क करने के लिए रख लीजिए। जल्दी करें, बहुत टाइम नहीं, हटा रहा हूं।
आइए अब इनको हल करने का वही एक तरीका है, एलसीएम मेथड। सबसे पहले साथियों करते हैं इनके हरों का एलसीएम, यानी सात, पांच और दो का एलसीएम। तो इनका एलसीएम हो जाएगा सत्तर। सही बोल रहा हूं कि नहीं भाई साहब? दो, पांच व सात का एलसीएम होगा सत्तर। सही बोल रहा हूं? कैसे? इनका आपस में कोई कॉमन फैक्टर नहीं है। अगर ऐसी संख्याएं हैं जिनका आपस में कोई कॉमन फैक्टर ना हो, यानी उभयनिष्ठ गुणनखंड ना हो, तो उनका गुणनफल ही उनका एलसीएम होता है। ठीक है, कुछ करने की जरूरत नहीं है। हम्म, एलसीएम ले लिया, पहला स्टेप खत्म। चाहे तीन संख्या होती चाहे तीस ही होती, कोई फर्क नहीं पड़ता, ऐसे करते हैं। दूसरा स्टेप में जो एलसीएम आया है उसमें पहली भिन्न के हरफे भाग करो, तो भैया सात से भाग करोगे सत्तर में तो आएगा दस। इतना तो का इनके चाहिए ना, अब इतना बड़ा हो गया। सात से भाग करेंगे सत्तर में आएगा दस, और दस का तीन में गुणा करेंगे हो जाएगा तीस। इतने में भी नहीं समझ में आया तो बताना, हम भाग करना भी सिखाए हैं। हम ये भी सिखाए हैं कि नौ में दुई का भाग कैसे करोगे, पहाड़ा कैसे पढ़ते हैं। पहाड़ा नहीं आवत तो पहाड़ा के ट्रिक भी सिखाए हैं, सब सिखाए हैं। अगर यहाँ नहीं समझ में आ रहा नंबर पे संपर्क करिए, सब बताएंगे। ठीक है, चलो इतना देखो, बुझाओ, फिर बताओ हमें। चलो क्यों, कोनो दिक्कत, कोनो परेशानी नहीं ना? हम्म, बढ़िया है, आओ चलो। तो सत्तर में सात का भाग किया दस आया, दस का तीन में गुणा किया तीस आया। अब दूसरे भिन्न में आ जाओ, एलसीएम यानी सत्तर में पांच का भाग करिए, सत्तर में पांच का भाग करिए, सभी को पता है चौदह पंचे सत्तर होता है, फोर्टीन फाइव चा सेवेंटी ना, चौदह आएगा। करके देख लो, चौदह का एक में गुणा करोगे तो चौदह ही रहेगा। अगले तीसरे भिन्न में आ जाओ, एलसीएम में भाग करेंगे तीसरे भिन्न के हरफे, यानी दो का भाग सत्तर में करेंगे पैंतीस आएगा, और पैंतीस का आठ में गुणा करना है, थोड़ा दरबर पड़ रहा है, लो कर लो इसे, कितना जाएगा? आठ से काहे कर रहे हैं भाई साहब, आठ इसका अंश है, और पैंतीस कहाँ से आया था? एलसीएम में भाग करने पर, दो से भाग करने के सत्तर में तो पैंतीस आएगा, तो आठ पंचे चालीस, हाँ फिर आया चार, आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस, दो सौ अस्सी।
सबको जोड़ लो भैया, सबको जोड़ लो। ये हो जाएगा चालीस, चार चौवालीस। दो सौ अस्सी में जब चौवालीस जोड़ोगे ना, देखो भाई अस्सी में चौवालीस जोड़ लो यार, अस्सी में बीस जोड़ लो सौ हो जाएगा, और वो चौवालीस था तो चौबीस बचा है कि नहीं? हम्म चौबीस बचा है ना। चलो भाई साहब चौवालीस जोड़ना है तो ये हो जाएगा पहला नंबर, तो इसको तीन सौ कर दो और चौबीस, सही है का? एक बार मैं लिख देता हूँ फिर देखा जाएगा जो होगा। जोड़ो ऐसे, चार तीन एक चार, तीन सौ चौबीस सही तो है। ये था तरीका, ठीक है। किसी को कोई डाउट कोई दिक्कत तो मुझे बता दो, नहीं ना। इस सेशन में आप पढ़ेंगे भिन्न का घटाना, गुणा और भाग, जोड़ना पिछली क्लास में पढ़ चुके हैं, ठीक है। तो बिल्कुल आपको उदास नहीं होना है, एक नई उम्मीद बना के रखना है। अगर आप कमेंट देखेंगे तो हमारे स्टूडेंट्स के जो कमेंट हैं वो बहुत ही पॉजिटिव हैं, यानी सभी को बहुत अच्छे से प्यार से समझ में आ रहा है। आप जा करके चैनल पे कोई भी कमेंट उठा के देख लीजिए, इस तरीके के बच्चों के कमेंट्स आते हैं, है ना। मतलब उनको बिल्कुल जीरो से सीखना है, एकदम शून्य से सीखना है। पहले सबसे पहले पढ़ेंगे भिन्न का घटाना। जो भी बच्चे लाइव जुड़े हैं सभी का नाम हम बोलेंगे। लगभग चार हजार बच्चे अभी लाइव देख रहे हैं, लेकिन थोड़ा सा तसल्ली रखेंगे तो तुरंत नहीं। आइए, भिन्न का घटाना, जब हर बराबर हो तब कैसे करते हैं समझना। हर बराबर हो तब, जैसा कि मैं पिछली क्लास में बता चुका हूं, ऐसे अगर कहीं लिखा है तो जो नंबर ऊपर होता है इसको अंश बोलते हैं, जो नीचे होता है उसको हर बोलते हैं। यहां पर अंश क्या है कमेंट करके बताओ। आइए, हर दोनों में क्या है, सेवन है, तो एक लंबी लाइन खींच के सेवन लिख देंगे जब हर बराबर रहेगा ऐसी दशा में। अब ऊपर जो लिखा है नंबर उसको वैसे लिखेंगे वैसे चिन्ह के साथ। नाइन था, माइनस था, फाइव था, मैंने लिख दिया। कोई डाउट ना किसी को? नहीं। ये मेरा चश्मा ना बहुत अति गंदा है, इसीलिए मुझे दिख नहीं रहा, कम दिख रहा है। ठीक है, बढ़िया। नाइन से फाइव जाएगा फोर, सेवन।
आया समझ में? चलो बढ़िया। कुछ लोग सोच रहे होंगे इतना छोटा छोटा काहे को दे रहे हैं। भैया ये जिनको गणित नहीं आती ना और उम्र ज़्यादा हो चुकी है, ये बिल्कुल गुप्त रोग जैसे हो गया है, उन्हीं के लिए है ये। जिनको आती हो तो कहीं भी पढ़ लेते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं बात ना करते हुए। इसको तो आप लोग कर ही लेंगे। सबसे पहले एक बड़ी लाइन खींचेंगे, जो बराबर वाला नंबर है उसको लिखेंगे ऐसे, फिर पहली भिन्न का जो हर है उसको लिखेंगे यानी इक्कीस, माइनस का चिन्ह है तो माइनस, दूसरी भिन्न का हर। अठारह तीन इक्कीस होता है, इसको घटाएंगे तो थ्री आएगा, ये थर्टीन। अभी इनको हम कहीं भी सरल नहीं करेंगे, जो सरल करने लायक हैं भी, ठीक है। आगे बढ़ें, इनको इतना लिख लो फटाफट। सुजल प्रजापति, गीता वर्मा, रोहित कुमार, अमन कुमार, प्रियंका सिंह, पूजा मिश्रा, लवकुश, शोभित, सबका कमेंट आ रहा है। अभी इनको हम कहीं भी। चल भैया, इसका आंसर कौन बताएगा? मोनिका वर्मा, सूरज सिंह, महबूबी बेगम, अर्चना यादव, अंजलि राव, साक्षी, साधना भारती, अलीसा खान, देव गौतम। ये नाम इसलिए बोल रहे हैं कि इनको लगे कि हाँ लाइव चल रहा है, नहीं तो कहते हैं तो वीडियो दे दिए, कहाँ पड़े हैं, बासी हो गया है, खट्टा लग रहा है। चलो देखो ताज़ा है। ये कैमरा रीस्टार्ट हो जा रहा है यार, ये मेरा ये भी रीस्टार्ट हो जाता है, एक मैं ही हूँ जो स्टार्ट रहता हूँ। चलो देखो ठीक है, आओ। सबसे पहले क्या करते हैं साथियों, अगर दो पद हैं तो हम क्रॉस मल्टीपल भी कर सकते हैं जो पहले सीखे हैं, ठीक है। तो तेरह का सात में गुणा होगा तेरह सत्ते इक्यानवे, माइनस पाँच का ग्यारह में होगा पचपन और पाँच सत्ते पैंतीस, क्रॉस मल्टीपल। कोई डाउट नहीं ना? चलो इनको सब्ट्रैक्ट कर लेंगे। 91 से आप 55 को सब्ट्रैक्ट करेंगे, ये आएगा 6, घटाना सबको आता है। हम्म, 36 अपान 35, ये क्या होगा आंसर? कोई डाउट ना किसी को, फटाफट छाप लो भैया। चलो।
कोई दिक्कत नहीं ना? चलो बढ़िया। देखिए जिनको भी ganit नहीं आती है, कहीं से भी उम्मीद छोड़ चुके हैं, हम पूरी गारंटी लेते हैं उनको सिखाने की, बशर्ते वो गारंटी लें कि हम सीखेंगे बस। अगर आप भी इस बीमारी के मारे हैं तो आप सही जगह आ गए। आइए, हम ये नहीं कहेंगे कि तुम्हें ये नहीं आता तुम्हारा कुछ नहीं हो सकता, तुम सिर्फ जनगणना के लिए पैदा हुए हो, ऐसी बात नहीं है। आएगा आपको, आएगा, कभी भी आ सकता है, सीखने की कोई उम्र नहीं होती, कभी भी सीख सकते हो, पचास साल में भी आप सीख सकते हो, कोई बात नहीं। आइए, इनका भी क्रॉस मल्टीपल करेंगे, ऐसे ट्वेंटी थ्री का करेंगे थर्टीन में, ठीक है, तो कर लीजिए ट्वेंटी थ्री का थर्टीन में, भाई तेरह तिया उनतालीस, हासिल कितना आवा तीन, और तेरह दूना छब्बीस, तीन उनतीस, यानी टू नाइन नाइन ये लिख दिया, माइनस, ठीक, पंद्रह का गुणा ग्यारह में करोगे तो पंद्रह कम पंद्रह का पांच, हासिल एक, पंद्रह कम पंद्रह एक सोलह, हो गया पहला स्टेप। मैंने क्या किया दिखा देता हूं तुम्हें मोटा मोटा, देखो सबसे पहले मैंने इनका गुणा किया, ये टू नाइन नाइन आया, ठीक। दूसरे स्टेप पर मैंने ग्यारह का पंद्रह में गुणा किया तो ये वन सिक्स फाइव आया। बढ़िया, इतना समझ में आवा, तसल्ली है सबका। चलो अब पंद्रह का गुणा तेरह में करेंगे, ठीक है, तो पंद्रह तिया पैंतालीस का पांच, हासिल आया चार, पंद्रह एकम पंद्रह, पंद्रह चार उन्नीस, घटा ला भैया, बढ़िया है ना, कोई दिक्कत नहीं। हम्म, घटा लेंगे ना। कोई कह रहा पचास साल में सीख के क्या करेंगे, पचास साल में सीख के अपने बेटवा के बेटवा पढ़ाएंगे, यानी पोता नाती जिन्हें बोलते हैं, हैं हमारे यहाँ ऐसे भी बुजुर्ग जिनका आशीर्वाद है हमारे ऊपर, इसीलिए हम पढ़ा रहे हैं, वो भी सीखते हैं, बड़े बुजुर्ग भी सीखते हैं, अपने बच्चों को सिखाते हैं, क्योंकि उनके जमाने में ये सब नहीं था, कहते हैं, है ना। जोड़ घटाना तो था ही, अब जो कुछ चीजें जुड़ी हैं math में नई पिछले बीस तीस साल में, वो सब नहीं था। आगे बढ़े, देखो अगर इनको घटाना है बिना कलम के कैसे घटाएंगे, इसको मान लो तीन सौ है, ठीक है, तीन सौ है। अब अगर हम तीन सौ में से डेढ़ सौ घटाएं तो कितना आएगा भाई, इसको डेढ़ सौ मान लो, इसको तीन सौ मान लो, तो कितना आता, डेढ़ सौ आता, डेढ़ सौ दूना तीन सौ होता है, डेढ़ सौ आता ना। लेकिन ये एक कम था, एक कम था तो क्या होगा, घटाने पर एक कम आता ना, मतलब एक सौ उनचास आता ना। एक सौ उनचास में पंद्रह जोड़ो, अरे एक सौ पचास में पंद्रह जोड़ोगे एक सौ पैंसठ, एक सौ चौसठ आएगा क्या? घटा के बताओ कितना आएगा? एक सौ चौसठ, चौसठ तो नहीं आना चाहिए यार, एक सौ चौंतीस आएगा शायद समथिंग। देखो वन सिक्स फाइव, मेरा लॉजिक थोड़ा गड़बड़ निकला शायद, हर जगह नहीं लगता। वन सिक्स वन थ्री फोर कितना आएगा? One three four, one three four one nine five, ठीक है, बस हो गया, यहीं छोड़ देंगे। लिख लीजिए फटाफट। नेहा यादव समझ में आ रहा है? काजल सिंह, अमन केसरवानी, काजल सिंह आर्या। क्लास का टाइम रात नौ से नौ चालीस। सभी जितने भी बंदे जुड़े हैं, जितने भी स्टूडेंट जुड़े हैं, सेशन को लाइक करें, आपकी जिम्मेदारी है, आपकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। डेली फ्री क्लास की अपडेट के लिए टेलीग्राम पे ज्वाइन करें, क्योंकि इस पर क्लास का लिंक भेजा जाता है। किसी दिन अगर छुट्टी है या स्पेशल क्लास है या क्लास का समय चेंज होता है तो सारी अपडेट टेलीग्राम पे आती है। अगर आप स्टूडेंट हैं तो आपको टेलीग्राम जरूर रखना चाहिए। ये भी व्हाट्सएप की तरह चैटिंग मैसेंजर ऐप है, जैसे उसमें आप चैटिंग वेटिंग करते हैं, बाबू सोना को देखते दिखाते हैं, इसमें भी कर सकते हैं, सब कुछ इसमें होता है। इसका बिना पैसे के प्रचार कर दूं तो मैं आपको इसकी खासियत बता दूं। व्हाट्सएप पे कोई ऐसा फीचर नहीं है कि आप लगा दो तो कोई कोई आपको कॉल ना कर पाए या आपका कोई नंबर ना देख पाए, इसमें ऐसा होता है। व्हाट्सएप ने अभी हाल ही में अपडेट किया है, आप साइलेंट कर सकते हैं अननोन कॉल, लेकिन ऐसा नहीं कर सकते कि आपको कोई कॉल ना करे, है ना, समझ रहे हो? इसमें अगर आप सेटिंग प्राइवेसी लगा दो तो आपको कोई फोन कर ही नहीं पाएगा। अगर आपने वीडियो कॉल बंद कर दिया, वीडियो कॉल नहीं कर पाएगा। बहुत सारी चीजें होती हैं इनमें, देखना एक बार। और पढ़ाई वाला तो हम भेजते हैं। हाँ, जो बैच चल रही है इसको सिर्फ लाइव देख सकते हैं। अगर आप रिकॉर्डेड देखना चाहें कि मुझे लाइव नहीं देखना, टाइम नहीं है, कभी भी किसी भी समय देखना चाहें तो आप PVR study app download करके फुल कोर्स ले सकते हैं। बाकी यूट्यूब पर हम पूरा फ्री पढ़ाएंगे। याद रहे, जो बच्चे पेमेंट करके कोर्स लेते हैं एप्लीकेशन में, वो सारा कंटेंट यहाँ फ्री पढ़ाने की कोशिश करेंगे हम, लेकिन आप इसमें सिर्फ लाइव देख पाएंगे। याद रखें, ये बात को मत भूलना, लाइव देख पाएंगे, रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, सारा वीडियो नहीं मिलेगा, कुछ मिल जाएगा ललचाने के लिए। इसको कर लेंगे, हम्म, कोई परेशानी नहीं ना।
चलिए अब इनका भी क्या करेंगे, क्रॉस मल्टीपल करेंगे। क्रॉस मल्टीपल मैंने दो बार बता दिया, अब हम करेंगे एलसीएम मेथड, ठीक है। पांच और छह का एलसीएम लेंगे, कितना आएगा तीस। फाइव एंड सिक्स का एलसीएम कितना होगा तीस। अब आपको एलसीएम लेना नहीं आता तो भैया एक काम पहले पढ़ा चुका ही, पीछे क्लास देखना। दूसरे स्टेप में क्या करेंगे, एलसीएम में पहली भिन्न के हर से भाग करेंगे। एलसीएम तीस, पहली भिन्न का हर कितना है बताओ, फर्स्ट फ्रैक्शन का डेनोमिनेटर कितना है? अरे वह नीचे वाला, नीचे वाला नंबर मतलब ये, ठीक, कितना है सिक्स, तो छह पंचे तीस, कितना आया पांच ना, भागफल पांच आया। अब उस पांच को पकड़िए और अंश में गुणा करिए, पांच का पच्चीस में गुणा करेंगे एक सौ पच्चीस, बीच में माइनस तो माइनस हो गया पहला स्टेप। दूसरे भिन्न में आ जाओ, जो एलसीएम आया था उसमें यानी तीस में दूसरी भिन्न के हरफे यानी पांच से भाग करिए, पांच से भाग करोगे इसमें तो छह आएगा, और छह का गुणा करोगे इक्कीस में एक सौ छब्बीस। भाई साहब माइनस एक बटा तीस आएगा हो, उल्टा कटे ना। हम्म, किसी को कोई दिक्कत? प्रियंका भरद्वाज समझ में आ रहा है? सूरज सिंह, अर्चना यादव, शालिनी यादव, बढ़िया है। चलो भैया, अगर अगर तो का लोग का बहिनों नहीं समझ में आता है ना, तब तो का ब्रह्म सिखा सका थे, बाकी क्यों नहीं। कैसे इससे नीचे हम नहीं देखे कि कोई पढ़ाता हो। और एक थोड़ी अपनी भी अगर तारीफ कर लें तो आप देखोगे यूट्यूब पर अगर किसी चैनल में पाँच सात लाख बच्चे जुड़े हैं तो वो ये सारी चीज़ें नहीं पढ़ाता है, बड़ा बेइज्जती महसूस होता है, है ना। हमारे घर परिवार वाले भैया भाभी फलानी हमारे लोग सब ताना मारते हैं, करियाते हैं, जोड़ घटाना हमेशा पढ़ाता है, को कुछ आता नहीं, अरे फलाने रिश्ते उश्ते आ रहे हैं, बड़ी बेइज्जती होती सब देख के ही सब क्या करता है यूट्यूब पे। समझ रहे हो कि नहीं? तुम्हें नहीं लगता है कि और हाई फाई पढ़ाएं कुछ बढ़िया, देखने वाले को लगे कि हाँ पढ़ा लिखा लड़का है। जरूरत समझिए लोगों की सर, जरूरत। आइए इनको कैसे करेंगे, इसमें भी एलसीएम मेथड, पहले इलेवन एंड एट का एलसीएम लेंगे तो क्या आएगा, एटी एट है ना? अब क्या होगा, जो एलसीएम आया है उसमें पहली भिन्न के हर से भाग करेंगे। पहली भिन्न का हर का क्या है भैया? पहली भिन्न ये है, हर क्या इलेवन, इलेवन से आप एटी एट को भाग करोगे तो कितना आएगा पता है? वो तो सबका पता है, लेकिन बतावत नहीं तो लोग। भागफल कितना आया? हम्म, कितना आया? आठ। आइए देखिए कितना आया, आठ। तो जो आठ आया उसका क्या करेंगे? पहली भिन्न के अंश में गुणा करेंगे, यानी उनतीस में क्या करेंगे? गुणा करेंगे आठ का, ठीक है। तो आठ नवा बहत्तर, हासिल कितना? सात, आठ दूना सोलह, सोलह चार बीस, तीन तेईस, भैया दो सौ बत्तीस आवा हो माइनस, वही प्रक्रिया आगे भी बढ़ेंगे। ग्यारह से भाग किया था तो आठ आया था, आठ का गुणा किया, अब आठ से भाग करोगे तो ग्यारह आएगा, ठीक है। एलसीएम यानी 88 में दूसर की भिन्न के हर यानी आठ से भाग करोगे तो ग्यारह आएगा। ग्यारह का पच्चीस में गुणा करोगे, घटा लीजिए इनको, जो आएगा माइनस में आएगा, ठीक है। माइनस तिरालीस आएगा, करके देखिए, नोट कर लीजिए फटाफट, माइनस में आएगा, उल्टा घट रहा है। विवेक सिंह बाबू क्लास का क्या नाम है पता है आपको? जीरो लेवल बेसिक ganit ना। तो इसमें क्या लगता है तुमको ssc सीजीएल वाला पढ़ाएंगे? हम्म, जैसे नाम वैसे काम, लोगों की उम्मीदें पूरा होनी चाहिए। ये तो हो गया दो पद वाला, जब तीन पद या उससे अधिक हो तो कैसे करेंगे? ठीक है, कोई कह रहा कैसे पहचानेंगे कि असमान है? भैया हो तो का ना पता है, यहाँ देखा, यहाँ पांच है, यहाँ सात है, असमान मतलब दोनों एक है नहीं है ना? हम्म, समान वाला देखो, देखो यूं सात है, यूं सात है, ये क्या है? समान है कि नहीं? अब ये भी बताना पड़ेगा। हम्म, देखो यहाँ पे थर्टीन है, यहाँ भी थर्टीन है, दोनों सेम गिनती है, मतलब हर समान है, ठीक है। और एमे देखो, एमे नहीं है, पांच यहाँ है, यहाँ पांच नहीं है, तो क्या है? असमान है।
आइए अब आगे, एक नया बैच इसका फिर से लेके आ रहे हैं। हमें लगता है कि यूट्यूब पे आप लोग देखोगे नहीं, हजम नहीं होती आप लोग को, यूट्यूब पे देखवे नहीं करते हो। चलो देखो इसमें क्या करेंगे, इसमें हर समान है, अगर हर समान है, पद कितने भी हैं तो तरीका वही है पुराना वाला। लंबा फलाइन खींचो, जो हर में गिनती थी लिख लिया, सभी गिनती को वैसे लिख दिया जैसे थे, ठीक है। देखो आप लोग क्लास को लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं, अगर हम ये बैच यूट्यूब पे आगे ना बढ़ाएं, बंद कर देंगे, तो फिर ये मत कहना कि आप नहीं चला रहे हैं। मानता हूं अभी त्यौहार था, ठीक है, कुछ थोड़ा मोड़ा बच्चे कम है, लेकिन आप लोग लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं। अब यहां पर एक चीज समझना है, जो माइनस माइनस गिनती होगी वो जुड़ जाएगी, ठीक है, प्लस प्लस भी जुड़ जाएगी। तो ये माइनस सत्रह है, माइनस नौ है, और ये प्लस का इकतीस है, तो माइनस सत्रह में माइनस नौ जुड़ेगा। तो साथ ही मेरे आप जोड़ लो, सत्रह तीन बीस छः छब्बीस, माइनस छब्बीस आएगा, ठीक है, बटा बारह। इनको घटाओगे पाँच बटा बारह आएगा, कितना आएगा, पाँच बटा बारह। लिख लीजिए, लिख लिए, आगे बढ़े। चल भैया आइए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इसमें भी सेम तरीका है, पहले एक बड़ी सी लाइन खींचोगे, फोर्टीन हर में था उसको ऐसे लिख दिए, ठीक। हम्म, ऊपर फोर्टी एट था, माइनस थर्टी सेवन माइनस इलेवन। अब क्या करेंगे, जो माइनस माइनस नंबर है वो जुड़ जाएगा, तो थर्टी सेवन में इलेवन जुड़ेगा। भाई साहब थर्टी सेवन में इलेवन का मतलब जाना था सब भाई कितना होए, सैंतीस दस सैतालीस होता है और एक जोड़ दे अड़तालीस, यानी दोनों हो जाइए बराबर। जीरो बटा चौदह मतलब बराबर कुल मिला के सुनना आ जाए, सब सब गड़बड़। लिख लो भैया, छाप लो।
अब देखिए जब हर असमान हो, अब ये मत कहना असमान कैसे जानेंगे, ऐसे आंख खोलना दोनों, चश्मा लगाया हो तो ऐसे रखना, ऐसे फिर देखना। देखो यहाँ पांच है, यहाँ सात है, अलग अलग है ना। हम्म, यहाँ तीन है, सब अलग अलग है ना, असमान है ना फिर। हम्म, चलो बुरा नहीं मानना, ऐसे बोल देते हैं, थोड़ा मोड़ा सुनना चाहिए। चलो तो सबसे पहले दिए गए हर में जो नंबर है उनका एलसीएम करेंगे, ठीक है, लीस्ट कॉमन मल्टीपल। तो तीन, सात और पांच का एलसीएम करेंगे, तो पांच तीन पंद्रह फत्ते एक सौ पांच। अब तू लोग का एलसीएम करे आवे के चाहिए, हमका आवत रहा तो हम लिख दें डायरेक्ट, अगर तो का नहीं आवत बात है एका करा, एका एका कहला यहाँ से एलसीएम निकाला कितना है एक सौ पांच। हम्म, अब पहली भिन्न के हर से एलसीएम में करेंगे भाग। पहली भिन्न का हर क्या है कमेंट करके बताओ, सभी देखें, कुछ देख भी रहे हो बस हम ऐसे चिल्ला ही जा रहे हैं। हम्म, जवाब दीजिए कितना। सबसे पहले कोई बताया एनीवन? काजल ने आंसर भी बता दिया है। अंजलि राव बहुत अच्छा, इरफान हुसैन, अरविंद यादव। पांच है, पांच से देखिए क्या करना है, भाग करना है एक सौ पांच में। सीधा सा आप एक काम करो, पांच को छोड़ दो, बाकी बचे का गुणा कर लो, सात त्रिक इक्कीस, यानी इक्कीस आएगा, ठीक है। इसको छोड़ के का गुणा करो, इक्कीस आ रहा है ना, तो पांच से भाग करोगे इक्कीस आएगा। इक्कीस का चौवालीस में गुणा करना है भाई, मल्टीपल करो फटाफट, कितना आएगा? हम्म, इक्कीस चौका चौरासी का चार, हाफिल आया आठ, इक्कीस चौका चौरासी और आठ जोड़ोगे चौरासी छह नब्बे दो बानवे, नौ सौ चौबीस आएगा। देखो फिर माइनस, फिर वही प्रक्रिया करेंगे, गिनती थोड़ी बड़ी बड़ी हो गई, थोड़ा दरबर पड़ रही है। अगला देखो, सही है ना, गुड़ा उड़ा में बता देना कहीं मिस्टेक होगा तो। फिर सात से भाग करोगे एलसीएम में तो पैंतीस आएगा, पैंतीस का बत्तीस में गुणा करिए कितना आएगा?
मिस्टर विवेक जी जवाब दीजिए फटाफट। बत्तीस का पैंतीस में गुणा करोगे, देखो एक ट्रिक बताया था आपको गुणा वाली, आओ चलो यहाँ लगे हाथ उसको भी दिखा देता हूँ। देखो हमें गुणा उड़ा करना नहीं आता है तो क्या कर पता है तो का, देखा इधर ट्रिक ये थी कि मान लो हमें टेबल नहीं आता है, पहले किनारे किनारे का गुणा करेंगे, पांच दूना दस, हाफिल आया एक, ठीक। तिरछा गुणा करिए, पांच तीन पंद्रह, तीन दूना छः, पंद्रह छः इक्कीस, सही बोल रहा हूं ना, पंद्रह पांच बीस एक इक्कीस। अब इक्कीस और हिया एक हासिल आया था बाईस, हासिल अब आया दो, इनका किनारे किनारे गुणा करो, तीन त्रिका नौ और दो ग्यारह, कितना है भैया ग्यारह सौ बीस, कितना हुआ ग्यारह सौ बीस। हम्म भाई साहब हमारा तो कुछ अलग ही होता है का, तुम लोग के कुछ और होता है का? अब ये कहा जाएगा पांच सते, भाई क्या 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 हुआ, एक मिनट, पंद्रह से करना था ना यार ये, एक मिनट रुको, सात से भाग करोगे तो पंद्रह आएगा, पैंतीस नहीं आएगा। यहाँ पे कुछ गड़बड़, एक मिनट रुको, पैंतीस से नहीं करना है, पैंतीस से तो अब करना रहेगा आगे। यहाँ पे रुकिए, थोड़ा ज्यादा शॉर्टकट के चक्कर में कुछ छूट गया। देखिए जो दूसरी वाली भिन्न है उसके हर पे भाग करेंगे, यानी सात से जब आप भाग करोगे तो पंद्रह आएगा, पंद्रह सत्ते एक सौ पांच होता है ना, पंद्रह का बत्तीस में गुणा करोगे पहले, पंद्रह का, पैंतीस का तो तेरह में करेंगे बाद में, ठीक है। यही देखो यही बोल रहा था मैं, थोड़ा जल्दबाजी नहीं। तो बत्तीस का गुणा पंद्रह में करिए, अगर स्टेप बाय स्टेप समझेंगे समझ में आएगा। पंद्रह दूना तीस, हाफिल तीन, पंद्रह तिया पैंतालीस, तीन अड़तालीस, ये आएगा चार सौ अस्सी। अगला तीसरे भिन्न में आ जाओ, अब तीसरे भिन्न में आ जाओ। जिनको ganit सीखना है सिर्फ वही यहाँ पे रुक पाएंगे, बाकी यहाँ जो ऐसे मजा लेने आए थे वो चले जाएंगे। अब जब तीन से भाग करोगे 105 को, तीन से 105 यानी एलसीएम में भाग करेंगे तो कितना आएगा पता है? पैंतीस आएगा। पैंतीस का तेरह में गुणा करिए, पैंतीस का तेरह में गुणा करिए तो तेरह पचे कितना होगा? पैंसठ होता है। थर्टीन फाइव या सिक्सटी फाइव, हाफिल आया छः और तेरह तिया उनतालीस उनतालीस एक चालीस और पाँच पैंतालीस ना, चार सौ पचपन। ये हुई पूरी कहानी, ठीक है, सही है। अब देखो माइनस माइनस जुड़ेगा, माइनस माइनस जुड़ेगा भाई, तो 455 में आप 480 जोड़ोगे, 455 में 480 जोड़ोगे, आठ पाँच तेरह का तीन हाफिल एक और चार चार आठ एक नौ, नौ सौ पैंतीस आएगा। फाइनली 924 माइनस नौ सौ पैंतीस बटा आएगा 105। अगर ये 25 होता तो घटाने पर 10 आता, लेकिन ये 24 है तो घटाने पे 11 आएगा, माइनस ग्यारह बटा एक सौ पाँच लिख लीजिए, छापिए। मिस्टर मानस आप जुड़े हो चले गए, ये बताओ। आपका जवाब मैं पहले देना चाहता था लेकिन थोड़ा बिजी था। ये कह रहे हैं यूट्यूब वाली क्लास लोगों को आकर्षित करने के लिए है, एप्लीकेशन में कोर्स बेचने के लिए है। मानस जी आप मेरी एक छोटी सी बात मान लो, भारत का पूरा एजुकेशन सिस्टम फ्री हो जाएगा, लेकिन अगर दम है आपके अंदर तो चैलेंज है। पता है क्या, हमारे यहाँ आधा दर्जन से अधिक लोग काम करते हैं, work, comment reply, call, WhatsApp, content manage आदि आदि बहुत सारा काम। अगर आप आठ घंटे वर्क करो घर से ऑनलाइन, यहाँ आना भी नहीं, हम सब फ्री कर देंगे। और आपके जैसे अगर होनहार दस बीस बच्चे मिल जाएं कि जो आठ आठ दस दस घंटे इंस्टीट्यूट में वर्क करें फ्री, कोई सैलरी नहीं, कोई पैसा नहीं लेंगे, हम इंस्टीट्यूट के लिए फ्री काम करेंगे दस दस घंटे, बोलो वो है दम, सारा सिस्टम फ्री हो जाए, कर सकते हो? नहीं कर सकते हो तो बहुत ज्यादा मुंह नहीं फैलाना चाहिए, कोई मतलब नहीं, समझ रहे हो ना? अगर एक घंटे भी कोई कहीं टाइम देता है तो कुछ चाहता है, कुछ उम्मीद होती है। और जो यहाँ पे हमारी पूरी टीम लगी है वो क्या तुमको लगता है आसमान से आई है? हाँ? स्वर्ग से नहीं उतरी जमीन पे, वो जमीन पे ही पैदा हुई थी। तो इसलिए सिर्फ और सिर्फ समझिए और आगे बढ़िए, ठीक है? फालतू मतलब नहीं है। कोई भी इसमें है बताइए, हमारे यहाँ बहुत सारा काम है, कम से कम सौ लोग की जरूरत है, लेकिन सैलरी नहीं दे पाते इसलिए सौ लोग को नहीं रख रहे। तुम्हें लगता होगा कि ये तो सिर्फ Basic math यूट्यूब पे चलाते हैं, दूसरी क्लास का मतलब है। बहुत से लोग कहते हैं यूट्यूब पे वीडियो डालने में लोगों की क्या जरूरत है, रिकॉर्ड किया डाल दिया, आंख बाहर निकल जाएगी सेटअप बनाने में। ये जो फुल एचडी क्वालिटी में लाइव देख रहे हो ना, एक बार जमीन पे उतरना देखना कैसे आता है ये लाइव, क्या क्या लगता है इसमें, समझ रहे हो? हम्म, पिछले तीन साल से लोन कराया था, अब जाके खत्म हुआ है। तो आगे बढ़े, आन के मुंह में मिर्चा भी मीठा लगता है भैया। इसको देख लो प्यार से, फिर आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़े। ये बैच यूट्यूब पर टोटल फ्री आएगा, बिल्कुल मैंने प्रॉमिस किया है, लेकिन आप इसे सिर्फ लाइव देख पाएंगे। लाइव खत्म होने के बाद इसके सारे पार्ट यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे। लाइव खत्म होने के बाद इसके सारे पार्ट यूट्यूब पे नहीं मिलेंगे। आइए आगे बढ़ते हैं। इसको कितने लोग कर लेंगे बताइए, कितने लोग पढ़ लेंगे, मतलब कितने लोग कर लेंगे इसको? क्लास खत्म नहीं हुई अभी, क्लास अभी आगे चलेगी। अरे यार घटाना गुणा भाग अभी सब कुछ है, इसको आप होमवर्क करोगे। आगे बढ़ो फटाफट, इसमें बहुत कुछ है आज, नहीं तो टाइम ओवर हो जाएगा। ये होमवर्क है, स्क्रीनशॉट लो फट से। भिन्न का गुणा घटाना हो गया। गुणा में हर अंश बराबर हो या ना हो, कुछ भी हो, उससे कोई फर्क नहीं पड़ता है। ये बहुत आगे बढ़ चुके हैं, इनमें जाति बिरादरी से कोई मतलब नहीं। देखो कैसे इनमें ऊपर का ऊपर गुणा हो जाता है, नीचे का नीचे हो जाता है। अभी हम आपको पहले स्टेप में बता रहे हैं, तो हम सिंप्लीफाई करना बिल्कुल नहीं बताएंगे, नहीं तो ये नीचे ऊपर कट भी सकते हैं, छोटे हो सकते हैं, लेकिन हम ऐसा नहीं करेंगे। पहले तो ऐसे गुणा करेंगे, चार नवाई छत्तीस, ग्यारह फतेह सतहत्तर, हो गया आंसर। ठीक है, आइए आगे। आठ सते छप्पन और नौ पचे पैंतालीस। समझ में आया? ऊपर का ऊपर गुणा कर लेना है, नीचे का नीचे, बस गुणा में यही करना है, सिर्फ और सिर्फ ऐसे सीधा सीधा ऐसे, चाहे इधर का इधर करो, इधर का इधर, कोई फर्क नहीं पड़ता। नौ का पांच में करोगे, पांच का नौ में करोगे, पैंतालीस ही आएगा। इसमें भी ऐसे होगा। देखिए अभी हम आपको सरलीकरण करना नहीं बता रहे हैं, नहीं तो इनको काटेंगे तीन सते इक्कीस, तीन छंग अठारह, सात बटा छह आएगा, छोटा हो जाएगा, लेकिन हम ऐसा अभी नहीं करेंगे, ठीक है। इनका गुणा कर लेंगे, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह दूना बाईस, एक तेईस, ये एक सौ अस्सी। ठीक है, अभी हम सरल नहीं कर रहे हैं। इसको मुझे बताओ फट से कितना आएगा, हर कोई बताएगा, जल्दी करें, चलें कितना आएगा।
साधना, ये क्लास का टाइम है रात के नौ से नौ चालीस तक। सुजल प्रजापति, ब्लॉक किया जाता है बहुत जल्दी। जल्दी करें, आंसर बताएँ। क्लास का टाइम नौ से नौ चालीस। सारे वीडियो यूट्यूब पर बाद में नहीं मिलेंगे, याद रखना। अगर सीखना है तो लाइव देखिए। अगर आप लाइव नहीं देखेंगे, इनकी रिकॉर्डिंग वीडियो बाद में यूट्यूब पर नहीं मिलेगी। बहुत अच्छा, आइए अब थोड़ा एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे, क्योंकि हम मैथ पढ़ा नहीं रहे बल्कि सिखा रहे हैं। ऐसे कैंडिडेट, ऐसे बच्चे नहीं, ऐसे बच्चे वाले भी। देखो बच्चे और बच्चे वालों में अंतर है, तो हमारी क्लास में बच्चे कम बच्चे वाले ज़्यादा होते हैं। हम्म, समझ रहे हो कि नहीं? तो उनको हम सिखाते हैं बिल्कुल शून्य से, स्टेप बाय स्टेप। अब तक हम क्या सीख रहे थे कि दो दो पद थे उनको गुणा कर लेते थे। अब एक स्टेप और आगे बढ़ेंगे। अब अगर नीचे ऊपर कोई भी कॉमन फैक्टर है तो उनको डिवाइड कर देंगे। नीचे नहीं है तो अगल बगल पड़ोसी पड़ोसन में देख लेंगे। देखो कैसे, ये गिनती ऊपर की है तो इससे नीचे वाला जो है कोई भी नंबर डिवाइड हो सकता है, चाहे इसमें चाहे इसमें चाहे इसमें, किसी में भी। ठीक है, जरूरी नहीं है कि 12 जो है 35 ये डिवाइड होगा आपस में, इससे नहीं होगा। नीचे होना चाहिए मतलब हर में बस, यानी एक अंश से एक जो हर है वो डिवाइड हो जाएगा। जैसे यहाँ देखो, तीन चौक बारह और तीन त्रिका नौ, ठीक है, फोर पे ये डिवाइड हो जाएगा, फोर वन जा फोर, देखो ऊपर सिर्फ वन बचा, फोर टू जा बारह आया, ठीक। ये फिर यहाँ डिवाइड हो जाएगा, चार दूना आठ, चार तीन बारह, समझना। ऊपर यहाँ वन बचा है, यहाँ सेवन है, यहाँ टू है, यहाँ पे पैंतीस है, तीन है, तीन है। फाइनल में एक बार फिर से लिख दूँ साफ साफ करके। अब ये कोई भी आपस में क्या होंगे, कुछ नहीं होंगे अब, है ना। सात दूना चौदह, ऊपर का गुणा हो गया, नीचे का करिए तीन त्रिका नौ, नौ पचे पैंतालीस, हाफिल चार, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस तीन तीस एक इकतीस, कितना आएगा तीन सौ पंद्रह। कोई डाउट है तो बताओ, नहीं ना? आगे बढ़े।
कोई कह रहा है गलत है। अभी तुम्हें नींद लग रही थी ना, इसीलिए तुम्हें गलत दिख रहा है। अभी तुमको नींद आ रही थी ना। देखो सबसे पहले तीन से डिवाइड किया, तीन चौक बारह, तीन त्रिका नौ, ठीक। फिर हमने क्या किया, चार से इसको डिवाइड किया, चार एक कम चार, ये बारह चौक अड़तालीस। फिर चार दूना आठ, चार तीन बारह, नौ पचे पैंतालीस, हाँ फिर चार, नौ त्रिक सत्ताईस, सत्ताईस तीन तीन इकतीस, ठीक है। भाई कहाँ गलत कर दिए यार, ये तो बताओ कहाँ। बिना सिर पैर के काहे बोलते हो, इतना भी तो बकलोल आदमी नहीं है हम जितना तुम सोच रहे हो। चलो ये कितना आएगा? हाँ हो सकता है कहीं गुणा भाग में कभी कभी मिस्टेक, लेकिन ऐसा नहीं हमेशा। आठ बटा अड़तालीस कटेगा। अच्छा आठ छंग अड़तालीस, हाँ ठीक है कटेगा, फिर भी वही आएगा, कोई मतलब नहीं है जो आप बता रहे हैं। आठ छंग अड़तालीस ठीक है आपका कहने का मतलब, लेकिन वो फिर वही बनता, ठीक है, वो उतना ही आता। हमने अगर इसको चार से काटा तो क्या बुरा है? रुको फिर कहाँ से, एक मिनट रुकिए। मैंने चार से डिवाइड किया, चार दूना आठ, चार तीन बारह, तब भी ठीक है, वही बात हुई, कुछ अलग नहीं आएगा। अगर इसको काटेंगे आठ इक्कम आठ, आठ छंग अड़तालीस, तो ऊपर तो चार बचा था ना, वो फिर डिवाइड होता, वो वही आता, उससे कोई मतलब नहीं। हमने दो बार में डिवाइड किया छोटा छोटा करके, ठीक है, सीधा सीधा भी डिवाइड हो जाता जो आप लोग कह रहे हो, लेकिन मैंने वैसा नहीं किया तो कुछ गलत नहीं है वो। चलो थर्टीन वन जा थर्टीन, थर्टीन थ्री जा, ठीक है, सात एकम सात, ये सात छंग बयालीस, ठीक है, हम्म, तीन अठे चौबीस, तीन त्रिका नौ दो ग्यारह, ये अड़तीस एकम अड़तीस, अड़तीस तिहाइयाँ। अब फाइनल में one upon one, one three and six three आया, ये टू वन हो जाएगा, दो बटा तीन आंसर आएगा। कितना? दो बटा तीन ना। हम्म, सुजल कह रहा है स्कूल में मारते हैं ऐसा करने पर। भाई देखो अलग अलग टीचर के अपने अलग अलग विचार हो सकते हैं। देखो जो तुम लोग का कहना है मैं वो भी अभी यहाँ पे दिखा देता हूँ, ठीक है। आइए जिन लोगों के विचार हैं हम उसको भी दिखाते हैं, समझना, ठीक है। यही चीज मैं यहाँ करके दिखा रहा हूँ, इसका स्क्रीनशॉट ले लो फिर मैं दिखाता हूँ। हमारा ये कहना है कि आंसर वही आएगा। क्लास का टाइम ओवर हो रहा है फिलहाल, DELED की क्लास चलेगी रात के दस बजकर पंद्रह मिनट से, सेकंड सेमेस्टर दस पंद्रह पे चलेगी, ठीक है। लो तुम्हें दिखा देता हूँ, देखो इधर, ये बारह बटा पैंतीस, सात नौ और ये आठ अड़तालीस, आठ एकम आठ, आठ छंग अड़तालीस, इनका ये कहना है ना। चलो छः कम छः, छः दूना बारह, सात एकम सात, सात पचे पैंतीस, बताओ कितना आया, दो बटा पाँच। ये अभी और डिवाइड हो सकता है, आप ये कहना चाहते हो क्या? हम्म, अभी और डिवाइड होगा, ये अभी और डिवाइड होगा, ये ये और डिवाइड होगा, तो दो बटा पाँच और ये एक बटा नौ और ये एक बटा एक, तो ये दो बटा पैंतालीस आएगा। ये अभी सात से और डिवाइड होगा, ये भी आ जाएगा उतना ही। सात से डिवाइड करो, सात दूना चौदह, सात चौक अट्ठाईस, सात पचे पैंतीस, ये भी वही आएगा। ये गलत नहीं था, बल्कि पूरा नहीं था एक प्रकार से, इसे और हल किया जा सकता था, ठीक है। डाउट क्लियर हुआ ना? ये गलत नहीं था जो मैंने किया था, सब सही था, बस इसको हमने कुछ एक और स्टेप ले जा सकते थे, नहीं ले गए थे, इतना ही था। क्योंकि हम आपको अभी सिखा रहे हैं शुरू से, इसलिए बहुत ज्यादा डीपली नहीं जा रहे हैं कहीं। हम आपको अभी मोटा मोटा बता रहे हैं कि आप कैसे उनको हल करेंगे, तरीका बता रहे हैं, गलत कहीं कुछ नहीं है। चलो भैया, तो ये बताओ, अच्छा एक छोटा सा अगर दूसरा मैं सवाल पूछ लूं, आपकी इजाजत हो तो, कि सबसे छोटी अभाज्य संख्या जानते हो क्या होती है? बताइए, टॉपिक पे हम चल ही रहे हैं फिलहाल। अगर आपको ganit में कुछ भी नहीं आता है, आप ये समझ लो कि अगर आपको math में एकदम कुछ नहीं आता, शून्य बटा सन्नाटा है ये, अगर आपको सिर्फ यही आता है तब भी हम आपको ganit सिखाएंगे यहां से, बिल्कुल शून्य से, कोई हार मानने की बात नहीं है। PVR study सपोर्ट जी, आप पहले ये बताओ कितना दिन आप अनुपस्थित रहे? मिस्टर रोहित विश्वकर्मा, आप कमेंट मॉडरेटर वाला काम कर नहीं रहे, पिछले काफी दिन से काफी अच्छी लापरवाही कर रहे हैं। खुशी कुमारी, सुजल प्रजापति, अंजलि राव, आंचल सोनकर, बहुत से बच्चे जुड़े हैं, उनका नाम बोलेंगे बाद में, पहले थोड़ा पढ़ाई हो जाए।
मैंने जो सवाल पूछा था उसका सही जवाब होगा, सबसे छोटी जो अभाज्य संख्या होती है, सबसे छोटी अभाज्य संख्या वो दो है। क्या है? दो। भिन्न का भाग। इसकी अच्छी जानकारी के लिए इनके पीछे के पार्ट जरूर देखें। सबसे पहले पहला भिन्न लिखेंगे जो फर्स्ट फ्रैक्शन है, ऐसे ही बिल्कुल बिना किसी चेंज के, इज्जत के साथ। भाग का चिन्ह हटाएंगे, गुणा का लगाएंगे और ये भिन्न पलट देंगे। जो ऊपर नंबर है वो नीचे आ जाएगा और जो नीचे नंबर था वो ऊपर चला जाएगा, यानी खोपड़ी नीचे पैर ऊपर कर देंगे बस। अब इनको सरल करेंगे। देखिए कोई ऐसा संख्या बताओ जिससे ये डिवाइड हो जाए। जैसे देखिए उन्नीस एकम उन्नीस, उन्नीस दूना अड़तीस, मतलब एक अंश लेंगे एक हर, ठीक है, एक अंश एक हर से डिवाइड हो जाएगा। चाहे ये सीधा सीधा हो जाए तब भी ठीक है, ऐसे हो जाए तब भी ठीक है। सीधा सीधा भी होता दो से ये उन्नीस आता, ये इक्कीस आता, लेकिन वो फिर डिवाइड होता, इसलिए मैंने ऐसे कर दिया। इक्कीस एकम इक्कीस, इक्कीस दूना बयालीस। अब देखो इधर दो बटा दो बच रहा है, इधर वन अपान वन, ये दो बटा दो भी डिवाइड हो जाएगा। कुल मिला के सब वन बचेगा और फाइनल में इसको हम लिख सकते हैं वन अपान वन, यानी अंततः हम इसे सिर्फ एक बोल सकते हैं। इसमें कोई परेशानी ना किसी को। अच्छा समझ में आ रहा है? थोड़ा मुझे रुक रुक के बोलना चाहिए ना, क्या कहना आप लोग का, लगातार बोलता हूं ना बिना रुके। चलो लिख लो। अगला क्वेश्चन, सबसे पहले दी गई जो फर्स्ट फ्रैक्शन है उसको पूरी इज्जत के साथ लिख लेंगे, फिर गुणा का चिन्ह लगा देंगे, भाग वाला हटा देंगे और ये भिन्न पलट जाएगी, तो 120 ऊपर चला जाएगा, 108 नीचे चला आएगा। हम्म ठीक, इसमें कोई परेशानी नहीं होनी चाहिए। अब इनको सरल कर देंगे। देखिए हम ऐसे ऐसे सरल करेंगे तो ज़्यादा आसानी से हो जाता है, नीचे ऊपर भी इनको सरल कर सकते हो अगर चाहो तो। चलो वैसे पहले कर देता हूँ, देखो नहीं ऐसे काय करूँ मैं, तीस से इसको करो, तीस एक कम तीस, तीस चौका एक सौ बीस। डिवाइड होने वाली नंबर में एक हर हो एक अंश हो बस, कभी भी हर से हर या अंश से अंश डिवाइड नहीं होगा अगर बीच में गुणा का चिन्ह लगा है। ठीक है, अगर बीच में गुणा का चिन्ह है तो कभी भी हर से हर या अंश से अंश नहीं कटेगा, एक अंश एक हर होना चाहिए। ठीक, सत्ताईस एकम सत्ताईस, सत्ताईस चौका, सत्ताईस चौका एक सौ आठ होता है ना, होता है। देखो ये फोर एक अंश में एक हर में ये डिवाइड हो जाएगा, सब डिवाइड हो जाएगा, फाइनल में वन आएगा। आप एक बटा एक भी बोल सकते हो। हर्षित मिश्रा समझ में आ रहा है? महबूबी बेगम, अक्षय, अन्नू सिंह, नीलू पांडे, चलें आगे। बढ़िया, छाप लो भैया फटाफट, स्क्रीनशॉट ले लो जल्दी से। ले लिया? अगला नेक्स्ट क्वेश्चन। देखो कहते हैं ना, करत करत अभ्यास से जन्मत होत सुजान। पता है मेरी एक सबसे बड़ी प्रॉब्लम थी कि अगर मैं फाइल बना लेता हूं इसका स्लाइड तो वो पीडीएफ में सेव होती थी, बाद में मिटता नहीं था जो कुछ लिख दिए। अब एक मेरे को अच्छा आइडिया सूझा है, इस पैनल में सारी खूबियां हैं, इतना पैसा लगा है, इसमें कच्ची फाइल भी सेव हो जाती है, जैसे उसमें वर्ड फाइल में होता है डॉक्यूमेंट फाइल, फिर उसको मिटाओ तोड़ो मरोड़ो कुछ भी करो। कल मुझे ये आइडिया समझ में आया डेढ़ साल बाद, और अब ये कली वाली फाइल है जो मैंने कल बनाया था, आज देखो चल रहा है अच्छा से। तो अभ्यास जरूरी होता है किसी भी क्षेत्र में हो। <coughs> सबसे पहला भिन्न लिख लेंगे पूरी इज्जत के साथ, इसको उतनी इज्जत के साथ उतारेंगे जितनी इज्जत दुल्हे को, भैया दुल्हे को पहली बार ससुराल में मिलती है, समझ गए? चलो तो पूरी इज्जत के साथ मैंने इसको लिख लिया। अब गुणा का चिन्ह लगा देंगे भाग की जगह पे, इसको पलट देंगे, साठ ऊपर इकहत्तर नीचे। ये भिन्न ऑलरेडी मैंने आसान बना के लिखा था, इसलिए एक कट पिट जा रहा, वन आ जा रहा है, समझ रहे हो ना? बाकी हर जगह ऐसा नहीं होता है, लेकिन हम आपको अभी सिखा रहे हैं, शुरुआत है तो इसलिए थोड़ा आसान बनाया गया है। PVR study सपोर्ट, मेरी आवाज़ सुन रहे हो आप? नहीं सुनते नहीं मुझे लगता, आप सिर्फ देखते हो बस आवाज़ बंद करके ना। आप ईमेल पे कांटेक्ट करिएगा कि आप गायब काहे को थे इतना दिन तक। ये साठ पे डिवाइड हो जाएगा, साठ दूना एक सौ बीस, और ये इकहत्तर दूना और इकहत्तर एक कम, सही है। अब दो से दो भी डिवाइड हो जाएगा, फाइनल में वन अपान वन आएगा, इसे आप वन लिख सकते हो। क्या लिख सकते हो? वन।
आगे बढ़े, चलो भाई, और किसी को कोई दिक्कत? भाई इन सपोर्ट वालों को भी हमें खबर लगानी पड़ती है ना, नहीं ये लोग गायब हो जाते हैं तो काम कहाँ चलेगा यार। सब में वैसे आ जा रहा है क्या? आओ चलो इसमें सबसे पहले वो फ्रैक्शन लिख लेंगे, बहत्तर ऐसे गुणा का चिन्ह लगा के इसको हल करो, कितना आएगा? <coughs> कितना आएगा जरा हल करके बताओ, मुझे भी काम करवाते हैं, कमेंट करवा रहे हैं मुझसे। अंकित कुमार जी राम राम, ठीक ठाक है ना, बढ़िया है। चलो ये पलट जाएगा, भिन्न गुणा लगेगा, इसे हल करो कितना आएगा, हो जाएगा। चलो अब ये थर्टी टू से क्या होगा, डिवाइड होगा, कितनी बार जाएगा? देखो छह बार जाएगा क्या, छह दूना बारह, छह बार जाएगा। थर्टी टू वन जा, थर्टी टू सिक्स जा, क्योंकि बत्तीस छक्का, छह दूना बारह, हासिल एक, छह अठारह उन्नीस, ठीक है, ओके। अब ये सेवेंटी टू से डिवाइड होगा, कितनी बार जाएगा जरा देखो, चार दूना आठ, चार सते अट्ठाईस, चार, चार बार जाएगा। यानी फाइनल में आपको जो मिल रहा है चार बटे छः, दो बटा तीन आएगा फाइनल, लिख लो। <coughs> कोई परेशानी ना किसी को, लिख लीजिए फटाफट। अर्चना यादव समझ में आ रहा है? देखो कोई देर नहीं करेगा, मैं बार बार बोलता हूँ, ये क्लास का रिकॉर्डिंग वीडियो नहीं मिलेगा बाद में, और सारा वीडियो नहीं मिलेगा। डेली क्लास के लिए PVR STUDY को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन करें, बाकी व्हाट्सएप चैनल पे फॉलो कर लें, ठीक है। व्हाट्सएप पर भी चैनल है, मैसेज करना, लिंक मिल जाएगा। और एक चीज और, अगर आप मेरी बात नहीं सुनेंगे, ऐसे अनदेखा कर देंगे तो रोज बोलता है, कोई मतलब नहीं।
तो आपको क्लास मिले या ना मिले हमसे कोई मतलब नहीं, ठीक है। यूट्यूब पर हम फ्री पढ़ा रहे हैं, तो आपको मेरे दिए गए जो सुझाव हैं उनको पालन करना होगा। टेलीग्राम पे हम रोज लिंक भेजते हैं, मान लो किसी दिन क्लास आधा घंटा लेट हो गई तो हम बता देते हैं आज लेट है। अगर नहीं ज्वाइन किए रहोगे तुम्हें पता ही नहीं चलेगा, परेशान रहोगे, खोजते रहोगे, ठीक है। हो सकता है किसी दिन क्लास का टाइम बदल दिया तो टेलीग्राम पे रहोगे तो मिलेगा, पीडीएफ वगैरह भी टेलीग्राम पे मिलता है, तो इसलिए टेलीग्राम पे ज्वाइन करना होता है। इसमें देखिए एक से अधिक भिन्न है, तीन भिन्न है, कैसे करेंगे? हम्म? <coughs> चले आगे, बढ़िया, चल भाई ठीक है, गुड। आइए सबसे पहले जो फर्स्ट फ्रैक्शन है उसे लिख लेंगे पूरी ईमानदारी के साथ, सोलह बटा सत्रह, फिर गुणा का चिन्ह लगाएंगे, फिर इक्यावन बटा अड़तालीस, यानी भाग का चिन्ह हटा के इस भिन्न को पलट देते हैं, ठीक है। अब ये काम हम इधर भी कर सकते हैं, बट अभी हम पहले बार में इसको नहीं करेंगे। क्यों, क्या कहना आपका? हम इसको भी कर देंगे, गुणा लगाएंगे, इसको पांच बटा दो कर देंगे। अब इनको डिवाइड कर लीजिए, सोलह तिया अड़तालीस, सत्रह तिया इक्यावन, ये एक बटा एक बचेगा, इधर ये खत्म हो जाएगा, कोई मतलब नहीं। ये तीन बटा तीन और ये पाँच बटा दो, ये भी आपस में डिवाइड हो जाएंगे। फाइनल में आपका पाँच बटा दो उत्तर आएगा। लिख लो भैया, लिख लो, छाप लो, कोई दिक्कत ना किसी को नहीं, ठीक है। एक और क्वेश्चन मैं दे रहा हूं, इसे प्यार से देखो और समझो। अब मुझे बताओ कितना आएगा। चलो इसको आप लोग हल करके मुझे बताओगे कितना आएगा, जल्दी करो फटाफट। चलो भाई कितना आएगा, बहुत जल्दी हल करें और सभी आंसर देंगे। जिनको लग रहा है कि वो नहीं कर पाएंगे वो कमेंट में नो लिख के कमेंट करेंगे, एन ओ नो। और इसके सारे भाग देखना बहुत जरूरी है। अगर आप सारे पार्ट नहीं देख रहे हैं तो आप बहुत बड़ी भूल कर रहे हैं। रूबी यादव समझ में आ रहा है? अनु सिंह राज, खुशी कुमारी, ए के संदीप, प्रिया शुक्ला, सुजल प्रजापति, सोना, नीरज कुमार, चलो बहुत अच्छा, कितने लोग बता लिए आंसर? सबसे पहला कोई आंसर दिया है Pankaj Vishwakarma, very good. Shweta Singh, Disha, चलो भाई बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड बच्चे, वेरी गुड। चलो ठीक है, बहुत अच्छा। मैंने एक सवाल पूछा है सिंपल सा, इसका आंसर आपको देना है, ये होमवर्क टाइप का नहीं है, तुरंत करना है इसको। गीता वर्मा ये बताओ मुझे, अंजलि राव, कि मैंने इतना सिखाया, आप लास्ट में कह रहे हैं कि हमें नहीं आ रहा, क्यों? हम्म, ये तो धोखा है ना, बेईमानी है ना ये। अच्छा कर लो धोखा भैया। देखो इधर, सबसे पहले इसको लिखेंगे जो फर्स्ट फ्रैक्शन है, अड़तीस बटा तिरसठ, गुणा का चिन्ह लगाएंगे, ये पलट जाएगा, ठीक है। देखिए ये एक दूसरे के मतलब टेबल में आते हैं, थर्टी एट वन जा थर्टी एट, और चूंकि मैंने बनाया इसलिए मुझे पता है, ठीक है। पाँच अठे चालीस, पाँच तीन पंद्रह, चार उन्नीस, पांच बार जाएगा। अड़तीस पंचे एक सौ नब्बे होता है, ठीक है। इसीलिए कहते हैं पहाड़ा वहाड़ा याद कर लो, कैलकुलेशन करो खूब सारा। तिरसठ एकम तिरसठ, और तिरसठ तियैया होता है बबुआ भैया, तिरसठ तियैया एक सौ नवासी, यानी फाइनल में वन अपान वन, इसका कोई मतलब नहीं है, तीन बटा पांच बचेगा। इसमें कोनो आंसर दिया था क्या? सामने से मैं हट जाता हूं जिससे आपको पूरा बोर्ड दिखाई पड़े। दिख रहा है पूरा? बढ़िया, कोई दिक्कत ना किसी को। सभी साथी जोरदार क्लास को लाइक शेयर करें बहुत जल्दी। लाइक करना आपकी जिम्मेदारी है डेली। अगर आप नए जुड़े हैं चैनल पे तो सब्सक्राइब कर लें, जुड़ जाएं साढ़े पांच लाख से अधिक छात्रों के परिवार में और सीखें ganit बिल्कुल जीरो से। एक नजर मैं आपको दिखाऊं कल क्या पढ़ाया था। देखो पहली नजर देखो, पहली नजर में मुझे ना देखो, क्लास देखो। कल ये पढ़ाया गया था, ये ये कल पढ़ाया गया था, कल ये पढ़ाया था, हल करवाया था सब कल। ये तो मैं बिना हल दिखा रहा हूं क्वेश्चन, बस आधा मिनट दिखाऊंगा कल क्या पढ़ाया था, वही दिखा रहा हूं। कल यही पढ़ाया गया था, यही पढ़ाया गया था कल, सब पढ़ाया था कल। भिन्न का घटाना पढ़ाया था और भिन्न का गुणा पढ़ाया था।
कितने लोग आए थे कल ईमानदारी से? हाँ बताओ। यस। देखो ये भागम भाग कुछ नहीं होता है कि भैया रील नहीं है कि आ गए यूट्यूब पे मिल गए धोखे से और हम ऐसे खिसका खिसका के बस देख लिए ganit सीख गए, ऐसा नहीं। रील नहीं है, टाइम देना पड़ेगा। एक झोपड़ी बनाने में एक दिन लगता है, एक महल बनाने में एक जिंदगी लग जाती है। तो तुम्हें क्या लगता है कि अगर ganit अच्छे से सीखना है तो हम 20 सेकंड में सीख जाएंगे? 20 दिन लगेंगे, 20 दिन। ये सब कल पढ़ाया था। तो आज आपको पढ़ना है भिन्न के प्रकार। क्या पढ़ने हैं? भिन्न के प्रकार, टाइप ऑफ फ्रैक्शन। इसको मैं सेव कर देता हूं। ये पीडीएफ तैयार हो जाएगा, इसको अब मैं हटाऊंगा, ठीक है। अब पढ़ेंगे भिन्न के प्रकार। भिन्न का जोड़ घटाना गुणा भाग खत्म हो गया। एक छोटा सा मैं सवाल करूं, जिनको लग रहा है कि मुझे math आती है तो वो मुझे बताएं कि एक आयत है रेक्टेंगल, उसका पहला एक एंगल 90 अंश दिया है, तो मुझे ये बताओ बाकी तीसरा कोण कितने अंश का होगा? बहुत छोटा सा सवाल है जनाब, कक्षा 5 का। एक आयत है जिसका एक कोण 90 है, तो उसका तीसरा कोण कितने अंश का होगा? मैं इसमें कुछ फोटो इंपोर्ट करूंगा, तब तक आप जो है उसका आंसर बताओ। बताइए, मैं कुछ यहाँ इमेज इंपोर्ट करूंगा, तब तक आप बताइए। <coughs> कुछ ओरल क्वेश्चन मैं पूछूंगा, 2 मिनट, तब तक मैं फोटो लगा लूं इसमें, फिर मैं इसको पढ़ाऊंगा, ठीक है। अच्छा, बहुत अच्छा। उसका जो दूसरा कोण है वो 90 अंश का होगा। दूसरा, तीसरा, चौथा सब 90 90 के होंगे, क्योंकि कोई भी जो आयत होता है उसके प्रत्येक कोण 90 90 के होते हैं, ठीक है। ओके, वेरी गुड। ओहो भाई, आधा मिनट देना यार, ये सब डिस्टर्ब हो जा रहा है इस चक्कर में। पहले तो इसको लगाना नहीं था, रुको एक मिनट, एक दूसरा सवाल बताओ तब तक। मेरा बात तो सुन रहे हो ना, दूसरा सवाल बताओ। ये बताइए कि सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या क्या होती है? सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या, सौरभ गलत है आपका, बहुत अच्छा। सबसे छोटी जो प्राकृतिक संख्या है 1 है, 1।
एक दूसरा सवाल बताइए, एक दूसरा सवाल ये बताइए कि क्या सभी परिमेय संख्याएँ, क्या सभी परिमेय संख्याएँ अभाज्य होती हैं, हाँ या नहीं? क्या सभी परिमेय संख्याएँ अभाज्य होती हैं? जब तक आप लोग बताओ तब तक मैं ये फोटो लगा लेता हूं, फिर मैं इसको पढ़ाता हूं हिंदी में। इंग्लिश में देखने में अच्छा लगता है, समझ में भले ना आए लेकिन अच्छा लगता है। हाँ या नहीं जवाब दीजिए। अच्छा बढ़िया है, ठीक है। ये बताइए कि संख्या बारह का सबसे बड़ा गुणज क्या होगा? मल्टीपल। संख्या बारह का सबसे बड़ा गुणज क्या होगा? जो मैंने अभी सवाल पूछा था कि सभी परिमेय संख्याएँ अभाज्य होती हैं, गलत है, क्योंकि परिमेय संख्याएँ जो होती हैं वो भाज्य अभाज्य कुछ भी हो सकती हैं। सही बोल रहा हूं ना, मेरा दिमाग इधर है, नहीं तो कहो कि यहाँ उल्टा बोल दिया। इसको भी सीरियल से ही लगाना है। बारह का सबसे बड़ा जो गुणज है वो क्या होगा? अनंत होगा। किसी भी संख्या का लार्जेस्ट मल्टीपल जो है वो नहीं बताया जा सकता है। किसी भी संख्या का जो गुणज है वो अनंत मतलब हो सकता है, बड़े से बड़ा, डिफाइन नहीं किया जा सकता। छोटे से छोटा तो होता है। अच्छा ठीक है, संख्या बारह का सबसे छोटा गुणज क्या होगा बताइए? ये सब पढ़ाया जा चुका है। देखिए ये मैं लगा रहा था और मेरा लग भी गया है फिलहाल, और <coughs> कुछ लोग निपट लिए, कुछ लोग भाग लिए। अच्छी बात है, कोनो बात नहीं है, जायदा जेका पढ़े का पढ़बे करे, जेकरे गरज हुए, है ना। ये क्लास सिर्फ लाइव देख सकते हैं, इसका सारा रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, इसका सारा रिकॉर्डेड वीडियो बाद में नहीं मिलेगा, कभी भी नहीं मिलेगा।
आइए अब बात करते हैं type of fraction with example, भिन्न के प्रकार। क्या पढ़ेंगे? भिन्न के प्रकार। लिखा गया है अंग्रेजी में, हम बताएंगे हिंदी में, कोई दिक्कत की बात नहीं है। मीरा गुप्ता समझ में आ रहा कुछ थोड़ा बहुत? खुशी कह रही हमें सब आता है, क्वेश्चन नहीं बता पाती है, कोठी आता सब है, यही तो दिक्कत है। हम्म? अच्छा को ब्लॉक करो, बहुत बात कर रहा है ये। श्वेता पटेल आप भी जाओ इनके साथ, भागो चलो। भिन्न मेन मेन जो होते हैं, देखिए टाइप में टाइप निकलते हैं, बहुत होते हैं, मेन मेन जो होते हैं वो यही होते हैं जो आपको दिख रहे हैं छह सात प्रकार के, ठीक है। मुख्यतः ये होते हैं, यही इतना होते हैं, मान लो छह प्रकार के, ठीक है। भिन्न क्या होते हैं वो मैं आपको बता चुका हूं, इनको हिंदी में बता देता हूं। पहला जो होता है इसको बोलते हैं इकाई भिन्न। क्या बोलते हैं? अरे रुक जा रे दादा, इकाई भिन्न। प्रॉपर को बोलते हैं उचित भिन्न, उचित या सम भिन्न, ठीक है। अनुचित भिन्न यानी इम्प्रॉपर फ्रैक्शन, इसे विषम भिन्न भी बोलते हैं, है ना। देखो सम विषम भिन्न अलग होती है, समान असमान भिन्न अलग होती है। मिक्स्ड फ्रैक्शन यानी मिश्रित भिन्न, मिश्रित भिन्न। लाइक फ्रैक्शन मतलब समान भिन्न, अनलाइक फ्रैक्शन मतलब असमान भिन्न। इक्विवेलेंट मतलब समतुल्य भिन्न। जिनको ganit सीखना है सिर्फ वही यहाँ दिमाग पकाएंगे, बाकी नहीं रुकने वाले हैं, क्योंकि मजा नहीं आएगी बहुत ज्यादा। अब <coughs> मोनिका वर्मा कल से चलेगा, एप्लीकेशन वाली कुछ बैच नहीं चल रही, कल से चलेगा, ठीक है। आगे बढ़े, चलो भाई। यूनिट फ्रैक्शन क्या होता है, जिसे बोलते हैं इकाई भिन्न। साथ ही मेरे इकाई भिन्न क्या होती है पता है आपको?
इकाई भिन्न ऐसी भिन्न होती है जिनका अंश वन होता है, जिनका अंश वन होता है, बाकी हर में कुछ भी हो सकता है, यानी वन अपान यक्स के रूप में होता है, वन अपान यक्स के रूप में, जहां यक्स कोई भी नंबर हो सकता है, नेचुरल नंबर, ठीक है, जहां यक्स क्या होता है, कोई भी नेचुरल नंबर हो सकता है। X belongs to natural number, इसे बोलते हैं बिलोंग्स टू, हिंदी में बोलते हैं सदस्य है, यानी यक्स जो है नेचुरल नंबर का सदस्य है प्राकृतिक संख्या की, और प्राकृतिक संख्या वन से शुरू होती है, ठीक है, जीरो नहीं हो सकती। यहां पे ये भी लिख सकते हो तुम, जहां x does not equal zero. For example, उदाहरण के तौर पर जैसे मान लीजिए हमने लिख दिया एक बटा तीन, एक बटा पांच, एक बटा नौ, एक बटा इक्कीस, मतलब कुछ भी, लेकिन अंश वन रहना चाहिए बस। थोड़ा बहुत बात कर लेने दिया करिए कभी कभी। प्रॉपर फ्रैक्शन कितने लोगों को पता है? हिंदी में बता रहा हूं, कोई दिक्कत नहीं, अंग्रेजी लिखने में गरियाओ मत भैया, कुछ वर्ड इसमें इंग्लिश के जरूरी हैं आना। हम्म, चलो देखो, प्रॉपर फ्रैक्शन इसे उचित या क्या बोलते हैं, उचित या समभिन्न, इसी को समभिन्न बोलते हैं ना। हम्म, ऐसी भिन्न जिसका अंश छोटा हो, यानी नुमरेटर, नुमरेटर का हो छोटा हो और डेनोमिनेटर बड़ा हो, ठीक है। नुमरेटर को क्या बोलते हैं? देखो मुफ्त में इंग्लिश के स्पेलिंग लिखी है, इंग्लिश वाले में ही फायदा होता है, नहीं तो इंग्लिश का स्पेलिंग लड़बड़ाई जात हमारे उबे नहीं करत। हम्म, ऐसे रहता सही रहता है इंग्लिश वाले में। देखिए यहाँ पे कुछ चीजें लिखा है, अगर मैं पढ़ूं तो थोड़ा आपके लिए उचित नहीं लगेगा, इसलिए पढ़ नहीं रहा हूं, सीधा सीधा समझ लो बस। जैसे तीन बटा सात, नौ बटा ग्यारह, इक्कीस बटा तेईस, यानी ऊपर की गिनती हमेशा छोटी रहेगी, नीचे की गिनती बड़ी रहेगी, उसे उचित या समभिन्न बोलते हैं, बस यही पहचान है। मतलब, मतलब का तो का सब मतलब तो बताए दें, मतलब अंश इज लेस देन हर, यानी अंश छोटका रहेगा हर बड़ा रहेगा, बस खत्म। इम्प्रॉपर फ्रैक्शन क्या होता है, ये कौन सी बीमारी का नाम है? अनुचित या विषम भिन्न।
ये क्या होता है? बिल्कुल जस्ट उसका उल्टा होता है। जस्ट उसका उल्टा होने का ये मतलब है, क्या मतलब है पता है तो का? अंश बड़ा नहीं छोटा होगा, हाँ बड़ा होगा, हर छोटा होगा, बस ऐसे ही। जैसे फॉर एग्जांपल के तौर पर यहां पर अगर मैंने लिख दिया सात, अंश बड़ा रहेगा, ये बारह, दस, तेईस, उन्नीस, ऐसे। जिनको ganit नहीं आती उन्हीं के लिए क्लास है, मैं बार बार बोलता हूं, हजार बार बोलता हूं। तो अगर आप भी उसी बीमारी के मारे हैं तो बहुत अच्छी जगह जुड़े हैं, लेकिन इस क्लास का रिकॉर्डेड लाइव बा-, मतलब बाद में वीडियो नहीं मिलेगा, ये बात याद रखें। अगर आप live class में नहीं आएंगे तो रिकॉर्डेड वीडियो यूट्यूब पर नहीं मिलेगा। सभी जान रहे हो कि नहीं इस बात को? जान रहे हो तो एक बार कमेंट में हाँ लिखेंगे सभी, यस। मेरी ये बात अगर आपको पता थी तो कमेंट में एक बार यस लिखेंगे। अच्छा लगता है कि आप लोग मेरा सुन रहे हो कम से कम, मुझे ये सुन के थोड़ा अच्छी फीलिंग आती है कि हाँ जो मैं बोल रहा हूँ सुन तो रहे हो कम से कम। चलिए थोड़ा देर रुक जाते हैं तो थोड़ा सांस ले लेते हैं लोग। लाइक फ्रैक्शन क्या होता है सबको पता है ना, तो डेली लाइव आया करो, बस यही कहना चाहते थे। तो लाइक फ्रैक्शन ये क्या होता है, क्या होता है ये? Like fraction are fraction that have the same denominator and different numerator, जिसे बोलते हैं भाईवा का बोलते हैं इसे, ये रुकना, समान भिन्न का बोलते हैं, समान या सजातीय भिन्न, समान या सजातीय भिन्न, मतलब अपनी जाति बिरादरी के लोग हैं ये आपस में। देखो कैसे, <clears throat> जैसे तीन बटा नौ, छह बटा नौ, इक्कीस बटा नौ, तैंतीस बटा नौ, अट्ठानवे बटा नौ, उन्नीस बटा नौ, का समझा? देखो ये में एक चीज है, सभी के जो हर हैं वो बराबर हैं, सभी के हर बराबर हैं, बस यही क्या होते हैं, सजातीय भिन्न होते हैं।
इन्हें आसानी से आपस में जोड़ा घटाया जा सकता है। अगला है अनलाइक फ्रैक्शन। अनलाइक फ्रैक्शन देखो, प्रिंसी समझ में आ रहा है, शिल्पी चौहान, नेहा यादव, पार्वती मांझी। ये वीडियो भी लाइव के बाद नहीं मिलेगा आज, इसको मैं तुरंत डिलीट करवाऊंगा आज, पहले पढ़ाने तो दो। असमान भिन्न या विजातीय भिन्न, <coughs> विजातीय भिन्न ये क्या होता है? मैं पूरा टाइम देता हूं क्लास में, नोट कर लो, स्क्रीनशॉट ले लो, इसका पीडीएफ भी तो देता हूं ना। आज मैं सारा पीडीएफ भेज दूंगा पिछले पंद्रह दिन का। टेलीग्राम पे जो ये पढ़ाया जा रहा है सब पीडीएफ में मिल जाएगा, जो यहाँ लिखा है ये पूरा। लिखना नहीं तुम्हें, कुछ नहीं करना है, राजा बाबू जैसे बैठना है बस। देखो यहाँ पे क्या लिखा है, unlike fraction have different denominator, the denominator of fraction have various value in the case, as a result unlike fraction are defined as fraction with the same numerator but different denominator. क्या समझा? मतलब ये कहने का है कि इनके जो न्यूमरेटर हैं वो सेम हो सकते हैं। ए भाई रुक गा करे दादा, हम्म, रुक गा राम का भैया। हम्म, देखो जैसे, अ, तीन बटा आठ, छह बटा आठ, मतलब इनका कहने का ये है कि आपका जो अंश है वो सेम हो सकता है बट हर सेम नहीं होगा ऐसे, ठीक है। कुछ भी जो भी आप जान लो अनलाइक फ्रैक्शन में, ठीक है। ये अलग अलग भी हो सकते हैं, मतलब कुछ भी हो सकते हैं डिफरेंट डिफरेंट, उनका कोई मैचिंग ना हो, ठीक है। अंश कहीं कहीं अगर सेम हो भी गया तो ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता है, ठीक है। और ये अलग अलग भी हो सकता है, ऐसे कुछ भी हो सकता है। अनलाइक मतलब असमान भिन्न।
मैं मुंह से तो हिंदी बोल रहा हूं ना मिस्टर, क्या नाम है आपका? अनुज कुमार। समझा तो हिंदी में रहा हूं ना, थोड़ा बहुत अंग्रेजी जानना जरूरी है। ये हमारे देश का दुर्भाग्य है, इसलिए बताएं काहे लिए। चाइना देखो अपने यहाँ की भाषा में सब कुछ करता है, वहाँ के न्यूज समाचार, कोई सरकारी कामकाज सब चाइना भाषा में होते हैं, जिसे दूसरा देश आसानी से कोई नहीं पढ़ सकता है। हाँ? हमारा एकमात्र ऐसा देश है जहां पर दूसरे देश की हर चीज लागू है। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ के लोग पढ़ाई लिखाई, स्वास्थ्य व्यवस्था से ज्यादा जाति धर्म की राजनीति करते हैं। हमारे देश के राष्ट्रपति से लेकर प्रधानमंत्री तक देश की कोई भी महत्वपूर्ण इंफॉर्मेशन होता है तो अमेरिकी ट्विटर पे जाके ट्वीट करते हैं, अपने देश का कुछ नहीं। क्यों? क्योंकि हमारे यहाँ के लोग, हमारे यहाँ की सोच है कि सबको सरकारी नौकरी चाहिए, भले चपरासी क्यों ना हो। और सरकारी नौकरी इसलिए चाहिए क्योंकि ऊपर की कमाई है, रुतबा है और नाम है। शादी विवाह अच्छी जगह हो जाती है, दहेज लेने वालों को दहेज मिलता है, देने वालों को देने में अच्छा लगता है ना। बहुत सारी बातें करेंगे तो लंबी हो जाएंगी, लेकिन आ जाती है बीच में तो करना पड़ता है, ठीक है। बाकी कोई भी देश देखो, जापान देखो, वहां की जापानी लैंग्वेज है, रूस की रूसियन लैंग्वेज है। इंग्लिश आनी चाहिए, लेकिन बाय डिफॉल्ट हर जगह इंग्लिश नहीं थोपनी चाहिए, लेकिन फिर भी अपने यहाँ ऐसा ही है। समझ रहे हो कि नहीं? और और क्या, ठीक है, आगे बढ़ते हैं। जाने रहो बस, ये ना रहे कि आपको नहीं पता है। हम्म इक्वालियंट फ्रैक्शन, जिन्हें बोलते हैं समतुल्य भिन्न, समतुल्य भिन्न। ये भिन्न आपस में कुछ नहीं होती है, ये किसी दूसरे पर डिपेंड होती है, ठीक है, अपने में खुद में कुछ नहीं होती है। जैसे देखिए, अगर हम कहें कोई समतुल्य भिन्न लिखो तो आप ऐसे कुछ नहीं बता सकते हो, किसी भिन्न की समतुल्य भिन्न हो सकती है, ठीक है। जैसे कंपेयर करना, मान लीजिए हमने कहा क्या, इसकी तुलना करो, इस फोन की तुलना करो, क्या तुलना करोगे? कोनो दूसरा तो होना चाहिए ना साथ में। अब मान लीजिए मैंने ये फोन बगल में लगा दिया, तो इसकी तुलना करो, इसके इसके प्राइस में काफी अंतर है, बहुत बड़ा डिफरेंस है। इसमें जो सिक्योरिटी फीचर है इसमें बिल्कुल नहीं है, मतलब आप कंपेयर कर सकते हो। अब ये थोड़ा नया है, ये थोड़ा पुराना है, बहुत सारी चीजें हैं, है ना। इसका कलर थोड़ा इधर से देखो ब्लू कलर दिख रहा है, इसका एकदम ब्लैक दिख रहा है। तो मेरा कहने का ये मतलब है, इसके लिए एक और उपलब्ध मतलब उपलब्ध होना चाहिए, तब आप बता सकते हो। जैसे मान लो कि मैंने लिखा तीन बटा सात, इसका समतुल्य भिन्न बताओ, तो समतुल्य भिन्न के लिए इसको हम चार से गुणा कर सकते हैं ऊपर नीचे, तो चार तिहाई बारह, चार फतेह अट्ठाईस, यानी इसका तीन बटा सात का समतुल्य भिन्न यानी equivalent fraction twelve upon twenty eight. समझ में आया?
वन अपान थ्री का समतुल्य भिन्न बताओ, इसे पाँच से गुणा कर दो ऊपर नीचे, तो पाँच एकम पाँच, पाँच तीन पंद्रह, यानी एक बटा तीन का समतुल्य भिन्न पाँच बटा पंद्रह। समझ में आया? कोई दिक्कत ना किसी को? अगला है मिक्स्ड, मिक्स्ड फ्रैक्शन। भैया मिक्सचर वाला है, जैसे आपने देखा होगा दुकानों पे लिखा रहता है यहाँ पर शुद्ध देसी घी की मिठाइयाँ मिलती हैं, देखे हो नहीं? मतलब इतना शुद्ध रहती है वहां लिखने की जरूरत पड़ती है। आजकल हवा में भी मिलावट है, पानी, दूध, तेल, सब्जी, नमक जो भी तुम खा रहे हो सब में मिलावट है, सब मिक्स्ड है, ठीक है। इंसान भी मिक्स्ड हो चुके हैं, रियल नहीं है। देखो कैसे हम तुम सब, अरे मतलब हम नहीं है, चलो देखो इधर, इसे बोलते हैं मिश्रित भिन्न। क्या बोलते हैं? अब मिश्रित भिन्न। एक लाइन में समझ लो, ज्यादा बात ना करते हुए, वैसे सीधा सीधा। मिश्रित भिन्न का होती है पता आपको? मिश्रित भिन्न ऐसी भिन्न होती है जिसमें पूर्ण और अपूर्ण संख्या का मिक्सचर होता है। जैसे ये, ठीक है, ये क्या है, चाहे इनको ऐसे लिखो चाहे इनको ऐसे लिखो, दोनों का मतलब एक ही होता है। साथ ही मेरे ये होती है एक पूर्ण संख्या। क्या होती है ये? पूर्ण संख्या होती है, और ये एक अपूर्ण संख्या होती है, और दोनों साथ में मिला के जोड़ के लिखी जाती हैं, इसलिए इनको मिक्स्ड फ्रैक्शन बोलते हैं। जहां तक मुझे पता है यही होता है, ठीक है। गुड्डी यादव मेरी बात समझ में आ रही है? Thakur Rishi Chauhan, Islamic history official, Roli Awasthi, Sangeeta Yadav, Golu free fire boy, तुम्हारा नाम लास्ट बार बोला हूं बच्चा। सभी समझ गए ना पक्का? तो अब अगर एग्जाम्पल दिया जाएगा, प्रैक्टिस करवाया जाएगा, तो उम्मीद है कि आप लोग कर ले जाओगे, सभी कर ले जाओगे पक्का? बहुत अच्छा, वेरी गुड। आज पढ़ेंगे डेसिमल। क्या पढ़ेंगे? दशमलव। क्या आपको दशमलव का जोड़ घटाना गुणा भाग ये सब आता है? बताइए, जवाब दीजिए। कितने लोग बताएंगे? अब भैया देखो, देखो यहाँ पे और समझो।
दशमलव का जोड़ना घटाना गुणा भाग। कल की क्लास में भिन्न खत्म हो गई थी, मीन्स परसों वाली में, है ना, पिछली क्लास में। कमेंट सबका पढ़ेंगे, थोड़ा तसल्ली रखें। आइए, जैसे सामान्य नंबर को जोड़ते हैं वैसे इनको भी जोड़ते हैं। आ, इनको नीचे ऊपर लिख के जोड़िए या आगे पीछे करके। ये डेढ़ रुपया है, ये साढ़े तीन रुपया है। आप रुपया मान लो, रुपया इंसान हर कोई पहचानता है। साढ़े तीन में पचास पैसा जोड़ोगे चार और एक पाँच, यानी कुल मिला के ये कितना हो जाएगा, ये हो जाएगा पाँच रुपया। लेकिन ये तरीका बहुत से बच्चे नहीं समझे, नहीं समझे ना। दूसरा तरीका देखो, पहली जो गिनती लिखी है उसको वैसे लिख लो पूरी इज्जत के साथ, दशमलव के नीचे जस्ट एक दशमलव लगा दो। अब ये वाली गिनती हमें पूरा यहाँ लानी है, तो दाहिनी साइड देखो पाँच है और दशमलव के बाईं साइड तीन है, प्लस का साइन लगाया, पाँच पाँच दस, हाफिल आया एक और तीन एक चार, बीच में दशमलव था इसको यहीं लगा दो। ये सबसे अच्छा तरीका है, दशमलव दशमलव के जस्ट सीध में उतरेगा। कुछ बच्चे ऐसे करते हैं, अगर आपने ऐसे लिख लिया, ऐसे लिख लिया, ऐसे ऐसे उल्टा पुल्टा करके ऐसे टेढ़ा मेढ़ा, तो फिर नहीं सही बनता है, ठीक है। ये थोड़ा कम समझ में आया होगा, थोड़ा सीधा है। ऐसे अगर आपने लिख लिया, ऐसे ऐसे नहीं जोड़ेंगे, सीधा सीधा में, ठीक है, जैसे यहाँ लिखा है। ये लाइव चल रहा है, अगले दस मिनट हमारे साथ रहेंगे तो मैं सबका कमेंट भी पढ़ूंगा नाम के साथ। इसको कैसे जोड़ेंगे, सबसे पहला वाला गिनती लिख लेंगे, दशमलव के जस्ट सीधा में दशमलव, ठीक। दशमलव के दाहिनी साइड राइट साइड टू है और लेफ्ट साइड वन है, प्लस का साइन क्योंकि जोड़ना है। आठ में दो जोड़ेंगे दस का जीरो, हासिल आया एक, हासिल याद रखना है, नौ एक दस और एक ग्यारह, इसके सीधा में दशमलव। किसी को कोई दिक्कत अगर नहीं है तो आप सी वाले का जवाब दे दो फटाफट, क्या आएगा। चलो, काजल सिंह आर्या, अंजलि राव, विशाल पासवान, वीरेश कुमार, भूपेश, महबूबी बेगम, नीतू गरिमा, नीलू, अरविंद। बहुत अच्छा। सी वाले में कोई बताया? कोई इक्कीस बता रहा है, देखते हैं। 11.5 डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल, डेसिमल के राइट साइड फाइव है, डेसिमल के लेफ्ट साइड में नाइन है, पाँच पाँच दस हासिल एक, नौ एक दस हासिल हो जाएगा ग्यारह, हासिल अभी भी एक बच रहा है और एक ये दो, दशमलव के जस्ट सीधा दशमलव। ठीक बा ना भैया? भैया बच्ची सब एक समझ में आएगा हो, लिख लिया।
मैं बार बार बता दूं कि आप लोग क्लास को लाइक शेयर करिए, नहीं तो मैं एक नया बैच फिर से लाने वाला हूं, ठीक है? क्योंकि पंद्रह सत्रह दिन क्लास चली है, इसमें आधे टॉपिक खत्म हो गए, पचास परसेंट ganit खत्म हो गई बेसिक। सिर्फ पंद्रह दिन और चल जाए पूरा बेसिक खत्म। लेकिन संख्या बनाएंगे तब आप लोग शेयर नहीं कर रहे हैं, अब आप लोग ढील ढाल पड़ गए। देखो एक चीज बताऊं, कड़वा है लेकिन सच है। ganit सीखने का एक बार जोश सबको चढ़ता है, लेकिन धीरे धीरे ठंडा हो जाता है दस दिन बाद, और फिर कभी सीख नहीं पाते हैं। एक बार जो तड़प होनी चाहिए ना किसी भी चीज को पाने की, वो बिना पाए नहीं रुकनी चाहिए। थोड़ा धैर्य बना के रखना पड़ता है, समझ रहे हो कि नहीं? तो बिल्कुल भी आप पचास परसेंट पा चुके हैं लक्ष्य, बस पंद्रह दिन और, पंद्रह दिन में खत्म हो जाएगा पूरा बेसिक। लेकिन आप लोग लाइक शेयर नहीं कर रहे हैं। संख्या बताती है कि अब थोड़ा सा उत्साह कम हो गया है। जहां पहले ढाई सौ डेढ़ सौ बच्चे होते थे, अब वही बच्चे सौ के लगभग आसपास ही रह जाते हैं। क्योंकि हर कोई थोड़ी सीखेगा, कोशिश तो हर कोई करता है, लोग हार जाते हैं ना। चलो वन सेवन पॉइंट फाइव, डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल, राइट साइड में पांच है, लेफ्ट साइड में तीन है, जोड़ देंगे। पांच पांच दस, हाफिल आया एक, और सात में तीन दस, और हाफिल एक ग्यारह, हाफिल एक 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 दो। आगे बढ़े, नेक्स्ट। समझ में आ गया, कोई दिक्कत ना किसी को? एक चीज याद रखें कि अगर आप लोग लाइक शेयर नहीं करेंगे तो हम ये क्लास कर देंगे फ्री वाली बंद, फिर सिर्फ एप्लीकेशन में, एप्लीकेशन में सात बैच चल रही है। भाई मजबूरी है, क्या करेंगे? अगर हंड्रेड प्लस भी बच्चे नहीं रहे तो हम नहीं चला पाएंगे, सीधी सी बात है। ठीक है, नया बैच ले आएंगे, फिर नया बैच जैसे लाएंगे, फिर दो सौ बच्चे आएंगे, दो सौ बच्चे आएंगे, फिर से पचास बच्चे पेमेंट करेंगे, समझ रहे हो? और फिर से एक नया बैच चल जाएगा। हम्म, दो सौ बच्चे आएंगे, पचास बच्चे पेमेंट करेंगे, पाँच सौ भी जमा करेंगे, तो बीस पच्चीस हजार होगा। तो क्या दिक्कत है, फ्री काहे को पढ़ाएं? और आप लोग फ्री चाहते हो तो लाइक शेयर करो फटाफट, है ना? कुछ ना कुछ करना पड़ता भाई, फ्री कुछ नहीं मिलता जिंदगी में। चलो देखो आगे, जोड़ के बताओ कितना आएगा, सेकेंड लेवल कितना आएगा, जल्दी करें, कितना आएगा? अभी हम आपको सिर्फ बिल्कुल स्टार्टिंग वाला बता रहा हूं, ठीक है, एकदम स्टार्टिंग वाला बता रहा हूं, फिर इसके बाद अभी आगे बढ़ेंगे।
चलें आगे। सभी को समझ में आ रहा है? विशाल भिंड, कोमल त्रिपाठी, अनीसा, नंबर पे संपर्क करिए, सोनल शर्मा। चलो भाई, बहुत अच्छा, कोई जवाब दिया इसमें तो उनका नाम है विशाल भिंड। और भी कुछ बच्चे बताए हैं जैसा कि सोनल और काजल, शिवम। आओ चलो, सबसे पहले फर्स्ट नंबर लिख लेंगे एफ ए, डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल यानी दशमलव लगाएंगे, दशमलव के दाहिनी साइड में आठ है तो इसको एफ ए लिख देंगे। याद रहे एकदम सीधा सीधा में लिखना है, अगर इसको कंफ्यूज कर दोगे गोच गांच के तो फिर गलत हो जाएगा। जैसे आठ जीरो के ही नीचे लिखना है, अगर आपने इसको एफ ए लिख दिया तो फिर गलत, यानी वन के नीचे नहीं लिखना आपको, दशमलव से जस्ट सटा हुआ रहेगा ये एफ ए, और दशमलव के इधर साइड में सटा हुआ नौ है एफ ए, ये जोड़ना है। अगर आपने आठ को एक में जोड़ दिया तो गलत, ठीक है, एक के नीचे कुछ नहीं, जीरो लगा लो तो वन ही रहेगा, ठीक। इधर साइड में सटा हुआ नौ है एफ ए, ये जोड़ना है। अगर आपने आठ को एक में जोड़ दिया तो गलत, कोई दिक्कत ना किसी को, नहीं, जीरो लगा लो। चलो आगे देखो, अब आठ में जीरो कितना आएगा, आठ, दशमलव के नीचे दशमलव, नौ में जीरो नौ, नौ रुपया इक्यासी पैसा आया ये। <laughs> अरे भाई एक पैसा था वो, बाद वाला नौ रुपया अस्सी पैसा था, ठीक है। किसी को कोई डाउट तो बता दीजिए। देखो मैं सीधा सीधा ये कहना चाहता हूं सीधे शब्दों में कि जिनको ganit नहीं आती या ganit में कुछ नहीं आता या बहुत कम आता है, ये सिर्फ उनके लिए है। जिनको आता है वो यहां से सरपट भाग जाएं। हाँ बिल्कुल, सिर्फ कमजोर बच्चों के लिए है। हाँ अगर आप रिवीजन करना चाहते हो, आपकी इच्छा है, शौक है तो बने रहो, कोई दिक्कत हमें नहीं है, लेकिन तीन पांच करना बिल्कुल मुझे पसंद नहीं है। और जो पढ़ने वाले हैं उनका हम बिल्कुल दिल से स्वागत करते हैं, पलकों पर बिठा के रखते हैं। चलो देखो, पहला लिख लिया, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगाएंगे। तुम्हें क्या लगता है बहुत आसान है जिनको नहीं आती? जिनको नहीं आती उनका ये दर्द बिल्कुल गुप्त रोग जैसे है। उम्र ज्यादा हो जाने के बाद किसी से कह नहीं पाते हैं कि मुझे ये सब नहीं आता है। कुछ तो ऐसे भी हैं जिनके बच्चे बच्चे भी हो गए हैं, उनके बच्चे भी कर लेते हैं लेकिन वो नहीं कर पाते हैं। तो ये बहुत प्राइवेट बीमारी है, छोटी छोटी चीजें ना आना, और उसी का इलाज हम करते हैं यहाँ पे बिल्कुल गारंटी के साथ। आओ देखो, दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव के राइट साइड में देखो आप तो थ्री है और फिर टू है। अगर आप लेफ्ट साइड में देखो, बाईं साइड में जीरो है, है ना, प्लस यानी जोड़ना है बस, है ना, कितना आसान। देखो तीन और दो ये जुड़ जाएगा पांच, तीन के ऊपर कुछ नहीं है, जीरो है तो तीन ही रहेगा, दशमलव के नीचे दशमलव जीरो, यानी ये बत्तीस पैसा था, ये तीन पैसा था, सॉरी हाँ बत्तीस पैसा सही है। लेकिन एक चीज ध्यान रखना, अगर पढ़ना है तो क्या पढ़ोगे इसको, जीरो पॉइंट जीरो थ्री, ठीक है, प्लस जीरो पॉइंट बत्तीस कभी नहीं पढ़ोगे, जीरो पॉइंट थर्टी टू नहीं, वो थर्टी टू नहीं है, जीरो पॉइंट थ्री टू ऐसे बोलेंगे। क्या पढ़ेंगे, जीरो दशमलव तीन दो, सही तरीका है पढ़ने का, जीरो दशमलव तीन दो, वो बत्तीस नहीं है, बत्तीस से बहुत छोटा है। तो आप उसे अगर ऐसा कहीं बोलते हो कि जीरो दशमलव बत्तीस लिखा है तो आप बहुत गलत बोल रहे हो। छाप लो भैया। हम्म, कुसुम यादव, हम ऐसा क्यों करते हैं कि बाद में डिलीट कर देते हैं? हम ऐसा बात बताते नहीं है, ये चुप्पे वाली बात है, बाद में बताएंगे काहे को डिलीट कर देते हैं, क्योंकि हम नहीं चाहते कि रात में आप लोग कुछ फालतू काम करें, इसलिए लाइव चलती है, आप लाइव आके पढ़ें। चलो देखो 2.3 ये पहला वाला हो गया, फिर दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, इसके राइट साइड में देखो तो तीन है और चार है, तो तीन और ये चार प्लस, ठीक है। अब डेसिमल के पहले देखो यहाँ कुछ नहीं है, जीरो है तो जीरो। अब इसके ऊपर कुछ नहीं है भाई साहब तो जीरो लगा दो अपनी संतुष्टि के लिए, चाहे कुछ ना लगाओ। तो ये फोर का फोर रहेगा, ये थ्री थ्री सिक्स पॉइंट के नीचे पॉइंट और ये टू, बस हो गया, कहानी खत्म। लिख लो भैया। सुमन कुमार सत्या समझ में आ रहा है? विशाल पासवान आ रहा समझ में? सोनल वर्मा आ रहा है? चलो सभी अब एक सुर में बताओ डी वाले का क्या आएगा, जल्दी कमेंट करें। प्रियंका कुमारी, के जी एफ राव यूपी। एक बार मैं फिर से रिपीट कर दूं, आप सभी साथियों से विनम्र निवेदन है क्लास को शेयर करें। अगर संख्या 100 प्लस बनी रहेगी तभी ये क्लास चल सकती है, अन्यथा सिर्फ एप्लीकेशन में चलेगी, मेरी मजबूरी होगी, ठीक है। तो रिक्वेस्ट करना इसलिए पड़ रहा है क्योंकि हम नहीं चाहते कि ये बंद हो जाए। 50% खत्म हो गई, 50% और पढ़ा दें, खत्म हो जाए बेसिक।
और अगर आप करोगे ना, जितने लोग जुड़े हैं उसका डबल कर देंगे, प्यार से हो जाएगा, मुश्किल नहीं है, लेकिन करो तब ना। ये कोई गंदी चीज तो है नहीं, गाली दे रहे हैं हम, कुछ गलत सिखा रहे हैं। अरे जिंदगी बनने वाली है, देश का भविष्य बनेगा इसको सीखने से। ऐसे लोग जिनको नहीं आती ganit उनके लिए ठीक ठाक है। चलो आगे बढ़े। अगर आपके घर में दो मोबाइल फोन है, लैपटॉप है, तो आप उसमें भी वीडियो प्ले करें अगर इंटरनेट की सुविधा है। आपके घर में कोई ऐसा पर्सन है जो फोन यूज नहीं करता, उसका नेट खराब हो जाता है, उसके में भी जरूर प्ले करें, चाहे देखें या में, ठीक है, चलाएं तीनों चारों में, जितना भी मोबाइल या डिवाइस हो। आइए आगे बढ़ते हैं। उसके पहले अगर आपने हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो नहीं किया तो कर लें, क्योंकि यहाँ पर फ्री की सारी अपडेट जो भी क्लास के बारे में होती हैं वो आती हैं। तो आप इंस्टाग्राम पे PVR study सर्च करके और फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। यहाँ पर हमारी अपनी पर्सनल प्रोफाइल भी है, rajkumar यादव, अगर आप सर्च करेंगे तो भी मिल सकती है, लेकिन फिलहाल आप PVR study सर्च करके फॉलो करेंगे। टेलीग्राम पे सारी क्लास का लिंक भेजा जाता है, नोटिफिकेशन आदि टेलीग्राम पे मिलता है। तो अगर टेलीग्राम पे नहीं फॉलो किए हैं, ज्वाइन किए हैं तो कर लीजिएगा। तो ये था दशमलव का जोड़ना। उम्मीद है कि छोटी छोटी चीजें आप सीख गए होंगे। अब थोड़ा सा लेवल तीन में आ जाओ। हम बिल्कुल शून्य से सिखाते हैं, चाहे किसी को लगे अच्छा या लगे बुरा, यही हमारी आदत है जिससे हम अभी यहीं रुके हैं। लेवल तीन में आ जाओ। जैसे दो, मान लो कि तेईस है, इसमें जोड़ना है जीरो पॉइंट जीरो जीरो नौ, तो कितना आएगा भैया? है ना कुछ अलग तरीके का, मैंने सवाल पहले से नहीं बनाया, फिर भी बताओ कितना आएगा, जवाब दो। बी वाले में चलो आगे, थर्टी सेवन पॉइंट ना लगाओ रे दादा, ना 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 ना, जीरो पॉइंट वन बताओ इसको, जीरो पॉइंट जीरो वन। आइए मैं बताता हूँ, ठीक है, बहुत अच्छा, एक बार आप ट्राई करेंगे, नहीं आता मैं बताता हूँ। साथियों यहाँ पर देखो, इसमें दशमलव नहीं लगा, ये एक पूर्ण संख्या है, यानी होल नंबर है। 23 is a whole number, यानी पूर्ण संख्या। बट ये पूर्ण संख्या नहीं है, ये अधूरी है, ये अधूरी है, इसको पूरी करेंगे कैसे, देखो आओ बताते हैं। कहते हैं ना गधा के साथ एक गधा बनना पड़ता है, है ना। एक अच्छा एग्जाम्पल बताऊं, बहुत अच्छा समझ लो। आपने माननीय प्रधानमंत्री जी को देखा होगा, देश के वर्तमान प्रधानमंत्री मोदी जी, अगर वो राजस्थान में रैली करते हैं तो वहां का पगड़ी बांध लेते हैं, देखे हो। पंजाब और हरियाणा जो भी वहां कुछ उधर कुछ जाते हैं तो वहां उन लोगों की जैसे भेष में जाते हैं, देखे हो कि नहीं। यूपी बिहार में आते हैं तो वहां की वेशभूषा में रहते हैं, देखे हो। यानी जहां जैसे कहते हैं ना, एक कहावत है, जैसे देखे गांव करी तो वैसे उठावे अपन भीत। तो मैंने काहे बताया ये बात, इसलिए बताया कि इसको जिसके साथ जोड़ना है ना उसमें दशमलव है।
तो अब इसमें दशमलव नहीं है तो इसको इसके साथ जोड़ेंगे तभी जब इसमें भी दशमलव लगा देंगे। समझ रहे हो ना? दशमलव इसमें लगा देंगे। कैसे? जो भी नंबर है इसको ऐसे लिखेंगे और दशमलव लगा के ऐसे शून्य बढ़ा लेंगे कितना? हमें दशमलव के बाद जितना शून्य की ज़रूरत है। इसमें तीन गिनती है दशमलव के बाद तो हम तीन ज़ीरो बढ़ा लेते हैं। चाहे जितना बढ़ा लो, मुफ़्त में है, फ्री में। चलो समझो, देखो, हो गया पहला। अब क्या करेंगे? दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव लगाएँगे। दशमलव के राइट साइड में आप देखो, दाहिनी साइड में ज़ीरो ज़ीरो नौ है तो हम लिखेंगे ज़ीरो ज़ीरो नौ। बस हो गया, कहानी खत्म। बाएँ साइड में सिर्फ़ ज़ीरो है तो ज़ीरो। जोड़ना है, जोड़ लो भैया। ये उनके लिए है जिनको कुछ नहीं आता है। उन्हीं को तो मैं सिखाता है भाई। चलो देखो। नाइन में सुनना जोड़ोगे भाई साहब, नाइन रहेगा। सुनना में सुनना तो सुनना है। ज़ीरो में किसी भी संख्या को जोड़ने पर ज़ीरो ही आता है। ज़ीरो में से कोई भी संख्या घटाओगे तो ज़ीरो आएगा। ज़ीरो को किसी संख्या से गुणा कर, सॉरी, ज़ीरो में गुणा करोगे ज़ीरो ही आएगा। और हाँ, ज़ीरो को किसी और संख्या में भी गुणा करोगे तब भी वो ज़ीरो ही आएगा। यानी जो इंसान पहले से खत्म है वो किसी से मिलकर उसे कुछ नहीं कर सकता, केवल खत्म ही कर सकता है। हाँ, कुछ केस में नहीं। तो यानी ये twenty three point zero zero nine. समझ में आया? हाँ, आया समझ में? अच्छा एक बात बताओ आप लोग, एक छोटी सी बात है। आ, देखो आप लोग अभी तक क्लास शेयर नहीं किए थे, बच्चे नहीं आए, अभी शेयर किए हो ना। ये ए है और ये बी है, ये बताओ इन दोनों में कौन बड़ा है? ये दोनों बराबर है, क्या कहते हो बताओ? <coughs> इनमें कौन अंतर है कि नहीं? एक और ले लो, ए वन सिर्फ़ नौ है, कौन बड़ा है इनमें सब में? इनमें सब में कौन बड़ा है? ये सभी बराबर हैं। हम्म, कुछ भी सोच के बताओ। चलो देखो आइए बताते हैं। चल भाई, सबसे पहला जवाब भूपेश चतुर्वेदी ने दिया है और इन्हीं के नाम के एक लोग को ब्लॉक किया गया है। लल्ला ब्लॉक कह रहे हैं बी बड़ा है। छवि सोनी, कोमल त्रिपाठी, मीरा गुप्ता। समझदार हो काफी आप लोग, इसका मतलब समझदारी पैदा हुए थे, बाद में समझदार हो गए। कोई बात नहीं, चलो बढ़िया है भैया। देखो इसमें बात क्या है ना, इसमें बात ये है कि ये दोनों तो बराबर है, सेम चीज है, ये सेम आइटम नहीं है, ये नब्बे पैसा है अगर पैसा की बात करें तो, और ये नौ रुपया है, इसका तो कोई मतलब नहीं है।
अब एक बात बताओ कि जो मैंने ये बताया सभी को समझ में आया था बी ए वाला? एक बार हाँ लिख के कमेंट करेंगे अगर आया था। नहीं आया था तो ना लिखिए, बिल्कुल निसंकोच लिखिए, जो आपके दिल में आए लिखिए। आइए अब इसको जोड़ना है, इसमें दशमलव नहीं है, पहले हम इसके बाद दशमलव लगा के जीरो बढ़ा लेंगे। कितनी बार? जितनी बार अगले में दशमलव के बाद अंक है उतनी बार। दशमलव के बाद इसमें दो अंक है तो हमने दो जीरो बढ़ा लिया। दशमलव के जस्ट सीधे पे दशमलव भोंक देंगे, इसमें रख दिया, हाँ? जहां छू देंगे वहीं दशमलव। अब देखो दशमलव के दाहिनी साइड दूसरे वाले डिजिट में, ए रुकना रे, क्या है? जीरो है फिर वन है, तो जीरो जीरो और फिर वन। दशमलव के पहले देखो तो जीरो है तो सिर्फ जीरो जोड़ लो भैया, वन जीरो में जीरो दशमलव सेवन थ्री यानी सैंतीस रुपया एक पैसा। अब ये बताओ ईमानदारी से किसको नहीं समझ में आया? मैंने तो नीचे से ऊपर तक जोर लगा दिया कि आपको आ जाए। महबूबी बेगम आया समझ में? शोभित समझ में आया? लवकुश आया? सबको आया? गुड्डी यादव, अमन सिंह, क्रिएटिव अनिक, अश्वनी, नीलू पांडे, कोमल त्रिपाठी, रिंकी चौधरी, सभी को समझ में आया? आ गया तो इसको देखो बहुत प्यार से और स्क्रीनशॉट लेके रख लो, एक एक पॉइंट पढ़ना बैठ के आराम से पढ़ना जरूर, ठीक है। क्लास का समय रात नौ बजे से नौ चालीस तक है, नौ से नौ चालीस। आगे बढ़े। हाँ, जो इस क्लास को लाइव नहीं देख सकते, जिनकी मजबूरी है, उनके पास एक तरीका है, वो इस बैच को PVR study ऐप में ज्वाइन कर सकते हैं। एप्लीकेशन में इसकी फी थ्री हंड्रेड से लेके टू थाउजेंड तक है, अलग अलग ड्यूरेशन के अकॉर्डिंग। आप इस क्लास को टोटल फ्री पा सकते हैं। उसके लिए आपको एक फीडबैक का वीडियो बनाना है जो आप लोग कमेंट में करते हैं, जो भी आपके मन में आए हमारी क्लास के बारे में, आज तक आपने जो वीडियो देखा आपको उससे क्या लगा, क्या उम्मीद लगी, कितना परेशान थे आप मैथ को लेकर के, वो सारे दर्द आप एक मिनट में बता सकते हैं। उसके लिए अपना मोबाइल फोन आप ऐसे पकड़ेंगे, ऐसे सीधा पकड़ेंगे, ऐसे नहीं, ठीक है। शॉर्ट वीडियो बनाना है आपको ऐसे करके और अपनी बातें कहनी है ऐसे एक मिनट के अंदर, और उसको बना करके हमें व्हाट्सएप नंबर पे भेज देना है। आप इस कोर्स को फ्री भी पा सकते हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि आप समझ गए, आगे बढ़ें।
दशमलव का घटाना पढ़ लें कि और अभी आगे? हम्म? अच्छा और भी तो हो सकता है ना। देखिए जितना भी गहराई में इसमें जाएंगे कम नहीं है, अभी बहुत कुछ हो सकता है। देखो कैसे, लेवल तीन हुआ था, लेवल चार जोड़ना सीख रहे हैं ना, ठीक है चलो। उनतीस plus zero point zero one plus zero point zero zero तीन, इनको जोड़ो भैया, थोड़ा थोड़ा बढ़ेगा, हल्का हल्का महंगा हो जाएगा पहले से, और क्या। <coughs> तिरछा होएगा ना थोड़ा सा ही। आगे बढ़े, कोनो दिक्कत ना केहू का, सीधा होएगा। आइए देखते हैं, ठीक है। इनको जोड़ना है, सबसे पहले वो नंबर लिखेंगे जो सबसे पहले है। अब इसमें यह देखेंगे कि अधिकतम मैक्सिमम दशमलव के बाद कितने अंक तक गिनती लिखी है, मतलब कितने अंक तक अधिकतम इसमें दशमलव लगा है। इसमें देखो दो अंक है दशमलव के बाद, इसमें तीन अंक है, तो हम ऐसी कंडीशन में इसमें दशमलव लगा लेंगे और तीन ही जीरो बढ़ा लेंगे। हो गया। जिनको ganit नहीं आती, मैं फिर बोल रहा हूं, गारंटी है सिखाने की, बस थोड़ा वक्त देना, मैं आपसे सिर्फ आपकी टाइम चाहता हूं थोड़ा बस। आओ दूसरे पे आते हैं, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, इसके राइट साइड में देखो जीरो है फिर वन है, तो जीरो और वन एक एक अंक संभाल संभाल के रखना है, डिस्टर्ब नहीं होने का। अगर ये वन आपने इसके नीचे लिख दिया तो सब गलत, अगर आपने बीच में एक जीरो छोड़ के वन इसके नीचे लिख दिया सब गलत, ठीक। तो आप ऐसे ही लिखेंगे इसको, कभी भी ऐसे नहीं लिखना, नहीं तो फिर ये गलत। अब तीसरे पे आ जाओ, इधर दशमलव के नीचे फिर दशमलव, जीरो है जीरो है और तीन है, देखो जीरो जीरो तीन। अब ऐसे लंबी लाइन खींच लो, प्लस का चिन्ह लगा लो, इसे ही कहते हैं जीरो लेवल ganit. कोई नहीं पढ़ाता ऐसे, यूट्यूब पर पूरा चैलेंज है, खोज लेना, अगर कैसे कोई सिखाया होगा मुझे भेज देना, सारा कोर्स फ्री दे देंगे। एक बार खोज के देखना, अगर कोई सिखाया हो ऐसे तो बताना, पूरी गारंटी है मेरी। और कोई ऐसा चैनल पा जाना जिसमें पाँच छः लाख बच्चे जुड़े हों और वो ऐसा चीज़ सिखा रहा हो।
आइए, पढ़ाते नहीं, सिखाते हैं। इसके क्या करेंगे ऊपर भाई, बीच में गैप है ना, इसकी गैप भरपाई के लिए आप जीरो लगा दो, ठीक। अब इसके नीचे कुछ नहीं है तो वैसे खंडार टाइप का लग रहा है, तो यहाँ भरपाई के लिए यहाँ भी शून्य रख दो, अच्छा लगेगा। यहाँ भी जीरो, यहाँ भी जीरो, बराबर हो गया, मतलब डिसबैलेंस ना हो, है ना। जीरो के अलावा कोई दूसरी गिनती मत लिखना, नहीं सब सत्यानाश हो जाएगा। अब देखो तीन के ऊपर कुछ नहीं है तो तीन ही, वन का वन ही रहेगा, जीरो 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 सब तो जीरो, दशमलव के नीचे दशमलव, नाइन एंड टू। इसका जवाब दीजिए, क्या होगा आंसर? अरे मैं हटा हूं जिससे आपको दिखाई पड़े क्वेश्चन। बहुत अच्छा, very good Shobhit Kumar, very good. देखो भैया इसको जोड़ना है, इसको जोड़ने पे जो आंसर आएगा वो सी वाला सही होगा। अब हम पढ़ेंगे घटाना, दशमलव का घटाना। हम ऐसे डोलते हिलते रहेंगे जिससे आपको क्वेश्चन दिखता रहे। प्रियंका भरद्वाज, नीतू रावत, अश्वनी, सोनम दुबे, अनीसा, मोहित कुमार, नीतिका श्रीवास्तव, गीता, नीतिका शर्मा, विजय, सूरज और भी बहुत से 4800 बच्चे जुड़े हुए हैं। वेरी गुड, बहुत अच्छे। इसको घटाने के लिए क्या करेंगे मेरे प्यारे साथियों, सबसे पहले जो फर्स्ट नंबर है उसको ऐसे लिख लेंगे। उसके बाद क्या करेंगे, डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल लगाएंगे, यानी यहाँ पे सीधा सीधा पे, इसके नीचे पाँच है तो पाँच, और डेसिमल के लेफ्ट साइड में, बाईं साइड में जीरो है और माइनस का चिन्ह, क्योंकि हमें घटाना है। जैसा कि मैं आपको पहले भी बता चुका हूं कि मैं आपको पढ़ाता नहीं हूं, तो कहोगे फिर क्या करते हो, मैं आपको सिखाता हूं। पढ़ाने सिखाने में अंतर है, क्लास देखेंगे तो अंतर समझ में आएगा। पाँच में से पाँच घटाएंगे, सबको पता है जीरो आएगा, दशमलव के नीचे दशमलव। तीन में से शून्य घटाएंगे तीन, यानी साढ़े तीन रुपया रही, ओमें पचास पैसा खत्म होएगा तो तीन रुपया बचा। जो लोग नब्बे के दशक के होंगे उनको पता होगा, पहले मोबाइल में दस रुपया का रिचार्ज होता था, सात रुपया नब्बे पैसा मिलता था ना, इसे कुछ दस पैसा पर मिनट कॉल का करता था, और कभी कभी फ्री भी होता था सिचुएशन के अकॉर्डिंग। इस फ्री के चक्कर में एयरसेल, यूनिनार जैसी कंपनियां बर्बाद हो गई और कितने आशिक आबाद हो गए उसी में। कितने लोग थे उसमें, हम भी थे उसी में। ये कैमरा रिस्टार्ट हो जाता है, इसकी कुछ बीमारी हो रही है, साढ़े तीन साल हो गए, अब ये भी कुछ नया रूप दिखाएगा। चलो देखो हो गया ये, तो वो लोग समझ पाएंगे कि पैसे का खेल क्या होता है। बाकी ठीक है, आप ganit की भाषा में समझो, जो नहीं समझ पाए आओ इधर।
इसको सबट्रैक्ट करना है, ये है डेढ़ रुपया, इसमें से घटाना है तीस पैसा। क्या घटाना है? डेढ़ रुपए से तीस पैसा घटाना है। समझिए, सबसे पहले फर्स्ट नंबर लिखेंगे बिल्कुल प्यार से, फिर क्या करेंगे, डेसिमल के जस्ट सीधा में डेसिमल लगाएंगे, और इधर साइड में देखो थ्री है, दाहिनी साइड तो थ्री और बाईं साइड जीरो था जीरो। ये पहला लेवल का क्वेश्चन है, फर्स्ट लेवल बहुत आसान है, छोटे छोटे बच्चे भी कर लेंगे। जितने भी हमारे प्यारे साथी जुड़े हैं सेशन को लाइक जरूर करें, और अगर आपने ganit सीखने का मन बना रखा है तो क्लास को पूरा देखना है, छोड़ के नहीं जाना है, बिल्कुल छोड़ के नहीं जाना। आए हो मेरी जिंदगी में तुम बाहर बन के, तो जाना नहीं तुम ऐसे। देखो इधर पांच में से तीन गया तो दो, दशमलव के नीचे दशमलव, वन में से जीरो सब्ट्रैक्ट करोगे वन, ये आ गया वन पॉइंट टू। यानी मैंने आपको पहले भी बताया था, डेढ़ रुपया से तीस पैसा खर्चा करोगे तो एक रुपया बीस पैसा बचेगा। ठीक है, एक चीज और समझना, बहुत छोटी सी बात है मगर प्यारी सी है। अगर ऐसे लिखा है तो इसका मतलब हुआ बीस पैसा, अगर रुपए की बात कर रहे हैं। ऐसे भी लिखा है तब भी इसका मतलब हुआ बीस पैसा, ठीक है। हम्म, और अगर ये ऐसे भी लिखा है तब भी इसका मतलब बीस है पैसा होगा, उस पर ज्यादा नहीं होगा। समझ रहे हो ना, यही होगा ना? हाँ हिला दो, हिला दो। हाँ क्या ये जाओ भाग के पहले, ये लोग डिस्टर्ब कर रहे हैं यार, रुको उनको मार भगा के आता हूँ, तो एक मिनट रुकिए। चलिए भागिए आप लोग यहाँ से, रुको इन लोग को भगा के आता हूँ यार, आ जाते हैं, दरवाजा खुला रहता है, मैं क्या करूँ, मजबूरी है। यही ठीक है ओके सर लोग हैं, ये कहते हैं इसको किसको पढ़ा रहे हो, ये छोटे छोटे कौन पढ़ता है, इनको नहीं पता है कितने लोग की शादी टूट गई इसी चक्कर में, तय हुई थी परीक्षा नहीं निकली है ना, परीक्षा नहीं निकली, सब गड़बड़ हो गया। तो आप सभी समझ गए ना, तो zero point five zero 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 या फिर जीरो पॉइंट फाइव सब मतलब एक होता है, ठीक है। लेकिन अगर कहीं भी यहां पर कोई नंबर आ गया लास्ट में तो फिर मतलब बदल जाता है, ठीक है। क्या होता है फिर, मतलब चेंज हो जाता है उसका। तो ये समझ गए, ये कितना बचा, एक रुपया बीस पैसा। यहां पर चाहे तो जीरो लगा लो, एक ठी दो ठी चाहे जितना लगा लो, बिल्कुल वैसे जैसे किसी इंसान के मर जाने के बाद उसके कितनी भी सेवा भूति कर लो, है ना, तेरुही कर दो, प्रोग्राम कर दो बड़ा बड़ा, कोनो मतलब नहीं होता है। जीते दिए ना कौरा मरे उठावे चौरा, वही हाल है कि दशमलव के बाद में कितना भी जीरो लगा दोगे आप लास्ट गिनती में, अगर उसके बाद कोई जीरो नहीं, मतलब अंक नहीं आता है तो उस जीरो का कोई मतलब नहीं होता है।
मतलब एक प्रकार से आप समझ गए होंगे, नहीं समझे तो अभी और आगे एग्जाम्पल से समझाएंगे, देसी देसी एग्जाम्पल से आ जाएगा समझ में। चलो आगे बढ़ते हैं, देखना अब इनको देखना, आ गए सभी। इनको कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे? सबसे पहला दिया गया जो गिनती है उसको लिख देंगे ऐसे, और फिर क्या करेंगे, दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, इसके राइट साइड में थ्री है तो थ्री, लेफ्ट साइड में जीरो है तो जीरो। इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे, फाइव से थ्री सब्ट्रैक्ट करोगे टू, पॉइंट के नीचे पॉइंट, जीरो से जीरो तो जीरो और वन, यानी एक रुपया पचास पैसा से, सॉरी दस रुपया पचास पैसा, तीस पैसा घटाओगे तो दस रुपया बीस पैसा बचेगा। Saumya Tiwari daily class live आइए, लाइव नहीं देखेंगे रिकॉर्डेड नहीं मिलेगा। जिनको रिकॉर्डेड चाहिए वो PVR study ऐप में सब्सक्रिप्शन ले लीजिए, अभी एनसीईआरटी बैच आ रहा पच्चीस तारीख से, चाहे जब देखना उसमें कोई दिक्कत नहीं। इसको कैसे सब्ट्रैक्ट करेंगे? देखिए इसको बगल बगल भी सब्ट्रैक्ट कर सकते हैं, लेकिन थोड़ा सा दिमाग का प्रयोग करना पड़ेगा। मैं बगल बगल में घटा के दिखाऊं कैसे, देखो तीसरे अंक से इसमें कभी दशमलव के बाद तीसरा अंक घटाएंगे, ठीक है, तो सात में से एक घटाएंगे छह आएगा। दशमलव के दूसरा अंक पांच है, इसका जीरो है, पांच में से जीरो घटाएंगे पांच। दशमलव के बाद का पहला अंक तीन है, इसका जीरो है, तीन में से जीरो घटाओगे तीन, दशमलव के नीचे दशमलव, ये इसका आंसर आएगा। मैं अभी इसको इसलिए नहीं बता रहा हूं क्योंकि अभी स्टार्टिंग है, आप लोग नहीं समझ पाओगे। एक चीज बता दूं, आप लोग क्लास को शेयर नहीं कर रहे हो, अधिकतर बच्चे ना शेयर करें ना लाइक करें, ऐसे ये क्लास रेगुलर चल नहीं पाएगी। फिर मैं इसको बंद नहीं करूंगा, मैं साप्ताहिक कर दूंगा, फिर ये धारावाहिक हो जाएगी, फिर ये ठीक है, हर सप्ताह एक दिन आएगी बस। अगर आप चाहते हो कि शेयर मतलब करें तो कर दीजिए, शेयर कर दीजिए, जिससे मैं इसे चला सकूं डेली, ठीक है। नहीं तो मैं कुछ नहीं करूंगा, एक नया बैच लाऊंगा, और कल ही नया बैच लाया तो कल ही इसका तीन गुना संख्या जुड़ जाएगी, मुझे पता है। उसमें से कुछ बच्चे ज्वाइन भी कर लेंगे, दस बीस हजार पेमेंट भी हो जाएगा। तो मैं काहे को घाटा वाला काम करूं, नया बैच ले आऊं। इसलिए शेयर करो जिससे ये चल सके। सभी शेयर करें तुरंत फटाफट। कर दिए, उम्मीद है सभी कर दिए होंगे, झूठ तो बोलते नहीं आप लोग, अच्छे बच्चे। हाँ, इनको सब्ट्रैक्ट करेंगे, अगर हम बगल बगल करें तो कैसे होगा देखना। लास्ट वाला अंक दशमलव के बाद का, इसमें के दशमलव का बाद का, तीन में से एक गया दो, दशमलव के नीचे दशमलव, दशमलव के पहले का पहला अंक और ये दोनों घटाएंगे तो सात। लेकिन अधिकतर लोग नहीं समझ पाए तो मैं इसको विस्तार से बताता हूं। आओ देखो, सबसे पहला जो संख्या लिख लेंगे, डेसिमल के जस्ट सीधे में डेसिमल, इसके राइट साइड में दशमलव के वन है और लेफ्ट साइड में टू है, माइनस का चिन्ह लगाएंगे, सीधा सीधा घटा लेंगे, बस आंसर हो गया। आइए अगला देखते हैं। भैया सब भाई बहुत आराम से समझा, प्यार से सिखावे पूरा गारंटी है, बस तू लोग सीखे गारंटी ले ले बस। सबसे पहले मैं अगर आप कहो तो बगल बगल में घटा के दिखा दूं, देखो कैसे होगा। दशमलव के लास्ट का जो अंक है उसको लीजिए, मतलब दशमलव के जस्ट बगल वाला, तो इसमें क्या है, फाइव है और इसमें वन, तो फाइव से वन सब्ट्रैक्ट करोगे क्या आएगा भैया, फोर आएगा, ठीक है। उसके बाद डेसिमल है तो डेसिमल। अब देखो वन है, वन से सेवन सब्ट्रैक्ट करना है तो सब्ट्रैक्ट होगा नहीं, जिनको ना समझ में आएगा रुकना भी नीचे ऊपर भी करके दिखाऊंगा, समझ लो पहले। अब वन से सेवन नहीं सब्ट्रैक्ट होगा, ये बगल की पड़ोसन से उधार लेगा, ये हो जाएगा ग्यारह, ग्यारह से सात गया आएगा चार, कितना आएगा चार। अब देखना ये एक उधार दे दिया था, एक बचा है, एक में से एक जाएगा तो भाई साहब सुनना आएगा वही आंसर आएगा जो आ गया बस, फोर पॉइंट फोर। अच्छा ये सही है कि गलत है, इसका एक और तरीका है, पता है क्या, इन दोनों को जोड़ दो, इन दोनों को जोड़ दो आ जाएगा, अगर सही होगा तो। गलत हम बताई थे थोड़े तो लोग का लागत है कब कब, सही है ना। हाँ एक जोड़े ही दोनों, देखा पक्का सब समझ में आएगा ना भैया। चला फिर भागा। आइए, बहुत से लोग को नहीं समझ में आया, कोई बात नहीं, नो तकलीफ नो दिक्कत। चलो सबसे पहले ये बड़का वाला गिनती लिखेंगे, दशमलव के नीचे दशमलव चिपका देंगे और इधर दाहिनी साइड में वन है तो वन लिख दिया, और इकरे साइड में देखो सेवन है और वन है, घटा लो भैया, पांच में से एक गया चार, दशमलव के नीचे दशमलव, इसमें से एक उधार देगा, ये हो जाएगा ग्यारह में से सात गया चार, ये बचा वन, वन में से वन जीरो। अजीत बाबू बेसिक ही चल रहा है ये, महबूबी बेगम, नितिका शर्मा, प्रियंका, मोनिका। कुछ लोग यहाँ सेटिंग करने आते हैं, पढ़ाई लिखाई से क्या मिलता है जिंदगी में, पढ़े लिखेंगे अच्छी नौकरी मिलेगी, फिर शादी ब्याह होगा, फिर वही सब करना, इससे अच्छा पहले वही मिल जाए तो पढ़ने लिखने का मतलब है, है ना। सोच है ना ऐसी कि नहीं? नहीं सोच रहे हो सोचो।
कमेंट में देखो ना, मैं ऐसे थोड़ी हवा में बोल रहा हूँ। बहुत मस्त बतियाते हैं, ऐसी बात नहीं है, उनको कोई प्रकार का भय नहीं रहता है। ऐसा लगता है कोई प्राइवेट प्लेस है चैटिंग वाला, सारी हालचाल ले लेते हैं। इनको सबट्रैक्ट करेंगे, नीचे ऊपर लिख के ही मैं पहले अभी आपको बता रहा हूँ। ऐसे लिख दिया, फिर डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल, फिर इसके दाहिनी साइड में जीरो और वन है तो जीरो वन, ठीक है। और डेसिमल के बाईं साइड में यानी लेफ्ट साइड में सेवन और वन है, बस सबट्रैक्ट कर लो भाई। आज हमारे ब्लॉक करने वाले टीम नहीं आए। फाइव से वन सबट्रैक्ट करोगे फोर, तीन में से जीरो घटा हुआ भैया तो तीन ही रहे, दशमलव के नीचे दशमलव लगा दिया, दो में से सात नहीं घटेगा तो बगल के पड़ोसन से उधार लेंगे तो ये बन जाएगा बारह, ऐसे मानते हैं मैथ में, ठीक है। बारह में से सात गया पांच, ये एक उधार दिए थे, इनके पास तीन बचा है तो तीन में से एक गया दो। अगर ये सही है तो जो घटाने पर आया है और जिसको घटाया गया है इनको अगर हम जोड़ दें तो मेन संख्या आ जानी चाहिए ऊपर वाली, अगर ये सही घटाया है तो। सही है ना भैया? 42.35 आया है, ये भी 42.35 आया था। हर्षिता मिश्रा समझ में आ रहा है? समरीन सैफी, मोहम्मद हसन, सोनम चौहान, विजय चौहान, सोनम दुबे, सभी को आ रहा है? जो बच्चे डेली क्लास की नोटिफिकेशन पाना चाहते हैं, पीडीएफ फाइल आदि आदि अनादि चीजें पाना चाहते हैं, वो PVR STUDY को टेलीग्राम पे जरूर ज्वाइन कर लें, क्योंकि यहीं पर क्लास की लिंक वगैरह दी जाती है। अगर किसी दिन क्लास लेट वोट हो जाती है या छुट्टी उट्टी रहती है तो यहीं बताते हैं। नहीं किया तो कर लेना, मेरी बात अगर मानना तो, और ना मानना तो आप जानो आपका काम, क्योंकि आजकल कहना तो लोग अपने माँ बाप का नहीं मानते हैं, मैं कौन सी चीज़ हूँ। अब ये लेवल थ्री का है, उससे थोड़ा सा अलग होगा, जो अभी तक आप कर रहे थे थोड़ा सा अलग होगा, एकदम हल्का सा। मैं फिर एक बार बोल रहा हूं आप लोगों से कि सभी बच्चे क्लास को शेयर जरूर करें अपने व्हाट्सएप ग्रुप में, व्हाट्सएप स्टेटस में जो दिल फटे वाली शायरी लगाते हो ना, वो सब लगाने से कोई फायदा नहीं है। पहले अपना स्टेटस बना लो, स्टेटस दिखाना नहीं पड़ता, दिखने लगता है खुद ही।
हम्म, व्हाट्सएप स्टेटस का सही यूज इंडिया में नहीं होता है, इंडिया में तो लोग कचरा डालते हैं उसमें, ठीक है, बाद में बात करेंगे इस पे। आइए चलिए, तो ये क्लास का लिंक अगर लगा देंगे तो सही यूज हो जाएगा, क्योंकि किसी के काम की कोई चीज़ है ये। बाकी शरीर दिखाने वालों की कमी नहीं सोशल मीडिया पे, देखो मिलियन व्यूज हैं। अब डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल, और डेसिमल यानी दशमलव के दाहिनी तरफ सात था तो सात, और दशमलव के बाईं तरफ जीरो था जीरो। ये वन के नीचे लिखना जो इधर वाला वन है बस। अब इनको घटाना है माइनस, ये वाला वन इसके नीचे कुछ नहीं है, एक शून्य लगा लो बराबर करने के लिए बैलेंस, ठीक है। अब देखो थ्री से सेवन सब्ट्रैक्ट नहीं होगा तो क्या करेंगे, सात समंदर पार से उधार मांग लाएँगे। कहां से, दशमलव के इधर तो और कोई है नहीं, तो इधरे वाले से उधार ले आएंगे इधर, ठीक है भैया। हो ये एकाएक उधार दे, पता है मैथ वाले स्टूडेंट बहुत समझदार होते हैं। उधार आएगा तो बन जाएगा तेरह, थर्टीन, वास्तव में बन नहीं जाएगा, ऐसा मान लेते हैं, है ना, जैसे आप लोग मान लेते हैं, है ना, क्या कि तू जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है, और बाद में पता चलता है कि तू जो कह रही थी वो तो सब गलत था, फिर फिर टूट जाता है, क्या दिल टूट जाता है, ऐसा मान लेते हैं टूट गया, दिल थोड़ी टूटता रियल में, रियल में दिल टूटे तो मर ना जाओ, जिंदा थोड़ी रहो कोई, मानते हैं टूट गया बस। तो वैसे यहाँ भी मान लो कि उधार लिया है और ये तेरा बन गया है, बस इतना मानना है। चलो देखो मान लिया, तो ये बन गया थर्टीन, थर्टीन में से सेवन घटा लो भैया, छह आएगा, छह आएगा, ठीक है। अब इसमें से उधार इसको दिया था, मान लिया था, तो अब ये भी मान लो कि इसमें से उधार गया तो जीरो बन गया, क्योंकि वन था तो वन में से वन कम हो गया तो जीरो हो गया। अब जीरो में से जीरो तो जीरो ही रहेगा, ठीक है भैया। और ये कुछ नहीं दिया लिया था, वैसे था, इसको वैसे लिख लो बस, कोनो दिक्कत ना केहू के, छाप लो भैया। आगे बढ़े, मुस्कान गुप्ता समझ में आ रहा है, ऋषभ यादव, कोमल त्रिपाठी, सभी को समझ में आ रहा है, बढ़िया, अच्छा है, हील डोल रहा है ना ये, हाँ नहीं कभी कभी जाम हो जाता है। आइए फर्स्ट खत्म, सेकंड पे आ जाओ। इनको बगल बगल भी हम सब ट्रैक कर सकते हैं <coughs> लेकिन रहने दो। 45.3, इसमें से दशमलव के जस्ट नीचे दशमलव, दशमलव के दाहिनी तरफ नौ, दशमलव के बाईं तरफ जीरो, इसके नीचे कुछ नहीं है तो इसको संतुष्टि के लिए जीरो बढ़ा दो, अच्छा लगेगा।
अब घटा लेते हैं, तीन में से नौ नहीं घटेगा, वही फिर करेंगे मानने वाली। देखो मैंने कहा था ना मैथ का स्टूडेंट बहुत मानता है, मैथ के ऐसे भी स्टूडेंट होते हैं जो बिना ब्याह हुए मान लेते हैं कि मेरा हो गया है, और वो पड़े रहते हैं वैसे ही, मान के चलते हैं। वैसे हम भी मान रखे हैं, समझ रहे हो कि नहीं जो तुम लोग पूछते हो, मान लिए कि हो गया। देखो कैसे, छोड़ो सब इधर देखो, मान लिया कि इसमें उधार गए बन गया तेरह, तो तेरह में से नौ तो घटेगा ना, तो कितना आएगा चार, कितना आएगा फोर। सही लिखा हूं कि नहीं? नहीं तो फिर वही कहोगे जो तुम कह रहे हो वही सही है, नहीं दिमाग लगा लो। अब ये उधार दिया था इसको तो एक कम हो गया, यानी ये बचा है चार, क्योंकि ये पांच था। दशमलव के नीचे दशमलव चिपका दो भैया, इसको फोर उतार लो, और ये फोर पहले से था, इससे कोई छेड़छाड़ नहीं हुई, कोई चेंजिंग नहीं हुआ, इनको वैसे लिख दो, बस हो गया ना। सभी को समझ में आया? नितिका समझ में आया? अश्वनी आपको भी समझ में आया? देखो एक चीज मैं बताऊं फिर से, आप लोग संख्या हंड्रेड प्लस नहीं कर रहे हो, मैं क्लास बहुत देर नहीं चला पाऊंगा, फिर मैं इसे साप्ताहिक चलाऊंगा, बस बंद नहीं करूंगा, साप्ताहिक चलाऊंगा। शेयर नहीं कर रहे हैं, आधे से ज्यादा बच्चे शेयर नहीं किए, उनको शर्म लगती है कितना छोटा छोटा कहाँ भेजें, किसको भेजें। और दो सौ उनचास वाला मोदी जी प्रधानमंत्री बनने खुशी में रिचार्ज दे रहे हैं, उसको सबको भेजोगे, मिलेगा उसमें ठेंगा कुछ नहीं मिलता है। करते हैं ना लोग, मैं तो परेशान हो जाता हूँ बच्चे इतना भेजते हैं। अब स्टूडेंट है उनको कुछ बोल भी नहीं सकते हैं, है ना, लेकिन इसको नहीं भेजोगे। आइए आगे बढ़ते हैं। देखो ये घटाना सही था कि गलत था, इसको एक बार उत्तर चेक कर लेते हैं। कैसे? अगर ये घटाना सही था तो जो घटाने पर आपका आया है 44.4 और जिसको आपने घटाया है दोनों जोड़ो। अगर ये जोड़ने पर ऊपर वाली संख्या आ गई मेन वाली जिसमें से घटाया था तो सही है। नौ चार तेरह का तीन हासिल एक, हासिल एक यहाँ जोड़ दिया तो पांच आ गया ना, सही था गुरु। कोई कह रहा है आज लोग मैच देख रहे हैं। हाँ मैं बताऊं एक बात बोल दूं, हो सकता है लोग मुझे ट्रोल करें करिए, मेरे हिसाब से जहां तक मेरा मानना है, मेरे यहाँ के भी लोग देखते हैं, ठीक है, मेरे यहाँ के भी लोग देखते हैं, मेरे छोटा भाई देखता है, मेरा सबसे बड़ा भाई देखता है।
मैच देखना और जो लोग गंदा फ़िल्म देखते हैं एक प्रकार से, मैं अगर कहूँ मेरे हिसाब से दोनों में सेम उत्साह होता है, सेम एक्टिविटी होती है, समझ रहे हो कि नहीं? मैं देखता हूँ यहाँ भी बच्चे देख रहे थे आज, खूब तेज चिल्ला रहे थे कमरे में ही अपने, समझ रहे हो? वैसे जो वो वाला फ़िल्म देखते हैं वो भी अपने बिस्तर पे कूदते हैं, सेम कंडीशन। खेल रहे हैं वो, पैसा वो कमा रहे हैं, लाखों में वो खेल रहे हैं, एक्सरसाइज वो कर रहे हैं, बॉडी उनकी बन रही, पैसा अलग से आ रहा है, फ्रॉड बेईमानी अलग से कर रहे हैं, ये बिना मतलब के उछल रहे हैं, कहते हैं बेरोजगार हैं बेरोजगार हैं, जितना मैच आएगा को नहीं छोड़ेंगे, हॉट स्टार अलग से रिचार्ज करेंगे, बताओ क्या मिलता है? नशा है एक प्रकार से, शराब पीने में जो मिलता है वही उसमें भी मिलता है। अगर तुम खेल रहे हो तो ठीक है, अच्छा है, सीख रहे हो, लेकिन तुम इतना टाइम बर्बाद करो उसमें क्या, टाइम पैसा दोनों सेम चीज, समझ रहे हो कि नहीं? बिल्कुल सेम चीजें हैं भाई। तुम इतना समय इतना पैसा उसमें लगा रहे हो, क्या मिल रहा है? हाँ उसमें से अगर कुछ निकल रहा तो ठीक है, जो लोग कुछ कमाते हैं उसमें लगा करके लगता है जो पता नहीं क्या क्या, वो तो ठीक है, लेकिन फालतू बैठे हो क्या मतलब? इनको घटाएँगे क्या होगा, 23.05 एंड ये 13.07, इसको घटा लेंगे क्या होगा बताइए, सब्ट्रैक्ट करके कितना आएगा, क्या आएगा इसको बताइए। देखिए अब मैं इस पर चर्चा नहीं करूँगा, इंडिया हार गई या जीत गई या कोई हार गया जीत गया, ठीक है, अच्छी बात है, खिलाड़ी मेहनत करें, जीत होगी, देश का नाम होगा, हम भी चाहते हैं, अच्छी बात है, लेकिन तुम उसमें कर तो कुछ नहीं सकते ना, बताओ क्या कर सकते हो? मेरे हिसाब से तो कुछ नहीं कर सकते। अपने कमरे में तुम बैठे हो, कोई हार रहा है जीत रहा है, चेंज तो नहीं कर पाओगे, कुछ नहीं कर सकते ना। हाँ देखो रिजल्ट देख लो ठीक है, परिणाम देख लो ठीक है, अच्छा मैं भी मानता हूँ, शुरू हो रहा देख लो ठीक है, लेकिन तुम पूरा टाइम उसी में घुसे हो, ये तो गड़बड़ है ना। आगे बढ़े, चलो भाई, ये बहुत सिंपल सा है, कैसे घटेगा? इसमें से बगल से एक उधार जाएगा पंद्रह, पंद्रह में से सात गया आठ, ठीक है। अब बगल से कहाँ से उधार जाएगा समझना, यहाँ पे यहाँ कुछ नहीं है तो पहले इधर से एक उधार आएगा, ठीक है, ये बनेगा दस, ऐसा मानते हैं। अब दस में से ये इसको उधार देगा तो ये बनेगा पंद्रह। अब अगर ये दस था, एक उधार दे दिया तो कितना बचा नौ, नौ में से जीरो गया नौ, दशमलव के नीचे दशमलव। अब ये इसको उधार दिया था इधर, ये दो बचा है, दो में से तीन नहीं जाएगा, इधर से उधार आएगा बारह, बारह में से तीन गया नौ ना? घटा के देखो भाई, सही है कि नहीं है? हम्म? आया समझ में? कर लो भैया, गलत है तो मुझे बताओ कहीं कुछ अगर भूल उल गया तो। दूसरा एक बात मैं और कहना चाहता हूं, पता है क्या, बहुत ही कड़वी बात बोलने जा रहा हूं, हो सकता है कुछ लोग ना सुन पाए ना समझ पाए। आजकल का जो बॉलीवुड है, जो पूरे देश को नंगा कर रहा है, लोग उसको अपना फैन और स्टार मान के चलते हैं ना। लड़कियां छोटी छोटी बच्चियां जो हैं छोटे छोटे कपड़े पहन के नंगी घूम रही हैं। अब कहोगे ये तो बड़ी गंदी बात बोल रहा है, सही बात है, ऐसे ऐसे फैशन के कपड़े आ रहे हैं। ये सब कहाँ से निकल रहे हैं? बॉलीवुड से निकल रहे हैं, बॉलीवुड से निकल रहे हैं। जितना ज़्यादा उत्तेजना अर्धनंगी शरीर देखने से होती ना, उतना पूरी नंगी देखने से नहीं होती है। ये मैं नहीं कह रहा हूँ, आचार्य प्रशांत को देखिए जाके, सदगुरु को देखिए जाके, ओशो को देखिए, समझ रहे हैं ना? उसी में मैं भी बोल रहा हूँ उन्हीं के सुन के। लेकिन आजकल वही हो रहा है। एक दूसरी बात को ये मेरा दोस्त कह रहा था, एक दिन इस पर चर्चा हो रही थी, तो वो कह रहा था एक चीज़ है, इतनी सारी रेप की घटनाएं होती हैं, मुस्लिम लड़कियों में बहुत कम होता है, ऐसा क्यों? क्योंकि वो हिसाब किताब से कपड़ा पहनते हैं। मैंने कहता कि एकदम ढक जाओ ना दिखो, लेकिन ढंग का रहो। कुछ लोगों को लगेगा मेरी आज़ादी है, आज़ादी का मतलब नंगे घूमना नहीं है। लेकिन आजकल के जो फेवरेट स्टार हैं, उनके सपोर्टर, समर्थक उनके फैन हो चुके हैं कि तुम नंगे तो हम भी नंगे हो जाएंगे, है ना? करेंगे क्या? पूरा देश पूरा समाज जा रहा है उसी दिशा में, तो एक लोग क्या करेंगे? आप कुछ लोग कहेंगे ये तो एंटी नेशनल है भाई, अब ये तो खराब आदमी है, ऐसा बात बोल रहा है। ये सच्चाई है, लेकिन कोई सुन नहीं पाता, हजम नहीं होती हर किसी के। सही बात है, बॉलीवुड के चक्कर में पूरा देश नंगा हो रहा है। 27.03, इसमें से इसको सब्ट्रैक्ट करेंगे, पॉइंट के नीचे पॉइंट एंड 5, इधर 0। सही लिखा है ना? सब्ट्रैक्ट करके बताओ फटाफट कितना आएगा। देखिए डेसिमल के जस्ट नीचे डेसिमल, इसके राइट साइड में 5 है तो 5 लिख दिया, इसके बगल में कुछ नहीं है तो 0 लगा लो, जिससे ये बैलेंस बना रहे, आपको दिखे सीधा सीधा, नंबर के नीचे नंबर। इसके इधर कुछ नहीं है तो 0 लगा लो, इनको घटा लो। 3 में से 0 गया 3, अब देखो 0 में से 5 गया, नहीं घट रहा है, 0 में से 5 नहीं घट रहा है, क्या आएगा भाई साहब? 0 से 5 नहीं घटेगा, बगल से उधार जाएगा, इधर से पड़ोसी से उधार ले लो, ये बन जाएगा 10, ऐसा मान लीजिए। तो 10 में से 5 गए या 5। अब ये मानने का मतलब ये नहीं कि आप इसको मान लिए थे तुम्हारा ही हो गया, है ना। रास्ते में जा रहे हो तुम्हें कोई पसंद आ गया उसे तुम मान लिए तो पकड़ के नहीं ला सकते हो, मान लो बस, छोड़ दो, जाने दो। तो मैंने इसको मान लिया था, मान के घटा लिया और उसको हटा दिया गिनती। यहाँ पे ऐसे लिख नहीं सकते हैं, ठीक है, ऐसे यहाँ पे 1 लिख नहीं सकते, उसको हटा देंगे।
इतना समझ में आया? अब इधर से उधार इधर गया था तो ये एक कम हो जाता है, ऐसा माना जाता है, ठीक है। तो ये कितना आएगा, छः, और ये इसमें कुछ नहीं हुआ था तो बस हो गया आंसर। इसके पॉइंट के नीचे पॉइंट लगा दीजिए। यही तो बच्चों को सिखाते हैं, यही हम सीख के आए हैं, ये आपको बता रहे हैं। कोई दिक्कत ना किसी को, सभी को समझ में आ रहा है? हम्म, इसी तरीके के सारे क्वेश्चन आप लोग कर लेंगे। बज गया है साढ़े नौ और आप लोगों की संख्या आज हंड्रेड पार नहीं हो रही, क्लास बहुत बड़ी नहीं चलाएंगे। और हाँ चलाएंगे नहीं, बढ़िया यार, जितनी संख्या कम रहे उतनी बड़ी क्लास चलनी चाहिए, जैसे जितना छूटे उतना बढ़िया है। दोबारा लिंक नहीं देने वाला, आज वाली लिंक किसी को नहीं भेजूंगा। मुझे पता है कल सब मांगेंगे, क्योंकि आज तो मैच आ रहा है ना। ठीक है चलो, ये थोड़ा सा अलग होगा उस क्वेश्चन से जो अभी किया आपने, थोड़ा सा अलग होगा बस। पहले सबसे पहला नंबर लिखेंगे, क्या हुआ, कैमरा रीस्टार्ट हो जा रहा बार बार, क्या बताऊं मैं, कैमरा रीस्टार्ट हो जा रहा है। एक बताऊंगा इसमें का, बाकी आप लोग होमवर्क करेंगे। पांच में से दो घटाएंगे तीन, दशमलव के नीचे दशमलव, पांच में से सात नहीं घटेगा, बगल से उधार जाएगा तो ये हो जाएगा पंद्रह, ऐसे मान लेते हैं, ठीक है। पंद्रह में से सात गया आठ, ये उधार दिया था एक कम हो गया। ये कैमरा बार बार रीस्टार्ट हो जा रहा है यार, मैं क्या बताऊं। इसकी भी कोई बीमारी पकड़ ली, इसको दिखाना पड़ेगा, बात करता हूं इसीलिए हट जाता है। हाँ तो इसमें से एक उधार दिया था, ये क्या बचा, सात, सात में से तीन गया चार। मुझे जवाब दीजिए, क्वेश्चन आपके सामने है, इसका ऑप्शन बताइए, ऑप्शन आपके सामने है, बताइए क्या सही होगा। सबसे पहले हम देखेंगे, कुछ बच्चे ट्राई करेंगे, उसके बाद फिर हम बताएंगे। इसमें अगर हम बात करें आंसर की तो तिरसठ होगा टोटल और डेसिमल लगेगा चार अंक पर, तो ये वाला सी वाला सही है। कौन सा सही है? सी वाला सही है।
सभी को मेरी बातें सुनाई पड़ रही हैं, एक बार हाँ बोल दें, यस बोल दें और फटाफट शेयर कर दें। अगर आप इस क्लास को लाइव एंड होने के बाद देखने को पा रहे हैं तो बड़ा भाग्यशाली हैं। आप वीडियो को थोड़ा पाँच मिनट आगे भगा के देखें, वहाँ से पढ़ाई शुरू हो जाएगी, ठीक है। वैसे लाइव के बाद ये वीडियो हम यूट्यूब पे छोड़ते नहीं हैं, सिर्फ प्राइवेट रखते हैं, स्पेशल कुछ लोगों को देते हैं बस, बाकी डिलीट कर देते हैं। आइए बात करते हैं कैसे इनका गुणा करेंगे। नौ बज चुका है, बज चुका है। आइए साथ ही मेरे, जैसे अगर मैं कोई नंबर की बात करूं, आप सभी जानते हो तीन का दो में गुणा करना तो सबको पता है छः होता है, लेकिन अगर कहीं दशमलव लगा हो तो उसका थोड़ा सा सिस्टम बदल जाता है। कैसे, जरा देखना, जरा देखना। जैसे ये पहला क्वेश्चन है ना, इसका आंसर होगा कितना पता है, चार तिहाई बारह और वन डिजिट पे पॉइंट लगेगा। कहानी कैसे होती है, हम पहले दी गई संख्याओं को सामान्य तरीके से गुणा कर लेते हैं, बिल्कुल नॉर्मल तरीके से। दशमलव भूल जाते हैं कि दशमलव भी लगा है, ठीक है, दशमलव भूल जाते हैं कि दशमलव लगा है। जैसे अगर हम बी वाले क्वेश्चन की बात करें, उधर जो लिखा था zero point zero seven into eight, तो हम पहले ये समझेंगे कि हम आठ का सात में या सात का आठ में गुणा करेंगे बस, जो कि होगा छप्पन। हमें सिर्फ इतने से मतलब है अभी, ठीक है, समझना। हम सिर्फ सात आठ का गुणा करेंगे और उत्तर लिख देंगे जो भी है। फिर देखेंगे दशमलव कितने अंक पर था, तो यहाँ पर देखो दशमलव एक दो, उसके बाद फिर दशमलव है एक दो, यहाँ दशमलव लगा देंगे। इसके पहले जीरो लगा देते हैं जिससे आपको डेसिमल जाना ही पड़े। अभी बेसिक सीख रहे हो तो आप इतना ही जानो बस, और मत समझो क्यों लगाते हैं जीरो, ठीक। सभी को मेरी बातें समझ में आ रही? बहुत अच्छा, वेरी गुड। चल भैया तो ठीक है, गुड, वेरी गुड। ये हो गया दूसरा। तीसरे पर आगे बढ़ते हैं, ईमानदारी के साथ आप देखना। जीरो पॉइंट जीरो दो गुणा सात, इसका गुणा कितने लोग कर लेंगे ईमानदारी के साथ बताओ भाई, आंसर दीजिए। परवीन कुमार बताइए, अश्वनी आप बताइए, कुमावत गर्ल, और एक कमेंट आ रहा है लाइफ नाम से, भैया लाइफ अपना नाम रख लो आप कुछ भी।
ये ऐसे क्वेश्चन है ना, इनके बिना कुछ नहीं बनता, बिल्कुल आलू के जैसे। आलू जानते हो? आलू ये सब्जियों में एक ऐसी सब्जी है जिसकी अकेले में सब्जी नहीं बनती है, लेकिन उसके बिना अधिकांश सब्जियाँ अधूरी रह जाती हैं, है ना, सब में पड़ती है। तो वैसे है ये। हम्म, समोसा, छोला भटूरा, क्या क्या होता है जो भी, आदि आदि अनादि, आलू गोभी, आलू बैगन, आलू टमाटर, आलू शिमला आदि आदि अनादि, है ना। तो समझ गए होंगे छोटी छोटी बातें। आइए मतलब की बात करते हैं। इनका क्या करेंगे, पहले सात का दो में गुणा करेंगे तो चौदह होगा। अब दशमलव की बात करेंगे, दो अंक पर दशमलव है तो यहाँ पर एक दो, यहाँ दशमलव लगा देंगे, यहाँ जीरो लगा देंगे। <coughs> ये हो गया। डी वाले की तरफ आगे बढ़ते हैं। Zero point zero seven into eight, ये तो मैं पहले कर लिया था यार। नौ का गुणा करना है जीरो पॉइंट पाँच में, करके बताओ कितना आएगा। देखिए ये उनके लिए है जिनको ganit नहीं आती या बहुत कम आती है, हम उन्हें बिल्कुल शून्य से सिखाते हैं। तो जिनको आता उनके लिए बहुत मतलब कुछ अच्छा नहीं लग रहा होगा, समझ गए ना। तो नाइन फाइव जा फोर्टी फाइव, इसको ऐसे लिख लोगे आप। अब यहाँ पर देखो डेसिमल वन डिजिट पे है, वन डिजिट पे यहाँ डेसिमल लगा दोगे, बस हो गया आंसर। लिख लीजिए फटाफट, छाप लीजिए। तो जिनको लग रहा है ये किस परीक्षा में आएगा, तो भैया ये किसी परीक्षा में नहीं आएगा, लेकिन इसके बिना कोई परीक्षा नहीं आने वाली। अगर आपको बेसिक ganit नहीं आती, पूरे चैलेंज के साथ कह रहा हूं, आपका ganit में कोई एग्जाम नहीं निकल सकता है। आप में थे, आप में से सभी में से अधिकांश छात्र क्लास को लाइक नहीं किए, तो सभी से रिक्वेस्ट है कि फटाफट बाबू भैया क्लास को लाइक शेयर कर दीजिए, फटाफट लाइक शेयर कर दीजिए, आपकी जिम्मेदारी है। नहीं तो क्लास फिर साप्ताहिक कर देंगे हम, सप्ताह में सिर्फ एक दिन चलेगी, बंद नहीं होगी, एक नया बैच ले आएंगे, ठीक है, बहुत जल्दी लाने वाले हैं। आप लोग क्लास को शेयर करें, संख्या हंड्रेड प्लस जानी चाहिए। इसको बताओ कितना आएगा, बताओ कितना आएगा फटाफट। चलो अधिकतर बच्चे नहीं करते हैं, जब तक मैं आठ बार नहीं बोलता हूं लाइक शेयर नहीं करते कुछ, इनको लगता है कि ये तो ऐसे हवा में चल रही है। हम्म, जिनको भी ganit नहीं आती, मैं पूरे चैलेंज के साथ कह रहा हूं, पूरी गारंटी आपको सिखाने की, पूरा गारंटी आपको ganit सिखाने की, बिल्कुल शून्य से। बस एक गारंटी आपको लेना होगा कि आपको सीखना होगा। अगर आप नहीं सीखना चाहते हो तो हम नहीं कर सकते कुछ। जो इंसान खुद नहीं बदलना चाहता उसको पूरा ब्रह्मांड नहीं बदल सकता है। नौ का तीन में गुणा करेंगे सत्ताईस। यहां पर देखिए एक दो अंक पर दशमलव था, यहां पर दो अंक पर दशमलव लग जाएगा, यहां जीरो लग जाएगा, बस हो गया आंसर। कोई डाउट ना किसी को? नो? चलो इसका आठ का चार में गुणा करेंगे बत्तीस। इसका आंसर आप लोग कमेंट करो, मैं नहीं बताऊंगा। चलो यफ वाले का आंसर बताओ, यफ वाले का आंसर बताओ, कमेंट में ऐसे लिखेंगे आप, F three point five, F three point two, F zero point three two, ऐसे लिखेंगे। समझ में आ रहा सभी को? चलो भैया बहुत अच्छा। रॉक स्टार किंग नाम है आपका, असेनका किस्कू आ रहा है, A K study point, Mehboobi Begum, A K study, Nitya Sharma, सभी को आ रहा है? बहुत अच्छा, चलो वेरी गुड। तो भैया इनका मल्टीपल करोगे फोर एट जा थर्टी टू या एट फोर जा थर्टी टू, वन डिजिट पर पॉइंट है तो आप पीछे से वन डिजिट यहाँ चिपका दोगे, बस पॉइंट हो गया आंसर थ्री पॉइंट टू। ये आपका फर्स्ट लेवल का क्वेश्चन था। सेकेंड लेवल में आगे बढ़ो, पहला आंसर दीजिए फर्स्ट वाला। चलो बताओ भैया पहला वाला। देखो आप लोग देर ना किया करो, एक बार में बार बार, मतलब एक बार की बार बार कितनी बार बताऊं, लेट ना किया करिए, इसे ध्यान से पढ़ लीजिए ईमानदारी से, दिल लगा के बिल्कुल। ये क्लास सिर्फ लाइव देख पाओगे, बिल्कुल यूट्यूब पे फ्री पढ़ा रहे हैं। ऐसा कोर्स जिसका साल भर का दो हज़ार रुपये फीस लगता है, वो यूट्यूब पे मैं पूरा फ्री पढ़ाऊंगा। कंडीशन है कि आप सिर्फ लाइव देख पाओगे नौ से नौ चालीस तक। अगर लाइव नहीं आते हो रात में नौ से नौ चालीस तो फिर नहीं मिलेगा, फिर इसका वीडियो नहीं मिलेगा, हम डिलीट कर देंगे तुरंत पढ़ाने के बाद। बहुत अच्छा, इसमें जवाब दे दिया है अश्वनी ने बता दिया है, रिधिमा सिंह, कुमावत जी ने बता दिया है, प्रतिमा, प्रियंका, अंजलि और गीता।
फाइव थ्री जा फिफ्टीन। भैया इसमें दशमलव दोनों संख्याओं में है, अभी तक एक ही संख्या में रहता था। तो एक अंक पर यहाँ है, एक अंक पर यहाँ है, तो एक धन एक बराबर दो। हमें दो अंक पर दशमलव लगाना है, एक दो यहाँ, इसके आगे जीरो बस। मेरी आवाज कम आ रही क्या? पूरा आ रही ना? क्लास आप लोग लाइक शेयर नहीं करते हो, संख्या सौ प्लस नहीं जा रही। मैं यही तीन क्वेश्चन करा के बंद कर रहा हूँ, सच में बंद कर रहा हूँ मैं। अब फिर पढ़ाऊंगा एक हफ्ता बाद। नहीं अच्छा लगता ना यार, मुझे भी अच्छा लगता है हर सप्ताह एक नई बैच लाओ, बच्चे देखो बड़े जोश के साथ जुड़ते हैं, उसमें से आधे से बच्चे फीस जमा करके ज्वाइन कर लेते हैं, हमारा भी फायदा तुम्हारा फायदा। हाँ नहीं शेयर करोगे इसमें तेरा घाटा मेरा कुछ नहीं जाता। हम एक नया बैच लाएंगे बच्चे नए आएंगे। तो निवेदन है आपसे, अभी भी रिक्वेस्ट है, क्लास को शेयर कर दीजिए, फटाफट शेयर करिए, सौ प्लस जुड़िए। बार बार बीच में बोलना अच्छा नहीं लगता, डिस्टर्ब होता है ना, एक बार बोले तो समझ लीजिए। इनका गुणा करेंगे सिक्स टू या ट्वेल्व, एक और दो अंक पर दशमलव लगेगा, पीछे से यहाँ हो जाएगा, बस हो गया खत्म, बिल्कुल जीरो से ना। अब इससे छोटा क्या सिखाएं बताओ, इससे छोटा तो कुछ नहीं होता ना। हम्म इससे छोटा तो नहीं होता ना, अब इससे छोटा क्या सिखाएं। चलो भाई सी वाले में आ जाओ, इसका आंसर आप कमेंट करिए फटाफट जल्दी से, सभी लोग बताइए, आप सभी बताइए सी वाले का आंसर। चलिए नीतू पांडे बहुत अच्छा, पूनम, नीलू विश्वकर्मा, नीलू पांडे दूसरा नाम है ये, कोमल त्रिपाठी, एमडी मुमताज आलम, बहुत अच्छा, वेरी गुड वेरी गुड। चलो भैया तीन दूना छः, वन यहाँ पर वन यहाँ पर, दो अंक पर दशमलव लगेगा, हमारे पास एक ही अंक है तो हम एक काम करते हैं, इसके आगे जीरो बढ़ा के एक अंक और बना लेते हैं, यहाँ पर दशमलव चिपका देते हैं, यहाँ एक जीरो बढ़ा लें बस। एक गलती ना करना कि अगर एक अंक है इसको दो अंक बनाने के लिए जीरो इधर मत बढ़ाना, ठीक है, ऐसे कर लोगे तो ये गलत है। जीरो हमेशा संख्या के बाईं तरफ बढ़ाएंगे, दाहिनी तरफ नहीं।
आगे समझ में आगे बढ़े। चलो भैया आइए इसको करते हैं। कैसे होगा? आठ सते छप्पन, एक अंक पर यहाँ, एक अंक पर यहाँ, दो अंक पर दशमलव लगेगा, यानी यहाँ डेसिमल लग जाएगा, ये जीरो। मुझे लगता है कि सभी को समझ में आ गया। धर्मेंद्र निषाद मेरा सही है, बिल्कुल बहुत अच्छा, आपका भी सही है। <coughs> ये थोड़ा सा अलग टाइप का क्वेश्चन है उससे, बिल्कुल अलग है, थोड़ा सा अलग टाइप है। ये लेवल नंबर तीन है। सबसे पहले हम दी गई संख्याओं का बिल्कुल सामान्य तरीके से गुणा करते हैं, ठीक है। मल्टीपल करो, पाँच दूना दस, हासिल एक, पाँच सत्ते पैंतीस, एक छत्तीस, कितना आया? तीन सौ साठ। बताओ आया तीन सौ साठ? इनको चलो करो फटाफट, आगे बढ़ाओ, आंसर बताओ कितना आएगा। दशमलव सेट करो इसमें, आगे बढ़े, हो गया, सभी कर लिए? हम्म ठीक है, आइए देखिए, बहुत अच्छा। पाँच दूना दस, पाँच सत्ते पैंतीस, एक छत्तीस, तीन सौ साठ। एक अंक यहाँ, एक अंक यहाँ, दो अंक पर दशमलव लगेगा, थ्री पॉइंट सिक्स जीरो आएगा। सूरज कुमार बहुत अच्छा, दीपक विश्वकर्मा, अश्वनी, ठीक है। इनको भी ऐसे करेंगे, नाइन का गुणा करेंगे वन टू यानी ट्वेल्व से, दशमलव भूल जाएंगे पहले, ठीक है। बारह का गुणा नौ से करेंगे तो नौ दूना अठारह, हासिल एक, नौ एक कम नौ एक दस, एक सौ आठ। यहाँ पर लाके एक सौ आठ लिखेंगे। <coughs> दशमलव देखो भाई, एक अंक यहाँ, एक अंक यहाँ, दो अंक पर पीछे से दशमलव लगेगा यहाँ पर वन पॉइंट जीरो एट। इसको कभी भी एक दशमलव आठ नहीं पढ़ोगे, ठीक है, एक दशमलव जीरो आठ। पढ़ने का एक तरीका और जान लो, अगर कहीं ऐसे लिखा है तो कभी भी इसको दो दशमलव पैंतीस नहीं बोलोगे, टू पॉइंट थर्टी फाइव कभी नहीं बोलोगे, इसको बोलोगे दो दशमलव तीन पाँच या टू पॉइंट थ्री फाइव।
अब इसका पैंतीस का आठ में गुणा करिए और मुझे बताइए कितना आएगा। ये क्लास सिर्फ उनके लिए है जिनको ganit नहीं आती और वो सीखना चाहते हैं। याद रखना, इसको बीच बीच में बोलना नहीं। कोमल त्रिपाठी का सी वाला भी आंसर आ चुका है, बहुत अच्छा। नीलू पांडे, अक्षय कुमार, सूरज, तो आठ पंचे चालीस, इनको मिटा दो भैया। हासिल चार आठ त्रिक चौबीस, चार अट्ठाईस, दो सौ अस्सी, कितना आया? दो सौ अस्सी। दशमलव एक और एक, दो अंक पर पीछे से दशमलव यहाँ पर, बस खत्म। भाई ये डी वाले का आंसर बताओ कोई एनीवन, बताओ डी वाले का। चलो प्रिंसी यादव, बलवान सिंह, रितु कटारिया। देखिए इसमें कुछ ऐसे बच्चे हैं जो रोज नहीं आते क्लास में, कभी-कभी दर्शन देने आ जाते हैं, उनका क्या होगा? हम्म तो बत्तीस दूना सभी को पता है चौसठ होता है, लिख लिया। लेकिन दशमलव देखो एक एक दो अंक पर दशमलव है तो यहाँ पर लगेगा जीरो पॉइंट सिक्स फोर। आगे बढ़े, स्क्रीनशॉट ले लीजिए फटाफट, जल्दी करिए। अब सभी साथी एक बार जोरदार तरीके से क्लास को लाइक कर दीजिए, तुरंत देर ना करिए। रिक्वेस्ट है, आपकी जिम्मेदारी भी है। लाइक कर देंगे तो एक बार हाँ लिख के कमेंट करेंगे कि हाँ आप कर दिए हैं, पक्का। चलो फिर इसी बात पे अगला अगला सवाल इसी बात पे हो गया। बहुत अच्छा भैया, आओ चलो। इसको क्या करेंगे, 27 से 5 में मल्टीपल करेंगे। तो सबसे पहले आप 5 का मल्टीपल 27 से कर लो भैया, चला हो करा। तो पाँच सत्ते पैंतीस, हासिल तीन, पाँच दूना दस, तीन तेरह, एक सौ पैंतीस आएगा। यहाँ पर ला के एक सौ पैंतीस लिख दो। दशमलव देखिए प्यारे बच्चा, एक और एक दो अंक पर है तो पीछे से दो अंक पर यहाँ दशमलव लगा देंगे, जोड़ते हैं, ठीक है, कितने अंक पर दशमलव है। यहाँ देखो एक अंक पर है, फिर प्लस यहाँ पर एक है, बराबर दो अंक पर दशमलव, बस ऐसे होता है। मुमताज समझ में आ रहा है? Priyanka Bhardwaj, rock Singh, sorry Rocky Singh, आइए इसका जवाब दीजिए जनाब, बताइए कितना आएगा।
देखो भाई, दशमलव भूल के गुणा करते हैं पहले, ठीक है? तो अगर दशमलव भूल जाएँगे तो ये पैंतीस हो जाएगा और ये हो जाएगा दो, बराबर आएगा सत्तर। यहाँ पर सत्तर लिख लो। अब दशमलव भूलने से तो काम चलेगा नहीं, याद करना पड़ेगा उसे। तो एक और एक, दो अंक पर पीछे से दशमलव, यहाँ पे ज़ीरो हो गया खत्म। कुछ दिक्कत ना किसी को? नीतू शर्मा कह रही ब्लैक ब्लैक दिख रहा है, तो क्या करें? ब्लैक ब्लैक क्या दिख रहा है? लिखे हैं जो वो तो लाल पीला दिख रहा है ना, ब्लैक क्या दिख रहा है? लाल पीला दिखाऊं क्या? आँख चुंदिया जाएगी फिर, कलरफुल कर देंगे तो। अब कमेंट नहीं पढ़ूँगा, चलो आगे। पैंतालीस का तीन में गुणा करिए पहले बिना दशमलव के, तो तीन पचे पंद्रह, हाफिल एक, तीन चौक बारह, एक तेरह, एक सौ पैंतीस। एक अंक पर यहाँ, यहाँ ए पर एक अंक पर, एक एक दो बराबर दो अंक पर पॉइंट लगेगा पीछे से यहाँ पर, ये हो गया खत्म। अब मुझे ये यच वाले क्वेश्चन का जवाब आप सभी लोग बताएँगे, चलो कमेंट करिए, यच वाले क्वेश्चन का जवाब दीजिए, जल्दी करिए। चल भैया बताओ। सोनल शर्मा। <coughs> जिनको नहीं आ रहा वो नो लिख के कमेंट करेंगे, एन ओ नो। जिनको ना आएगा वो नो लिख के कमेंट करेंगे। जल्दी करें फटाफट। आइए, वेरी गुड, बहुत अच्छा। पहले आप 25 का सात में गुणा करोगे, बहुत आसान है। 25 सत्ते होता है 175। इसके लिए आपको टेबल वेबल आना चाहिए, कुछ टेबल नहीं आता तो कमेंट करके बताइएगा, उसका ट्रिक दे देंगे बाद में। तो 175 एक और एक दो अंक पर दशमलव वन पॉइंट सेवन फाइव, पैसे में बात करें तो एक रुपये पचहत्तर पैसे हुआ। लेवल फोर में आ जाओ, थोड़ा सा अलग है ये। इसमें कौन बताएगा सबसे पहले बताइए, जब जवाब दीजिए, जल्दी करिए। कौन बताएगा सबसे पहले? फर्स्ट सवाल कौन बताएगा? चलो चलो बहुत अच्छा। देखो बच्चा पार्टी, इसमें क्या करेंगे, तीन का गुणा बारह में और फिर दो में, यानी दशमलव भूल के इनका सीधा सीधा जो जो गिनती दिख रही है उसमें गुणा करेंगे। तो ये तीन दूना छः और बारह छंग बहत्तर, बहत्तर होगा। आप बहत्तर लिख लो। पहले में एक अंक पर दशमलव, दूसरके में एक अंक पर, तीसरके में दो अंक पर, टोटल चार अंक पर दशमलव। <coughs> डेसिमल का हिसाब चार अंक पर। हमारे पास संयोग से दो ये अंक है, तो क्या करेंगे, दो ही अंक है दशमलव का, क्या है यहाँ पर दो ही अंक है, हमें चार अंक पे लगाना है, तो दो ठी जीरो बढ़ा लेंगे, ऐसे पड़ोसी से मांग के लगा लेंगे यहाँ पे, है ना। आजकल तो लोग कपड़ा भी उधार मांग के पहन लेते हैं, तो यहाँ पे ऐसे दशमलव लगा देंगे। अब एक दो तीन चार अंक पे हो गया। कोनो दिक्कत ना के ओके, कोनो तकलीफ दुख दर्द कोनो नहीं ना। हम्म चल भैया सब बढ़िया है। शिवम म्यूजिक आ रहा समझ में? आ, तरसीम कुमार आ रहा है, कोमल त्रिपाठी, सभी को समझ में आ रहा है बढ़िया से? एक बार हाँ बोल दीजिए। एक चलिए अगला क्वेश्चन की तरफ। इसमें one point zero point three two जो भी है, सबसे पहले पॉइंट हटा के इनका गुणा करिए, एफ ए। सबसे पहले पॉइंट हटा के इनका गुणा करिए, कर लेंगे। हम्म देखो कैसे, अब बारह तिहाई छत्तीस दूना बहत्तर, अभी तो मैं बता दिया था, क्या वही सेम सवाल है ये भाई साहब, केवल इधर का उधर है, उधर का उधर, सेम क्वेश्चन है। पॉइंट इसमें लगा लो, अब ये हो गया आंसर, सेम वही चीज है, है ना। <clears throat> इसका बताइए, नीचे वाला सी वाला का बताइए। इसका देखिए तीन का गुणा करिए पच्चीस में और फिर एक में। वैसे एक की कोई वैल्यू नहीं होता क्योंकि ये हर किसी के साथ उपलब्ध होता है, हर जगह इसका कोई मतलब नहीं होता है, इसकी लोग कोई इज्जत नहीं करते। तो एक अपना लिखो तब वो कोई फर्क नहीं पड़ेगा, ठीक है। तो पच्चीस तिया पचहत्तर, तो यहाँ पे लिख लोगे सेवेंटी फाइव। दशमलव देखो दो अंक पर है, एक तीन और एक चार अंक पर दशमलव, तो दो अंक था, दो ठी जीरो और बढ़ा लेंगे, चार अंक बना लेंगे और चार अंक पर लग जाएगा यहाँ दशमलव। बस ये हो गया आंसर।
किसी को कोई दिक्कत नहीं? कोमल त्रिपाठी कह रही दशमलव तीन अंक पर लगेगा। हाँ यार, यहाँ पे तीन अंक पर लगेगा, यहाँ चार अंक पर था। अच्छा अंतर है। ओ सॉरी, अलग है ये क्वेश्चन, ये क्वेश्चन अलग है, ये अलग था। देखो देखने का अंतर है, झोला हो गया यहाँ पे, गड़बड़ हो गया, मतलब झोल हो गया थोड़ा सा, अलग है दोनों। यहाँ पर डेसिमल दो अंक पर था, यहाँ पर एक अंक पर है, दशमलव का हेरा फेरा है। यहाँ पर तीन अंक पर दशमलव लगेगा भाई साहब, तीन अंक पर लगेगा। ये आंसर है, दोनों में अंतर है, बहुत बड़ा अंतर है। ये हर कोई नहीं पकड़ पाएगा, जो बहुत ध्यान से देख रहा वही पकड़ पाया होगा, है ना। अच्छा लास्ट वाले का कितने लोग बताएंगे, ईमानदारी के साथ आंसर बताइए। चलिए, जिनको नहीं आ रहा वो नो लिख के कमेंट करें, एन ओ नो, लेकिन कमेंट हर कोई करेगा और सेशन को लाइक भी हर कोई करेगा। चलो भाई फास्ट। सुशील कुमार यादव, प्रियंका भारद्वाज, अश्वनी, गीता कुमावत, इनका नाम थोड़ा सा जो है कठिन है। बलवान सिंह, बहुत अच्छा। और कोई एनीवन बताएगा, कोई और हिम्मत करेगा, कोई है हिम्मती? चलो, जिनको नहीं आ रहा वो यन और वो लिखेंगे, नो मतलब कि नो, मैं नहीं बताऊंगी, मुझे आता तो है लेकिन मैं बताऊंगी नहीं। सभी ने जवाब दे दिया है, अब हम आगे बढ़ सकते हैं, है ना। आइए सबसे पहले इनका गुणा करेंगे बिना दशमलव के, तो आठ तरीक चौबीस, या ऐसे कर लो तीन पचे पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, कितना एक सौ बीस होगा ना भैया? अरे इसे कर लो तीन पचे पंद्रह, पंद्रह अट्ठे एक सौ बीस, या फिर आठ त्रिक चौबीस, चौबीस पंचे एक सौ बीस। दशमलव देखो एक दो, और हिया नहीं दशमलव लगा है, ये तो उल्लू बनाने के लिए लगाया गया है बस। हिया मत गिनना कि हिया दशमलव लगा है, हिया दशमलव नहीं है, इसका कोनो मतलब नहीं है। तो दशमलव दो अंक पर है, ठीक है। तो ये वन पॉइंट टू जीरो होगा, ठीक है, समझ रहे हो ना। कहीं भी पांच लिखा है या पांच दशमलव जीरो लिखा है, ये मतलब एक ही होता है, यहां पर दशमलव का कोनो मतलब नहीं है, तो उसको नहीं गिनोगे।
सभी को समझ में आ गया तो फटाफट मेरे प्यारे साथियों सेशन को लाइक शेयर करिए, जल्दी जल्दी से दबा के लाइक शेयर करिए खूब। चलिए अब अगला नेक्स्ट लेवल। देखो दिक्कत इस बात की तकलीफ है कि आप लोगों की संख्या नहीं बनती तो बिल्कुल मन नहीं लगता, फिर मैं बार बार वही बोलता रहता हूँ, इससे क्लास में मजा नहीं आती, डिस्टर्ब हो जाता है ना। अब थोड़ा सा अलग है ये, थोड़ा सा अलग। देखिए जो बच्चे डेली रेगुलर आते हैं, अगर किसी इमरजेंसी से उनकी क्लास छूट जाती है तो वो व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे, उनको हम प्राइवेट वीडियो का लिंक एक्सेस दे देंगे, वो अपनी ईमेल आईडी भेजेंगे, फिर वो देख पाएंगे, ठीक है। लेकिन जो कभी नहीं आते हैं, सोचेंगे रोज हम पा जाएं तो नहीं मिलेगा, नहीं फिर नहीं मिलेगा। चलो भैया बारह का स्क्वायर आपको पता है कितना होता है? स्क्वायर आपको याद करवाया था, सभी को पता होना चाहिए, 144 होता है। तो 144 आप लिखोगे, यहां पर देखो एक और एक, दो अंक पर हो जाएगा दशमलव, क्या हो जाएगा? दो अंक पर दशमलव, बस हो गया खत्म। 14 का स्क्वायर क्या होगा पता है आपको? नहीं पता है? देखो मैं तुमको एक जुगाड़ बताता हूं, दो अंक की संख्याओं का गुणा करने का ट्रिक देखो। मान लो कि हमें चौदह का पहाड़ा नहीं आता है, क्या करेंगे? ट्रिक देखो, सबसे पहले क्या करेंगे, किनारे किनारे की संख्या का गुणा करेंगे, तो चार चौक सोलह का छह हाफी लावा एक, समझना ये ट्रिक है गुणा करने की, हमें पहाड़ा ना आए तो। सबसे पहले किनारे किनारे की संख्याओं का गुणा करेंगे तो चार चौक सोलह, सोलह का छह हासिल आया एक। अब इनका तिरछा गुणा कर लेंगे आपस में, क्रॉस मल्टीपल, एफ ए, एफ ए वाला, तो चार एक कम चार, चार एक कम चार, दोनों को जोड़ देंगे तो चार चार हो जाएगा आठ, और हासिलवा एक आ रहा नौ, ठीक। अब इनमें कोनो हासिल नहीं आया, अब किनारे किनारे गुणा कर लो इधर का, एक एक कम एक होएगा एक सौ छियानवे, ये होएगा आंसर। समझ में आया? हम्म आया अगर जिनको जिनको समझ में तो कमेंट में वाई लिखे फटाफट, नहीं आया तो यन लिखिए, यन फॉर नेपाल। तो इसका मल्टीपल क्या होगा? वन नाइन सिक्स, पॉइंट लगेगा कई अंक पे भैया? एक एक दो अंक पर पॉइंट लगे, होएगा खत्म।
आगे बढ़े। चलो भैया, बहुत अच्छा, वेरी गुड बच्चा, वेरी गुड वेरी गुड, बहुत अच्छे। चलो अब इक्कीस का स्क्वायर क्या होता है पता है आपको? इक्कीस का स्क्वायर होता है चार चार एक, सही है। एक एक दो अंक पर दशमलव लगेगा तो फोर पॉइंट फोर वन। एक सौ पंचानवे कोई बता रहा है, गलत है। महबूबी बेगम, वेरी गुड। बच्चे मन के सच्चे होते हैं, है ना, जो भी बोलो करते जरूर हैं, लेकिन कुछ ऐसे नालायक होते हैं ना जो तुम बोलोगे उसका उल्टा करेंगे। उसमें से मैं भी था अपनी क्लास। देखो इधर पच्चीस का स्क्वायर कितना होगा? छः सौ पच्चीस। अरे वो तो मजाक में बोला, अपनी बेइज्जती करवाने के लिए, ऐसा थोड़ी है। दो अंक पर पॉइंट लगेगा, एक और एक दो अंक पर, तो सिक्स पॉइंट टू फाइव सही है ना? ये वाला सही है तो एक बार चेक कर लो भाई। बगल वाले हमारे आंटी भैया भाभी कुछ पका रहे हैं, बहुत बढ़िया सा महक रहा है, और मैं एग्जॉस्ट बंद कर रहा हूँ क्योंकि खुशबू कुछ ज़्यादा आ रही है, ये हवा खींच रहा ना बाहर से। तो पांच पार्ट हो चुका है। आज का टॉपिक है डिवीजन ऑफ डेसिमल, यानी दशमलव का भाग। दशमलव वाली संख्याओं का भाग कैसे करते हैं। आपका टॉपिक डेसिमल चल रहा था, है ना? तो डेसिमल में मल्टीपल एडिशन सब्सट्रैक्शन ये सब हो चुका है, बढ़िया है। क्या इसमें से कोई आंसर बता सकता है? इसका आंसर क्या होगा? एनीवन? नहीं बता पाओगे तो मैं बताऊंगा, कोई दिक्कत नहीं। बहुत से बच्चे लाइव जुड़ चुके हैं, मुझे दिख रहा है दो हज़ार आठ सौ अट्ठाईस बच्चे आए हैं अभी तक, बहुत कम बच्चे आए हैं, काफ़ी बच्चे नहीं जुड़े आज अभी। तो आइए हम टॉपिक पे चलते हैं फिलहाल अपने, आएंगे सब पढ़ेंगे, धीरे धीरे जुड़ेंगे। हो सकता है मैं भी नोटिफिकेशन आ गया हो इसका, कोई बात नहीं। चलो साथियों, सबसे पहले दी गई भिन्न को बिल्कुल वैसे लिख लेते हैं इज्जत के साथ, फिर भाग का चिन्ह लगा है तो नीचे इसको ऐसे लिखेंगे बस, ठीक है, बढ़िया। अब क्या करेंगे पता है, वैसे तो इसको नियम के अनुसार एक बार उतार लेना चाहिए क्वेश्चन को पूरा, ऐसे सिस्टम से अगर हल कर रहे हैं तो zero point two one divide by zero point zero three, इसको उतार के तब लगाना चाहिए।
देखिए यहाँ पर एक चीज़ आपको समझने वाली है, मैं बहुत ही बेसिक से स्टार्ट करता हूँ इसलिए बता रहा हूँ कि यहाँ पर प्यारे बच्चों दो अंक पर ऊपर भी दशमलव है, दो अंक पर नीचे भी है, बात बराबरी की है तो हम दशमलव कर देंगे खत्म, सीधा सीधा, ठीक है। और ये फाइनल में आंसर आ जाएगा सात। किसी को कोई डाउट नहीं ना? चलो फटाफट लिख लो। विशाल समझ में आ रहा है? धीरज कुमार, विजय चौहान, महाबोधि बेगम, रंजू पटेल, भूपेश। आज बच्चे कम आएंगे, नोटिफिकेशन नहीं गया है क्योंकि ऑलरेडी तीन क्लास हो चुकी है। चलिए तो इसी तरीके से अगले सवाल की तरफ आगे बढ़िए। हम पहले हल करवाते हैं, ऑप्शन वाला बाद में करवाएंगे। सबसे पहले हम जो भी क्वेश्चन है उसको उतारते हैं हल करने के पहले। बढ़िया है। तो फिर क्या करेंगे, ये भाग का चिन्ह जो है उसे भिन्न के रूप में चेंज कर लेंगे। बढ़िया। यहां पर भी आप देख रहे होंगे प्यारे बच्चों, दो अंक पर दशमलव है, यहां पर भी दो अंक पर है, तो हम यहां से भी डेसिमल खत्म कर सकते हैं और फाइनल में तीन आएगा, है ना। कितना आसान, छापो भैया, हर जगह ऐसे आसान लेकिन नहीं मिलेगा ना। आगे बढ़ेंगे, अभी धीरे धीरे लेवल बढ़ेगा क्वेश्चन का। एक बात मैं आपको फिर से याद दिला दूं कि अगर आप ganit सीखना चाहते हैं तो बिल्कुल सीख सकते हैं, आपका बहुत बहुत स्वागत है, दिल से स्वागत है। लेकिन ये बैच सिर्फ लाइव देख सकते हैं, इसकी रिकॉर्डिंग वीडियो यूट्यूब पे नहीं मिलती है। क्लास का टाइम होता है मंडे एंड ट्यूसडे रात के नौ से नौ चालीस तक, ठीक है। आज सैटरडे को स्पेशल क्लास थी क्योंकि मैंने पहले प्रॉमिस किया था। बाकी नौ से नौ चालीस ये दो दिन होती सप्ताह में। PVR study application में ये सातों दिन चलती है, आप एनसीईआरटी बैच ज्वाइन करें, उसमें सातों दिन देख सकते हैं, कोई दिन गैप नहीं रहेगा। तो इनको हल करने के पहले ऐसे उतार लेंगे सिंपल में, फिर अगली लाइन में भिन्न के रूप में चेंज करेंगे, दो जीरो है फिर फोर है। आप यहां पर एक चीज देखना, आप लोग अब यहां एक चीज देखना थोड़ा अलग है। यहां पर दशमलव एक अंक पर है, यहां पर तीन अंक पर है, अब बात बराबर नहीं हो रही है। हम्म? इसमें ऐसा होता है, छोटी सी बात आप समझना, अगर 42.8 है, इसमें से हम दशमलव हटाना चाहते हैं तो शॉर्टकट में समझना, तो प्यारे साथियों ये हो जाएगा चार सौ अट्ठाईस बटा दस, ये तरीका है।
यानी अगर एक अंक पर दाहिनी तरफ से गिनने पर दशमलव आ रहा है, दशमलव हम हटाएंगे तो नीचे एक जीरो के साथ वन लिख देंगे, यानी दस आ जाएगा। ठीक है, हम्म, समझना, थोड़ा समझने वाली बात है, बस पहले इसको समझिए फिर बाद में उधर चलिए। आइए, अगर ये चीज ऐसे होती, यानी दो अंक पर दशमलव होता, ये डेसिमल आठ के पहले नहीं होता, दो के पहले होता, तो ये चार दो आठ नीचे सौ होता। लेकिन ये होता क्यों, कैसे, कब, ये भी तो आपके जेहन में आना चाहिए ना थोड़ा सा। आओ मैं बताता हूं ऐसा क्यों। ये जो है एक्चुअली इतना होता है, हमें दशमलव दाहिनी तरफ खिसकाना है, ये दशमलव हटता नहीं पूरी तरीके से, देखो कैसे होता है। तो हम इसको क्या करते हैं, हमें एक अंक दशमलव दाहिनी तरफ खिसकाना है, तो हम इसमें एक काम करेंगे, दस से कर देंगे गुणा, ठीक है। लेकिन ऐसे तो कोई जोर जबरदस्ती तो है नहीं कि ऐसे गुणा कर देंगे, math का कुछ नियम संविधान भी है, तो math का नियम संविधान ना गड़बड़ाए इसीलिए दस से भाग भी कर देंगे। हम्म, अब हम कह सकते हैं कि दस से दस हम डिवाइड करके फिर वही संख्या लिख सकते हैं, इसमें हमने कुछ गलत नहीं किया है, है ना। तो फिर क्या करेंगे, जब इनका गुणा हो जाएगा तो ये हो जाएगा प्यारे बच्चों इतना और नीचे दस। हाँ, दशमलव एक अंक पर था तो एक अंक पर यहाँ दशमलव चिपका देंगे आठ के बाद में, ठीक है। आठ के बाद में यहाँ पर दशमलव लगा देंगे, थोड़ा सा यहाँ पर समझना, यहाँ पर जब दशमलव लगा देंगे तो अब इस दशमलव का कोई मतलब नहीं है, नहीं चिड़िया चुग गई खेत तो फिर पछताने से क्या है ना। अब ये बाहर चला गया। फिर फिर अब हम इसको डायरेक्टली ऐसा लिख सकते हैं, कहीं भी चार सौ अट्ठाईस बटा दस, इसमें कोई बुराई नहीं है, मतलब समझ गए ना। यही कारण है कि जो मैंने शॉर्टकट में बताया, आप दशमलव हटा करके डायरेक्ट ऐसा लिख सकते हैं। सिर्फ समझने वालों के लिए है, बाकी नहीं, ओनली समझने वालों के लिए है। कॉपी पेस्ट वालों को भैया ब्लॉक किया जा रहा है। हम्म? पटना बिहार, आपको दस मिनट के लिए ब्लॉक किया जा रहा है। आप नंबर पे संपर्क करिए इंक्वायरी के लिए, नंबर दिया है ना। हम्म, समझ गए ना, ये बात समझ में आई? चलो ठीक है, अब सभी को समझ में आ गई। तो चार सौ अट्ठाईस बटा दस हम कर सकते हैं पहले दशमलव हटाने के लिए, तो यानी कि हम इसको ऐसा लिख सकता हूं, नीचे क्या लिख सकता हूं, इसके नीचे मैं लिख सकता हूं दस, ठीक है। अब यहां से भी दशमलव हमें हटाना है, तो यहां क्या करेंगे भैया, यहाँ भी सेम चीजें होंगी। देखो इनको अगर मैं उल्टा करके आपको दिखाऊं, सीधा सीधा यहाँ देखना इनको ऐसे zero point zero zero four, ठीक है। यहाँ पर दशमलव जो है साथियों तीन अंक पर है, तो हम इसे चार बटा एक हजार लिखेंगे, इतना जान लो शॉर्टकट में, ठीक है। समझ में आया? तो कुल मिलाकर के मेरा कहने का ये मतलब आप समझ जाओ कि अगर इसको हम यहाँ से निकालें तो ये one upon zero point zero four आएगा। समझ रहे हो कि नहीं? ये इसके साथ गुणा में है। देखो एक ही चीज समझिए, टाइम भले कितना लग जाए समझिए। देखिए मैं कहना क्या चाहता हूं भैया, हमारे कहा कि मतलब रहन कि जौन ये चार इतना लिखा है ना, ये लिखा है ना, इसको हम ऐसा भी लिख सकते हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है। अगर हम इसको ऐसा लिख दें, ऐसा लिख दें ऐसा, तो इसमें कुछ गड़बड़ नहीं हुआ, समझा ना? सभी को समझ में आया ना? यानी इसको हम ऐसा कर सकते हैं दो पार्ट में, इधर उधर खिसका सकते हैं। तो हमने क्या किया, इसको मान लीजिए छोड़ के हमने इसको ऐसा लिख दिया। अब हमें चूंकि यहाँ से दशमलव हटाना है, अपनी अपनी परेशानी सबको भाती है, है ना। दशमलव इसके लगा दिया, हटाएगा उसका तो हिसाब हो गया। इधर साइड देखो मैंने अलग कर दिया उसको। हम्म, तो इसमें दशमलव हटाने के लिए अभी जो मैंने तरीका बताया था, तीन जीरो लगा के गुणा करेंगे ऐसे, तभी तो हमारा दशमलव तीन अंक दाहिनी तरफ जाएगा और मान पे कोई फर्क ना पड़े, इसलिए आप इसमें फिर क्या करोगे, ऊपर भी ये गुणा करोगे। समझ में आया? तो नीचे तो दशमलव हट जाएगा, ये चार बनेगा जैसे अभी बताया था जस्ट पहले उसी तरीके से। क्यों? क्योंकि ये गुणा करोगे भाई साहब तो ये इतना आएगा, चार हजार हो जाएगा। तीन अंक पर दशमलव है, तीन अंक पर दशमलव लगाओगे तो नीचे सिर्फ फोर बचेगा और ऊपर एक हजार सीधा सीधा बचा रहेगा। तो जिनको अभी नहीं समझ में आया वो क्लास पूरा देखेंगे, अभी और बहुत से एग्जाम्पल हैं, फिर क्लियर हो जाएगा। तो इसको हम क्या लिखेंगे, क्या करेंगे, हम इसको ऊपर एक हजार लिख करके नीचे चुप्पे से चार लिख देंगे, बस काम खत्म। समझ में आया? थोड़ा सा कोशिश करोगे सब आएगा, ठीक है। हम्म, आगे बढ़े, कोई दिक्कत ना किसी को नहीं? चलिए, तो कोई कॉपी पेस्ट नहीं करेगा, अन्यथा यहाँ पर ब्लॉक किया जाता है। निवेदन है कॉपी पेस्ट ना करें, ध्यान दें पढ़ाई पे। चलें आगे, ठीक है। अब इनको हल कर लेंगे साथियों, जैसे भी आप कर सको, डिवाइड कर लो। एक जीरो से एक जीरो निपट जाएगा, चार से इसको करेंगे तो ये हो जाएगा पच्चीस। अगर आप ध्यान दो तो नीचे कुछ नहीं बच रहा है, कि बच रहा है कहीं? भैया ये तो बड़ा लंबा हो जा रहा है यार, का है? भाग भी तो यहाँ ऐसे ही हुआ था, ये चार पैसा भी इसकी औकात नहीं थी, भाग करने चला था बयालीस को, तो कितना होगा, पच्चीस में गुणा करिए चार सौ अट्ठाईस का, पच्चीस में चार सौ अट्ठाईस का गुणा करिए, चार सौ अट्ठाईस गुणा पच्चीस। भैया कर लो, कितना आएगा मुझे बताओ, इसमें कहीं कुछ छूटा तो नहीं है, कोई मिस्टेक तो नहीं हो रहा है? अश्वनी को ब्लॉक करिए, तुरंत ब्लॉक करिए इनको, इसके चक्कर में कोई और ब्लॉक हो गया, इसको परमानेंट ब्लॉक करिए। ठीक है, तो इनका मल्टीपल कर लेंगे आप लोग। आगे बढ़ें, बढ़िया है। ठीक है, चले आगे। दस हजार समथिंग आएगा ना, दस हजार सात सौ लगभग आएगा। ठीक है, पंकज सिंह आपका कमेंट आ रहा, बिल्कुल आपका कमेंट आ रहा, लवकुश आपका भी कमेंट आ रहा, अजय राजेश सबका कमेंट आ रहा। देखिए आइए, इनका गुणा करिए, पच्चीस अट्ठे कितना होगा, दो सौ, पच्चीस चौका सौ होता है, पच्चीस अट्ठे दो सौ का जीरो हासिल आया बीस, और पच्चीस दूना पचास, पचास में बीस जोड़ोगे सत्तर, सत्तर का जीरो हासिल आया सात, सही है। पच्चीस चौका सौ, सौ में सात जोड़ोगे एक सौ सात, यानी दस हजार सात सौ आंसर आएगा। छाप लो भैया, छाप लो फटाफट। एक ही बात को कोई बार बार कॉपी पेस्ट नहीं करेगा, निवेदन है, रिक्वेस्ट है, विनती है। नहीं तो कहो खूब बड़ा मैसेज लिख लें और उसी को हम कॉपी पेस्ट करते रहें, करते रहें, करते रहें, ऐसा नहीं। सारी क्लास की लिंक, पीडीएफ नोट्स, अपडेट आदि के लिए PVRstudy को टेलीग्राम पे ज्वाइन कर लें अगर आपको पढ़ना है तो, क्योंकि मैं रोज कहता हूँ, कहते कहते मैं ऊब गया हूँ। ज्वाइन करोगे नहीं फिर क्लास मिलेगा नहीं तो परेशान रहोगे, तो हम क्या करें। और फ्री है वो, वहाँ कुछ लगता नहीं। इसका मान क्या होगा, क्या कोई बताएगा? भैया बहुत आसान है, सबसे पहले आप सिंपल सा इनको ऐसे लिखोगे, ऐसे ऐसे, ठीक है, प्यार से। इनको भिन्न के रूप में चेंज करेंगे, भिन्न के रूप में चेंज करेंगे। देखो यहाँ पर एक और भी शॉर्टकट तरीका किया जा सकता है, वो क्या है, ऊपर दशमलव दो अंक पर है, नीचे भी दो अंक पर होता तो दशमलव दशमलव हम खत्म कर देते। हम एक काम कर सकते हैं कि नीचे दशमलव एक अंक पर रहने दें और ऊपर से दशमलव खत्म कर दें, ये हो सकता है ना, हो सकता है, लेकिन वो थोड़ा एडवांस तरीका हो जाएगा, जिनको कुछ नहीं आता, जैसा कि हम जीरो से शुरू किए हैं तो उनके लिए दिक्कत हो जाएगी, वो कहेंगे ऐसा कैसे हो गया। हम बिल्कुल शून्य से पढ़ाएंगे, कोई बात नहीं, चलो हटाओ। देखो अच्छा एक चीज समझो, यहाँ पे एक चीज समझो यहाँ पे प्यारे बच्चा, अगर कहीं तीन बटा चार लिखा है हो, हाँ तीन बटा चार, तो एका अगर हम ऐसे कह दी तीन बटा एक और गुणा एक बटा चार, तो कोनो बुराई नहीं ना? बताओ, कर सकते हैं कि नहीं? हम्म, कर सकते हैं कि नहीं बताइए? कर सकते हैं सभी? एक बार हाँ बोलो, कर सकते हैं ना? इसका जब गुणा करेंगे तो फिर वही हो जाएगा, ठीक है। ऐसा इसलिए कर रहे हैं यहां पर कि इनको हम दशमलव इनका दिखा सकें, ठीक है। नहीं समझ में आएगा बिल्कुल, मैं इसका निचोड़ के दिखाऊंगा आपको, दिक्कत ना लेना, अभी एकदम क्लियर करके छोड़ूंगा। चलो देखो, तो इनको हम कर सकते हैं प्यारे बच्चों, ऐसा ऐसा कर सकता हूं, ऐसा कर लिया इनको, इनको ऐसा कर लिया, ठीक है। अब देखो समझना, एक चीज समझना यहाँ पे अच्छी वाली बात, वहां के बाद यहां आना, कंफ्यूज हो जाओगे लेकिन तुम लोग यहीं लिखो नीचे, ठीक है। अब ऊपर से हम दशमलव देंगे हटाए, और ऊपर दो अंक पर दशमलव था तो नीचे का बढ़ जाएगा, दो ठी जीरो बढ़ जाएगा, एक के बाद खत्म, यहाँ गुणा, हम्म, फिर फिर क्या होगा, नीचे से दशमलव देंगे हटाए, और नीचे तीन अंक पर दशमलव था तो ऊपर बढ़ जाएगा तीन ठी जीरो, बस काम खत्म। ये सिंपल सा तरीका है। और ये कैसे बढ़ जाता है कहो तो एक बार फिर से एक्सप्लेन कर दें, फिर से एक्सप्लेन करें। चलो यहां से दशमलव हटके ऊपर एक हजार कैसे आया, क्यों आया? देखो भाई साहब, ये इतना था, ये एक हजार ऊपर कैसे हो गया, देखो समझो। एक्चुअली में हमें क्या करना है, दशमलव तीन अंक दाहिनी तरफ ढकेलना है। हम्म, तो भंडा लेके ढकेलेंगे नहीं डंडा से, नहीं, तरीका ganit वाला लगाएंगे। दशमलव तीन अंक हम तभी इधर इसको ढकेल सकते हैं जब इसके बाद में तीन जीरो हो या कोई और गिनती हो, लेकिन कोई और गिनती होगी तो दशमलव हटेगा नहीं, दशमलव हटेगा तभी जब जीरो हो लास्ट में। तो एक हजार से क्या करेंगे, गुणा करेंगे, एक हजार से ना करेंगे, एक दो तीन, तीन अंक है तो तीन शून्य लगा के उसके पहले एक लगा के गुणा करेंगे। एक्चुअली एक लगाना मजबूरी है, क्योंकि एक क्या है, ये बहुत ही शोषित संख्या है, इसका हर कोई शोषण करता है, अपनी जरूरत के अनुसार प्रयोग करता है, भगा देता है। कैसे? अगर एक का प्रयोग ना करें यहां पर, हम सिर्फ जीरो से गुणा कर दें तीन ठौरे तो क्या होगा, सब सत्यानाश हो जाएगा, जीरो हो जाएगा सब। इसीलिए सब जीरो ना हो जाए तो वन लगाते हैं। अच्छा टू काहे नहीं लगाते हैं?
अगर टू लगाएंगे तो इसका अस्तित्व तो खत्म हो जाएगा, जीरो पॉइंट जो वन वन है वो टू टू हो जाएगा। वन लगाने से यह फायदा है कि तुम्हारे मान पे कोई फर्क भी नहीं पड़ेगा और हमारा भी काम हो जाएगा, तो इसलिए इसमें वन लगा के गुणा करते हैं। बाकी ये सब कहानी थोड़ा ज़्यादा हो गई, आप सिंपल सा समझो कि एक लगा के क्या करेंगे, एक हज़ार से गुणा कर देंगे। ये गुणा नहीं हुआ इसमें एक्चुअली, इस पूरी संख्या में ये भाग हो रहा है, समझना। <coughs> ये क्या हो रहा है, इस पूरी संख्या में हो रहा है भाग, ऐसे ऐसे समझो यहाँ पे ये क्या हो रहा है इसमें, हम्म ये चीज। लेकिन अब ऐसे डायरेक्ट तो आप कर नहीं सकते हो, हम इसे ऐसा कर लेंगे, ऐसा तो कर सकते हैं ना, इसमें तो कोनो दिक्कत नहीं जो ganit पढ़ा है भाई। एक हज़ार से एक हज़ार हम काट देंगे, हम कुछ किए ही नहीं, है ना, समझ रहे हो, कोई मान पे फर्क ना पड़ा, अपना काम भी हो गया। जैसे देखो जो लोग प्रयागराज से होंगे या और भी बड़े शहरों से जहाँ मील मेला वगैरह का आयोजन होता है या कोई स्पेशल प्रोग्राम पड़ता है, वहाँ पर ट्रांसफार्मर टालियों में रख रख के लगा देते हैं रोड पे, पूरी एक रात का काम हो जाता है, अगले दिन उठा ले जाते हैं। बाकी जो अस्थायी ट्रांसफार्मर है वहाँ वैसे रह जाता है, उस पर कोई फर्क नहीं पड़ता। तो वैसे हमने क्या किया, एक्स्ट्रा लगा दिया यहाँ परमानेंट, मतलब टेम्पोररी रूप से, समझा ना आप। यहाँ पे वो ट्रांसफार्मर मत याद करो, इसको समझो। चलो अब इनका क्या होगा, गुणा होगा, ऊपर गुणा होगा एक हज़ार, नीचे इनका गुणा होगा तो साथ ही मेरे ये जीरो जीरो वन वन और ये तीन ही जीरो लग जाएगा। मैंने कुछ हटाया नहीं, सब लिख दिया, केवल दशमलव हटाया है। अब यहां पर देखो तीन अंक पर दशमलव था, पीछे से यहां पर तीन अंक पर दशमलव चिपका देंगे लाके, ठीक है। अब जब तीन अंक पर दशमलव लगा दिया तो ये हो गया एक हजार और ये जीरो जीरो वन। भैया इसके बाद का जो जीरो है उसका कोनो मतलब नहीं, चाहे तो तुम लगा लो चाहे ना लगाओ, कोई मतलब नहीं होता। लेकिन अगर यहाँ एक है या कोई गिनती है तब आप जीरो हटा नहीं सकते हैं, उसका अधिकार हो गया फिर, समझ रहे हो। अगर यहाँ कोई गिनती है तो, लेकिन कुछ नहीं है, जीरो है तो फिर हटा सकते हो। तो इस कारण से ये इतना हो जाता है। आप कहोगे ये वाला सुन्नवा काहे रखे हो, बस दिल का संतोष देने के लिए और कुछ नहीं। उस सुन्नवा कोनो मतलब नहीं है उस गिनती के पहले, ठीक है, तो इसलिए इतना बना। आप समझ गए? अगर तुम अब अहिनो नहीं समझे तो फिर भगवान भरोसे हो। चलो देखो, इसी कारण से मैंने इसको इतना किया था और यही चीज इधर भी किया गया है, ठीक है। बाकी इसको हम डायरेक्ट भी वहां कर सकते थे कि भैया तीन अंक पर दशमलव है, नीचे एक अंक पर दशमलव छोड़ दो, ऊपर दो अंक हटा दो, ऊपर दस से गुणा कर दो, खत्म। लेकिन नहीं, चीर फाड़ के आपको दिखाना है कि कैसे कैसे क्यों होता है। अब ये दो जीरो से दो जीरो, ए रुक, ये दो जीरो से दो जीरो निपट जाएगा, इधर का दो जीरो, ठीक है। हम्म, समझ में आया? ये ग्यारह से कटेगा, ग्यारह का घन होता तेरह सौ इकतीस, तो एक सौ इक्कीस आएगा, यहाँ एक सौ इक्कीस आएगा।
भाई साहब नीचवा कुछ नहीं बचा है, ऊपरा एक सौ इक्कीस बचा है, दस से गुणा कर ले बात का हो जे, एक सौ इक्कीस के बगलिया दस, बारह सौ दस। मुमताज समझ में आ रहा है? रितेश कुमार, नीतीश, सभी को समझ में आ रहा है? ठाकुर ऋषि चौहान, अरविंद यादव, भाई इक्कीस बाईस कहाँ पढ़ा चुके हैं? नाम से तुम कमेंट कर नहीं रहे हो, पटना बिहार नाम से कमेंट कर रहे हो। अभी उन्नीस चल रहा था, इक्कीस बीस कहाँ पढ़ा दिए? दिमाग काम नहीं कर रहा है क्या? हाँ थोड़ा हैंग कर रहा है क्या? जब अठारह चला उन्नीस चल रहा है तो कह रहा है इक्कीस बाईस पढ़ा दिए हो का, इक्कीस बाईस पढ़ा दिए हो का? खोपड़िया में कुछ है कि नहीं है? हाँ इतना देर से कॉपी पेस्ट किए जा रहे हो, बताओ। चलो भाई ये समझ में आ गया सभी के, बढ़िया, आगे बढ़े। पांच नंबर कौन कौन कर लेगा? पापा की परी भी आ गई भाई, इनका कमेंट आ रहा है। पार्थ कुमार, अरविंद कुमार, सिद्धार्थ, आलोक, अशोक, सुमन, सिंपल इनका नाम है। अब इसका आंसर कौन कौन बताएगा? हम्म भाई इसको कैलकुलेटर से भी कर लो एक बार, कितना इतने आएगा ना, थर्टीन पॉइंट थ्री वन। देखिए कहीं कहीं कभी कभी ना अगर कुछ गिनती छूट गई तो हो सकता है भाई मिस्टेक हो जाए, लेकिन ऐसा होता नहीं जल्दी से, सही है। अमन बाबू समझाऊंगा एक बार नहीं, अभी हजार बार समझाऊंगा। अभी उसी तरह के और भी क्वेश्चन है, देखो तो, सब्र तो करो। चलो तो इनको हल करेंगे। जिनको भी ganit नहीं आती याद रखना, सिखाने की पूरी फुल गारंटी है, बस टाइम देना अपना यहाँ पे, बस सिर्फ समय चाहिए। इसको लिख लिया, अब इसे भिन्न के रूप में लिखेंगे। एक बात और बता दूं, ऐसी महान आत्माओं को जो पहली बार ganit सीखने के लिए आई हैं वो समझें, अगर कहीं फोर पॉइंट और डिवाइड बाई तीन लिखा है, ठीक है, या फोर रेशियो थ्री लिखा है अनुपाते, या फोर बटा तीन लिखा है, तो चच्चा भैया बाबू राजा सबका मतलब एक है। जानते थे पहले से तो एक बार हाँ बोलना, नहीं जानते थे तो ना बोलना। ये सी, इसका बी, इसका ए, तीनों का एक का मतलब है, क्योंकि आप बेसिक सीखने आए हैं, पढ़ने नहीं आए। क्योंकि पढ़ाते तो बहुत लोग हैं, बहुत सारा वीडियो है, हम सिखाते हैं। हम्म सभी समझ गए ना? हम्म, एक चीज और समझना, अगर कहीं चार फही एक बटा दो ऐसे लिखा है या चार धन एक बटा दो लिखा है तो इनहू का मतलब एक कै हुआ, सेम हुआ। हम्म आधे से ज्यादा छात्र इस सेशन को लाइक नहीं किए हैं, तो उनसे निवेदन है कि लाइक जरूर करें। अगर आप सेशन को लाइक नहीं करेंगे तो क्लास बड़ी नहीं चल पाती, इसीलिए मज़ा भी नहीं आता है, सारा मज़ा फीका हो जाता है। आइए अब हम फिर से अपना वही तरीका करते हैं जो अभी हमने किया था विस्तार से। हम इसको ऐसे कर देंगे भैया, इनके नीचे का जमीन गायब, इनके ऊपर का खोपड़ी गायब, ऐसे, ठीक है, जिससे आपको समझा पाए। ऊपर दो अंक पर दशमलव लगा है, इसलिए दशमलव हटा के नीचे दो जीरो बढ़ा देंगे, तो ये हो जाएगा तीन चार तीन, नीचे हो जाएगा सौ, ठीक है। और फिर गुणा का चिन्ह लगा करके नीचे एक अंक पर दशमलव है, दशमलव हटाएंगे तो ऊपर एक ही जीरो बढ़ा देंगे। अब ये मत पूछना कि ये कैसे हो गया, क्योंकि मैं इसके पहले दो ठोर बहुत अच्छे से बता चुका हूं। और जे ध्यान से देखी सो के आयु का हुए, जी ना देखी सु भगवान भरोसे। अगले क्लास में फिर बताओ तब सीखा क्या करेगा। हम्म अब दस से इसको डिवाइड कर देंगे, दस दहमत सौ, सात से इसको डिवाइड कर देंगे, सात चौक अट्ठाईस, सात नवाई तिरसठ, भैया हो आई जाएगा उनचास हो, कितना है फोर्टी नाइन। अंजलि कुमारी जहां पर दिख रही है आपको यहीं पे चलती है। रेगुलर इसको सातों दिन देखना है तो PVR study ऐप में एनसीईआरटी बैच ज्वाइन करिए, आज ही से एक नया बैच आया है। रेगुलर पढ़ना है सातों दिन, बाकी सप्ताह में ये मंडे ट्यूसडे दो दिन मिलेगी ये बैच, ठीक है, क्योंकि ये बैच हो गई है पुरानी, इसमें लोगों का इंटरेस्ट हो गया है कम। अंजलि राव कमेंट आपका आ रहा है, बढ़िया है, कोनो दिक्कत नहीं है। राजेश का भैया आ रहा फोर पॉइंट नाइन। राजेश जी एक मिनट रुका हो, हाँ सही बात है भाई, भाई रुको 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 एक मिनट, ये दस भी तो था नीचवा, हाँ ये नीचे दस भी तो था, तो फोर पॉइंट नाइन आएगा। देखो यहाँ वही हाल हुई, हम कह रहे चिड़िया उड़, कौआ उड़, तोता उड़, भैंसा उड़, तो तुम लोग भैंसा उड़ा दे रहे हो। हाँ जो कहो वही सही है। अरे यहाँ दस लिखा है, हमको नहीं दिखा रहा तो तुमको तो दिखा ही रहा है। कहोगे पढ़ा अपना रहे हैं, हमको दिखा रहे हैं, हम तो जो बताओगे वही तो देखेंगे।
का है? हम अखिया पकड़े हैं, का सामना दिख नहीं रहा, छूटा नीचे दस लिखा है। ठीक है, तो कितना आया? 4.9। तो भाई ऐसा ना करो कि तो जो कहे बस वही सही है, तेरे बिन तो कुछ भी नहीं है। नहीं, दिमाग लगाओ, अपनी बुद्धि विवेक आत्मा का प्रयोग करो। चलो एक बार फिर से चेक कर लेते हैं, सही है। अगला जवाब दीजिए, नेक्स्ट क्वेश्चन कितना आएगा इसका आंसर कोई कर लेगा? मोनिका वर्मा, आलोक कुमार, सोनम दुबे। अच्छा आप बता रही थी कब से, अच्छी बात है, लेकिन हमारे तक सुनाया नहीं पड़ता रहन भैया। <coughs> इन लोग का इतना कमेंट है ना कि अगर हम कमेंटे पढ़ी ना तो पढ़ावा कोनो जरूरत नहीं है। कुर्सी ले आओ, बैठ जाए आराम से, और का हाल चाल बा बतावा सब भाई, ठीक ठाक है, छोड़ा पढ़ाई लिखाई, पढ़े लिखे के क्या भला बात है ना। चलो देखो, सबसे पहले हम दी गई संख्या को वैसे उतार लेंगे जैसे वो दी गई है, पूरी इज्जत के साथ, ठीक है। फिर क्या करेंगे, इनको भिन्न के रूप में लिखेंगे, नीचे ऊपर ऐसे हो गया। अब यहां पर देखना, यहां पर दशमलव जो है कितने अंक पर है, तीन अंक पर है, यहां पर भी तीन अंक पर है। भाई बात बराबरी की है तो हम दशमलव दोनों तरफ से हटा देंगे। मान लीजिए किसी करप्शन में ऊपर नीचे के अधिकारी सब फंस गए, विधायक भी पकड़ गए, तो कहें भैया देखो ना मेरी ना तेरी, दोनों लोग के होई लतखोरी, तो इससे अच्छा दोनों लोग हिसाब कर लो, फैसला बात बराबर, ना तुम फंसो ना हम, समझ रहे हो। यही होता है आजकल। छोटा सा एग्जाम्पल अपने गांव के प्रधान ही ले लो। प्रधान जी गांव की सारी सड़क बनवा देते हैं, कौनों नहीं छोड़ते हैं, लेकिन पेपर में, हाँ रियल में जहाँ पे वो दिखाए रहते हैं कि हाँ इधर से सड़क बनी है, बढ़िया मरम्मत हुई, उधर कुत्ते टॉयलेट करते हैं, कुछ नहीं रहता वहाँ। तो कौन कौन तुम्हें लगता है प्रधान खाते हैं? भाई किसी घर में प्रधान होंगे तो बुरा ना मानना, बहुत जगह की सच्चाई है। हो सकता है हर जगह ये बात लागू ना हो, लेकिन अधिकांश जगह इंडिया में होता है। उसके ऊपर जो वीडियो होते हैं उसके ऊपर डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट तक कुल जाता होगा भैया, तबे तो लाखों पैसा आता है, बहुत अच्छा करोड़ों पैसा आता है एक एक ग्राम पंचायत में, समझ रहे हो? सब खाते हैं मिलके। <coughs> आगे बढ़े, चलिए जाने रहो, बस तुम्हारे काम की चीज है। और हाँ एक चीज और बता दें, एक यहाँ काम की चीज है, मेरी पंचायत नाम का एक ऐप है गूगल प्ले स्टोर पे, उसको डाउनलोड करके रजिस्टर करें, सरकारी ऐप है ये। अपना ब्लॉक चुने, जिला चुने और अपनी ग्राम पंचायत चुने। आप ये देख सकते हैं कि ग्राम प्रधान ने कितना कितना पैसा निकाला है, किस किस काम के लिए, कहाँ कहाँ लगाया है, कितना खर्चा किया है। और अगर आप में है दम प्रधान से लाठी चलाने का, तो आप कंप्लेन भी कर सकते हैं कि हाँ मतलब इन्होंने फर्जी दिखाया, ऐसा कुछ किया नहीं। ठीक है, समझ रहे हो ना, ये बड़ी काम की चीज है।
तो उनतीस का वर्ग होता है आठ सौ इकतालीस, ये आएगा उनतीस, तो फाइनल आंसर आ जाएगा उनतीस, ठीक है। किसी को कोई दिक्कत नहीं ना भैया? देखिए कुछ लोग सोचते हैं बीच में सब का बिना मतलब के बात बोलते रहते हैं, ये बहुत जरूरी चीज है, हल्के में ना लो, वैसे तो तुम इसको सीखोगे नहीं, सुनोगे नहीं। अगला सवाल का जवाब दीजिए, इसका आंसर कौन बताएगा? सबसे पहले इसको उतारेंगे, divide by zero point zero zero two five, फिर क्या करेंगे, दी गई इन संख्याओं को भिन्न के रूप में लिखेंगे, ठीक है, बढ़िया। अब इनको क्या करेंगे, <coughs> आइए देखिए, वही चीज जो अभी उधर में बताया था वैसे इसमें फिर से करेंगे, ठीक है, समझना यहाँ पे। आप ये 6.25 इसको 1 कर देंगे और इसको one upon zero point zero zero two five कर देंगे, ठीक है, बढ़िया, समझते चलना अच्छे से, ठीक है। चलो ये कैसे कर दिया, क्यों कर दिया, ये मैं बताया हूं अभी जस्ट थोड़ी देर पहले। अब हम ऊपर से यहाँ दो अंक पर दशमलव जब हटाएंगे तो नीचे हम इसमें दो ही जीरो बढ़ा देंगे, ठीक है। और गुणा का चिन्ह यहाँ पर चार अंक पर दशमलव हटाएंगे तो भैया ऊपर चार ही शून्य बढ़ जाएगा बाबू। समझ में आया सब के? कोनो दिक्कत नहीं ना? चलो दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, हम्म, पच्चीस से इसको डिवाइड करो, पच्चीस पच्चीस में होता है छह सौ पच्चीस, और पच्चीस से सौ में गुणा कर लो भैया हो जाएगा पच्चीस सौ। कितना हो जाएगा? पच्चीस सौ। भूपेश जी बिल्कुल सही आंसर है। साकेत बहुत अच्छा, अंजना शर्मा बहुत अच्छी बात है। रिशु भाई बहुत दिन बाद आए हैं, देख लीजिए, हालचाल ले लीजिए, बाकी पढ़ाई लिखाई तो होती रहती है, है ना, ऐसा मौका दोबारा नहीं आने वाला। चलिए ये एप्लीकेशन इंडिया ही नहीं, आप पूरे संसार में कहीं भी रह सकते हैं, वहीं से पढ़ सकते हैं, ठीक है। PVR study app download करके आप कहीं से भी पढ़ सकते हैं, जहाँ भी इंटरनेट सुविधा है। ये यहाँ पे देखना भाई लोग, ये जीरो पॉइंट है, point two zero divide by zero point two, इनको हल करेंगे तो zero point one two zero divide by zero point two. समझना, इसको हम जैसे पहले बताए हैं वैसा ही करेंगे। इसको वन कर देंगे और इसको one upon zero point two, जिससे कि आप समझ पाओ कैसे और क्यों हो रहा है। ऊपर से देखिए, वैसे तो इस शून्य का कोनो मतलब नहीं है, जो लास्ट में शून्य लगा इसका कोनो मतलब नहीं है, लेकिन आपकी बातों का ख्याल रखते हुए हम इसको हटाएंगे नहीं। तो हम क्या करेंगे, <coughs> हम ऊपर से दशमलव हटा देंगे, नीचे तीन जीरो बढ़ाएंगे, क्योंकि पीछे से गिनने पर तीन अंक पर दशमलव है। एक अंक पर दशमलव था तो हम दशमलव हटा के ऊपर एक जीरो बढ़ाएंगे, बस काम खत्म। एक जीरो से एक जीरो निपट गया, दूसर के फिर दूसर का निपट गया, दो से दो एक कम दो, दो छंग बारह, ये निपट गया, ठीक है। ये छः बटा दस बच रहा है, दो तिहाई छः, दो पंचे दस, तीन बटा पाँच आएगा। भाग करोगे जीरो पॉइंट सिक्स आएगा। महाबोधि बेगम समझ में आ रहा है? Siddharth Sharma, Anjana Sharma, Pooja Sharma YouTube creator. भैया सभाई क्या होता है ना, हम्म, अच्छे से बताए ना। ये वीडियो बाद में दोबारा नहीं देख सकते हो, PVR study के स्पेशल चैनल पर देख सकते हो दोबारा, इसे बताएंगे भी लास्ट में, या फिर आप PVR study app में आ जाओ, वहाँ देखो। अच्छे से पढ़िए ईमानदारी से, कोनो दिक्कत है तो बताओ। ये बताओ, बहुत से लोगों के ऑफलाइन पढ़ने का शौक चढ़ी रहती है, ऑफलाइन में क्या जो क्लास चलती है उसे दोबारा देख पाते हो क्या? मान लो ऑफलाइन क्लास पढ़ रहे हो, ऑफलाइन वाला मजा है ये, नहीं आओगे तो क्लास नहीं मिलेगी, क्लास खत्म होगी तो बाद में नहीं देख पाओगे, तो ऑफलाइन वाली पूरी फीलिंग आएगी नहीं? हाँ, और ये भी भरम निकाल दीजिए, ऑफलाइन क्लास में आजकल कोई भी टीचर त चार लोगों को नहीं पढ़ाता है, चार हजार चार सौ आठ सौ बच्चों को पढ़ाता है, तो किसी की बात नहीं सुन पाता टीचर ऑफलाइन में, तुम उसका थोबड़ा भी नहीं देख सकते हो वहाँ क्लास में बैठ के, दूर दूर बच्चे बैठते हैं। तो तो इसको हल करेंगे zero point eight one divide by zero point zero zero nine. फिर इसको भिन्न के रूप में आप कन्वर्ट करोगे एफ ए, ठीक है। अब इसे आप अलग अलग करेंगे जैसा मैं पहले बता चुका हूं, एफा, ठीक है भैया। फिर ऊपर दशमलव हटाओगे, दो अंक पर दशमलव है तो नीचे नीचे दो जीरो बढ़ जाएगा। तीन अंक पर दशमलव है, दशमलव हटाओगे तो क्या होगा, ऊपर तीन जीरो बढ़ जाएगा। अब इसे आप हल करेंगे, दो जीरो से दो जीरो कैंसिल, नाइन वन जा नाइन, नाइन नाइन जा एट्टी नाइन, नाइन का मल्टीपल वन जीरो टेन में करोगे तो नाइन वन जीरो नौ सौ दस आएगा। कोनो दिक्कत ना किसी को? नौ का नब्बे कितना आ रहा है, नौ दामा नब्बे होगा यार, कहाँ हम लिख रहे हैं भाई, सही है ना। देखो कबो कब बुद्धिया हमारे चरे चली जात, कबो कबो जात, हरदम नहीं जात। सभी को समझ में आ रहा है? कुछ लोगों को जो कमेंट कर रहे हैं ना, वो इतना कमेंट कर रहे हैं कि कुछ ऐसे कमेंट में ढील ढाल हैं वो नहीं कर पा रहे हैं। जिनको कोई इंक्वायरी करनी है, कुछ भी बातचीत करनी है, अपने दिल की बात, नीचे नंबर चल रहा है उस पर फोन करिएगा या व्हाट्सएप मैसेज करिएगा, कोशिश करिएगा ज़्यादा फोन कम, ठीक है। जवाब दीजिए फर्स्ट क्वेश्चन का। अगर पहले में बी सही है तो आप कमेंट में वन बी लिखेंगे, ए सही है तो वन ए, और डी सही है तो वन डी, सी सही है तो वन सी। ये तरीका है कमेंट करने का सभी क्वेश्चन के लिए। बढ़िया, आगे बढ़े। सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या बताओ सभी कमेंट में, सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या नेचुरल नंबर, कमेंट करिए फटाफट। जीरो है, वन, दस या नाइन्टी नाइन। सबसे पहले हम यहाँ पर बात करते हैं कि अभी तक विंटर बैच में उन्नीस क्लास में क्या क्या पढ़ा है। बहुत जरूरी है जानना, जो पढ़ा है, जितना पढ़ना है सब आपको पता होना चाहिए, मालूम होना चाहिए।
जोड़ घटाना गुणा भाग अभी तक पढ़ा है सबसे पहले, फिर आपने पढ़े हैं गुणनखंड जिनके सवाल आज हम पूछेंगे। गुणनखंड गुणज के बाद आपने एलसीएम एचसीएफ पढ़ा है। एलसीएम एचसीएफ के बाद हमने आपको भिन्न पढ़ाया है। हम्म, कन्वर्जन पढ़ाया है कि नहीं इसको आप बताओगे, मुझे याद नहीं है। जैसे रुपया को पैसा में बदलना, किलोमीटर को मीटर में बदलना, सेंटीमीटर को डेकामीटर, हेक्टामीटर, ये पढ़ाया हूं कि नहीं बताना, ये भी इसी का हिस्सा था बीच में, ठीक है। इसके बाद साथियों आपको चर व अचर पद पढ़ाना चाहिए, यानी वेरिएबल व कांस्टेंट, ठीक है। और फिर उसके बाद आगे बढ़ते चलेंगे इसी तरीके से। इतना चीजें अभी तक हो चुकी हैं लगभग, इसमें जो नहीं हुआ होगा, अगर किसी बैच में मिस्टेक है, आगे का पीछे है, इधर का उधर, तो बता दीजिएगा। चलें क्वेश्चन नंबर तीसरा, ये बताइए। हाँ, इसका सही जवाब है सबसे छोटी प्राकृतिक संख्या है वन, जीरो नहीं है। जो लोग जीरो बता रहे हैं उनका गलत है, जीरो नेचुरल नंबर में नहीं आती है। ऐसी संख्याएं जिनको हम गिन सकते हैं, महसूस कर सकते हैं, मतलब मीन्स काउंटिंग नंबर ही नेचुरल नंबर होती है। तो जो शून्य बताया उनका गलत है, अधिकतर लोग गलत किए हैं। जिनको लग रहा है मुझे आता है ना, तसल्ली रखो, अभी ये बहम भी दूर हो जाएगा। संख्या बारह का सबसे छोटा गुणज बताओ। संख्या ट्वेल्व का सबसे छोटा गुणज बताओ। दो, बारह, एक सौ बीस या अनंत। थ्री नंबर में जवाब दीजिए। कन्हैया जी बहुत अच्छा, very good. Mamta Rani, Bhupesh, Anjana Sharma, Anjali Rao, Juhi Aaru, Sunil, Abhay, A K study, Shweta Tripathi, Vishal, Pratima, Alok, Varsha, सभी का कमेंट आ रहा है, मुझे तक दिख रहा है। सेशन को लाइक करिए फटाफट, अपनी अटेंडेंस लगाएं। तीन में सही जवाब होगा बारह का सबसे छोटा गुणज यानी मल्टीपल होता है साथी मेरे बी वाला। मींस किसी भी संख्या का सबसे छोटा गुणज यानी मल्टीपल वो संख्या खुद होती है, ठीक है। सबसे छोटा गुणज की बात हो रही चच्चा, गुणनखंड की नहीं, फैक्टर की बात मैं नहीं कर रहा हूं। तो दो बताने वाले का फिर गलत है। देखो बहम दूर हो रहा है ना कि तुम्हें मैथ आती है बेसिक। हम्म, नोट कर लो क्वेश्चन। अधिकतर लोगों ने इसमें भी दो बताया था और उसमें वाले में भी जीरो बताया था। यही है बेसिक ganit. डिग्री कितनी भी लेके रख लो जनाब, डिग्रियां शोर नहीं मचाती हैं, आपको नॉलेज होना चाहिए।
क्वेश्चन नंबर तीसरा, आइए जवाब दीजिए, मैं बिल्कुल बेसिक बेसिक से ही बात कर रहा हूं। हम्म हम्म संख्या अड़तालीस के कुल कितने गुणनखंड होंगे? मतलब इसके कुल कितने फैक्टर होंगे अड़तालीस के, बताओ। दो, सात, पांच, नौ या नॉन ऑफ these. Three number में बताइए भैया, फोर नंबर है का ही? हाँ थ्री नंबर नहीं है, फोर नंबर है क्वेश्चन। गुणनखंड को इंग्लिश में फैक्टर बोलते हैं। बताइए टोटल नंबर ऑफ फैक्टर 48 का। पापा की परी ये कह रही बाय सर जी, ये पापा की परी अभी तक बातचीत कर रही थी, चैटिंग वैटिंग कर रही थी, अब क्लास चलने लगी तो इनका काम खत्म। जाओ फिर निकलो भागो। 48 के कुल कितने फैक्टर होंगे इसके लिए मैंने आपको बताया था। इसके आप सबसे पहले क्या करेंगे, गुणनखंड करेंगे, बताया था। हम्म दो से इनको भाग करोगे तो 24 आएगा, फिर दो से करोगे तो 12 आएगा, फिर दो से करोगे तो 6 आएगा, फिर दो से करोगे तो कितना आएगा साथी मेरे, तीन आएगा। दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह और फिर तीन अड़तालीस। इनको अगर घात के रूप में लिखोगे तो दो का घात चार बनेगा, तीन का घात एक बनेगा। घातों में एक जोड़ते हैं तो पांच हो जाएगा, इसमें जोड़ेंगे दो, मतलब इसके कुल दस फैक्टर होंगे। कितने होंगे, दस फैक्टर होंगे। ये ट्रिक है, बताया था मैं आपको, सिखाया था। किसी संख्या के कुल कितने फैक्टर होते हैं इसकी ट्रिक मैं बता चुका हूं। दस फैक्टर कैसे होंगे, क्यों होंगे, आओ तुम्हें दिखाता हूं। देखो ऐसे हवा में बात नहीं हो रही है। दस फैक्टर होंगे, देखो पूरे दावे के साथ मैं कह रहा हूं और दिखा के भी रहूंगा। चलो भगवान ने अगर साथ दिया तो। 48 दस फैक्टर कैसे होंगे देखिए, नंबर एक दो होगा, ऐसी संख्या जिससे भाग करने पर इसमें जीरो शेषफल आए, ठीक है। तीन भी होगा, चार भी होगा, क्योंकि सोलह तीन अड़तालीस होता है, बारह चौक अड़तालीस होता है, पांच तो ऐसे होएगा।
भाई का यार, देखो तीन दो पाँच, ए भाई एक ठिकाना छूट रहा है यार, आठ भी तो होगा, आठ तो लिखा हूँ, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ, एक कौन छूट रहा है कोई बताओ? सात भी होगा क्या? नहीं सात नहीं होगा, कोई एक छूट रहा है, जरा दिमाग लगाओ कौन सा। मेरा ट्रिक गलत नहीं हो सकता है। एक कोई छूट रहा है, एनीवन कोई बताएगा? अच्छा वन भी तो होगा, हाँ वन वन वन। किसी संख्या का जो फैक्टर है वन सबका होता है, ये बिन बुलाए मेहमान की तरह होता है, सबकी बारात में नाचने जाता है ये, इसकी कोई इज्जत नहीं होती है। वैसे भी तुम्हें पहले भी बताया हूं कि अगर किसी को हद से ज्यादा भाव दोगे तो तुम्हें वो रद्दी के भाव समझने लगेगा। हम्म, इसलिए वक्त किसी को उतना ही दो जितना उसे जरूरत हो। जरूरत से ज्यादा देने लगोगे तो ना तुम्हारी कदर होगी ना तुम्हारे वक्त की। तो वही हाल है इसकी वन की, इसकी बेचारे की कोई इज्जत नहीं होती, कोई इसे याद नहीं रखता, भूल जाता ही। इसलिए मैं भी भूल गया था। सात नहीं होगा, देखिए बहुत से बच्चे कंफ्यूज हैं, वो सात बता रहे हैं, फोर्टी एट सात से डिवाइड नहीं है। देखो शेषफल आ जाता है, सात नहीं होगा। तो ये हो गए इसके दस फैक्टर, और ये मैंने लगाया था ट्रिक, इसका सही आंसर था दस, इसमें नॉन ऑफ दीज. समझ गए? तो क्वेश्चन नंबर फाइव पे बढ़ो। क्वेश्चन नंबर फाइव आप बताइए, बताइए जनाब, इनमें जो है पहला तीन बटा सात, पाँच बटा छः, रुका रहा बताओ तो का पूछे वाला ही, एक बटा चार, ए और डी। हाँ इनमें ये बताओ कौन उचित भिन्न है, प्रॉपर फ्रैक्शन कौन सा है फाइव में, बताइए, उचित भिन्न या प्रॉपर फ्रैक्शन, जवाब दीजिए। बढ़िया है। क्वेश्चन नंबर नेक्स्ट भाई, चलो जल्दी फटाफट, कोई दिक्कत है तो बताओ मुझे। इतना दिन बाद आई हो तो भाई डांस करो, बढ़िया है। नेहा सिंह गुड, बहुत अच्छा।
ये प्रैक्टिस सेट है, बहुत अच्छी बात है, वेरी गुड। प्रॉपर फ्रैक्शन वो होता है उचित भिन्न जिसका हर बड़ा होता है, अंश छोटा होता है, मतलब नीचे का नंबर बड़ा ऊपर का छोटा। तो ये ए वाला भी है, ये तो नहीं है, ये भी है, तो ए वाला ये वाला सही होगा, ऑप्शन नंबर डी। ठीक है, कौन सा होगा? डी, डी वाला होगा भैया, डी वाला। छठा नंबर में आगे बढ़े, बहुत जगह से क्वेश्चन पूछने हैं कुल से मिला करके। चल भैया ये लो, छह नंबर में देखो नजरे गड़ा के भैया, तुरंत आंसर निकाल लो, जैसे मैं लिखूं पटाख बता दो। सिक्स में जवाब दीजिए, बहुत जल्दी जल्दी करें, बहुत जगह से क्वेश्चन पूछना है, कुल से पूछना है, पूरा मैथ से पूछना है, बेसिक जिनको ना आता है उनको मैं बताऊंगा, सब्र रखेंगे, तसल्ली रखेंगे, थोड़ा सा करेंगे इंतजार। हम्म एक चीज और जानिए, चेंज हो गया है वक्त के साथ साथ। कहते हैं कि सब्र का फल मीठा होता है, बहुत पहले का बात है ये, अब नहीं। पहले सब्र का फल मीठा होता था, अब सब्र करोगे ज्यादा तो फल किसी और का हो जाता है, क्योंकि कंपटीशन बढ़ गया है। इसलिए सब्र करना छोड़ दो, मेहनत करो और छीन लो। ठीक है, इसमें सही जवाब है ई वाला, सॉरी सी वाला ना, सी वाला है। सुमन कुमार, सत्या, अंजलि, भूपेश, विशाल, बहुत अच्छा। सात नंबर क्वेश्चन में आगे बढ़िए, सेवन नंबर में बढ़िए। तो भैया सेवन नंबर में बढ़ा हो का हो गई, अंडर रूट है ए एंड ए, हाँ एक मान का होए। पहला है इसका मान होगा ए स्क्वायर, दूसरा है अंडर रूट ए, तीसरा का है ए या जीरो, बताओ का होए। सेवन में बताइए। अंकिता यादव, खुश हैप्पी, नाम ले लिया, अब लाइक करिए फटाफट। चलिए, ये सब छोटे छोटे बच्चे हैं, नन्हे मुन्ने पिल्ले भर के ये सब आते हैं, ऐसे घूम टाल के चले जाते हैं आराम से, पढ़ने वढ़ने थोड़े आते हैं। देख लेते हैं और क्या हाल चाल चल रहा है यहाँ पे। बढ़िया है।
चलो भैया ठीक ठाक है, सब बढ़िया है। देखो बहुत हार्ड क्वेश्चन नहीं बताऊंगा, बताऊंगा तो उसका आंसर भी बताऊंगा, यू डोंट वरी, कोई टेंशन की बात नहीं है। चलो <coughs> ये बताओ, संख्या चौसठ का घात रूप है, चौसठ का घात रूप है, सुनिए मैं क्या बोल रहा हूं, जल्दी करें आठ नंबर में। <coughs> जिनको भी बेसिक नहीं आता है ये उन्हीं के लिए है। सात नंबर का सही जवाब होगा साथियों, इनका मल्टीपल होगा तो ये हो जाएगा ए का स्क्वायर, हाँ, या फिर इसे तुम ऐसा भी कर सकते हो, ऐसे भी कर लो, कोई दिक्कत नहीं है। तो फाइनली इसे ए इंटू ए करेंगे, इनका दो दो का क्या बन जाता है, जोड़ा बन जाता है, एक ठीक बाहर निकल जाएगा, बस यही आंसर आएगा ए। सात में ए। आठ में सबसे पहला जवाब महाबोधि बेगम ने दिया है, योगेश एजुकेशन और सचिन। चौसठ में मुझे लगता है कि दो का घात छः होगा, डी वाला, दो दूना चार दूना आठ दूना सोलह दूना बत्तीस दूना चौसठ, टू का पावर सिक्स, टू का पावर सिक्स, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नौ, चलो बताओ फट से, बहुत जल्दी बताना का मान, जिसे बोलते हैं ग्यारह का घन है। <coughs> चल भैया रेडी एंड गो। ग्यारह नंबर दस नंबर बताओ भाई। बहुत अच्छा, वेरी गुड। नाइन में कोई जवाब दिया है, तरीका देख लो भाई, अगर नाइन का बता रहे हो तो आप नाइन ए कमेंट में करोगे अगर ए सही है, अगर डी सही है तो कमेंट में नाइन डी लिखेंगे तभी मैं बोलूंगा। ऐसे टेन में भी करेंगे क्वेश्चन नंबर के साथ ऑप्शन नंबर। नाइन नंबर में कोई सबसे पहले बताया है तो उनका नाम है भूपेश चतुर्वेदी, महाबोधि बेगम, योगेश, स्वीटी सिंह।
बिंदु बिश्नोई, इलेवन का क्यूब होता है थर्टीन एंड थर्टी वन, सो इसका सी वाला सही है नाइन में। अब आ जाओ टेन में, टेन में आ जाओ, बहुत हो गया नाइन में। देखो जरा देखो ना, math का पूरा मिला के एकदम खिचड़ी प्रैक्टिस हो रहा है ये, इसमें सब कुछ टच करेंगे जो मेरे दिमाग में आ जाएगा। मैंने कोई क्वेश्चन का पेपर नहीं बनाया पहले से, इसी में सब बना है, जिधर को खोपड़ी घूमी उधर से आ गया बस। और ये सब आना चाहिए आपको, कोई बहुत बड़ी बात तो है नहीं। कक्षा छः के नीचे का ही सब है। आप कक्षा छः का math पढ़ रहे हो, भले आप यूपीएससी का तैयारी कर रहे हो भाई। हाँ, शुरू में मैंने कहानी बता दिया था कि लड़का यूपीएससी की तैयारी कर रहा था, रिसेप्शन पर बैठने वाली लड़की से मोहब्बत कर बैठा और दोनों में रिश्ते बने, मिलने लगे, प्रोग्राम आगे बढ़ा, शादी कर लिया और फिर लड़का उसी coaching में बन गया चपरासी, क्योंकि काम तो अच्छा किया था लेकिन वक्त बुरा था। हाँ, सही काम सही टाइम पे करें, तैयारी होने के बाद किए होते तो अच्छी बात थी। चलो देखो, मेरा मतलब किसी की भावनाओं को ठेस पहुंचाना नहीं है, समझ जाओ तो ठीक है। उनतीस नंबर इसका आंसर उनतीस होगा। टेन में सी। इलेवन नंबर पे आगे बढ़े। ऐसे ही हाल मेरे साथ भी कुछ हुआ है, तो मैं बताऊंगा बाद में। ये जो सब सिस्टम इतना पीछे चल रहा है तुम देख रहे हो। चलो अब ज़्यादा मत समझो। चलो ये बताओ कि इसमें सात यक्स स्क्वायर प्लस तीन x square plus x square, ये व्यंजक है, ये बीजगणितीय व्यंजक है, ये कितना पदीय व्यंजक है? चलो बताओ। एक पदीय है। देखो मैंने कह दिया मेरे साथ भी हुआ है, लोगों के एकदम दिलवा खुश होएगा। दो पदीय, तीन पदीय या चार पदीय? कै पदीय व्यंजक है भैया? हम्म, ग्यारह का घन एक सौ इक्कीस होता है गधा। आर्यन कुमार, समरीन सैफी, ममता रानी, प्रियांशु शर्मा, बताओ हो भैया, कायक शर्माता। कल के जने हमारे फोन में मैसेज कई के कहत रहन कि क्लास में जो अवधी भाषा बोला था ना, गंवार वाली भाषा है, उनका नहीं पता है देसी देसी वाला गाना सुना दिया ना तो एक बार। हाँ, अपनी बोली और अपना भाषा अपनी पहचान होता भैया। चलो तो ये एक पदीय व्यंजक है, एक पदीय व्यंजक है, सब एक परिवार के हिस्सा है बीबी बच्चे। हाँ ये सब जुड़ जाएगा क्योंकि सब सजातीय पद है, ये जुड़ जाएगा तो सात तीन दस एक ग्यारह एक्स स्क्वायर आएगा फाइनल में। ये आंसर है बस, एक पदीय व्यंजक है, सो आंसर हो जाएगा ग्यारह ए। इनका लोग का तीन पद दिखात रहा ना, सोचत रहन एक ठी है, एक ठी है, एक ठी है, वो सब एक पदीय हो जाएंगे, सब जुड़ जाएंगे आपस में। ठीक है, देखो कितने लोग गड़बड़ा गए ना इसमें। ग्यारह नंबर में आंसर जो दिया सबसे पहले समरीन सैफी ने दिया, सही बताया था, अंजलि राव ने गलत बताया था, प्रियांशु गलत बताया था, मनीष ने गलत बताया था और सुमन कुमार सत्या। देखो बहुत लोग गलत बताए हैं, फालतू इज्जत का बेइज्जत ना करो, जाने दो, कोई बात नहीं है। तेरे गिरने में हार नहीं तो इंसान है, कोई अवतार नहीं। गिर उठ और फिर भाग भाई, क्योंकि जीत संक्षिप्त है, इसका कोई सार नहीं। बारह नंबर में आगे बढ़े, आइए सब कुछ लपेट लेते हैं, पूरा पूरा का पूरा मैथ। ये बताइए, एक त्रिभुज की भुजाएं, सही लिखा हूं हिंदी ना? एक ट्रायंगल की साइड्स जो हैं वो क्रमशः हैं तीन सेंटीमीटर, दो सेंटीमीटर व नौ सेंटीमीटर, तो त्रिभुज होगा कौन होगा भैया? समबाहु त्रिभुज, विषमबाहु त्रिभुज या समकोण या त्रिभुज संभव ही नहीं होगा। ऐसा काहे का हो? तीन भुजा दिया है काहे ना बने? सजला बताओ, सभी बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। मनीष जी कह रहे हैं खुदा ने जब तुझे मैथ पढ़ाया होगा तो सबसे पहले मुझे मैथ की क्लास से भगाया होगा। नहीं भगाया नहीं, तुम उसके साथ चले गए थे पिकनिक पे। जिनको नहीं समझ में आ रहा कोई बात नहीं, मैं बताऊंगा। चलो ट्वेल्व नंबर में बताओ भाई। सबसे पहला जवाब प्रियांशु ने दिया है बी नंबर। अब हम को यही पता है कि 99% बी वाला बताएंगे, सब बी वाला बताएंगे। ठीक है, बताए लो, कोनो दिक्कत नहीं है, मैं बता दी बी वाला। चलो हम्म।
तो सारा रोमांस मैं खत्म करते हुए बता दूं कि बी वाला गलत है, बी वाला गलत है, विषमबाहु त्रिभुज नहीं। इन दो भुजाओं का योगफल पांच हो रहा है और बड़की भुजा बहुत लंबी है, नौ है। अगर किसी त्रिभुज की दो भुजाओं का योगफल तीसरी भुजा से छोटा होता है तो त्रिभुज संभव नहीं होता है। तो ये यहां पर कोई ट्रायंगल संभव नहीं होगा, डी वाला ऑप्शन होगा। ये है कॉन्सेप्ट math का, ठीक है, कोई त्रिभुज नहीं होगा। सचिन कुमार आ रहा भैया सभी को समझ में? समझे जाओ धीरे धीरे। हम्म, सामने से हट जाता हूं तो देखा करो बोर्ड को, लोग मुझे ज्यादा देखते हैं इसलिए मैं हट जाता हूं कभी कभी, नजर लगा देते हैं यार, मैं बीमार हो जाता हूं ना इसीलिए। आगे बढ़े तो कोण वाला भी लपेट दें का इसी में? नहीं। हम्म, चलो करड़ी तो मैं पढ़ाया हूं हाल ही में, अभी ये बताओ अंडर रूट छत्तीस, हाँ ये करड़ी है, ये है लिखो, सिर्फ करड़ी तो नहीं लिखूंगा मैं। ये किस प्रकार की करड़ी है बताओ? शुद्ध करड़ी है कि मिश्रित करड़ी है? हाँ, या सी वाला नॉन ऑफ दी जिनमें से कोई नहीं? बताओ शुद्ध करड़ी है कि मिश्रित है? इलेवन नंबर में बताओ, A B C, sorry thirteen number, जल्दी करें। किसको ये संजना बोल रही भाई? जिनको भी ganit में कुछ भी नहीं आता है वो PVR study app में जाकर के पूरा Basic Math का कोर्स ले सकते हैं। अभी न्यू बैच कजली से आया पच्चीस तारीख से, बिल्कुल जीरो से। <coughs> कहू कहा था कि हमारे सर जी बहुत नीक हैं, इनका यहाँ पे नजर लग जात है। हाँ बिल्कुल लग जात है। तो थर्टी नंबर में सी वाला सही है भैया। कौन सा सही है? सी वाला। देखो तुम्हारे सारे भ्रम दूर हो रहे हैं, ये करड़ी है ही नहीं। मुझे पता था कि तुम ए वाला बताओगे, कुछ लोग बी वाला बताएंगे, कुछ लोग सी वाला बताएंगे। ये करड़ी है ही नहीं। कभी कभी आंखों का देखा कानों का सुना भी सच नहीं होता है। जैसे आपकी उसकी बातें जो वो कहती थी और जैसा वो दिखती थी, ना वो वैसा थी ना वो वैसा सच कहती थी, समझ रहे हो? तो वही यहाँ भी है, आंखों से देख रहे हो करड़ी जैसे दिख रहा है, लेकिन ये करड़ी है नहीं, है ना? तो याद रखना, कभी कभी आंखों का देखा और कानों का सुना भी सच नहीं होता है। हम्म, तो ये करड़ी नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि इसके बारे में तुमने पढ़ा नहीं है। एक्चुअली होता क्या है कि किसी भी संख्या का अगर <coughs> <coughs> कंप्लीटली मूल निकाला जा सके, चाहे वो वर्ग हो, घन हो या चार मूल पांच मूल जितने भी हों, तब वो करड़ी नहीं होती है। जैसे इसका अगर आप निकालोगे, वर्गमूल करोगे तो छः आएगा, ठीक है। तो ये करड़ी नहीं है, ये करड़ी है ही नहीं। चलो इसको मैं आसान आसान क्वेश्चन ही दूंगा, मुझे पता है कि थोड़ा सा उल्टा पुल्टा क्वेश्चन दिया तो भाग जाओगे तुम लोग, हम्म तो नहीं, मैं भगाना नहीं चाहता। Basic math में मैं बहुत कुछ पढ़ाया हूं, ये बताओ मुझे सभी लोग ध्यान से, एकदम इज्जत और प्यार से देखना बढ़िया से, ये बताओ कि हमें कौन सी संख्या है जो पांच से पूर्णतः विभाजित है। बिना भाग दिए बताना, एकदम केवल एक नजर देखना, बस पहली नजर में बता देना। इसमें कौन सी संख्या पांच से पूर्णतः विभाजित है? क्वेश्चन नहीं लिखूंगा, बताओ। फाइव से डिविजिबल नंबर कौन सी है? मोबाइल में टाइप करना है, कॉपी पेन नहीं चाहिए। एक बात में बताओ। चलो योगेश कुमार नंबर दे रहे हैं कि कहीं कोई आ जाता तो बढ़िया रहता, पढ़ाई लिखाई करने से का ही फायदा है, किसका भला हुआ है। हाँ, पढ़बा लिखबा तो होबा खराब, खेलबा कूदबा बनबा नवाब। फोर्टी नंबर में अगर कोई जवाब दिया है तो सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो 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 उनका नाम है सबसे पहले भूपेश चतुर्वेदी है, समरीन सैफी, उसके बाद महाबोधि बेगम और विशाल पासवान। कुछ लोग अपने आप को बड़ा स्मार्ट समझाते हैं हो, ये क्वेश्चन नंबर ना डालते हैं, जल्दी से सी लिख देते हैं। हम काहे का बोली तो है नाम जा भगा। सी वाला सही है। ऐसी संख्या जिसका लास्ट का अंक जीरो या पांच होता है वो पांच से पूर्णतः विभाजित होती है। सिर्फ देख के जान जाओ, देख के पहचान जाओ बिना कुछ किए। हम्म ठीक है, ये है डिविजिबिलिटी रूल, बहुत ही अति इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन नंबर पंद्रह, पंद्रह नंबर, रोमन अंक भी पढ़ाया हूं तो काहे को छोड़ूं, बेसिक ganit है ना ये, जीरो वाली, हाँ जीरो लेवल है, इसमें सब कुछ आता है जनाब। एक चीज याद रखना, जिनको ganit में कुछ भी नहीं आता है, ये सारी चीजें नहीं पल्ले पड़ रही हैं, उनको सिखाने की हम पूरी गारंटी लेते हैं, बिल्कुल सर्टिफिकेट के साथ। चलो सॉरी ज्यादा बोल दिया, सर्टिफिकेट नहीं लेकिन गारंटी है सिखाने की। कंडीशन है कि आपको मेहनत करनी पड़ेगी। अगर आप भी इच्छुक हैं और इस गुप्त रोग से मारे हैं, मीन्स मैथ की वजह से, इसको मैं ऐसा इसलिए बोल रहा हूं क्योंकि जब उम्र ज़्यादा हो जाती है, छोटी छोटी चीज़ें नहीं आती हैं तो लोगों को बड़ी शर्म लगती है पूछने में, है ना। वो शर्म अपने भाई बहन से लगती है, अपनी गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड, अपने हस्बैंड वाइफ, किसी से भी लग सकती है कि हे देखा।
दिक्कत तो इतना छोटा छोटा नया होता ना, तो उनको बिल्कुल चुप्पे से PVR study app download करके ज्वाइन कर लेना है, वहाँ पर आराम से प्यार से पढ़ सकते हैं, ठीक है, पूरा कंप्लीट कोर्स। चले आगे, बढ़िया है, चल भैया। हाँ तो पंद्रह नंबर क्वेश्चन ये बताओ कि रोमन संख्या, रोमन संख्या ही इसको बोल सकते हैं, यल का मान क्या है। इसको कोर्स को ज्वाइन करेंगे ना तो पर्सनली हमें जो है आपका नंबर भी मिलेगा, आप हमसे डाउट भी पूछ सकते हैं, आपको सपोर्ट किया जाएगा बिल्कुल। जल्दी करें पंद्रह नंबर। <coughs> देखो अब तो आपका डाउट दूर हो गया होगा कि आपको ganit आती है कि नहीं आती। बहुत से ऐसे बच्चा पार्टी हमारे हैं जो अपने आप को समझ ही नहीं पाते हैं कि हमें आती कि नहीं आती है, वो कंफ्यूज रहते हैं। हमको तो यूपीएससी वाला सिलेबस चाहिए था गुरुजी, और तुम पढ़ा रहे हो ये जोर घटाना, हम काहे को ज्वाइन करें। हम कहते हैं अच्छा बच्चा सुना, तुम हमें दो सवाल बताए दो, हम तुमको यूपीएससी वाला दिला देंगे। फिर दो क्वेश्चन पूछते हैं तो आ जाते हैं औकात पे, कहते हैं नहीं हमें अब जीरो से पढ़ना है। जरूरी है बेस जानना जरूरी है, हवा में उड़ो लेकिन धरती मत भूलो। चलो तो पंद्रह में सी नहीं होगा, डी वाला सही है। रोमन अंक यल का जो है मान है वो पचास होता है। सबसे पहला अगर कोई जवाब दिया है तो उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा। हम्म आ, सही जवाब जो सही तरीके से दिया है उनका नाम है भूपेश और गुड्डी यादव, बिंदु बिश्नोई। एक और पूछ ली कहा, चलो ये बताओ रोमन संख्या साठ का मान, एक और बता दो रोमन अंक से, फिर आगे बढ़े कुछ दूसरा। <coughs> X L L X L X X X X X, अरे कुछ और मत समझना, बहुत ज्यादा समझने लगे हो तुम लोग। चलो बताओ सोलह नंबर में जूही जी बताइए, अरविंद यादव, आतिफ शेख, अभिषेक गुप्ता ने सबसे पहला जवाब बताया है, लेकिन तरीका गलत है थोड़ा सा, पूरा गलत है तरीका। महाबोधि बेगम ने सबसे सही तरीके से बताया है, पहले बताया है, भूपेश चतुर्वेदी ने बताया है।
गौरी, सोनम दुबे और मस्ती न्यूज़ रूपा, नाम है ये सब। कुछ मंगल ग्रह से आए हैं, कुछ शनि भगवान के पास से आए हैं, सब आए हैं लेकिन पढ़ने के लिए। तो एलेक्स, देखिए रोमन अंक में एक नियम मैंने बताया था, क्या था कि अगर बड़े मान वाला जो सिंबल है वो छोटे मान वाले सिंबल के बाईं तरफ रख दिया जाता है तो दोनों का मान जोड़ दिया जाता है आपस में। यल का मान पचास होता है, एक का दस होता है, तो पचास धन दस बराबर साठ। ठीक है, सही है, बढ़िया है। एल एक्स मतलब चालीस होता है। ए भैया ये बतावा, बचपन में सब ही दसवीं में पढ़े रहे ना, पढ़े रहे ना, कुछ जने स्कूल जाके पढ़े रहे, कुछ जने सोर्स लगा के पढ़े रहे। तो अभी बताओ कि अगर किसी परीक्षा में, किसी नहीं हाई स्कूल के मान लो यूपी बोर्ड वालों का एक बचवा का प्राप्तांक है 420 नंबर, हाँ? और ओके पूर्णांक है 600 नंबर, तो प्राप्तांक का परसेंटेज बताओ। इसको थोड़ा आसान क्वेश्चन आए इसलिए इसको हम 400 कर देते हैं, हल करने में आसान रहेगा। बताइए, चल भैया। हम्म, ए इसमें ऑप्शन नहीं देंगे, वैसे लिख दो बस आप। चालीस परसेंट, साठ परसेंट, सत्तर परसेंट, नब्बे परसेंट क्या आएगा? क्वेश्चन नंबर मत डालना, कोई जरूरी नहीं। चलो देखिए, जिनको भी ganit नहीं आती ना, मैं पूरे दिल के साथ कहता हूं, पूरी ईमानदारी के साथ सिखाने की पूरी गारंटी है, बशर्ते आप सीखना चाहते हो। एक बड़ी सच्ची बात है, अगर आप अपने आप को नहीं बनाना चाहते ना कामयाब, तो कोई दुनिया की ताकत आपको बना नहीं सकती, कुछ भी नहीं कर सकती आपका, सरकार कुछ नहीं कर सकती, आपके माँ बाप कुछ नहीं कर सकते, आप बर्बाद हो सकते हो, बिल्कुल हो सकते हो। घर वालों ने पैसा दिया, रूम ले दिया, coaching लगवा दिया, मोबाइल दे दिया, गाड़ी दे दिया, और तुम फलानी घुमा रहे हो यहाँ, सब्जी का पैसा उनके पीछे खर्चा कर दे रहे हो, तो क्या करेंगे? तुम्हारे पीछे डंडा लेके थोड़े घूमेंगे, समझ रहे हो ना? तो अगर आप चाहते हो अपने आप को बनाना तो आप सीख सकते हो, हम गारंटी लेते हैं। ठीक है, चलें। सत्तर परसेंट कोई बता रहा है, कोई अस्सी परसेंट बता रहा है, कोई दशमलव में बता रहा है। मुझे तो लग रहा है दशमलव में तो नहीं आएगा यार, फंस गया मामला का। सोचा था कि दशमलव ना आए, लेकिन आ गया दशमलव ना। चलो देखो, ठीक है, इसका एक सूत्र होता है, परसेंटेज बराबर प्राप्तांक का गुणा करोगे सौ से और भाग करोगे पूर्णांक से। ठीक है, तो दो जीरो से दो जीरो निपट गया, और ये भैया फंस गया यार, दो सौ बटा तीन होएगा, दशमलव में ही आएगा। तीन छंग अठारह, तीन छंग अठारह, sixty six point six seven आप लिख सकते हो, या फिर sixty six point six percent something, ठीक है, लगभग में। 420 किया होता तो छह सते बयालीस यार आ जाता, सत्तर परसेंट ना, 420 ही सही था पहले। छाप लो भैया, चलो आगे बढ़ी। तो ये बताओ सब ईमानदारी के साथ 18 नंबर में बिल्कुल दिल लगा के बताना, एकदम अच्छे से मेहनत से। हाँ ये बताओ कि जो संख्या है दो सौ ना, ये संख्या एक हजार की कितना परसेंट है बतावा, कितना परसेंट है ये? हम्म अगर मैंने कहा कि आपके छह महीना की टोटल फीस ओनली वन थाउजेंड रुपए है, सिर्फ एक हजार, और हमने होली में आपको दो सौ रुपए का छूट दे दिया, तो आपको यह बताना है कि कितने परसेंट की छूट मिल रही है। जल्दी करें, जल्दबाजी नहीं। चलें, हम्म अठारह नंबर में जवाब दो भैया, ऑप्शन दे दूं का? बिना ऑप्शन के बताओ, नहीं बताऊंगा ऑप्शन, छोड़ो। क्वेश्चन नंबर के साथ बताना। अठारह नंबर ट्वेंटी परसेंट, अठारह नंबर पांच परसेंट, अठारह नंबर सात परसेंट। चलो वैसे पिछले क्वेश्चन से इसका कोई संबंध नहीं है। हाँ तब बढ़िया है। चलो देखा, यही सब बेसिक ganit है जो तो सब हवा में उड़त है ना, जब तक बेसिक ना आए तब तक कुछ नहीं उचड़े वाला भैया, गड़बड़ाया जाएगा। देखो कह रहा है कि 200 जो है वो 1000 का कितना परसेंट है। हम मान लेते हैं कि 1000 का यक्स परसेंट कितना है, 200 है। तो ऐसे बनती है सिचुएशन, पढ़ाया हूं ऑलरेडी, है ना। दो जीरो से दो जीरो निपट गई होएगा, दस यक्स बराबर दो सौ। इनको ऐसे भी लिख लो, कोनो दिक्कत नहीं है। ट्वेंटी परसेंट है वो भैया, कितना है ट्वेंटी परसेंट। इनको मैं सिद्ध भी करके दिखा दूं तुम्हें सही है कि गलत है। देखो math और केमिस्ट्री ये दोनों बड़ा खतरनाक है। केमिस्ट्री यानी साइंस में पता है क्या है, बेटवा से बाप का पता लग जाता है, बाप से बेटवा का पता लग जाता है। और math में क्वेश्चन से आंसर का पता लग जाता है, आंसर से क्वेश्चन का पता लग जाता है। देखो कैसे क्वेश्चन है कि एक हजार का बीस परसेंट बताओ, एक हजार का बीस परसेंट करने पे दो सौ आना चाहिए बस।
तो एक हज़ार गुणा बीस बटा सौ, दो ज़ीरो से दो ज़ीरो आप निपटा दो भाई साहब, दो सौ आवा ना। सभी को समझ में आ गया तो एक बार फटाफट सेशन को लाइक कर दें, तुरंत जल्दी से देर ना करें। और नहीं लाइक करेंगे तो फिर आप जाने आपका काम, क्लास व्लास नहीं मिलेगी तो हमारा कोनो ज़िम्मेदारी नहीं है फिर। हम्म ए भैया बताओ, रचना यादव समझ में आ रहा है? अंजलि राव, बाबुआ जी, सुजीत, बिंदु बिश्नोई, आप संडे को टेस्ट हो रहा है, संडे को ऐसे भैया कुछ अलग अलग होता रहता है, कुछ अलग कुछ अलग होना चाहिए बस। कितना लोग लाइक ना करे, सही सही बता ईमानदारी से। रात के टाइम है, जाना तक ना है, गुरु से कपट मित्र से चोरी, और आगे नहीं सुने हो तो मम्मी पापा से पूछ लेना क्या बोलते हैं इसके आगे। तो ये उन्नीस नंबर था, नहीं अठारह नंबर, हाँ उन्नीस बन गया था। बीस नंबर में आ जाओ, क्वेश्चन नंबर बीस, ये बतावा सभी ईमानदारी के साथ एकदम सच्चे दिल से कि थर्टीन बटा ट्वेंटी फाइव का मान है, का है वो? परसेंटेज में कन्वर्ट करोगे तो का आएगा, पचास परसेंट आएगा, चौसठ परसेंट आएगा, या बावन परसेंट आएगा, या फिर तुमका कुछ ना पता तो लिख दिया है नॉट, एन ओ टी में जो कुछ नहीं आता है। जल्दी करें। बहुत अच्छा, वेरी गुड। इसमें कौन कौन बताएगा भाई? सिंपल बोल रहे हैं कि आपकी शादी हो गई है। भैया कमेंट ऐसा मैं छोड़ दिया हूँ, बहुत दिन से नहीं पढ़ता हूँ, नहीं अब तक मेरी कई बार शादी करवा दिए होते। एक होते हैं मौसिया घर में, एक हो, मतलब रिश्ते में एक होते हैं फुफ्फा, उनको सबसे टेंशन रिश्तेदारों की शादी की होती है। तो तुम उसमें से कहा हो भाई? हाँ शादी हो गई होती तो इतना रात में पढ़ाते हैं हम, इतना समझदार हो ही शादी रात में, आगे क्या ही बोलूँ, जाने दो, छोड़ो। चलो देखो समझदार हो गए इतने, चलो तो इसका सबसे सही आंसर क्या आएगा ट्वेंटी नंबर में? कोई अगर आंसर दिया है सबसे पहले तो उनका नाम मैं जरूर बोलूंगा, और ऐसी महान आत्माओं में सबसे बड़ी आत्मा है जिनका नाम है, वो सही तरीके से अगर बताया है तो अंजना ने आधा सही तरीका बताया था, आधा गलत तरीका था, और गुड्डी यादव और समरीन सैफी ये दो हैं। <coughs> परसेंटेज में बदलने के लिए 100 से गुणा करेंगे 25 से डिवाइड करोगे 4 आएगा, और इसको जो 13 से 4 में मल्टीपल करोगे तो तेरह चौका बावन होता है, ये हो जाएगा बावन प्रतिशत, यानी आपका सी वाला सही है। 20 में सी, 20 में सी नंबर। लाइक कर दो फटाफट भैया, नहीं शादी वादी नहीं किए हैं, शादी के लायक कोई मिल नहीं रहा है और हम अकेले में बहुत लायक हैं, समझ रहे हो कि नहीं? हाँ, कोई मिलेगा तो बताना, वैकेंसी खाली है, कोई दिक्कत नहीं। चलो देखते रहते हैं, आगे बढ़े। अगला सवाल देखिएगा और मुझे बताइएगा। परसेंटेज और क्या पढ़ाया था? भिन्न भी पढ़ाया था, भिन्न में कई तरह की भिन्न पढ़ाया था ना, सजातीय पद भी पढ़ाया था। सजातीय पद है पहला X Y Z, X square Y square Z square, तीन एक्स स्क्वायर, चार एक्स स्क्वायर, यक्स स्क्वायर और नौ वाई, वाई स्क्वायर एक्स। चलो बताओ ट्वेंटी वन में कौन सा सही है, जल्दी करें, बताएँ क्या आएगा इसका आंसर। सजातीय पद को इंग्लिश में लाइक टर्म्स बोलते हैं, जहाँ तक मुझे पता है। ट्वेंटी वन नंबर है ना ये? हम्म, ट्वेंटी वन का अगर कोई बता रहा है सही तरीके से तो उनका नाम है सबसे पहले सुमन कुमार सत्या, उसके बाद गुड्डी महाबोधि बेगम, बिंदु बिश्नोई, ठीक है। सजातीय पद लाइक टर्म्स इसमें डी वाला सही है भाई साहब, इक्कीस में डी, बाकी सभी सजातीय पद नहीं है। सजातीय पद के लिए चर समान होना चाहिए और उनकी घात समान होनी चाहिए। इसको पढ़ाते समय बताया था बहुत सारे एग्जाम्पल के साथ, जैसे आपकी शादी विवाह में आजकल सामाजिक नीतियों के अकॉर्डिंग सेम जाति बिरादरी होनी चाहिए और उनकी आर्थिक स्थिति भी लगभग लगभग समान ही होनी चाहिए, है ना, तभी होता है, नहीं लोग कहते हैं सही नहीं है रिश्ता ये, तो वैसे इसमें भी सब कुछ देखा जाता है। तो ट्वेंटी टू नंबर, अच्छा क्वेश्चन तो आज हम पहले नहीं लिखे रहे हैं, लेकिन फिर हम संभाल लेंगे ना, तो लोग आगे नहीं निकल पाया। चला चलो बताओ, ये परिमेय है रेशनल नंबर या अपरिमेय है? जल्दी करो बताओ, फटाफट बताओ क्या है ये, परिमेय है क्या परिमेय है? ट्वेंटी थ्री बताओ। अंडर रूट तीन और ये अंडर रूट बारह का है भाई ये? नंबर एक परिमेय है, क्वेश्चन नंबर के साथ बताना, या अपरिमेय है। रेशनल नंबर बोलते हैं परिमेय को, इरेशनल नंबर बोलते हैं अपरिमेय को। जल्दी करें, जिनको नहीं आता, जिन्होंने नहीं देखा वो क्लास को रेगुलर देखें। हम्म, कोनो दिक्कत नहीं किसी को ना? हम्म, भूपेश चतुर्वेदी सबसे पहला जवाब है बाईस नंबर में इनका, समरीन सैफी, महाबोधि बेगम, अंजलि राव और रूपा, सोनम दुबे, विशाल पासवान, अरविंद। तो भैया हो एक बी वाला सही है, अपरिमेय है, नाट परमेय। लेकिन एहमे ना तुम लोग कंफ्यूज हो, मुझे पता है। तेईस नंबर में सब ही लोग बी वाला बताएँगे, लेकिन हम कहेंगे ए वाला है। तेईस नंबर का आंसर प्राइम है। ये प्राइम और प्राइम का है हो? हाँ भाई कृष्णाकांत जी, क्या नाम है आपका? जो भी आप निवेदन है कि कोई प्रकार का टिप्पणी ना करें बिना काम किया, अन्यथा आपको यहाँ से ब्लॉक करने में मात्र पाँच सेकंड लगेगा। चलें, देखो ये परिमेय संख्या है। एक्चुअली बात ये है कि इनका जब आपस में गुणा होए ना भैया, तो ये बात यहीं छत्तीस हो जाएगा, इससे ऐसे। हाँ, और तो का सबका पता है कि छत्तीस का वर्गमूलवा होते छः, और छः का हो एक परिमेय संख्या, तो आप कह सकते हो कि ट्वेंटी थ्री का है रेशनल नंबर है इसका आंसर। ठीक है, समझ में आया ना? बिंदु बिश्नोई बिल्कुल टेस्ट लेते हैं, काहे को आप कंफ्यूजन में है? हाँ, काहे कंफ्यूजन में हो भैया, टेस्ट होता है। तो ट्वेंटी थ्री होएगा, ट्वेंटी फोर नंबर लिख लिया, फिर यही में लगे हाथ। कहाँ से क्वेश्चन रहेगा? परिमेय अपरिमेय तो पढ़ाई दिया, सब तो पढ़ाया है, कहाँ से पूछ लूँ मैं? हम्म, तो ये बताओ सभी लोग, सर्वसमिका पढ़े या आइडेंटिटी बोलते हैं इंग्लिश में, सर्वसमिका मीन्स आइडेंटिटी है। कौन है भैया? देखा ध्यान से देखा, एकदम नजर गड़ाई के। इसमें सर्वसमिका कौन है बताइए? जिनको नहीं आ रहा वो लिखेंगे 24 नंबर में नो, मतलब ई नंबर एक और ले लो, नॉन ऑफ दीज. चलो जिनको नहीं आता है वो बता देंगे नॉन ऑफ दीज. आकृति जी बहुत अच्छा, वेरी गुड। ममता रानी, जो भी सुनाना है नंबर दिया गया उस पर मैसेज करिए, मैसेज करिए या कॉल करिए, हमारी टीम के द्वारा आपको कांटेक्ट किया जाएगा। निवेदन है यहाँ पे जो हो रहा है उसको होने दीजिए। <clears throat> तो 24 नंबर में सही जवाब दीजिए, नाम बोलेंगे सबका, बाकी यहाँ पर हम नाम बोलने के लिए नहीं नवनिर्वाचित किए गए हैं भैया। इसका सही आंसर है डी नंबर, यानी 24 में डी नंबर सही है। ऐसा इक्वेशन जिनमें भाई देखो मैंने तुमको बताया था ना, ये बिल्कुल मतलबी की तरह होते हैं। एक देसी एग्जाम्पल बताया था दैनिक जीवन से, जैसे इंसान होते हैं ना कुछ दुनिया में मतलबी, बेवफा, धोखेबाज, गद्दार ना, सुने होंगे नहीं कहीं? सुने होंगे। जरूरत और अपने गर्ज के अकॉर्डिंग पल भर में चेंज हो जाते हैं, यानी हर किसी के साथ वो सेटिंग कर लेते हैं, अच्छा खासा चल जाते हैं। वो क्या है, ये सर्वसमिका इन्हीं को कहते हैं, इनके गुण हैं मैथ की भाषा में, ठीक है। ऐसा मैं इसलिए बोल रहा हूं कि सर्वसमिका में क्या है कि अचर पद का कोई भी मान रखिए, दोनों पद हमेशा बराबर होते हैं, एल एच एस और आर एच एस दोनों पक्ष बराबर होते हैं, ठीक है। लेकिन समीकरण इसका जस्ट अपोजिट होता है ईमानदार वाली पार्टी में। समीकरण में अज्ञात राशि का एक निश्चित मान ही होता है जिससे दोनों पक्ष बराबर हों, ठीक है, बस इतनी सी बात है। समीकरण और सर्वसमिका का इतना सा अंतर है। अगर आप रेगुलर क्लास में आए होंगे तो आपको मिला होगा ये सब, नहीं आया मिला तो मिल जाएगा आगे।
चलें आगे, डन भाई। चलो एक नंबर और क्वेश्चन लिख लो यार, ये तो पेज भर गया यार। एक नंबर और लिख लो, पच्चीस नंबर। लास्ट क्वेश्चन में क्या पूछ ली तो लोग से बता दे ईमानदारी से। चलो ये बताओ कि सबसे बड़ा कोण कितने अंश का होता है? सबसे बड़ा कोण सुने हो कि नहीं? हम्म, कितने अंश का होता है? नब्बे अंश का तो मैंने सुना था, एक ठीक एक सौ अस्सी का भी सुना है। मैंने लिखूंगा नहीं, सब लिख दूंगा, तुम बता ही लोगे। चलो बताओ, आ, कोण सबसे बड़ा कितने अंश का होता है? कैमरा की बैटरी डिस्चार्ज हो गई, मुझे आधा मिनट देना वरना बंद हो जाएगा चट्ट से। अभी फोन अभी नहीं करना कोई भी, बाद में करना, अभी क्लास हो जाए तब। अभी क्लास खत्म हो जाए तो कॉल करिएगा, ठीक है? चलें आगे, बढ़िया हो गया। तो भाई सबसे बड़ा जो कोण होता है वो तीन सौ साठ का होता है। बहुत अच्छा Nishant Singh, very good, hmm very good, ठीक है। इकरा नासिर जी, मैं आपका कमेंट देख रहा हूं, आप कोई काम का कमेंट करिए ना, मतलब का, मतलब का कमेंट करिए तो पढ़े मैं। हाँ देख रहा मेरे भी लाइन उल्टी पुल्टी हो जा रही है, पढ़ूं मैं, पढ़े मैं नहीं। तो सबसे बड़ा कोण जो होता है वो होता है पच्चीस नंबर का तीन सौ साठ। ए भैया कहाँ भाग रहा है, उड़ रहा है ये तो। ए भाई देखो मुझे परेशान ना करो तुम, चुपचाप छोटे। अबे ये बताइए आप लोग वो जानते हैं क्या, ए वो क्या बोलते हैं उसे, हम्म, जिनके दो कोणों का योगफल नब्बे होता है, क्या बोलते हैं? पूरक संपूरक। हम्म ये बताइए कि अगर एक कोण जो है, क्वेश्चन नंबर नहीं डालूंगा, पच्चीस नंबर ही जान लेना है, किसी एक्स्ट्रा बता रहा हूं। ये बताओ कि कोण पचास का पूरक कोण बताओ कोई एनीवन, पूरक कोण बताइए। इनको बोलते हैं क्या जानते हो? कंप्लीमेंट्री बोलते हैं ना, सप्लीमेंट्री एंगल बोलते हैं। इंग्लिश मुझे कंफर्म नहीं है, कंप्लीमेंट्री या सप्लीमेंट्री में से एक बोलते हैं, बताओ क्या बोलते हैं। रुको मैं कंफर्म करके बता दे रहा हूं।
बताइए फटाफट। पचास अंश का पूरक कोण बताइए। कंप्लीमेंट्री मतलब होता है पूरक, ठीक है, इसको कंप्लीमेंट्री बोलते हैं, सप्लीमेंट्री बोलते हैं उनको। 180 जिनका योगफल होता है। पचास का कंप्लीमेंट्री एंगल बताइए कितना होगा। सबसे पहला कोई जवाब है तो नीरज मिश्रा का है, और बिंदु बिश्नोई, अंजलि शर्मा, सॉरी अंजलि राव, गुड्डी यादव और बिश्नोई जी का भी है, ठीक है। <clears throat> जानते हो कैसा होता है? सुनो, किन्हीं दो कोणों का योगफल अगर 90 होता है तो उसे बोलते हैं पूरक कोण। जिसका हमें पूरक निकालना है उसको 90 से देते हैं, चुप्पे से घटाई, और जो आंसर आता है वही हो जाता है उत्तर, ठीक है।